तो हम लोग बात कर रहे थे आपके लेटेस्ट lucent सामान्य ज्ञान के बारे में, और आपको हर बार बोलना कि देखिए आप लोग अगर किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें आप देखिए जीके जीएस आपका आता है, उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोगों को lucent सामान्य ज्ञान पढ़ना चाहिए। और अगर आप लोगों को विस्तार में पढ़ना है तो आप लोग पढ़ सकते हैं, आप लोग NCERT बुक्स पढ़ सकते हैं और भी जो स्पेशल बुक्स हैं उन्हें भी पढ़ सकते हैं। लेकिन आप लोग देखिए वन डे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे SSC, bank, railway, teacher, M, police, SI, patwari, post office, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। अगर उनकी तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप शॉर्ट में कम समय में तैयारी पूरी कर लें जीके जीएस की, तो lucent आपके लिए बेहतर रहती है। समझ रहे हैं आप लोग। और एक बात और बता देता हूँ आपको, आप लोगों की ही मांग थी कि lucent पर हमें बात करनी चाहिए, नई lucent को देखना चाहिए, तो अभी लाया हुआ हूँ आप लोगों के लिए ही। तो आप इसे पढ़िए, देखिए क्या हाल है। तो इसमें आपने देखा होगा कि पिछली क्लास में हम लोगों ने भारत का भूगोल देखा था। क्या देखा था? भारत का भूगोल। आज हमें बात करनी है भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में, economy के बारे में। देखिए अर्थव्यवस्था का आप देखते होंगे कि अर्थव्यवस्था जैसे ही आपके सामने शब्द आता है तो आप लोग आर्थिक क्रियाओं का के बारे में सोचने लगते हैं। आप देखिए इसे अर्थव्यवस्था शब्द का या तो उपयोग आप देखिए कि किसी देश के संदर्भ में करते हैं या किसी क्षेत्र के संदर्भ में कि इसकी economy इस तरह की, अर्थव्यवस्था इस तरह की है। और आप अपने परिवार को एक तरह से देश समझ लीजिए, जो आपके यहाँ पैसे की लेन देन होता है, आर्थिक स्थितियाँ चलती रहती हैं, वही economy है, एक साधारण शब्दों में बता रहा हूँ। तो इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे? अर्थशास्त्र और अर्थव्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे, आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास पर बात करेंगे, राष्ट्रीय आय पर बात करेंगे, आर्थिक आयोजन पर बात करेंगे, नीति आयोग, छठी आर्थिक गणना 2014 को देखेंगे, गरीबी पर बात करेंगे, नई आर्थिक नीति पर बात करेंगे, भारतीय वित्त व्यवस्था पर बात करेंगे, कृषि पर बात करेंगे, उद्योग, विदेशी व्यापार, भुगतान संतुलन पर बात करेंगे, अर्थशास्त्र से पर, पर, परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उन्हें भी देखेंगे, महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं, आर्थिक शब्दावलियां, उन्हें भी देखेंगे, विविध तथ्य और केंद्रीय बजट 2021-22 भी के कुछ बिंदु देख लेंगे। लेकिन आप सभी जानते हैं कि अब आपका 22-23 आ चुका है, तो केंद्रीय बजट को तो आप लोग जिस साल पेपर देने जा रहे हैं उस साल आप लोग पढ़ के जाया करिएगा, ठीक है। उन्हीं से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और बजट से आप देखते हैं क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो अगर हम लोग अर्थशास्त्र की बात करें तो अर्थशास्त्र मानव की आर्थिक गतिविधियों का अध्ययन करता है। क्या? इकोनॉमिक्स, ठीक है। और मानव द्वारा संपन्न वैसी सारी गतिविधियां जिनमें आर्थिक लाभ या हानि का तत्व विद्यमान होता है, शामिल होता है, आर्थिक गतिविधियां कहलाती हैं। अर्थव्यवस्था का अधूरा शब्द है, अगर इसके पूर्व पूर्व किसी देश या किसी क्षेत्र विशेष का नाम ना जोड़ा जाए तो वास्तव में जब हम किसी देश को उसकी समस्त आर्थिक क्रियाओं के संदर्भ में परिभाषित करते हैं तो उसे हम लोग अर्थव्यवस्था कह देते हैं। और आर्थिक क्रियाएं किसी देश के व्यापारिक क्षेत्र, घरेलू क्षेत्र, सरकार द्वारा दुर्लभ संसाधनों का प्रयोग, वस्तुओं और सेवाओं के उपभोग, उत्पादन, वितरण। और आप देखिए कि एक मान लीजिए बिस्किट का ले लीजिए उदाहरण, आप लोग जो पार्ले जी बड़ा बहुत पुराने समय से आप लोग देखते आ रहे हैं, तो आप देखिए कि इसकी अगर मांग नहीं होगी तो इसका उत्पादन कौन क्या करेगा, समझ रहे हैं आप लोग। अगर इसकी जरूरत लोगों को नहीं होगी तो इसका बनना ही रुक जाएगा। और जरूरत होती है, मांग होती है, तभी उत्पादन बढ़ता है और फिर वितरण होता है, पहुंचता है आप तक। अर्थव्यवस्था की परिभाषा की अगर हम लोग बात करें तो न्यून न्यून मध्य और उच्च आय विश्व bank के वर्गीकरण के अनुसार प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय के आधार पर विश्व की अर्थव्यवस्थाओं को निम्न चार भागों में बांटा जाता है। किसमें? चार भागों में बांटा जाता है। इसमें आप देखेंगे कि ये अर्थव्यवस्था के प्रकार हो गए प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय के आधार पर। निचली नीची आय वाली, इसमें देखेंगे आप लोग यूएस डॉलर में दिया गया है नौ सौ पंचानवे आय, इससे कम, ठीक है। नीचे नीची मध्य आय वाली, इसमें देखेंगे आप लोग नौ सौ छियानवे से अड़तीस सौ पंचानवे डॉलर। और उच्च मध्य आय, ये आप देखेंगे अड़तीस सौ छियानवे से बारह हजार पचपन डॉलर। उच्च आय वाली देखेंगे तो आप बारह हजार पचपन से इस या इससे अधिक। और आप देखिए कि हमारी बहुत बुरी स्थिति है इसमें। विश्व bank का यह वर्गीकरण एक जुलाई 2018 को किया गया था। निजी क्षेत्र और बाजारों के सापेक्ष राज्य व सरकार की भूमिका के आधार पर अर्थव्यवस्थाओं का वर्गीकरण तीन श्रेणियों में होता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था आप लोगों ने सुनी होगी, उसी की बात कर रहे हैं। यहां आप लोग देख लीजिए विश्व की दस शीर्ष अर्थव्यवस्थाएं देश नॉमिनल जीडीपी की 2021 के हिसाब से। यूएसए आपका देखिए ट्रिलियन के में दिया गया डॉलर इक्कीस दशमलव तैंतालीस के साथ पहले नंबर पर है। चाइना, चाइना आप देखेंगे चौदह दशमलव चौदह ट्रिलियन डॉलर के साथ दूसरे स्थान पर, जापान पाँच दशमलव चार ट्रिलियन डॉलर के साथ तीसरे स्थान पर, जर्मनी चौथे स्थान पर। भारत का नंबर देखिए पांचवें नंबर पर two point nine three trillion dollar, ठीक है। तो और उसके बाद छठवें नंबर पर इंग्लैंड देखेंगे, सातवें पर फ्रांस, इटली, ब्राजील, कनाडा। पहले हमारा नंबर सातवां हुआ करता था, फिर हम लोग छठवें नंबर पर आए थे, ठीक है। तो अभी आप पांचवें नंबर पर हैं। अगर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की हम लोग बात करें तो आप देखेंगे इस अर्थव्यवस्था में क्या उत्पादन करना है और कितना उत्पादन करना है और उसे किस कीमत पर बेचना है, ये सब बाजार तय करता है और इसमें सरकार की कोई आर्थिक भूमिका नहीं होती है। मान लीजिए कि आप लोग किसी वस्तु को बना रहे हैं, आप मान लीजिए, ठीक है, तो आप देखिए कि उस वस्तु की क्या कीमत रखनी है, क्या उत्पादन करना है, कितना उत्पादन करना है, ये आप ही तय करेंगे ना। तो यही पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है। और 1776 में आप देखेंगे प्रकाशित एडम स्मिथ की किताब द वेल्थ ऑफ नेशंस को पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उद्गम स्रोत माना जाता है। इस पुस्तक को भी याद रखिए और एडम स्मिथ को भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे राज्य अर्थव्यवस्था आती है। इस अर्थव्यवस्था की उत्पत्ति पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की लोकप्रियता के विरोध के स्वरूप में हुआ था। इसमें उत्पादन, आपूर्ति, कीमत सबका फैसला सरकार द्वारा लिया जाता है और ऐसी अर्थव्यवस्था को केंद्रीकृत नियोजित अर्थव्यवस्था कहते हैं, जो गैर बाजारी अर्थव्यवस्था होती है। राज्य अर्थव्यवस्था दो अलग अलग शैली नजर आती है और सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था को समाजवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं, जबकि 1985 से पहले चीन की अर्थव्यवस्था को साम्यवादी अर्थव्यवस्था कहते थे। समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन में साधनों पर सामूहिक नियंत्रण की बात शामिल थी और अर्थव्यवस्था को चलाने में सरकार की बड़ी भूमिका थी। वहीं साम्यवादी अर्थव्यवस्था में सभी संपत्तियों पर सरकार का नियंत्रण था और श्रम संसाधनों पर भी सरकार के अधीन थी। देखिए एक बात और आपको बता दूं, जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है इसमें लाभ पर ज्यादा जोर दिया जाता है। इसमें जन, जन मानव जल कन्या जल जन कल्याण को कम ही देखा जाता है, जन कल्याण को कम ही देखा जाता है। उनका मेन उद्देश्य होता है देखिए क्या करना, फायदा उठाना, लाभ कमाना। लेकिन राज्य अर्थव्यवस्था होती है इसमें आप देखिए मानव को भी ध्यान में रखा जाता है कि उसने वो उसके पास पैसा है, उस कोई वस्तु का उत्पादन है तो उसे खरीद पा रहा है या नहीं खरीद पा रहा है, ठीक है। और पहली बार पहली बार राज्य अर्थव्यवस्था सिद्धांत जर्मन दार्शनिक कार्ल मार्क्स 1818 से 1883 के बीच इनका जीवन रहता है, ने एक व्यवस्था के तौर पहली बार 1917 की बोल्शेविक क्रांति के बाद सोवियत संघ में नजर आई और इसका आदर्श रूप चीन में उन्नीस सौ उनचास में सामने आया हमारे राज्य अर्थव्यवस्था। फिर आप लोग मिश्रित अर्थव्यवस्था कह देते हैं। इसमें कुछ लक्षण अर्थ राज्य अर्थव्यवस्था के मौजूद होते हैं तो कुछ लक्षण आप देखेंगे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के होते हैं, यानी सरकार और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व रहता है, मिली जुले रहते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद उपनिवेशवाद के चंगुल से निकले दुनिया के कई देशों ने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया था। इसमें आप देखिए भारत है, मलेशिया है, इंडोनेशिया जैसे देश शामिल है। हमारे यहाँ आपने देखा होगा कि सरकार भी देखती है कि किस वस्तु का कितना उत्पादन करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। और आपने देखा है कि सरकार का लाभ कमाना कम उद्देश्य होता है, मानव जन कल्याण अधिक उद्देश्य होता है। और हमारे यहाँ पूंजीवादी अर्थव्यवस्था भी देखने को मिलेगी। आप देखते होंगे कि सरकारी बसें चलती हैं, प्राइवेट बसें भी चलती हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है हमारे यहाँ। केन्स ने सुझाव दिया था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को समाजवादी अर्थव्यवस्था की ओर कुछ कदम बढ़ाना चाहिए, जबकि प्रोफेसर ए लाल ने कहा कि समा, समाजवादी अर्थव्यवस्था को पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की ओर कुछ कदम बढ़ाना चाहिए। आप देखिए कि देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, आप देखते हैं कि प्राइवेट बसें चलती हैं, प्राइवेट कंपनियां चलती हैं, तो अगर जनता के पास उतना पैसा है तो आराम से इस तरह की मिश्रित अर्थव्यवस्था सक्सेस हो सकती है। और आप देखिए जहाँ पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है तो वहाँ लोग एक तरह से सक्सेस है, उनके पास पूंजी है, उनके पास पैसा है, तो वो आराम से रह लेते हैं। हमारे देश में आप देखिए गरीबी पर आप देखिए शुरू से आज तक राजनीति होती आ रही है, अभी तक गरीबी खत्म नहीं हुई। उसकी गरीबी पर नाम राजनीति करने वाले नेता कहाँ से कहाँ पहुँच गए। बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था होती है जिसमें ना तो निर्यात होता है ना ही आयात होता है, यानी ऐसी अर्थव्यवस्था का शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता। ये कई बार क्वेश्चंस बन गया कि बंद अर्थव्यवस्था क्या होती है, जिसमें ना तो निर्यात हो ना ही आयात। ठीक है, अर्थव्यवस्था की अगर हम क्षेत्रों की बात करें तो मानव के वे तमाम क्रिया क्रियाकलाप जो आय सृजन में सहायक होते हैं उन्हें आर्थिक क्रिया की संज्ञा दी गई। आर्थिक क्रिया किसी देश के व्यापारिक क्षेत्र, घरेलू क्षेत्र और सरकार द्वारा दुर्लभ संसाधनों के प्रयोग, वस्तुओं तथा सेवाओं के उपभोग, उत्पादन और वितरण से संबंधित है। और अर्थव्यवस्था की आर्थिक गतिविधियों को तीन श्रेणियों में बांटा गया है, जिन्हें अर्थव्यवस्था का क्षेत्रक कहा जाता है। क्या कहते हैं? क्षेत्रक कहते हैं। इसमें सबसे पहले आप देखिए प्राथमिक क्षेत्र। अर्थव्यवस्था का यह क्षेत्र प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर रहता है और इन गतिविधियों का संबंध भूमि, जल, वनस्पति, खनिज जैसे प्राकृतिक संसाधनों से रहता है। और प्राथमिक क्षेत्र में क्षेत्रक में शामिल अगर देखें तो कृषि, वानिकी, मत्स्य पालन, पशुपालन, खनन, उत्खनन, इसमें संलग्न श्रम की प्रकृति को रेड रेड कॉलर जॉब के जरिए संकेतक देते हैं। ठीक है, इसमें आप देखिए प्राथमिक क्षेत्र पचपन परसेंट है, तृतीय क्षेत्र आप देखिए योगदान तीस परसेंट और द्वितीय क्षेत्र में आप देखिए पंद्रह परसेंट। ठीक है, तो ये भी आप देखिए। और या अभी देखिए 2021 तो तृतीय क्षेत्र का योगदान शुरुआत है ये उन्नीस सौ पचास इक्यावन की, और अभी देखिए पहुंचते पहुंचते हम लोग दो हज़ार बीस बीस इक्कीस में योगदान क्या हो गया हमारी भारत की अर्थव्यवस्था जीडीपी में, तृतीय क्षेत्र पचपन परसेंट पहुंच गया, अठारह परसेंट प्राथमिक है और सत्ताईस परसेंट आप देखिए द्वितीय क्षेत्र का है। शुरू में हम लोग कृषि पर निर्भर थे पूरी तरह से, समझ रहे हैं, लगभग आप देखिए पचास पचपन परसेंट योगदान था। द्वितीय क्षेत्र की बात करें तो अर्थव्यवस्था का वह क्षेत्र जो प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादन उत्पादों को अपनी गतिविधियों में कच्चे माल की तरह उपयोग करता है द्वितीय क्षेत्र कहलाता है। द्वितीय क्षेत्र में विनिर्माण, विद्युत, गैस, जल आपूर्ति, अन्य जन उपयोगी सेवाएं से निर्माण वास्तव में इन क्षेत्र क्षेत्रक में विनिर्माण कार्य होता है और इस कारण इसे औद्योगिक क्षेत्रक भी कहा जाता है। इसमें लगे कुशल श्रमिकों को व्हाइट कॉलर जॉब के अंतर्गत स्थान दिया जाता है, जबकि उत्पादन प्रक्रिया में प्रत्यक्ष रूप से संलग्न श्रमिकों को ब्लू कॉलर जॉब के अंतर्गत रखते हैं। एक बात और आप देखिए, सीधी सी बात, आप लोग बिस्किट का उदाहरण पार्ले जी का ले लीजिए। आप देखिए कि उसके लिए कच्चा माल कहाँ से उत्पन्न होता है? प्राथमिक क्षेत्र से, गेहूं से बनता है ना, समझ रहे हैं आप लोग। तो वहां उसे मान लीजिए द्वितीय क्षेत्र कहाँ कहलाएगा? जहां उसका उत्पादन हो रहा है, ठीक है, वो द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आ जाएगा। और तृतीय क्षेत्र, इस क्षेत्र में आप देखेंगे तो इस क्षेत्र में विभिन्न प्रकार की सेवाओं, उत्पादन क्रिया और तृतीय क्षेत्र यानी सेवा क्षेत्र में शामिल होता है। व्यापार, होटल, परिवहन, भंडार, संचार, प्रसारण से संबंधित सेवाएं, वित्तीय, अचल संपत्ति, व्यावसायिक सेवाएं, लोक प्रशासन, रक्षा और अन्य सेवाएं। आप तक वो बिस्कुट पहुंचता है, उसे ही तृतीय क्षेत्र में रख देते हैं, सेवाएं पहुंच रही हैं। ठीक है, तृतीय क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था की सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सबसे अधिक योगदान करता है और भारतीय अर्थव्यवस्था एक श्रम अधि अधिक वाली अर्थव्यवस्था है। आप लोग शिक्षा लेते हैं ना, वो भी तृतीय क्षेत्र में आती है, सेवाएं मिल रही हैं। डॉक्टर के पास जाते हैं ना, वो भी तृतीय क्षेत्र में आती है। आर्थिक समृद्धि, आर्थिक समृद्धि से अभिप्राय किसी समावधि में किसी अर्थव्यवस्था में होने वाली वास्तविक आय से होता है। और सामान्यतः यदि सकल राष्ट्रीय उत्पाद, सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि एन जी एन पी, सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जी डी पी और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो रही हो तो हम कह सकते हैं कि आर्थिक समृद्धि हो रही है। अर्थात आर्थिक समृद्धि उत्पादन की वृद्धि से संबंधित है, जिसके, जिसमें परिणाम स्वरूप परिवर्तन होता है और जो श्रम शक्ति, उपभोग, पूंजी, व्यापार की मात्रा में प्रसार के साथ होता है। और आप कह सकते हैं कि आपकी अर्थव्यवस्था ठीक चल रही है। किसी देश की आर्थिक समृद्धि का सर्वाधिक उपयुक्त मापदंड प्रति व्यक्ति वास्तविक आय से होता है। अब आप सोचिए कि अगर प्रति व्यक्ति आय बढ़ रही है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो देश आर्थिक समृद्धि कर रहा है। आर्थिक अगर विकास की बात करें तो आर्थिक विकास की धारणा आर्थिक समृद्धि की धारणा से अधिक व्यापक है और आर्थिक विकास सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक गुणात्मक और परिणामात्मक सभी परिवर्तनों से संबंधित है। और आर्थिक विकास तभी कहा जाएगा जब जीवन की गुणवत्ता में सुधार हो। आर्थिक विकास की माप में अनेक चर सम्मिलित किए जाते हैं, जैसे आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक संस्थाओं के स्वरूप में परिवर्तन, शिक्षा तथा साक्षरता दर, जीवन प्रत्याशा, पोषण का स्तर, स्वास्थ्य सेवाएं, प्रति व्यक्ति उपभोग वस्तुएं। और आर्थिक विकास मूलतः मानव विकास ही है। भारतीय मूल के नोबेल पुरस्कार विजेता रहे हैं प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने आर्थिक विकास को अधिकारिता तथा क्षमता के विस्तार के रूप में परिभाषित किया था, जिसका तात्पर्य है जीवन पोषण, आत्मसम्मान और स्वतंत्रता। महबूब उल हक ने आर्थिक विकास को गरीबी के विरुद्ध लड़ाई के रूप में परिभाषित परिभाषित किया जाना चाहे वह गरीबी किसी रूप में भी हो। ठीक है, आर्थिक समृद्धि की यहाँ देखिए कुछ पॉइंट है। केवल परिणात्मक परिमाणात्मक केवल परिमाणात्मक परिवर्तन, राष्ट्रीय उत्पाद के आकार में परिवर्तन, आर्थिक चरों जिनका परिणाम स्वरूप परिमाणात्मक माप संभव हो परिवर्तन, आर्थिक विकास में परिमाणात्मक और गुणात्मक परिवर्तन, राष्ट्रीय उत्पाद और जीवन की गुणवत्ता में सुधार, आर्थिक तथा अनार्थिक चरों में परिवर्तन। किसी देश तक देश का आर्थिक विकास प्राकृतिक संसाधन, पूंजीवाद, पूंजी निर्माण और बाजार के आकार पर निर्भर करता है।
अगर आप देखें आर्थिक विकास की माप, अगर विभिन्न देशों के आर्थिक विकास की माप तथा विभिन्न देशों के आर्थिक विकास की तुलनात्मक स्थिति ज्ञात करने के लिए पांच दृष्टिकोण हैं। इसमें आधारभूत आवश्यकता प्रत्यागम, इसका प्रतिपादन विश्व bank ने किया था। दूसरा आप देखेंगे जीवन की भौतिक गुणवत्ता निर्देशांक प्रत्यागम, इसका प्रतिपादन मॉरिस, डेविड मॉरिस ने किया था ओवरसीज डेवलपमेंट काउंसिल के कहने पर। और इस विधि में किसी भी देश के रहन सहन के स्तर यानी आर्थिक विकास की तुलना के लिए तीन आंकड़ों, शिशु मृत्यु दर, वयस्क साक्षरता दर, एक वर्ष आयु की जीवन प्रत्याशा के औसत मान का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और जीरो से सौ तक पैमाना होता है इसका। जीवन की भौतिक गुणवत्ता निर्देशांक प्रत्यागम का अधिकतम मूल्य सौ और न्यूनतम मूल्य एक होगा, और सौ की ओर बढ़ना उत्तम स्थिति होता है, एक की ओर बढ़ना खराब स्थिति होता है। आप भी सोच लीजिए सौ का पूर्णांक है, अब अगर सौ की तरफ बढ़ रहे हैं तो अच्छी बात है और एक की तरफ बढ़ रहे हैं तो बुरी बात है। क्रय शक्ति क्षमता विधि, इस विधि का सबसे पहले प्रयोग सन उन्नीस सौ तिरानवे में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने किया था और आजकल विश्व bank इस विधि का प्रयोग विभिन्न देशों के रह, रहन सहन के स्तर की तुलना के लिए करती है, कर रहा है। एक बात और बता दूं आपको, ये संस्थाएं दिखाई दे रही हैं ना, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष हो गया, विश्व bank हो गया, इनके बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात की। वर्ल्ड एक तरह से आप देखिए इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, क्योंकि ये मैंने देखा है कि सिविल सर्विस में, स्टेट PCS में और भी कई एग्जाम में आप देखिए इनसे एक दो क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। और मैं फिर से बोलता हूँ आप लोगों से कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठाइए, उनका मूल्यांकन कीजिए और आप देखिए कि उसमें कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस टॉपिक से कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से टॉपिक से अधिक क्वेश्चंस आ रहे हैं, किस टॉपिक पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ये सब आप लोगों को देखना चाहिए। पुराने क्वेश्चंस पेपर आजकल तो आपके पास स्मार्टफोन भी है तो वहाँ से डाउनलोड करके भी आप लोग अपने पास रख सकते हैं या मार्केट से खरीद सकते हैं। विश्व विकास रिपोर्ट 2014 के अनुसार 2012 में क्रय शक्ति क्षमता की दृष्टि से भारतीय अर्थव्यवस्था विश्व की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था थी। परचेजिंग पावर पावर्टी की बात हो रही है कि समझ रहे हैं आप लोग, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। निवल आर्थिक कल्याण, निवल आर्थिक कल्याण सकल राष्ट्रीय उत्पाद फिर आप माइनस उत्पादन की छिपी लागत और आधुनिक नगरीकरण की हानियां प्लस अवकाश और गृहिणियों की सेवाएं, इस तरह से निकाल सकते हैं। सैमुअल्सन का यह मत है कि निवल आर्थिक कल्याण लोगों के जीवन निर्वाह में सुधार का सही माप करेगा। इस धारणा का धारणा का प्रयोग सबसे पहले डेली और तथा कॉप ने उन्नीस सौ नवासी में किया था। जीवन की गुणवत्ता में सुधार की माप के लिए विलियम नोरधास तथा जेम्स टॉबिन ने मेजर ऑफ इकोनॉमिक्स वेलफेयर की धारणा विकसित की थी, जिसे बाद में सैमुअल्सन ने संशोधित करके नेट इकोनॉमिक वेलफेयर कहा।
मानव विकास सूचकांक के बारे में भी पढ़ते होंगे आप लोग, ये इससे भी क्वेश्चन आते रहते हैं और ये हर साल आप देखते होंगे कि एक सूचकांक आता रहता है। तो मानव विकास एचडीआई, इस सूचकांक का प्रतिपादन 1990 में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम से जुड़े अर्थशास्त्री थे महबूब उल हक, पाकिस्तान के हैं। अमृतसर भारत तथा उसके सहयोगियों ने किया था। मानव विकास सूचकांक एक सांख्यिकीय सूचकांक है जिसमें जीवन प्रत्याशा, शिक्षा, आय सूचकांक को शामिल किया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहला मानव विकास सूचकांक 1990 में जारी किया गया था। प्रत्येक वर्ष इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के द्वारा विकसित किया जाता है। मानव विकास सूचकांक का उच्चतम मान एक वन पॉइंट जीरो तक होता है। मानव विकास सूचकांक मानव विकास के मामले में देशों की स्थिति की अगर बात करें तो जीरो से देखिए जीरो से पॉइंट पाँच पाँच जीरो से कम निम्न मानव विकास वालों बाल, वाले देश हैं। आप फिर आप देखें ये मैं इसमें पॉइंट फाइव फाइव जीरो से लेकर आप देखेंगे पॉइंट सेवन जीरो जीरो से कम, इसमें मानव मध्यम मानव विकास वाले देश होते हैं। पॉइंट सेवन जीरो जीरो से पॉइंट एट जीरो जीरो से कम, इसमें उच्च मानव विकास वाले देश होते हैं। फिर आप देखेंगे दशमलव आठ सौ से एक बहुत उच्च मानव विकास वाले देश होते हैं, अच्छी स्थिति वाले। 2012 में मानव विकास सूचकांक जारी नहीं किया गया था, ठीक है। राष्ट्रीय विकास परिषद की बात हो रही है, यूएनडीपी की, इसके बारे में भी जान लीजिए। यूएनडीपी संयुक्त राष्ट्र के वैश्विक विकास का एक नेटवर्क है, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में अवस्थित है। यूएनडीपी गरीबी उन्मूलन, असमानता को कम करने हेतु लगभग 70 देशों में काम करता है। इसके अलावा देश के विकास को बढ़ावा देने के लिए नीतियों, नेतृत्व कौशल, साझेदारी क्षमताओं, संस्थागत क्षमताओं को विकसित करने और लचीलापन बनाने में मदद करता है, ठीक है। और विका, मानव विकास रिपोर्ट की बात करें 2020 में, ये संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने वर्ष 2020 की मानव विकास रिपोर्ट 16 दिसंबर 2020 को जारी की गई थी। वर्ष 2020 की इस रिपोर्ट में एक सौ नवासी देशों को उनके मानव विकास सूचकांक की स्थिति के आधार पर रैंकिंग प्रदान की गई थी। इस रिपोर्ट में भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर रहा था। गत वर्ष भारत इस सूचकांक में एक सौ उनतीसवें स्थान पर था। देखिए आप लोग जिस साल पेपर देने जा रहे हैं उस साल से जरूर भारत की स्थिति देख के जाया करिएगा, ठीक है। वर्ष 2020 की मानव विकास सूचकांक 2019 के लिए इसका मान जीरो दशमलव छह चार पाँच है, जिसके भारत मध्यम मार्ग मानव विकास वाले देशों की श्रेणी में आता है। एच डी आर 2020 में पृथ्वी पर दबाव समायोजित मानव विकास सूचकांक को पेश किया, जो देश के प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन और सामग्री के पचन द्वारा मानव विकास सूचकांक को समायोजित करता है, ठीक है। अन्य सूचकांक जो इस रिपोर्ट का ही भाग है, असमानता समायोजित मानव विकास सूचकांक, लैंगिक विकास सूचकांक, लैंगिक असमानता सूचकांक, बहुआयामी गरीबी सूचकांक। एचडीआई ने इस बात पर जोर देता है कि किसी देश के विकास का आकलन करने के लिए वहां के लोगों और उनकी क्षमताओं को अंतिम मापदंड माना जाना चाहिए, ना कि केवल आर्थिक विकास को।
तो ऐसे वर्ष 2020 में मानव की मानव विकास रिपोर्ट में बहुत ऊंचे मानव विकास वाले देशों में कुल छियासठ छियासठ देश शामिल थे। इनमें सर्वोच्च सूचकांक नॉर्वे का था जीरो दशमलव नौ पाँच सात। इस दृष्टि से सबसे सर्वोच्च मानव विकास वाला देश स्वीकार किया गया इसे। और 2019 और 18 में भी सर्वोच्च स्थान नॉर्वे का ही था, समझ रहे हैं। और आप देखिए कि यूरोप के देश काफी जो भी सूचकांक आते हैं उसमें टॉप पर ही रहेंगे। सबसे नीचा मानव विकास सूचकांक में नाइजर का था जीरो दशमलव तीन नौ चार। वैसे एक सौ नवासी देशों की सूची में सबसे नीचे यानी कि एक सौ नवासीवें स्थान पर रखा गया है, ठीक है। और 2019 की रिपोर्ट में भी यही एक सौ नवासीवें स्थान पर था। मानव विकास सूचकांक की दृष्टि से शीर्ष पांच देखें, देखें तो Norway, Switzerland, Ireland, Hong Kong, Iceland, Germany. मानव विकास की सूचकांक की दृष्टि से नीचे के देश देखें तो नाइजर हो गया, केंद्रीय अफ्रीकी गणराज्य एक सौ अट्ठासीवें नंबर पर, एक सौ सतासी चाड, एक सौ छियासी दक्षिणी सूडान, एक सौ पचासी बुरुंडी, ठीक है। विश्व के अन्य प्रमुख देशों की रैंकिंग की बात करें तो डेनमार्क का दसवां, यूनाइटेड किंगडम का तेरहवां, कनाडा का सोलहवां, अमेरिका का सत्रहवां, रूस का बावनवां, ब्राजील का चौरासीवां, जापान का उन्नीसवां, इजराइल का उन्नीसवां। तो एक छोड़िए, आप लोग जब पेपर जाए देने जाए उस समय जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। मानव विकास सूचकांक की दृष्टि से भारत के पड़ोसी मॉरिशस छियासठवें, श्रीलंका बहत्तरवें, चीन पचासीवें, मालदीव पंचानवें, भूटान एक सौ उनतीसवें और यहीं बांग्लादेश आप देखेंगे तो एक सौ तैंतीस, नेपाल एक सौ बयालीस, म्यांमार एक सौ सैंतालीस, पाकिस्तान एक सौ चौवन का भारत से बुरी स्थिति में थे, ठीक है। मुझे लगता है कि आगे बढ़ना चाहिए हमें, ठीक है। दबायो दबाव समायोजित मानव विकास सूचकांक के आधार पर आकलन करने पर एचडीआई में शीर्ष स्थान पर रहा नॉर्वे। पीएचडीआई सूचकांक में पंद्रह स्थान नीचे चला जाता है। इस सूचकांक में शीर्ष स्थान पर आयरलैंड रहता है। पेरिस समझौते के तहत भारत ने अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन क्षमता को 2005 के स्तर पर स्तर से वर्ष 2030 तक 33 से 35 परसेंट कम करने और गैर जीवाश्म ईंधनों ईंधन स्रोतों से 40 परसेंट तक विद्युत शक्ति क्षमता प्राप्त करने का वादा किया था। भारत में सौर क्षमता मार्च 2014 में 2.6 गीगावाट से बढ़कर 2019 में 30 गीगावाट हो गई और परिणाम स्वरूप इसमें निर्धारित समय से चार वर्ष पूर्व ही अपना लक्ष्य हम लोगों ने प्राप्त कर लिया। 2019 में भारत को संस्थापित सौर क्षमता के में पांचवा स्थान प्राप्त हुआ है। एक बात और आपको बता दूं, देखिए देखिए ये आप सोचिए, एक समय के बाद कोयला और ये कच्चा तेल खत्म हो जाएगा और आप सोचिए कि बिना ऊर्जा के आज के समय में जिंदा रह पाना मुझे लगता है असंभव लगता है।
आप देखिए बिजली को आप लोग देख लीजिए, का अगर नहीं बनेगी तो क्या स्थिति हमारी रहेगी। आज हमारी ज़रूरत बन चुकी है एक तरह से, और इसके बिना मुझे लगता है कि जीवन बड़ा मुश्किल रहेगा अगर रहेगा भी तो। तो इसके लिए विकल्प खोजे रहा है। अब देखिए सूर्य भगवान तो कभी खत्म होंगे नहीं, जब तक पृथ्वी रहेगी हमारा जीवन रहेगा, पानी तब तक खत्म नहीं होगा। तो हम लोग पानी से और सूर्य भगवान से हम लोग विद्युत बनाने की बात कर रहे हैं, ऊर्जा प्राप्त करने की बात कर रहे हैं, नवीकरणीय स्रोत कहते हैं। भारत और उनके पड़ोसी देशों का प्रदर्शन बात करें तो ये देखिए पुराने हैं, मुझे लगता है कि बताना जरूरी नहीं है। अगर आप लोग चाहें तो पढ़ लीजिए और नहीं चाहें तो अपना पढ़िए, लेकिन मुझे लगता है कि जब पेपर देने जा रहे हैं उस समय जरूर आप लोग उस साल का पढ़ के जाएंगे। लैंगिक असमानता सूचकांक महिलाओं के प्रजनन स्वास्थ्य और सशक्तिकरण आर्थिक सक्रियता पर आधारित होता है। मानव विकास रिपोर्ट 2010 में विकसित बहुआयामी गरीबी निर्देशांक की धारणा उपलब्ध प्रत्यायम प्रत्यागम पर आधारित यह गरीब गरीबी की माप का अधिक व्यापक दृष्टिकोण यह उनकी तीन आयामों की यथा स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन निर्वाह का स्तर पर आधारित है, जो मानव विकास सूचकांक एचडीआई के लिए है। खुशहाली की बात करें तो खुशहाली मनुष्य मात्र की आकांक्षा है जो कि सामाजिक प्रगति का पैमाना बन सकता है, और दुनिया भर के देशों के लोग खुश हैं कि नहीं, इसकी सही माप की कुंजी खुशहाली शब्द से के अर्थ में है, निहित है। खुशहाली के की माप के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का एक निकाय सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क ने 2012 में विश्व खुशहाली रिपोर्ट का प्रकाशन किया था, और इस रिपोर्ट में राष्ट्रों की खुशहाली की माप की जाती है और जिसका मूल उद्देश्य होता है कि राष्ट्रों को लोक नीति का पथ प्रदर्शन करना है। खुशहाली की माप छह कारकों के आधार पर होती है, प्रति व्यक्ति आय, जीडीपी, क्रय शक्ति की तुलना के आधार पर। अब आप सोचिए कि आपके पास पैसा है, आपके पास आय हो रही, तो आप देखिए आधी से अधिक समस्याएं खत्म हो जाती, खुश रहेंगे, सामाजिक सहयोग मिल रहा है, समाज में आपको सहयोग मिल रहा है, स्वस्थ जीवन प्रत्याशा है, यानी कि आप स्वस्थ हैं, जीवन विकल्पों के चयन की स्वतंत्रता है, आप कोई भी विकल्प चुन सकते हैं, उदारता, भ्रष्टाचार का बोध, अगर ये सभी अच्छी स्थिति में है तो आप सोचिए कि हमारा खुशहाल रहते हैं। जैसे विश्व खुशहाली रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो 19 मार्च को संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में सतत विकास नेटवर्क के, के द्वारा विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2021 जारी की गई थी। तो याद रखिए संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में कौन जारी करता है? विकास समाधान नेटवर्क। 2019 के 2021 के लिए अंतर्राष्ट्रीय खुशहाली दिवस की theme happiness for all for year था। इस रिपोर्ट इस वर्ष यह रिपोर्ट विश्व के लोगों पर कोविड नाइन्टीन के प्रभाव पर केंद्रित है, क्योंकि आप देखिए कोविड महा, महामारी ने कितनी बुरी तरह से हमको प्रभावित किया है। इस सूची में एक सौ उनचास देशों को शामिल किया गया, जिसमें फिनलैंड पहले पर है। अब आप सोचिए फिनलैंड भी यूरोप का ही देश है और लगातार चौथे वर्ष विश्व का सबसे खुशहाल देश है। फिनलैंड के बाद आइसलैंड दूसरे, डेनमार्क तीसरे, स्विट्जरलैंड चौथे, नीदरलैंड पांचवें, स्वीडन छठवें, जर्मनी सातवें, नॉर्वे आठवें स्थान पर है। और रिपोर्ट में आप देखें अफगानिस्तान के अफगानिस्तान एक सौ उनचासवें सबसे नाखुश देश है, क्योंकि अफगानिस्तान में आपने देखा है क्या स्थिति रही है।
आप देखा है ना कि कोरोना ने तो जैसे प्रभावित किया था तो क्या किया ही है, और वहाँ तो आदमियों को मतलब आप सोचिए वहाँ के लोग भागते हैं दूसरे देश में रहने के लिए, कब बम फट जाए, कब क्या हो जाए मालूम ही नहीं है ना आय का कोई, गरीब देश है, आप देखिए बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है। इस सूची में अंतिम स्थान पर पांच स्थान पर आप देखेंगे खुशहाल में एक सौ उनचास पर आपका अफगानिस्तान, एक सौ अड़तालीस पे जिम्बाब्वे और रमाम एक सौ सैंतालीस पर रवांडा, एक सौ चालीस पे बोत्सवाना, लेसोतो। मुझे लगता है कोई सूचकांक इंडेक्स निकलता है सो उसमें टॉप पर क्या स्थिति है किस देश की, उसे याद रखा करिएगा। किन बातों को ध्यान में रखते हुए इस, उस सूचकांक को जारी किया जाता है, बनाया जाता है, उस पर ध्यान रखा करिएगा, उस पॉइंटों को याद रखा करिएगा। नीचे से टॉप कौन कर रहा है उन पर भी याद रखा करिएगा। भारत की स्थिति क्या है उस पर भी याद रखा करिएगा। भारत के पड़ोसियों की स्थिति क्या है। मुझे लगता है इतना पॉइंट आप लोगों के लिए काफी है पेपरों के लिए, ठीक है। ये देखिए अंतर्राष्ट्रीय वैश्विक प्रमुख सूचकांक हैं, इन्हें देख लीजिए एक बार। वैसे आप देखिए कुछ नए हैं कुछ पुराने हैं, और जब आप लोग पेपर देने जा रहे हो, मैं फिर से बोल रहा हूँ, तब तो आप लोगों को एक बार नए जो भी अपडेट करके जाना ही है। ये सूचकांक हो गए, वर्ष हो गए, सम्मिलित देश, भारत की रैंकिंग, शीर्ष तीन देश, निम्न तीन देश, जारी करने वाली निकाय। मानव विकास सूचकांक की बात करें 2020 में आप सम्मिलित अर्थव्यवस्थाएं एक सौ नवासी देश थे और एक सौ इकतीसवें पर हमारी स्थिति रही थी। टॉप की बात करें तो नॉर्वे, आयरलैंड, स्विट्जरलैंड टॉप पर थे, नाइजर सबसे नीचे था और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा मानव विकास सूचकांक जारी किया जाता है। कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक 2021, इसमें अंठानवे देश शामिल किए गए थे। भारत की स्थिति छियासीवें नंबर की थी। न्यूजीलैंड, वियतनाम और ताइवान टॉप पर थे, ब्राजील अंठानवेवें नंबर पर था और लावी इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रेलिया ने इसे बनाया था, जारी किया था। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 का है, एक सौ छप्पन देश शामिल थे, एक सौ चालीसवें पर हमारा नंबर रहा। समझ सकते हैं कि हमारी स्थिति देखिए सब में टॉप, नीचे से टॉप कर रहे हैं। आइसलैंड, फिनलैंड, नॉर्वे टॉप पर थे, अफगानिस्तान सबकी बुरी, सबसे बुरी स्थिति में था एक सौ छप्पनवें पर, और विश्व आर्थिक मंच इसे जारी करता है। कारोबारी सुगमता सूचकांक 2020 का है, 190 देश शामिल थे, तिरसठवें नंबर पर हमारा नाम नंबर रहा था। न्यूजीलैंड, सिंगापुर, हांगकांग और एस ए आर चीन, ये आपका टॉप पर थे। सोमालिया सबसे नीचे से टॉप कर रहा था एक सौ नब्बेवें, विश्व bank से जारी करती है। वैश्विक वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 का है, 107 देशों को शामिल किया गया था, चौरानवे नंबर पर हमारा नाम है। तो आप समझिए कितनी भुखमरी हमारी क्या स्थिति है। बेलारूस, वो, बोस्निया और हर्जेगोविना चार संयुक्त रूप से ब्राजील, ये सभी टॉप पर थे और चार नीचे से टॉप कर रहा, नीचे से टॉप कर रहा था। कंसर्न वर्ल्ड वाइड आयरलैंड वेल्ट हंगर हेल्क ये जर्मनी की संस्था है, इसने ये जारी करती है दोनों मिलकर। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 का है, 131 देश शामिल थे, 48वें पर हमारा नंबर है। स्विट्जरलैंड, स्वीडन, यूएसए टॉप पर है। यमन 131वें नंबर पर है, नीचे से टॉप कर रहा है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन इसे जारी करता है। फिर आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021, 180 देशों को शामिल किया गया, 142वें पर हमारा नंबर है। नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क टॉप पर है। इरिटिया नीचे से टॉप कर रहा है, 180वें। इसे कौन तैयार करता है? रिपोर्ट्स सेंस फ्रंटियर्स पेरिस और सेंटर फॉर सिविल कौन जारी करता है? रिपोर्टर्स सेंस फ्रंटियर पेरिस की संस्था है, इसके द्वारा जारी किया जाता है। फिर आप देखेंगे वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 का है, एक सौ चौरासी देश इसमें शामिल है, 121वें पर हमारा नंबर है। सिंगापुर, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया इसमें टॉप पर है। सेंटर फॉर सिविल सोसाइटी के द्वारा इसे जारी किया जाता है। बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 इस किसका है? तिरपनवे पर हमारा, तिरपन देशों को शामिल किया गया था, चालीसवें पर हमारा नंबर है। यूएसए, यूके, जर्मनी टॉप पर है। वेनेजुएला तिरपनवे नंबर पर है, नीचे से टॉप कर रहा है। US chamber of commerce global innovation policy centre के द्वारा इसे जारी किया जाता है। लोकतंत्र सूचकांक, लो हम लोग जो लोकतंत्र सबसे बड़े, विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र होने का दम भरते रहते हैं ना, इसमें देखिए हमारी स्थिति क्या है। ये 2020 का है, एक सौ पैंसठ देशों को शामिल किया गया, तिरपनवे नंबर पे हम लोग। नॉर्वे, आइसलैंड, स्वीडन टॉप पर हैं। उत्तर कोरिया सबसे बुरी स्थिति में है, एक सौ छियासठवें, एक सौ पैंसठवें नंबर पर। The economic, the economist intelligence unit के द्वारा जारी किया जाता है। विश्व वित्तीय स्पर्धात्मक सूचकांक 2021 का है, चौंसठ देशों को शामिल किया गया था। भारत तैंतालीसवें नंबर पर था। स्विट्जरलैंड, स्वीडन, डेनमार्क टॉप पर थे। वेनेजुएला चौंसठवें, आईएमडी के द्वारा इसे तैयार किया जाता है। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 का है, एक सौ पैंसठ देश शामिल थे, एक सौ बीसवें पर हमारा नंबर है। स्वीडन, डेनमार्क, जर्मनी टॉप पर है। सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक ये एक सौ पैंसठवें स्थान पर नीचे से टॉप कर रहा है। आप देखेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क और वर्ल्ड्समैन स्टेप टैग के द्वारा इसे जारी किया जाता है। वैश्विक खुशहाली की बात कर लेते हैं, 2021 का है। इसमें आप देखिए 2021 एक सौ उनचास देशों को शामिल किया गया, एक सौ उनतालीसवें पर हमारा नंबर है। फिनलैंड, आइसलैंड, डेनमार्क टॉप पर है। अफगानिस्तान एक सौ उनचासवें। सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा इसे जारी किया जाता है। तो हम सोचिए कितने खुश हैं। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020 का 180 देशों को शामिल किया गया था, एक सौ अड़सठवें स्थान पर है। डेनमार्क, लग्जमबर्ग, स्विट्जरलैंड ये टॉप पर है और लाइबेरिया एक सौ अस्सीवें स्थान पर है।
और एल विश्वविद्यालय के द्वारा इसे जारी किया गया था। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 का है, संतावन देश इसमें शामिल किए गए थे। दस भारत दसवें नंबर पर है, पहले पर कोई नहीं, चीन ताइपे संतावनवें नंबर पर। जर्मन वॉच के द्वारा ये जारी किया जाता है। वैश्विक जोखिम सूचकांक 2021 का 180 देश शामिल किए गए थे, सातवें पर हमारा नाम है। मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, बहमास ये टॉप पर हैं, जर्मन वॉच के द्वारा ये भी जा, जारी किया जाता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। देखिए उसकी खुशहाली की बात कर रहे थे, एक सौ उनतालीसवें स्थान पर हमारा नंबर है और इस सूची में, और 2020 में एक सौ छप्पन देशों में हमारा नंबर कितना था, एक सौ चवालीसवां। भारत के पड़ोसियों की बात करें तो पाकिस्तान एक सौ पाँचवें बा, बांग्लादेश एक सौ एक, चीन एक सौ, चीन चौरासी, नेपाल सतासी, म्यांमार एक सौ छब्बीस, श्रीलंका उनतीस। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट की बात करें तो वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट स्विट्जरलैंड स्थित विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी की जाती है। 2006 में पहली बार जारी की गई थी। रिपोर्ट में चार बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए तैयार की जाती है। विभिन्न मानकों पर व्यापक सर्वे और अध्ययन के आधार पर आंकड़े जारी किए जाते हैं। एक तो स्वास्थ्य, उत्तरजीविका, राजनीतिक सशक्तिकरण और शिक्षा का अवसर, आर्थिक भागीदारी और अवसर। और याद रखिए पहली बार इस सूचकांक को कब जारी किया जाता है किसी सूचकांक को, उस पॉइंट को भी नोट कर लिया करिए, ठीक है। यह सूचकांक जीरो से एक के मध्य विस्तारित होता है। इसमें एक का अर्थ पूर्ण लैंगिक समानता, जीरो का अर्थ होता है पूर्ण लैंगिक असमानता। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 को अगर देखें तो विश्व आर्थिक मंच द्वारा 31 मार्च 2021 को वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2021 जारी की गई थी। इसमें एक सौ छप्पन देश शामिल थे। इस सूचकांक में टॉप पांच देशों की बात करें तो Iceland, Finland, Norway, New Zealand, Sweden है। इस सूची में निचले से टॉप करें तो एक सौ छप्पनवें पर अफगानिस्तान को रखा गया, यमन को एक सौ पचपनवें पर, एक सौ चौवन पर ईरान, इराक को, पाकिस्तान को आप देखिए एक सौ तिरपन पर, सीरिया को एक सौ बावन। भारत उसके पड़ोसियों की बात करें तो इस सूचकांक में भारत को जीरो दशमलव छः दो छः दो पाँच स्कोर के साथ एक सौ चालीसवां स्थान मिला है। तो आप सोचिए हमारी भी स्थिति बहुत बुरी ही है। 2020 में भारत एक सौ तिरपनवें स्थान, एक सौ तिरपन देशों में एक सौ बारहवें स्थान पर था, यानी कि नीचे खिसके हैं हम लोग। भारत के पड़ोसियों की बात करें तो बांग्लादेश पैंसठवें, नेपाल एक सौ छः, चीन एक सौ सात, श्रीलंका एक सौ सोलह, भूटान एक सौ तीस, पाकिस्तान एक सौ तिरपन। तो ये भी याद रखिएगा। इस सूचकांक में विश्व के अनविकसित देशों में जर्मनी ग्यारहवें, फ्रांस सोलहवें, यूएसए तेईसवें, कनाडा चौबीसवें, यूएसए यूएसए आपका तीसवें और जापान एक सौ बीसवें। विकसित देशों की बात करें तो आप देखेंगे दक्षिण अफ्रीका सोलह, रूस इक्यासी, ब्राजील तिरानवे, चीन एक सौ सात और भारत एक सौ चालीस। ब्रिक्स में, ब्रिक्स देशों में आप देखते होंगे अब दक्षिण अफ्रीका शामिल है, रूस शामिल है, ब्राजील और चाइना, भारत। आइसलैंड लगातार बारहवीं बार दुनिया का सबसे लिंग समान वाला देश है, आप समझ सकते हैं। सूचकांक के विभिन्न क्षेत्रों में भारत की रैंकिंग इस प्रकार है। स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविका में एक सौ पचपनवें, फिर आप देखिए शैक्षणिक उपलब्धि में एक सौ चौदह, राजनीतिक सशक्तिकरण इक्यावन, फिर बहुआयामी गरीबी सूचकांक भी सुना होगा। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक को 2010 में ऑक्सफोर्ड निर्धनता मानव पहल तथा संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा विकसित किया गया था। यह सूचकांक 107 विकासशील देशों की बहुआयामी गरीबी मापने की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली है और इसे प्रतिवर्ष जुलाई माह में संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास पर उच्च स्तरीय राजनीतिक फोरम में जारी किया जाता है। यह आय आधारित सूचियों से परे गरीबी का निर्धारण करने के लिए विभिन्न कारकों का उपयोग करता है। यह सूचकांक तीक्ष्ण बहुआयामी निर्धनता का निर्देशक निर्देशांक है। बहुआयामी गरीबी सूचकांक तीन आयाम होते हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर। इसके आकलन हेतु निम्नलिखित दस संकेतकों का भी प्रयोग करते हैं। स्वास्थ्य, इसमें आप देखेंगे बाल मृत्यु दर, पोषण, शिक्षा में स्कूल के वर्ष, बच्चे नामांकित, जीवन स्तर में आप देखेंगे रसोई गैस, शौचालय, पानी, बिजली, फ्लोर, संपत्ति। स्वास्थ्य में प्रत्येक सूचकांक को एक छठवां के बराबर भारांकन मिला है। इसे बाल मृत्यु दर, यदि किसी परिवार में बच्चे की मृत्यु हो गई हो तो वह स्वास्थ्य सेवाओं से वंचित माना जाएगा। ठीक है। पोषण में यदि कोई भी बच्चा या वयस्क जिसके बारे में पोषण संबंधी सूचना उपलब्ध है, यदि वह कुपोषित है तो वह पौष्टिक भोजन से वंचित माना जाएगा। शिक्षा, प्रत्येक सूचक का सूचक को एक छठवें के बराबर भारांकन मिला है। शिक्षा को विद्यालय में शिक्षा प्राप्त करने के लिए वर्ष, यदि किसी परिवार का कोई भी सदस्य पाँच वर्ष तक विद्यालयी शिक्षा प्राप्त करने से वंचित रहा हो। विद्यालय में उपस्थिति, यदि एक से आठ वर्ष तक की आयु का कोई बच्चा जो विद्यालय जाने लायक था विद्यालय जाने से वंचित रहा हो। जीवन स्तर, प्रत्येक सूचकांक को मैं आप देखिए सूचक में एक अठारह के बराबर भारांकन मिलता है। विद्युत, यदि किसी घर में बिजली संयोजन ना हो तो वह वंचित माना जाएगा। पेयजल, यदि किसी परिवार की स्वच्छ पेयजल स्रोत तक पहुंचना हो या वो उस स्रोत तक आने जाने में तीस मिनट से अधिक समय लगता हो तो ऐसा परिवार वंचित माना जाएगा। स्वच्छता, यदि परिवार को पर्याप्त स्वच्छता उपलब्ध नहीं है या सामूहिक शौचालय प्रयुक्त किया जाता हो तो वह वंचित माना जाएगा। फर्श, यदि घर का फर्श धूल युक्त बालू युक्त जो गोबर से लीपा गया हो तो वह वंचित माना जाएगा। भोजन पकाने का उद्देश्य, यदि घर में भोजन पकाने के लिए लकड़ी, कोयला या गोबर के उपला प्रयोग होता है। अस्थि या ऐसे परिवार व्यक्तियों को वंचित माना जाए जिनके पास radio, TV, television, cycle, telephone, cycle, motorcycle या रेफ्रिजरेटर जैसी अस्थियों में से कोई भी एक से अधिक अस्थि ना हो, उनके पास पास कार या ट्रैक्टर ना हो। निर्धन कौन है? उपयुक्त वस्तुगत अभिलक्षण के आधार पर ऐसे सभी व्यक्तियों को बहुआयामी गरीब गरीब माना जाता है जो इनसे एक तिहाई या इससे अधिक आयामों से वंचित हों, उनके पास ये सुविधाएं ना हो। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक की निगरानी करने के लिए नीति आयोग द्वारा राष्ट्रीय फ्रेमवर्क का निर्माण किया जा रहा है। नीति आयोग भारत में एमपीआई की निगरानी के लिए नोडल एजेंसी है। वैश्विक एमपीआई भारत सरकार के द्वारा पहचाने गए उनतीस चुनिंदा वैश्विक सूचकांकों में से एक है, जिन्हें सुधार और विकास के लिए वैश्विक संकेतक के रूप में जाना जाता है। जी I R G में शामिल सूचकांक महत्वपूर्ण सामाजिक और आर्थिक संकेतकों के आधार पर भारत के प्रदर्शन का मापन और निगरानी में मदद करते हैं। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2020 को देख लीजिए और जिस समय आप लोग पेपर देने जाएं उस समय उस साल का देख के जाइएगा। 16 जुलाई 2020 को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और ऑक्सफोर्ड गरीबी मानव विकास पहल द्वारा वैश्विक बहुआयामी बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2020 जारी किया गया। और प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार 107 विकासशील देशों में 1.3 बिलियन लोग बहुआयामी गरीबी से प्रभावित हैं और बच्चे बहुआयामी गरीबी की उच्च उच्च दर प्रदर्शित करते हैं। बहुआयामी बहुआयामी गरीबी लोगों में से लगभग आधे 644 मिलियन 18 वर्ष से कम आयु है के हैं और छह वयस्क में से एक की तुलना में तीन में से एक बच्चा गरीब है। उप सहारा अफ्रीका 588 मिलियन, दक्षिण एशिया 530 मिलियन में लगभग आप देखेंगे चौरासी दशमलव तीन परसेंट बहुआयामी गरीब लोग रहते हैं। 107 मिलियन बहुआयामी गरीब लोग 60 या उससे अधिक उम्र के हैं। पैंसठ देशों ने अपने वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक में काफ़ी कमी दर्ज की, की है। क्या की है? कमी दर्ज की हुई है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। आंकड़े आंकड़ों के साथ भारत समेत चार देशों ने पाँच दशमलव पाँच से दस दशमलव पाँच वर्षों के अपने वैश्विक बहुआयामी गरीबी को कम करके आधा कर लिया है। चीन वर्ष 2010 से 2014 के मध्य 70 मिलियन लोग, बांग्लादेश में आप देखें 2014 से 2019 के मध्य 19 मिलियन लोग बहुआयामी गरीबी के कुछ चक्र से बाहर निकलने में कामयाब हो गए। सड़सठ परसेंट बहुसंख्यक गरीब लोग मध्यम आय वाले देशों में रहते हैं। भारत ने 2010 में आप देखिए 2005-6 से 2015-16 में राष्ट्रीय स्तर पर 273 मिलियन लोगों की बहुआयामी गरीबी से बाहर निकाला है। अच्छी बात है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक ये 2020 है। 12 अक्टूबर 2020 को वैश्विक भुखमरी सूचकांक जारी किया गया था। इस सूचकांक में एक सौ एक सौ सात देशों को शामिल किया गया था। जी एच I 2020 का प्रकाशन संयुक्त रूप से दो गैर सरकारी संगठनों यथा कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वर्ल्ड हंगर हेल्ड हेल्प द्वारा किया जाता है। इन दोनों संस्थाओं को याद रखिए। जी एच I का सृजन वर्ष 2006 में वॉशिंगटन डीसी स्थित अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान के अनुसंधानकर्ताओं द्वारा किया गया था। हालांकि वर्ष 2018 में अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान ने जी एच I के प्रकाशन से स्वयं को अलग कर लिया था। अब यह सूचकांक वर्ल्ड वेल्ट हंगर हेल्प और कंसर्न वर्ल्ड वाइड की संयुक्त परियोजना के रूप में प्रकाशित किया जा रहा है।
जी एच आई को चार संकेतकों, इसमें अल्प पोषण, बाल दुबलापन, बाल ठिंगनापन, बाल मृत्यु दर के आधार पर तैयार किया जाता है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक 100 आधार बिंदुओं के पैमाने पर तैयार किया जाता है, जिसमें शून्य सबसे अच्छा स्कोर रहता है, 100 सबसे खराब स्कोर माना जाता है। फिलहाल यह दोनों स्थितियों व्यवहार में नहीं पाई जाती, व्यवहार में शून्य से 100 के बीच स्थिति पाई जाती है। और वैश्विक भुखमरी सूचकांक में अगर आप देखें तो नौ नौ दशमलव नौ या उसके ऊपर अल्प, 10 से लेकर उन्नीस दशमलव नौ मध्यम, 20 से लेकर आप देखिए चौंतीस दशमलव नौ गंभीर, 35 से उनचास दशमलव नौ भयावह और 50 या उससे अधिक स्कोर भुखमरी की चरम पर स्थिति को प्रदर्शित करता है। सूचकांक में भारत को गंभीर स्थिति में रखा गया है, इसे 27.2% के साथ, ठीक है। और 2020 में भारत सूडान के साथ संयुक्त रूप से चौरानवेवें स्थान पर है। आप समझ सकते हैं हमारे देश में क्या स्थिति है। जी एच आई 2020 में भारत को अपने पड़ोसी देशों यथा चीन 117, लंका श्रीलंका 64, नेपाल 73, बांग्लादेश 75, पाकिस्तान 88 की तुलना में निचली रैंक प्राप्त हुई है। यानी कि हमारे पाकिस्तान जो पड़ोसी है उससे भी हमारी बुरी स्थिति है। आप सोचिए 2019 में भारत की रैंकिंग 107 देशों में एक सौ, एक सौ सत्रह देशों में कितना एक सौ बारह भी एक सौ दो पर थी। जी एच आई में अगर टॉप पर देखना है 2020 के तो बेलारूस, बो, बोस्निया और हर्जेगोविना, ब्राजील, चिली और चीन देखने को मिलेगा। और जी एच आई में अगर नीचे से आपको देखना है तो चाड, तैमोर लेस्ते, मेडागास्कर भुखमरी की भयावह स्थिति का सामना कर रहे हैं। इकतीस देश भुखमरी की गंभीर स्थिति में है 2020 के हिसाब से देखें। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक ये 28 जनवरी 2021 को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2020 जारी किया गया था। तो सबसे पहले तो यही याद रखिए कौन जारी करता है, इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा। इस सूचकांक में 180 देशों या क्षेत्रों की रैंकिंग प्रदान की गई, 180 देशों को शामिल किया गया। यह सूचकांक 0 से 100 अंकों तक विस्तारित है, जिसमें 0 अर्थ सर्वाधिक भ्रष्ट और 100 सबसे अधिक ईमानदार, ठीक है। और इस सूचकांक में न्यूजीलैंड और डेनमार्क संयुक्त रूप से शीर्ष पर रहे हैं, स्कोर 88 रहा है। इसके पश्चात फिनलैंड, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर, स्वीडन संयुक्त रूप से तीसरे स्थान पर रहे हैं। स्वीडन स्कोर आप देखेंगे पचासी रहा है। सूचकांक में सोमालिया और दक्षिण सूडान संयुक्त रूप से सबसे अंतिम स्थान पर रहे हैं, इसका स्कोर कितना रहा बारह। इस सूचकांक में भारत को छियासीवां स्थान मिला है। भारत के साथ छियासी स्थान पर मोरक्को है, बुर्किना फासो, त्रिनिदाद और टोबैगो, टर्की, तैमूर लेस्ते। गत वर्ष दो हज़ार अस्सीवें स्थान पर था, स्कोर हमारा इकतालीस था और इस वर्ष स्कोर चालीस है। भूटान चौबीस, चीन अठहत्तर, श्रीलंका चौरानवे, नेपाल एक सौ सत्रहवें, पाकिस्तान एक सौ चौबीस, बांग्लादेश एक सौ छियालीस स्थान पर है। यूएसए आप देखेंगे पच्चीसवें स्थान पर, जापान उन्नीसवें, यूके, ऑस्ट्रेलिया, हांगकांग संयुक्त रूप से ग्यारहवें स्थान पर है।
तो ये कुछ आपके सूचकांक हो गए। फिर से आपसे बोल रहा हूँ कि जब आप लोग पेपर देने जाएं उस समय आप लोग ज़रूर इन्हें अपडेट करके जाएं, किस संस्था ने कब जारी किया था, किन बातों को ध्यान में रखते हुए ये जारी किया जाता है, समझ रहे हैं। अब चलते हैं हम लोग राष्ट्रीय आय की बात कर लेते हैं। चले, किसी भी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष के दौरान, कितना, एक वर्ष के दौरान उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को हम लोग राष्ट्रीय आय कहलाते हैं। किसी भी अर्थव्यवस्था में, मान लीजिए हमारे देश की अर्थव्यवस्था में एक वर्ष के दौरान जो उत्पादित अंतिम उत्पादित जो अंतिम वस्तुएं और सेवाओं का जो मूल्य है उसे ही हम लोग राष्ट्रीय आय कह देते हैं। और भारत की राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय की गणना का प्रथम प्रयास दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में किया था। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है कि भारतीय जो राष्ट्रीय आय है और प्रति व्यक्ति आय का की गणना का प्रथम प्रयास किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने उन्नीस अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में। नौरोजी के आकलन के अनुसार उन्नीस अठारह सौ अड़सठ में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये थी और एफ सिरास ने वर्ष उन्नीस सौ ग्यारह में प्रति व्यक्ति आय उनचास बताया था। स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व इस दिशा में प्रथम आधिकारिक प्रयास वाणिज्य मंत्रालय आर्थिक सलाह कार्यालय द्वारा किया गया था। उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष अध्यक्ष पीसी महालनोबिस थे और doctor R Gadgil V K R B Rao इस समिति के सदस्य थे। इस समिति की पहली रिपोर्ट उन्नीस सौ इक्यावन में प्रस्तुत की गई थी, जिनके अनुसार उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास के भारत की राष्ट्रीय आय आठ हजार सात सौ दस करोड़ और प्रति व्यक्ति आय की बात करें तो दो सौ पच्चीस रुपये रखी गई थी। कितनी? दो सौ पच्चीस रुपये रखी गई थी। एक और बात बता दूं आपको, देखिए औसत निकाली जाती है। कई लोगों को आप देखते हैं कि घर में खाने के लिए नहीं रहता है और कई लोगों को आप देखिए कि बहुत सारा पैसा रहता है, तो औसत निकाला जाता है, तो इसमें असमानता देखने को मिलेगी। वित्त मंत्रालय भारत में राजकोषीय नीति तैयार करता है। कौन? वित्त मंत्रालय। भारत में राष्ट्रीय आय के आंकड़ों आंकड़े वित्तीय वर्ष दो एक अप्रैल से इकतीस मार्च पर आधारित होते हैं। अगर आपसे पूछिए वित्तीय वर्ष तो एक अप्रैल से लेकर शुरू होती है, इकतीस मार्च पर खत्म होगी। भारत में सांख्यिकीय विभाग के अंतर्गत केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सी एस ओ, इसकी स्थापना मई उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। राष्ट्रीय आय आय के आकलन और प्रकाशन के लिए उत्तरदायी है। इस कार्य में राष्ट्रीय वित्तीय दर सर्वेक्षण कार्यालय यानी कि एन एस एस ओ केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की मदद करता है। लेकिन वर्ष दो हज़ार उन्नीस में केंद्र सरकार ने सी एस ओ और N S S N S S O का विलय करके सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अधीन राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय की स्थापना कर दी है। ठीक है, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय की बात करें एन एस ओ की, तो इसमें सांख्यिकी कार्य, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अधीन 2019 में सीएसओ और एनएसएसओ का विलय करके बनाया गया है। रंगराजन आयोग ने राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग द्वारा यथा निर्धारित सांख्यिकी मापदंडों का कार्यान्वयन और अनुरक्षण करने और केंद्रीय और राज्य एजेंसियों की सांख्यिकी गतिविधियों का समन्वय करने के लिए एनएसओ की परिकल्पना की है। तीन महानिदेशक महानिदेशक सांख्यिकी, महानिर्देश निदेशक और महा समन्वय और प्रशासनिक नीति और महानिदेशक आप देखेंगे तो राष्ट्रीय सर्वेक्षण और जो सचिव को प्रतिवेदन करता है, एक तरह से कैसे सचिव को प्रतिवेदन करता है। फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा, जिसे आप लोग शॉर्ट में एनएससी कहते हैं। यह रंगराजन आयोग की अनुशंसा के अंतर्गत 2005 में गठित स्वायत्त निकाय है और भारत के मुख्य सांख्यिकी सांख्यिकीविद और सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अधीन के सचिव राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के भी सचिव होते हैं। और इसके गठन का उद्देश्य आंकड़ों के संग्रहण के संबंध में देश में सांख्यिकी एजेंसियों के सामने आने वाली समस्याओं को कम करना है। और साइमन कुज कुजनेट्स को राष्ट्रीय आय लेखांकन का जन्मदाता भी माना जाता है, जिनके जिन्हें इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी मिला था। फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय आय की लागत। किसी अर्थव्यवस्था की आय यानी कि इसकी कुल उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य की गणना या तो साधन लागत पर की जा सकती है या फिर आप देखिए बाजार लागत पर की जाती है। साधन लागत की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आप देखेंगे फैक्टर कॉस्ट, तो यह मूलतः निवेश की गई लागत होती है जैसे उत्पादक उत्पादक उत्पादन प्रक्रिया के दौरान लग, लगाता है, और जैसे पूंजी की लागत हो गई, ऋणों पर ब्याज, कच्चा माल, श्रम, किराया, बिजली आदि। अर्थात किसी वस्तु या सेवा के उत्पादन में उपभोग या उपयुक्त उत्पादक कारकों के संपूर्ण मूल्य को साधन लागत कहा जाता है। और इन वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादक उत्पादन के दौरान इन कारकों की लागत की आकलन करते हैं। इसके बाद उस वस्तु या सेवा का मूल्य निर्धारित किया जाता है। साधन लागत में सरकार को भुगतान किए गए किए गए कर को शामिल नहीं किया जाता है, क्योंकि यह प्रत्यक्ष तौर पर उत्पादन प्रक्रिया में शामिल नहीं होता है, परंतु कोई अनुदान प्राप्त की की जाती है तो उसे साधन लागत में शामिल किया जाता है जरूर। फिर आप देखेंगे बाजार लागत। बाजार लागत वह मूल्य होता है जिसे एक उपभोक्ता द्वारा किसी वस्तु या सेवा को खरीदते समय किसी विक्रेता को अदा करता है। बाजार लागत वस्तुओं एवं सेवा की साधन लागत पर अप्रत्यक्ष कर, सैन वैट, केंद्रीय उत्पाद शुल्क सीएसटी जोड़ने के बाद निकाली जाती है। यानी बाजार मूल्य पर पहुंचने के लिए साधन लागत में सरकार को भुगतान किए गए कर को शामिल किया जाता है, जबकि सरकार द्वारा दी गई अनुदान को साधन लागत में से घटा दिया जाता है, क्योंकि साधन लागत निर्धारण के समय वो उसकी गणना कर ली जाती है। फिर मूल्य वर्धन धारण होता है।
मूल्यवर्धन की धारणा, राष्ट्रीय उत्पाद या घरेलू उत्पाद का सही मूल्य निकालने के लिए जिससे कोई वस्तु या सेवा दोहरी गणना में ना आए, यानी माध्यमिक वस्तुओं या प्रयुक्त आगतों को आकलन में आने से रोकने के लिए हम जिस विधि का प्रयोग करते हैं उसे ही मूल्य वर्धन विधि कहते हैं। मूल्य वर्धन उत्पादन प्रक्रिया में श्रम पूंजी तथा अन्य साधनों के योगदान को प्रदर्शित करता है और जब हम इसमें उत्पाद पर लगे करों के मूल्य को जोड़ देते हैं तो उसमें से उत्पाद अनुदान को घटा देते हैं तो सभी निवासी उत्पादक इकाइयों के ऐसे मूल्यवर्धन वर्धनों का योग ही जीडीपी होता है। अतः किसी भी राष्ट्र का जीडीपी सकल मूल्यवर्धन जीवीए का योग होता है और जिसमें ह्रास नहीं निकाला गया पर कर तथा अनुदान का समायोजन किया गया है। ठीक है, भारतीय भारत आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय आय की गणना साधन लागत पर किया करता है। जनवरी 2019 में केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना बाजार मूल्य पर की जा रही है, जो वास्तव में बाजार लागत पर ही है। सकल मूल्य वर्धन जीबीए में उत्पाद करों को शामिल करने के बाद के बाद बाजार मूल्य ज्ञात होता है। उत्पाद कर केंद्र और राज्यों के अप्रत्यक्ष कर होते हैं। ठीक है, जीएसटी भी आप लोगों ने सुन लिया। आप तो चालू और स्थिर कीमतों पर राष्ट्रीय आय की बात करें तो चालू कीमतों पर राष्ट्रीय आय, जब राष्ट्रीय आय को पिछले बाजार मूल्यों पर मापा जाता है तो उसे चालू कीमतों पर राष्ट्रीय आय कहते हैं। चालू कीमतों पर राष्ट्रीय आय को मौद्रिक क्या कहते हैं, आय कहते हैं। भौतिक आय कहते मौद्रिक आय कहते हैं। क्या कहते हैं? मौद्रिक आय कह देते हैं आप लोग। स्थिर कीमतों पर अगर आपसे पूछे स्थिर कीमतों पर राष्ट्रीय आय, स्थिर कीमतों पर राष्ट्रीय आय से अभिप्राय एक लेखा वर्ष के दौरान एक राष्ट्र के सामान्य नागरिकों द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के उस मौद्रिक मूल्य से जिसे किसी आधार के मूल्य पर मापा जाता है, इसे वास्तविक राष्ट्रीय आय कहा जाता है। किसी देश के आर्थिक विकास का सही सूचक स्थिर कीमत पर राष्ट्रीय आय है। प्रचलित बाजार मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय में में से मुद्रास्फीति की वृद्धि दर घटाने पर स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होती है। अर्थात प्रचलित मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर का मूल्य स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर के मूल्य की अपेक्षा अधिक होगा और यह अंतर मुद्रास्फीति की दर के मूल्य के बराबर होगा। ठीक है, फिर आप देखेंगे किसी भी किसी भी देश के राष्ट्रीय आय के में निम्न निम्न को शामिल नहीं किया जाता है, जैसे मध्यवर्ती वस्तुओं के मूल्य, पुरानी वस्तुओं के मूल्य या घरेलू सेवाओं अथवा कार्य को, वित्तीय संपत्तियों को जैसे अंशपत्र हो गया, ऋण पत्र हो गया आदि क्रय विक्रय को, हस्तांतरण भुगतान को, पेंशन, वजीफा, लॉटरी जीतने को और विदेशों से प्राप्त उपहार को भी इसमें शामिल नहीं किया जाता है। राय राष्ट्रीय आय की गणना के लिए उत्पाद पद्धति और आय पद्धति दोनों का सहारा लिया जाता है। उत्पादित पद्धति इसके तहत माल और सेवाओं की शुद्ध मूल्य वृद्धि का आकलन किया जाता है। इसका प्रयोग कृषि, वन की, पशुपालन, खनन और उद्योग क्षेत्र में किया जाता है। इसके मूल्यवर्धित पद्धति के नाम से भी आप लोग जानते हैं। आय पद्धति, इसमें आप देखेंगे इसके अंतर्गत उत्पादन के घटकों के लिए किए गए भुगतानों का योग किया जाता है। इसका प्रयोग परिवहन, प्रशासन, व्यापार जैसे सेवा प्रदाता की जीडीपी का आकलन करने के लिए करते हैं। आय विधि से राष्ट्रीय आय का आकलन करते समय अवितरित आय को शामिल नहीं किया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय आय की विभिन्न अवधारणा उनके बीच संबंध। तो राष्ट्रीय आय की मूल दो अवधारणाएं हैं, घरेलू उत्पाद, एक राष्ट्रीय उत्पाद। घरेलू उत्पाद की बात करें तो किसी देश की आर्थिक सीमा में स्थित निवासियों और गैर निवासियों द्वारा अर्जित आय को घरेलू उत्पाद कहते हैं। किसी देश की, मान लीजिए हमारे देश की, तो सीमा के अंदर हमारे देश के जो निवासी है या गैर निवासी है उनके द्वारा जो अर्जित आय होती है। घरेलू उत्पाद में आप देखेंगे घरेलू आय में निवासियों का हिस्सा, घरेलू आय में गैर निवासियों का हिस्सा, दोनों को जोड़ा जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय उत्पाद किसी देश की आर्थिक सीमा के भीतर तथा बाहर निवासियों द्वारा अर्जित आय को राष्ट्रीय उत्पाद या सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। जैसे राष्ट्रीय उत्पाद निकालना है तो घरेलू आय, उसमें शेष विश्व को भुगतान की गई साधन राशि से प्लस शेष विश्व में से प्राप्त की गई साधन राशि होती है आय या घरेलू आय, और शेष विश्व से निवल प्राप्ति घटा दी जाती है। इस तरह से आप राष्ट्रीय उत्पाद निकाल सकते हैं। राष्ट्रीय आय की दो, दो अवधारणाएं, घरेलू उत्पाद और राष्ट्रीय उत्पाद के अतिरिक्त से सभी धारणाएं इन्हें इन्हीं का प्रतिरूप हैं या इन्हीं पर आधारित है। राष्ट्रीय आय से संबंधित विभिन्न धारणाओं को निम्न रूप से व्यक्त कर सकते हैं। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, किसी देश की घरेलू सीमा के भीतर स्थित निवासी उत्पादक और गैर निवासी उत्पादक इकाइयों द्वारा एक वर्ष में उत्पादित एक वर्ष में उत्पादित सभी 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 वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य आपका क्या कहलाता है, सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। इसमें देखिए भारत में जो रह रहे हैं वो भी उत्पादन कर रहे हैं या विदेशी हों, सबको जोड़ा जाता है। दूसरे शब्दों में हम लोग कह सकते हैं कि एक लेखा वर्ष में एक देश की घरेलू सीमा में सभी उद्यमियों द्वारा, वहां के निवासी हों या ना हों, अनिवासी हों, सकल मूल्य कृषि को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। सकल मूल्य वृद्धि को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। इसका आकलन राष्ट्रीय एवं निजी उपभोग, सकल निवेश और सरकारी व्यापार शोध योगफल द्वारा किया जाता है। किसी देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप घरेलू उत्पाद आपका सकल घरेलू उत्पाद ही होता है, जीडीपी ही होता है। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के उपयोग, जीडीपी में होने वाले वार्षिक प्रतिशत वार्षिक प्रतिशत परिवर्तन ही किसी अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर है। यह परिणाम परिणाम परिमाणात्मक दृष्टिकोण है। इस आकार से देश की आंतरिक शक्ति का पता चलता है, लेकिन इससे उत्पाद और सेवाओं की गुणवत्ता का पता नहीं चलता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व bank की ओर से सदस्य देशों का तुलनात्मक विश्लेषण इसी के आधार पर किया जाता है। फिर आपने देखा होगा साधन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद किसी वस्तु या या सेवा के उत्पादन में उपभोग या प्रयुक्त उत्पादक कारकों की संपूर्ण मूल्य को साधन लागत कहा जाता है। साधन लागत में सरकार को भुगतान किए गए कर को शामिल नहीं किया जाता है, क्योंकि यह प्रत्यक्ष तौर पर उत्पादन प्रक्रिया में शामिल नहीं होता है। परंतु यदि कोई अनुदान प्राप्त की जाती है तो उसे साधन लागत में शामिल जरूर किया जाता है। सीएसओ सीएसओ द्वारा फरवरी 2015 में जारी निर्देश के अनुसार अब साधन लागत पर व्यक्ति व्यक्त जीडीपी राष्ट्रीय आय को नहीं प्रदर्शित करेगी। बाजार मूल्य पर सकल घरेलू उत्पाद। बाजार मूल्य वह मूल्य है जिसे एक उपभोक्ता द्वारा खरीदते समय किसी विक्रेता को सौंपा गया। बाजार मूल्य पर पहुंचने के लिए साधन लागत में सरकार को भुगतान किए गए कर को शामिल किया जाता है, जबकि सरकार द्वारा किए दी गई अनुदान को साधन लागत में से घटा दिया जाता है। इस तरह से आप निकाल सकते हैं। सकल राष्ट्रीय उत्पाद किसी अर्थव्यवस्था में जीएनपी उस आय को कहते हैं हम लोग ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, जो जीडीपी में विदेशों से होने वाली आय को जोड़ प्राप्त जोड़कर प्राप्त किया जाता है। दूसरे शब्दों में सकल राष्ट्रीय उत्पाद एक वर्ष की अवधि में एक देश के सामान्य नागरिकों द्वारा देश की घरेलू सीमा के अंदर या बाहर उत्पादित की गई अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के सकल मूल्य से है। यदि एक्स देवा एक्स देशवासियों द्वारा विदेशों से अर्जित आय है और एम विदेशियों द्वारा देश में अर्जित आय है, तो इस तरह से आप लोग इसे निकाल सकते हैं। एक्स को जोड़ देंगे, एम को घटा देंगे, जो हमारे यहाँ के लोग हैं वो जो अर्जित आय कर रहे हैं उसे जोड़ देंगे जीडीपी में और माइनस कर देंगे जो हमारे यहाँ विदेशी कमाते हैं वो ले जाते हैं अपने यहाँ। बंद अर्थव्यवस्था के अंतर्गत एक्स माइनस एम जीरो, इस तरह से। भारत के मामले में विदेशों में होने वाली आय के बदले हानि होती है। भारत का जीएनपी हमेशा जीडीपी से कम होता है। साधन लागत पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद, साधन लागत पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद से पर आशय उस राष्ट्रीय उत्पाद से जिसका मूल उत्पादन क्रिया में प्रयुक्त साधनों को प्राप्त आय के आधार पर ज्ञात किया जाता है। साधन लागत के अंतर्गत हम कर्मचारियों का पारिश्रमिक, ब्याज, निगम लाभ, ह्रास आदि को सम्मिलित करते हैं। ये Economy की कुछ टर्म्स टर्म्स हैं, इन्हें जरूर याद रखिएगा। बाजार मूल्य पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद किसी वर्ष के दौरान निवासी उत्पादक इकाइयों द्वारा आर्थिक सीमा के अंदर तथा बाहर सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का बाजार मूल्य ही बाजार मूल्य पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहलाता है। जब साधन लागत पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद में परोक्ष व्यापारिक कर जोड़ देते हैं और सरकार द्वारा दी जाने वाली अनुदान को घटा देते हैं तो हम क्या कहते हैं, बाजार मूल्य ज्ञात हो जाता है, बाजार मूल्य ज्ञात हो जाता है। इस तरह से आप लोग यहाँ देख सकते हैं। जब किसी भी धारणा धारणा को के साथ सकल जुड़ा हो, ग्रॉस जुड़ा, तो इसका मतलब होता है कि स्थिर पूंजी उपभोग या ह्रास को घटाया नहीं गया। जब हम सकल धारणा में से स्थिर पूंजी के उपभोग या ह्रास के मूल्य को घटा देते हैं तो निवल या शुद्ध प्राप्त हो जाता है। निवासी निवासी की धारणा एक धार, आर्थिक धारणा है, यह है राजनीतिक नहीं। यह आवश्यक आवश्यक नहीं है कि निवासी उस देश का नागरिक भी हो। एक निवासी वह व्यक्ति है जिसके आर्थिक हित या का केंद्र बिंदु वह आर्थिक या घरेलू क्षेत्र होगा जिसके संबंध में हम बात कर रहे हैं।
जीएनपी के विभिन्न उपयोग की बात करें तो सकल राष्ट्रीय आय के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष दुनिया में, दुनिया के देशों की रैंकिंग तय करता है। इसके आधार पर आईएमएफ देशों को उसकी, उनकी क्रय शक्ति क्षमता या तुल्यता के आधार पर रैंकिंग तय करता है। राष्ट्रीय आय को आकलन के लिए जीएनपी जीडीपी की तुलना में विस्तृत पैमाना है, क्योंकि यह अर्थव्यवस्था की परिणात्मक, परिमाणात्मक तस्वीर के साथ साथ गुणात्मक तस्वीर भी पेश करता है। यह किसी भी अर्थव्यवस्था को दुनिया की दूसरी अर्थव्यवस्था के साथ रिश्ते पर भी रोशनी डालता है। यह दूसरे देशों के लिए से लिए गए कर्ज एवं दूसरे देशों को दिए गए कर्ज को से पता चलता है। यह बताता है कि बाहरी दुनिया किस देश के खास उत्पाद पर कितने निर्भर है, वह उत्पाद दुनिया के देशों पर कितना निर्भर है। तो ये सब बताता है, बताता है या नहीं बताता है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। क्या होना चाहिए? मालूम होना चाहिए। फिर बाजार मूल्य पर जीडीपी तथा बाजार मूल्य पर आप देखिए व्यक्ति व्यक्त जीएनपी की धारणा या घरेलू आय या राष्ट्रीय आय के बीच संबंध अगर आपसे पूछे तो देश के भीतर देश के भीतर गैर निवासियों द्वारा अर्जित आय घरेलू उत्पाद या आय की गणना में शामिल किया जाता है, लेकिन राष्ट्रीय उत्पाद या आय की गणना में शामिल नहीं किया जाता है। इसी प्रकार अगर देश के निवासी इकाइयों द्वारा देश की आर्थिक सीमा के बाहर अर्जित आय घरेलू उत्पाद या आय में सम्मिलित नहीं किया जाता है, लेकिन राष्ट्रीय उत्पाद या आय में सम्मिलित किया जाता है इसे। और देश के निवासियों द्वारा आर्थिक सीमा के बाहर अर्जित आय तथा गैर निवासियों द्वारा आर्थिक सीमा के भीतर अर्जित आय का अंतर, जिसे हम निवल विदेशी आय भी कहते हैं, धनात्मक या ऋणात्मक हो सकती है, या निवासियों द्वारा विदेशों में अर्जित आय और गैर निवासियों द्वारा आर्थिक सीमा के भीतर अर्जित आय से अधिक हुई तो शेष धनात्मक होगा, अन्यथा ऋणात्मक होगा। ठीक है, निवल धारणाएँ, जब हम सकल मूल्य में से चाहे वह बाजार मूल्य पर व्यक्त हो या फिर साधन लागत पर ह्रास को घटा देते हैं तो निवल शुद्ध निकल आती है, और इस प्रकार हमें निम्नांकित निवल धारणाएं प्राप्त होती हैं। यहाँ आप लोग जीडीपी ह्रास एनडीपी हो जाएगा, जीडीपी माइनस ह्रास एनडीपी, और इस तरह से आप लोग निकाल सकते हैं। क्या कर सकते हैं? निकाल सकते हैं। और क्या करोगे? शुद्ध घरेलू उत्पाद, यह किसी भी अर्थव्यवस्था का वह का वह जीडीपी है जिसमें एक वर्ष के एक वर्ष के दौरान होने वाले मूल्य कटौती मानी यानी कि ह्रास को घटाकर प्राप्त किया जाता है। इसमें मूल्य कटौती की दर सरकार निर्धारित करती है। कौन करती है? सरकार निर्धारित करती है। भारत में मूल्य कटौती की दर का निर्धारण केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्रालय करता है। एनडीपी बराबर जीडीपी और ह्रास, और अतः किसी भी वर्ष में किसी भी अर्थव्यवस्था में एनडीपी हमेशा उस वर्ष की जीडीपी में से कम होगा। एनडीपी के प्रयोग की बात करें तो इसका इस्तेमाल इसका इस्तेमाल घिसावट के चलते होने वाले ह्रास को समझने के लिए करते हैं। अनुसंधान और विकास के क्षेत्र में अर्थव्यवस्थाओं की उपलब्धि को दर्शाने के लिए भी इसका उपयोग करते हैं। एनडीपी का इस्तेमाल दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं की तुलना के लिए नहीं किया जाता है, क्योंकि दुनिया की अलग अलग अर्थव्यवस्थाओं अपने यहाँ मूल कटौती की अलग अलग दरें निर्धारित करता है। शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी भी आप लोगों ने सुना होगा। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्य कटौती को घटाने के बाद जो आय बचती है तो उसे ही हम लोग अर्थव्यवस्था की शुद्ध राष्ट्रीय आय कह देते हैं। एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस ह्रास। जो आप देखिए कोई मशीन है तो उसमें ह्रास भी तो होता होगा। एनएनपी के विभिन्न उपयोग भी होते हैं। या किसी भी अर्थव्यवस्था को राष्ट्रीय की राष्ट्रीय आय है या किसी भी देश की आय को आकलित करने का सबसे अच्छा तरीका है। ए? और आप देखिए जब एनएनपी को देश की कुल आबादी से भाग देते हैं तो उससे उस देश की प्रति व्यक्ति आय का पता चलता है या प्रति व्यक्ति सालाना आय होती है। कर छूट राष्ट्रीय आय संबंध अप्रत्यक्ष कर और अनुदान के को एक साथ रखने पर भारत को राष्ट्रीय आय को आकलित करने का सूत्र साधन लागत पर राष्ट्रीय आय एनएनपी माइनस अप्रत्यक्ष कर प्लस अनुदान। ठीक है, राष्ट्रीय आय लेखा के आधार पर वर्ष और विधि में संशोधन। तो 30 जनवरी 2015 को जारी विज्ञप्ति के अनुसार सीएसओ ने राष्ट्रीय लेखाओं के आधार पर वर्ष दो हज़ार बीस, दो हज़ार चार पाँच से संशोधन करके दो हज़ार ग्यारह बारह कर दिया है। इस विज्ञप्ति में आप देखेंगे राष्ट्रीय आय संबंधी नई श्रृंखला ने एक अन्य महत्वपूर्ण धारणात्मक परिवर्तन जीडीपी के आकलन के संबंध में किया है और नई श्रृंखला में अब साधन लागत का पर घरेलू सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का आकलन धारणा को हटा दिया और बाजार मूल्य पर सकल घरेलू उत्पाद को ही जीडीपी के रूप में स्वीकार किया गया। सीएसओ की नई घोषणा के अनुसार जीडीपी की गणना के लिए क्षेत्रवार सकल मूल्य वर्धन के अनुमान के लिए साधन लागत के बजाय मूल्य की कीमतों को प्रयोग में लाया जाएगा। मूल्य कीमत क्रेता से प्राप्त कीमत और माइनस उत्पाद पर कर और प्लस अनुदान। साधन लागत पर जीवीए किसी कर को सम्मिलित नहीं करता है तथा किसी अनुदान को नहीं छोड़ता है, ये भी याद रखिएगा। और बाजार मूल्य, बाजार मूल्य पर जीडीपी उत्पाद व उत्पादन करों को सम्मिलित करता है व उत्पाद और उत्पादन अनुदान को सम्मिलित नहीं करता है। जीवीए साधन लागत पर जीवीए मूल्य मूल्य मूल मूल्य पर मूल मूल्य पर जीडीपी आधार मूल्य के बीच संबंध। तो सी कर्मचारियों की क्षतिपूर्ति, ओएस परिचालन अधिशेष, एमआई मिश्रित आय, सीएफसी मिश्रित पूंजी का उपभोग। जीवीए मूल मूल्य पर सी प्लस आप देखेंगे वो ओएस या फिर एमआई प्लस सीएफसी प्लस उत्पादन, और इसमें से आप लोग कर उत्पादन कर में से उत्पादन अनुदान घटा देंगे। जीवीए साधन लागत पर आप देखें तो जीवीए मूल मूल मूल्य पर माइनस उत्पाद उत्पाद अनुदान घटाने के बाद उत्पाद कर। जीडीपी बाजार मूल्य पर आप देखेंगे जीवीए मूल मूल मूल्य पर प्लस उत्पाद कर और माइनस उत्पाद अनुदान घटा देंगे। इस विज्ञप्ति में सीएसओ ने इस बात पर बल दिया कि आगे से जीडीपी बाजार मूल्य को ही राष्ट्रीय विकास की माप के लिए प्रयोग में लाया जाएगा।
मूल मूल कीमत पर जीवीए को व्यक्त करने की धारणा सीएसओ ने United Nation System of Accounting से लिया, जो वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में प्रयोग किया गया था। भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान, भारत में राष्ट्रीय आय के अनुमान के संबंध में उत्पादन आय और व्यय की विधि का, का मिश्रित प्रयोग किया जाता है। भारत में राष्ट्रीय आय के अनुमान के लिए सांख्यिकी संगठन ने संपूर्ण अर्थव्यवस्था को छह क्षेत्रों में विभाजित किया। प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, परिवहन और संचार एवं व्यापार और वित्त एवं वास्तविक संपदा, समूह, सामूहिक एवं निजी क्षेत्र, विदेशी क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र से प्राप्त लगभग संपूर्ण आय की गणना उत्पादन विधि के द्वारा होती है और कुल राष्ट्रीय आय में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान लगभग बीस तीस परसेंट होता है। विदेशों से शुद्ध साधन आय संबंधी आंकड़े रिजर्व Bank ऑफ इंडिया द्वारा प्रकाशित तथा तैयार किए जाते हैं। एनएनआई किसी वर्ष में बाजार मूल्य पर व्यक्त जीडीपी, जिसमें सीएफसी कर्मचारियों की निबल क्षतिपूर्ति और शेष विषय से प्राप्त संपत्ति आय को समायोजित किया जाता है, का योग है। सकल राष्ट्रीय आय में ह्रास को घटा देते हैं तो एनएनआई ज्ञात होता है, जिसे हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बीस इक्कीस में राष्ट्रीय आय की बात करें एनएसओ के दूसरे अग्रिम अनुमान की, तो चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस की तीस, तीसरी समाही तिमाही क्वार्टर थ्री अक्टूबर दिसंबर में विभिन्न क्षेत्रों क्षेत्रों के निष्पादन संबंधी आंकड़े उपलब्ध हो जाने पर इस वित्तीय वर्ष को राष्ट्रीय आय संबंधी दूसरे अग्रिम अनुमान अनुमान राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने छब्बीस जनवरी छब्बीस फरवरी 2021 को जारी किया था। 2020-21 की तीसरी तिमाही में जीडीपी में जीरो दशमलव चार प्रतिशत की धनात्मक वृद्धि पाई बताई गई। तीसरी तिमाही में आर्थिक वृद्धि धनात्मक रहने से वर्ष 2020-21 में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के सिकुड़ने पर अब 8 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। वर्ष 2019-20 में जीडीपी में वृद्धि रही थी 4 परसेंट की। चालू मूल्य पर 2020-21 में जीडीपी के सिकुड़न तीन दशमलव आठ रहने का अनुमान लगाया गया था। स्थिर मूल्यों पर 2020 2011-12 के मूल्य स्तर पर प्रमुख आकलन। राष्ट्रीय एनएसओ के 26 फरवरी 2021 के अग्रिम अनुमानों में स्थिर कीमतों पर 2020-21 में शुद्ध राष्ट्रीय आय एक सौ सोलह दशमलव सैंतालीस लाख करोड़ अनुमानित है, जबकि 2019-20 में यह एक सौ छब्बीस दशमलव एक सौ छब्बीस दशमलव इक्यासी लाख करोड़ रही थी। इस प्रकार स्थिर कीमतों पर शुद्ध राष्ट्रीय आय 2020-21 में 8.2 परसेंट की गिरावट अनुमानित है, जबकि 2019-20 में वास्तविक राष्ट्रीय आय में वृद्धि 3.6 परसेंट की रही थी। कोरोना महामारी का भी देखिए, और भी आप देखिए हमारी अर्थव्यवस्था पहले से ही बुरी हालत में रही है। स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय वर्ष 2020-21 में प्रति व्यक्ति आय पचासी हजार नौ सौ उनतीस रुपये रहने का एनएसओ का अग्रिम अनुमान है, जबकि 2019-20 में वास्तविक प्रति व्यक्ति आय उन चौरानवे हजार पाँच सौ छियासठ रही थी। इस प्रकार 2020-21 में वास्तविक प्रति व्यक्ति आय में 9.1 परसेंट की गिरावट एनएसओ की अग्रिम अनुमान है। एक और बात आपको बताऊं, देखिए ये औसत निकाला जाता है। मान लीजिए आपके गांव में कुछ ऐसे लोग रहेंगे जिनके पास खाने के लिए खाना नहीं है एक टाइम का, बड़ी मुश्किल से गुजर बसर चलता है। और एक तरफ आप देखते होंगे कि ऐसे लोग रहते होंगे जो करोड़पति हैं, अरबों खरबों पैसा उनके पास, कोई पैसे की कमी नहीं है। अब आप देखिए कि आपके यहाँ का जो आय निकाली जाएगी ना आपकी आय की, तो सभी को जोड़ा जाएगा, एक समान रखा जाएगा। तो आप सोचिए कि उसकी हालत जो बिल्कुल फटीचर स्थिति में है, बिल्कुल बुरी स्थिति में, खाने के दो लाले पड़े हुए हैं, उसके कि उसको ध्यान में ही नहीं रखते हैं, समझ रहे हैं। उनका औसत निकाल देता है, मान लेते हैं कि सबके पास इतनी इतनी। अब आप सोचिए कि उसके जो अमीर व्यक्ति है उसे भी जोड़ के निकाला जा रहा है, समझ रहे हैं। तो ये बुरी स्थिति है हमारे देश में। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी वित्त वर्ष 2020-21 में स्थिर मूल्यों पर वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद एक लाख चौंतीस, माफ करिए, एक सौ चौंतीस दशमलव जीरो नौ लाख करोड़ रुपए रहने पर एनएसओ का अग्रिम अनुमान है, जबकि एनएसओ के 29 जनवरी 2021 के पहले संशोधित आकलन के अनुसार 2019-20 में यह एक सौ पैंतालीस दशमलव उनहत्तर लाख करोड़ था। इस प्रकार 2020-21 में जीडीपी में सिकुड़न 8% रहने की संभावना है। 2019-20 में यह 4% की वृद्धि रही थी। मूल कीमतों पर सकल घरेलू मूल्य अब संवर्धन वित्त वर्ष दो हज़ार बीस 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 इक्कीस में स्थिर मूल्यों पर वास्तविक जी जीवीए एक सौ चौबीस दशमलव ग्यारह लाख करोड़ रुपए की एनएसओ का 26 फरवरी 2021 के दूसरे अग्रिम आकलन अनुमान है, जबकि एनएसओ के 29 फरवरी 2021 के पहले संशोधित आकलन के अनुसार 2019-20 में यह एक सौ बत्तीस दशमलव इकहत्तर लाख करोड़ था। इस प्रकार 2020-21 में जीवीए में 6.5% की गिरावट का अनुमान है और पूर्व वर्ष 2019-20 में जीवीए में वृद्धि 4.1% रहने की थी। ठीक है, और चालू मूल्य पर अगर आप आकलन देखें तो सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में दो, दो हज़ार बीस इक्कीस में चालू कीमतों पर घरेलू उत्पाद सकल घरेलू उत्पाद एक सौ पंचानवे दशमलव छियासी लाख करोड़ लाख करोड़ रहने की एनएसओ का अग्रिम अनुमान है। 29 जनवरी 2021 के पहले संशोधित आकलन का अनुमान 2019-20 में यह दो, दो सौ तीन दशमलव इक्यावन लाख करोड़ था। इस प्रकार चालू मूल्य पर 2020-21 में जीडीपी में आप देखिए 3.8% की वृद्धि रहने का अनुमान था, जबकि 2019-20 में यह वृद्धि 7.8% रही थी। देखिए मुझे लगता है कि आप लोगों को पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, लेकिन मैं कहता हूँ यहीं कि जो अंतिम आंकड़े आएंगे, जो जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उन्हीं को पढ़ा करिएगा। ठीक है, आप लोग इनकी परिभाषा समझ गए, बस काफ़ी है। आप लोग इन्हें चाहें तो देख सकते हैं, नहीं चाहें तो आप लोग जाइए, ये आप देख लीजिए अगर देखना है तो यहाँ से कुछ पॉइंट इन्हें जरूर पढ़ लीजिए। उत्पादन लागत पर निवल राष्ट्रीय आय उत्प-, राष्ट्रीय उत्पाद राष्ट्रीय आय है। हिंदू वृद्धि दर राष्ट्रीय आय से संबंधित है, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? राष्ट्रीय आय से। भारत में राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान तृतीय क्षेत्र यानी कि सेवा क्षेत्र का माना जाता है रहता है। प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय की आय को देश की कुल जनसंख्या से भाग निकाल देते हैं तो प्रति व्यक्ति आय निकल आती है। वर्तमान मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर से अपेक्षाकृत अधिक होती है, क्योंकि स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर में मुद्रास्फीति की वृद्धि दर पर ध्यान रखा जाता है। भारत के सकल घर सकल घरेलू उत्पाद में विभिन्न क्षेत्रों के योगदान की बात करें तो सबसे ज़्यादा सेवा का है, फिर उद्योग का है, फिर कृषि का। एक समय हुआ करता था कि कृषि का सबसे ज़्यादा होता था।
मूल्य ह्रास, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से निवल राष्ट्रीय उत्पाद घटाएंगे आप लोग। राष्ट्रीय आय अनुमान की गणना करते समय निर्यात मूल्य को जोड़ा जाना और आयात मूल्य को घटाया जाना ध्यान में रखना अपेक्षित होता है। गोवा की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। और ड्रेन का सिद्धांत का प्रतिपादन दादा भाई नौरोजी ने किया था, इसे भी याद रखिएगा। किसी देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप सकल माप सकल घरेलू उत्पाद होता है। भारतीय अर्थव्यवस्था में पिछले दस वर्षों में जीडीपी में सार्वजनिक क्षेत्र की प्रतिशत हिस्सेदारी में गिरावट आई है। उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य दी गई अवधि के लिए किसी देश की राष्ट्रीय आय के बराबर होता है, तो ये भी याद रखिएगा। अब बात हम लोग करते हैं आर्थिक नियोजन की। इसमें देखते हैं तो आर्थिक नियोजन में आर्थिक आयोजन वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की पूर्ति हेतु सीमित प्राकृतिक संसाधनों का कुशलतम उपयोग किया जाता है। और भारत में आर्थिक नियोजन के निर्धारित उद्देश्य यही होते हैं कि आर्थिक समृद्धि हो, आर्थिक सामाजिक असमानता को दूर किया जा सके, गरीबी का निवारण किया जा सके, रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए जा सकें। लेकिन आप देखिए, ना तो गरीबी हट पाई, ना ही रोजगार मिल पा रहे हैं आपको। केंद्रीय नियोजन सर्वप्रथम पूर्व सोवियत संघ में अपनाया गया था। कहाँ? सोवियत संघ, जिसे आप लोग रूस कहते हैं ना आजकल, उन्हें और कुछ देश को मिलाकर सोवियत संघ कहा करते थे। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में आप सभी जानते हैं कि शीत युद्ध के बाद इसका विघटन हो जाता है और रूस अलग हो जाता है, बाकी देश अलग हो जाते हैं। भारत में आर्थिक आयोजन संबंधी प्रस्ताव सर्वप्रथम 1934 में विश्वेश्वरैया की पुस्तक प्लान्ड economy for India में थी और इस पुस्तक में भारत के विकास के लिए 10 वर्षीय कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए थे। इस पुस्तक को जरूर याद रखिएगा, मैंने देखा है कि कई बार इससे क्वेश्चंस आप पूछ लिया है। इस पुस्तक के नाम लेखक के बारे में क्वेश्चंस पूछ लेता है कि जो प्लान्ड economy for India है ये किसकी पुस्तक है, तो याद रखिए ये पुस्तक है विश्वेश्वरैया की पुस्तक है। 1934 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया था और 1944 में बंबई के आठ उद्योगपतियों द्वारा बॉम्बे प्लान प्रस्तुत किया गया, जिसमें आप देखेंगे 15 वर्षीय सूत्रबद्ध योजना थी और बॉम्बे प्लान के सूत्रधार सर आर्देशिर दलाल थे। 1944 में भारत सरकार ने नियोजन एवं विकास विभाग नामक नया विभाग खोला था और इसी वर्ष श्रीमन नारायण अग्रवाल ने गांधीवादी योजना बनाई थी। किसने? श्रीमान श्रीमन रामायण नारायण अग्रवाल ने।
1945 में अगर आप जाएं तो श्री एम एन राय ने जन योजना बनाई और 1950 में जयप्रकाश नारायण ने सर्वोदय योजना विकसित की। स्वतंत्रता के बाद आप देखिए सन उन्नीस सौ सैंतालीस में आप सभी जानते हैं कि हमें आज़ादी मिलती है 15 अगस्त को, और पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में आर्थिक नियोजन की समिति की गठित होती है और बाद में इस समिति की सिफारिश 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन होता है और एक संविधान सम, यह एक सांविधिक और परामर्शदात्री निकाय के रूप में इसने काम किया। और योजना आयोग आप देखते होंगे कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना तक आपकी चली। उसके बाद आपने देखा है कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके नीति आयोग आ चुका है। अभी भी योजना आयोग से क्वेश्चन पूछा जाता है कि योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो 15 मार्च 1950 की बात है। और ये संवैधानिक संस्था नहीं थी, सांविधिक संस्था थी, ठीक है, संविधान में इसकी कोई जगह नहीं थी। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से प्रारंभ होती है। इस पॉइंट को भी आप लोग नोट कर लीजिए, 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से। और प्रथम योजना आयोग के अध्यक्ष बनते हैं प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, उपाध्यक्ष बनते हैं गुलजारी लाल नंदा। प्रथम योजना आयोग के अध्यक्ष बने थे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, और आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष हुआ करते थे और उपाध्यक्ष थे गुलजारी लाल नंदा। 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग के, को समाप्त कर दिया गया था। आपने देखा होगा हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब ने घोषणा की हुई थी। फिर आप देखेंगे प्रथम पंचवर्षीय योजना की बात करें तो ये उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच चलती है, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन। और यह योजना हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। किस पर? हेरोड डोमर मॉडल पर। और इस योजना का मुख्य उद्देश्य आप देखेंगे अर्थव्यवस्था के संतुलित विकास की प्रक्रिया आरंभ करना था। और इस योजना में कृषि को उच्च प्राथमिकता दी गई और इस योजना के दौरान राष्ट्रीय आय में 18%, प्रति व्यक्ति आय में आप देखेंगे 11% की कुल वृद्धि हुई। और इस योजना काल के दौरान कई बड़ी सिंचाई परियोजनाएं शुरू की गई थी, जिसमें आप देखिए भागड़ भाखड़ा नांगल परियोजना, ब्यास परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना। इनको कई बार मैं बता रहा हूं कि इन योजनाओं से अभी भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि प्रथम पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत आप देखिए ये योजनाएं कब शुरू की गई, तो सिंचाई को ध्यान में रखते हुए भाखड़ा नांगल परियोजना हो गई, ब्यास परियोजना हो गई, दामोदर नदी घाटी परियोजना हो गई। और जब हम लोग आजाद होते हैं तो आप देखिए हमारे देश में खाद्य खाद्यान्न संकट था। इस योजना काल में सार्वजनिक उद्योग उद्योग के विकास की उपेक्षा की गई और इस मद पर पांच परसेंट राशि खर्च की गई। सामुदायिक विकास कार्यक्रम भी आपने लोगों ने सुना होगा, उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ किया गया था। कब? उन्नीस सौ बावन में। फिर आपकी द्वितीय द्वितीय पंचवर्षीय योजना आती है, इसका समय रहता है उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ के बीच। और यह योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। इसका मुख्य उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना था। क्या? समाजवादी समाज की स्थापना करना था।
और इस योजना में देश के जीवन स्तर को ऊंचा उठाने के लिए पांच वर्षों में राष्ट्रीय आय में 25% की वृद्धि करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया और इसमें भारी उद्योग व खनिजों को उच्च प्राथमिकता दी गई और इस मद में सार्वजनिक क्षेत्र के व्यय की 24% राशि व्यय की गई और द्वितीय प्राथमिकता यातायात व संचार को दी थी, जिसकी जिस पर आप देखेंगे 28% राशि व्यय की गई थी। अनेक महत्वपूर्ण बेहद उद्योग जैसे आप देखिए दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला के इस्पात कारखाने इसी योजना के दौरान स्थापित हुए थे। कितने? द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान। ठीक है, ये आप देखिए यहाँ पंचवर्षीय योजनाएं हो गए, इनके लक्ष्य उपलब्धि। जैसे पंचवर्षीय योजना अवधि जीडीपी के वार्षिक लक्ष्य रखा गया था और उपलब्धि कितनी हुई। जैसे मान लीजिए पहला ये उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच रहती है और वनडे एग्जाम में आप देखिए कभी कभी इनका पीरियड भी पूछ लेता है कि कब से कब तक रही। दो टू पॉइंट वन इसका वार्षिक लक्ष्य था और इसमें देखिए लक्ष्य रखे गया लक्ष्य से ज्यादा प्राप्ति हो गई थी तीन दशमलव छह परसेंट, तीन दशमलव सात परसेंट। दूसरी में आप देखेंगे उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ के बीच रहती, इसमें चार दशमलव पांच लक्ष्य रखा गया था जीडीपी की वार्षिक लक्ष्य, लेकिन इसमें चार दशमलव एक उपलब्धि की जा सकी, यानी कि कम, हमने अब जितना लक्ष्य रखा उतना नहीं भी प्राप्त नहीं कर सके। तीसरी में आप देखेंगे उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ के बीच रहता है, इसमें पांच दशमलव छह परसेंट लक्ष्य रखते हैं लेकिन दो दशमलव आठ परसेंट हम हासिल कर पाते हैं। चौथी आपकी उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच रहती है, ये पांच दशमलव सात परसेंट का लक्ष्य रखा लेकिन आप देखें तीन दशमलव तीन का हम लोग लक्ष्य हासिल कर सके। पांचवी पांचवी उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर के बीच चार दशमलव चार का इसमें लक्ष्य रख सके और रखा था चार दशमलव तिरासी, यानी कि ठीक स्थिति में रहे। छठी में आप देखेंगे उन्नीस सौ अस्सी से पचासी के बीच पांच दशमलव दो का लक्ष्य रखा और पांच दशमलव सात प्राप्त किया, ठीक रहा। सातवीं आप देखेंगे उन्नीस सौ पचासी से नब्बे के बीच पांच परसेंट का लक्ष्य रखा, छह दशमलव जीरो दो हासिल किया, बढ़िया बात है। आठवीं उन्नीस सौ बानवे से आप देखेंगे उन्नीस सौ संतानवे पांच दशमलव छह का लक्ष्य रखा, छह दशमलव आठ हासिल किए, बढ़िया बात है। नौवीं आप देखें उन्नीस सौ संतावन से दो हजार सन दो हजार दो छह दशमलव पांच परसेंट का लक्ष्य रखा, पांच दशमलव चार हासिल कर पाए, बुरी स्थिति थी। दसवीं दो हजार दो से दो हजार सात तक और इसमें आप आठ परसेंट का लक्ष्य रखा और लेकिन सात दशमलव पांच हासिल कर पाए। ग्यारहवीं दो हजार सात से दो हजार बारह तक रखी, सर्वाधिक प्राप्ति नौ दशमलव नौ जीरो परसेंट रखा लेकिन आठ दशमलव तीन परसेंट रख पाए। इसमें बारहवीं में दो हजार बारह से दो हजार सत्रह और दो हजार सत्रह के बाद आप देखिए खत्म है। इसके अतिरिक्त सात वार्षिक योजनाएं भी बनी, आप लोगों ने देखा होगा। देखिए उन्नीस सौ छियासठ तक रही तीसरी, लेकिन बीच में आप देखिए गैप आया, तो यही आया गैप। ये वार्षिक योजनाएं उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ, उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ, अड़सठ उनहत्तर, फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी अस्सी, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे, ये आप देखेंगे सात वार्षिक योजनाएं भी रही। आर्थिक और सामाजिक योजना को भारत के संविधान की समवर्ती समवर्ती सूची सातवीं अनुसूची में रखा गया है और भारत का संविधान यह भेद करता है कि पंचायतों को आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय की योजना बनाने का कार्यभार दिया जाना चाहिए। फिर आप देखिए तृतीय पंचवर्षीय योजना को देख लीजिए, ये 1961 से लेकर छियासठ के बीच रहती है और इसका उद्देश्य यही था कि अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना और स्वतः स्फूर्त अवस्था में पहुंचाना। आज भी तो आप कहते हैं कि आत्मनिर्भर भारत की बात करते रहते हैं। इस योजना में कृषि व उद्योग दोनों को प्राथमिकता दी गई थी और इस योजना के अंतर्गत आप देखेंगे 1964 में पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से बोकारो झारखंड में Bokaro iron and steel industry की स्थापना की गई थी। इस योजना को की असफलता का मुख्य कारण भारत चीन युद्ध, भारत पाक युद्ध और अभूतपूर्व सूखा था। इस योजना के दौरान आप देखेंगे द्वारा बनाई गई कृषि नीति ने हरित क्रांति को जन्म दिया था। भारत में हरित क्रांति के जनक आप सभी जानते हैं वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। विश्व हरित क्रांति के जनक नॉर्मन ई बोरलॉग थे। तो दोनों के परिप्रेक्ष्य में आप लोग याद रखिएगा। फिर योजना अवकाश रहता है 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। इस अवधि में तीन आपकी वार्षिक योजनाएं तैयार की गई। इस अवकाश अवधि में कृषि और समृद्ध क्षेत्र और उद्योग क्षेत्रों को समान प्राथमिकता दी गई। योजना अवकाश का प्रमुख कारण भारत पाक संघर्ष, सूखा के कारण संसाधनों की कमी, मूल स्तर में वृद्धि और इस दौरान 3.8 की वार्षिक वृद्धि दर प्राप्त हो सकी। भारत में योजना अवधि में तीन बार योजना अवकाश आया, ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, ये उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर चौहत्तर तक चलती है। यह पंचवर्षीय योजना डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित थी। कौन से? डी आर गाडगिल मॉडल पर। और इस योजना में आप देखेंगे मुख्य उद्देश्य यही था कि स्थायित्व के साथ विकास और आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। और इस योजना में समाजवादी समाज की स्थापना को विशेष रूप से लक्षित किया गया। और इस योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही। इस योजना में योजना की उच्च प्राथमिकता मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने और आर्थिक स्थिति में स्थिरता लाने की थी। परिवार नियोजन कार्यक्रम इसी योजना में लागू किए गए थे। परिवार नियोजन कार्यक्रम किस योजना में लागू किया गया था? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में। ठीक है, फिर चलते हैं आगे बात करते हैं। इसमें अगर आप देखें इसी में चतुर्थ में, तो इस योजना में क्षेत्रीय विषमता दूर करने के लिए के उद्देश्य से विकास केंद्र उपागम की शुरुआत हुई थी। संसाधन संसाधन आधारित कार्यक्रम, समस्या आधारित कार्यक्रम, लक्षित समूह उपागम, प्रोत्साहन दृष्टिकोण, व्यापक क्षेत्र उपागम आदि विकास केंद्र उपागम के घटक थे। विकास केंद्र उप उपागम पर विशेष बल पांचवी योजना में दिया गया। श्वेत क्रांति, ऑपरेशन फ्लड इसी योजना काल में प्रारंभ हुआ था चौ, चौथी में। यह योजना अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल रही और इसकी विफलता का कारण मौसम की प्रतिकूलता तथा बांग्लादेश से शरणार्थियों का आगमन था। फिर आप देखेंगे पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना।
और ये 1978 से 1974 से 78 के बीच रहती है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। यह योजना केवल चार वर्ष की थी, ये भी आप लोगों को याद रखना है। और एक ही बार पूछ लिया है, गरीबी उन्मूलन, आत्मनिर्भरता आत्मनिर्भरता की प्राप्ति किस योजना से संबंधित थी, किस योजना का मुख्य उद्देश्य था? पांचवी योजना में आर्थिक स्थायित्व लाने की को उच्च प्राथमिकता दी गई। इस योजना में बीस सूत्रीय कार्यक्रम 1975 में शुरू किया, शुरुआत हुई। इस योजना में पहली बार गरीबी और बेरोजगारी पर ध्यान दिया गया। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम व काम के बदले अनाज कार्यक्रम का संबंध इसी योजना से था। योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता कृषि को दी गई और तत्पश्चात उद्योग व खनिज क्षेत्र को दी गई थी। जनता पार्टी शासन द्वारा इस योजना को सन 1978 में ही समाप्त करने का निर्णय लिया गया था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 1975 से 77 के बीच राष्ट्रीय आपातकाल रहता है। फिर आपने देखा है कि इंदिरा गांधी, आपने देखा होगा चुनाव हुआ था, हार गई थी राष्ट्रीय आपातकाल के बाद। जनता पार्टी की सरकार बनती है, वो 1978 में ही इसे समाप्त कर देती है। फिर आप देखेंगे अनवरत योजना 1978 से 1980 के बीच। 1978 से तिरासी अवधि के लिए अनवरत योजना मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी सरकार के द्वारा बनाई गई, लेकिन इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली नई सरकार द्वारा इसे 1980 में ही समाप्त कर दिया गया। इस योजना के दौरान उच्च मूल्य की मुद्रा मुद्राओं की वैधता समाप्ति, शराबबंदी, जन वितरण प्रणाली का विस्तार, सार्वजनिक बीमा योजना की शुरुआत की गई थी। अनवरत योजना का प्रतिपादन गुन्नार मिर्डल द्वारा अपनी पुस्तक एशियन ड्रामा में किया गया था और इसे भारत में लागू करने का श्रेय जनता पार्टी की सरकार डी डी टी लकड़वाला को जाता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे छठी पंचवर्षीय योजना, ये आप देखेंगे 1980 से 85 के बीच, और इस योजना का मुख्य उद्देश्य था कि गरीबी उन्मूलन, रोजगार में वृद्धि, और पहली बार गरीबी उन्मूलन पर विशेष जोर दिया गया था छठवीं पंचवर्षीय योजना में। और इस योजना के दौरान समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम जैसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम शुरू किए गए थे। फिर आप देखेंगे सातवीं पंचवर्षीय योजना 1985 से 90 के बीच। यह योजना जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी। इसके प्रमुख उद्देश्य की बात करें तो समग्र रूप से उत्पादकता उत्पादकता को बढ़ाना, रोजगार के अधिक अवसर जुटाना, साम और न्याय पर आधारित सामाजिक प्रणाली की स्थापना, सामाजिक एवं आर्थिक असमानताओं को प्रभाव प्रभावी रूप से कम करना, देसी तकनीक तकनीकी विकास के लिए सुदृढ़ आधार तैयार करना, भोजन, काम और उत्पादन का नारा इसी योजना में दिया गया था। योजना में प्रति व्यक्ति आय में आप देखेंगे तीन दशमलव छह परसेंट परसेंट प्रति वर्ष प्रति वर्ष की दर से वृद्धि हुई थी। इस योजना में योजना परिव्यय की दृष्टि से पहली बार निजी क्षेत्र को सार्वजनिक क्षेत्र की तुलना में वरीयता दी गई थी। इसी योजना में जवाहर स्वरोजगार योजना जैसे महत्वपूर्ण रोजगार पर कार्यक्रम भी प्रारंभ किए गए थे।
तो ये सातवीं पंचवर्षीय योजना के हाल हैं। फिर योजना अवकाश आता है उन्नीस सौ, आप देखिए नब्बे बानवे में। एक अप्रैल 1990 से एक इकतीस मार्च उन्नीस सौ बानवे तक राजनीतिक अस्थिरता और आर्थिक संकट के कारण एक वार्षिक योजना बनाई गई। आदेशात्मक योजना योजना में सरकारी तंत्र अर्थव्यवस्था के विनियामक एवं मुख्य विकास एजेंडे की भूमिका निभाता है। वहीं निर्देशात्मक योजना में सरकारी तंत्र अर्थव्यवस्था में सहयोगी की भूमिका में। भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे के पूर्व आदेशात्मक योजना लागू थी, जबकि उन्नीस सौ अगर इक्यानवे के बाद देखें तो निर्देशात्मक योजना लागू हुई। फिर आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना आती है, ये उन्नीस सौ बानवे से आप शुरू करेंगे उन्नीस सौ संतानवे तक रहती है। और इस योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी मानव संसाधन मानव संसाधन का विकास, अर्थात रोजगार रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य को दिया गया और मानव विकास को सारे विकास प्रयासों का सार तत्व माना गया। इसके अतिरिक्त आधारभूत ढांचे का सशक्तिकरण और शताब्दी के अंत तक लगभग पूर्ण रोजगार की प्राप्ति को प्रमुख लक्ष्य बनाया गया। औद्योगिक औद्योगिकरण के ढांचे में परिवर्तन के अंतर्गत भारी उद्योग का उद्योग का महत्व कम करते हुए आधारित आधारिक संरचना पर बल देने की शुरुआत इस योजना में से ही की गई। और इसी काल में आप देखें प्रधानमंत्री रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरानवे की शुरुआत हुई थी। कब? उन्नीस सौ तिरानवे की। आठवीं योजना में ही राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना हुई थी मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में। भारत सरकार के मानव संसाधन मंत्रालय के तहत महिला तथा बाल विकास विभाग द्वारा एक स्वतंत्र पंजीकृत सोसाइटी के रूप में की गई थी। और इसका मुख्य उद्देश्य आप देखें गरीबी गरीब महिला महिलाओं के लिए आमदनी आमदनी सृजन के कार्यों के लिए तथा या संपत्ति निर्माण के लिए लघु ऋण प्रदान करना या फिर इस प्रावधान का को बढ़ावा देना। और इसके तहत आप देखिए प्रारंभिक कोष की आरंभिक सीमा इकतीस करोड़ रखी गई थी। इस योजना में प्रारंभिक शिक्षा को सर्वप्रथम आप सर्वव्यापक बनाने बनाने पंद्रह से पैंतीस वर्ष के लोगों में निरक्षरता को पूर्णतः समाप्त करने का प्रयास किया गया। इस योजना का प्रमुख लक्ष्य मैला ढोने की प्रथा को पूर्णतः समाप्त करना भी था। ठीक है, फिर आप देखेंगे नौवीं आ जाता है, नौवीं पंचवर्षीय योजना। ये उन्नीस सौ संतानवे से लेकर सन 2002 तक नौवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता न्यायपूर्ण वितरण और समानता के साथ विकास को दिया गया। इस योजना की असफलता के पीछे अंतर्राष्ट्रीय मंदी को जिम्मेदार माना गया और क्षेत्रीय संतुलन जैसे मुद्दों को भी इस योजना में विशेष स्थान दिया गया था। नौवीं योजना में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए प्राथमिक प्राथमिकता क्रम में निम्नलिखित क्षेत्रों को चुना गया। भुगतान संतुलन को सुनिश्चित करना, विदेशी ऋण भार को न केवल बढ़ने से रोकना वरन उसमें कमी भी लाना, खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, प्रौद्योगिकीय आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, जड़ी बूटियों औषधीय मूल के पेड़ पौधों सहित प्राकृतिक संसाधनों का समुचित उपयोग और संरक्षण करना। फिर आप देखेंगे दसवीं पंचवर्षीय योजना, ये 2002 से 2007 के बीच रहती है। दसवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य देश में गरीबी और बेरोजगारी समाप्त करना। अगले दस वर्षों के वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दुगनी करना प्रस्तावित था, लेकिन सभी जानते हैं क्या हाल हुआ। किसानों की दुगनी आय की बात की गई थी, लेकिन उसका भी क्या रिजल्ट रहा।
इसके लिए बहुत विजन चाहिए होते हैं। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना सन 2007 से लेकर 2012 तक। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 2007 से प्रारंभ हो जाती है। इस पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य तीव्रतम और समावेशी विकास था। ग्यारहवीं योजना सकल घरेलू उत्पाद की औसत समृद्धि वृद्धि दर 8.3 रही और इस प्रकार सर्वाधिक वृद्धि दर ग्यारहवीं योजना में रही। ऊंची वृद्धि दर की दृष्टि से इसके बाद दसवीं योजना रही थी। तो ये भी याद रखिएगा, रख पाओगे या नहीं रख पाओगे। और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में कृषि, उद्योग, सेवा क्षेत्र का विकास क्रमशः तीन दशमलव तीन परसेंट, छह दशमलव छह परसेंट, नौ दशमलव आठ परसेंट रही। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में शिक्षा के लिए विषय वस्तु थीम अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा था। पंच बारहवीं पंचवर्षीय 2012 से 17 के बीच इसका मुख्य उद्देश्य यही था कि तीव्र, अधिक समावेशी और धारणीय विकास। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक धनराशि सामा, सामाजिक सेवाओं की मद में विनिहित हो गई की गई थी। तो इसके बाद आप देखिए 2014 में अगस्त में आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री के द्वारा कहा जाता है नीति आयोग आएगा और 1 जनवरी 2015 को आपका नीति आयोग आ जाता है। नीति, ये क्वेश्चन बन गया कई बार। नीति आयोग के बारे में तो पूछता ही है कि कब इसकी स्थापना हुई, योजना आयोग के बारे में भी पूछ रहा है। लेकिन एक क्वेश्चन आया हुआ था कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके कौन सा आयोग आया हुआ है, तो नीति आयोग आया था 1 जनवरी 2015 को। भारत सरकार द्वारा योजना आयोग के स्थान पर राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था यानी कि नीति आयोग आया हुआ है, National Institution for Transforming India NITI Aayog. NITI Aayog सरकार के थिंक टैंक के रूप में सेवाएं प्रदान करने के साथ उसे निर्देशात्मक और नीतिगत गतिशीलता प्रदान करेगा और यह केंद्र और राज्य स्तरों पर सरकारों को सरकार को नीति के प्रमुख कारकों के संबंध में प्रासंगिक, महत्वपूर्ण और तकनीकी परामर्श उपलब्ध कराएगा। अगर नीति आयोग के अगर हम लोग देखिए मेन उद्देश्य की बात करें तो आप देखेंगे राष्ट्रीय उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए राज्यों की सक्रिय भागीदारी के साथ राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं, क्षेत्रों और रणनीतियों का एक साझा दृष्टिकोण विकसित करना, सशक्त राज्य से सशक्त राष्ट्र का निर्माण, सहयोगपूर्ण संवाद को बढ़ावा देना रहा है। ग्राम स्तर पर योजनाओं का निर्माण कर, करने हेतु तंत्र विकसित करना और इसे उत्तरोत्तर उच्च स्तर तक पहुंचाना, आर्थिक प्रगति से वंचित रहे लोगों पर विशेष ध्यान देना, अंतर क्षेत्रीय और अंतर विभागीय मुद्दों के समाधान हेतु एक मंच तैयार करना, रणनीतिक और दीर्घावधिक नीतियों और कार्यक्रमों का ढांचा तैयार करना, इसका नीति का क्या रहा है उद्देश्य। और याद रखिए जब आप लोग अगर आंसर राइटिंग भी करते हैं तो उसमें भी इन उद्देश्यों को आप लोग याद रखिए। और कई बार क्या होता है स्टेट PCS और या सिविल सर्विस में आपने देखा होगा कि आपको एक लाइन दे देगा नीति आयोग के उद्देश्य क्या क्या थे, और नीचे आपको चार ऑप्शन दे देगा, चार पॉइंट दे देगा 1 2 3 4 के रूप में, फिर नीचे आपको विकल्प देगा कि 1 2 3 सही है, 2 3 4 सही है। तो सभी को याद रखना चाहिए।
नीति आयोग की संरचना की अगर हम बात करें तो नीति आयोग में पदेन अध्यक्ष कौन होता है? भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, जो भी वर्तमान प्रधानमंत्री उस समय होगा। गवर्नर काउंसिल में सभी राज्यों के मुख्यमंत्री रहेंगे। संघ राज्य क्षेत्रों, केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनके उपराज्यपाल शामिल रहेंगे। विशिष्ट मुद्दों और ऐसे आकस्मिक मामलों जिनका संबंध एक से अधिक राज्यों या क्षेत्रों से है को देखने के लिए क्षेत्रीय परिषदों की गठित गठित की जाएंगी। ये परिषदें विशिष्ट कार्यकाल के लिए बनाई जाएंगी और भारत के प्रधानमंत्री के निर्देश पर क्षेत्रीय परिषदों की बैठकें होंगी और इनमें संबंधित क्षेत्र के राज्यों के मुख्यमंत्री और संघ राज्य राज्य क्षेत्रों के उपराज्यपाल शामिल होंगे और इनकी अध्यक्षता नीति आयोग के अध्यक्ष उनके नाम निर्देशित या फिर नाम निर्देशित निर्देशित करेंगे। ठीक है, नीति आयोग का संगठन की बात करें अगर तो इसमें अध्यक्ष नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री, गवर्नर ऑफ काउंसिल सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, संघ राज्य क्षेत्रों के उपराज्यपाल, उपाध्यक्ष की बात करें तो डॉक्टर राजीव कुमार प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त, पूर्णकालिक सदस्य doctor V K Saraswat, doctor Ramesh Chand और डॉक्टर वी के पॉल, पदेन सदस्य राजनाथ सिंह, अमित शाह, निर्मला सीतारमन, नरेंद्र सिंह तोमर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत, विशेष आमंत्रित सदस्य नितिन जयराम गडकरी, थावर चंद गहलोत, पीयूष गोयल, राव इंद्रजीत सिंह। देखिए एक बात और बताऊं आपको, जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हो तो इन्हें देख लिया करिएगा क्योंकि बदलते रहते हैं। ठीक है, संबंधित कार्य क्षेत्र की जानकारी रखने वाले विशेषज्ञ कारगर लोग विशेष आमंत्रित के रूप में प्रधानमंत्री द्वारा नामित किए जाएंगे। इसमें नीति आयोग में सचिवालय का पद, पदन गठन आवश्यकता के अनुसार किया जाएगा। पदेन सदस्य केंद्रीय मंत्रिपरिषद से अधिकतम चार प्रधानमंत्री द्वारा नामित होंगे। अंशकालिक सदस्य अग्रणी विश्वविद्यालय शोध संस्थानों संबंधित संस्थानों से अधिकतम दो पदेन सदस्य अंशकालिक सदस्य होंगे। योजना आयोग और नीति आयोग में अगर अंतर कभी लिखने के लिए आ जाए तो योजना आयोग 1950 से 14 तक और नीति आयोग 1902 सन 2000 से प्रारंभ होता है। भारत में आर्थिक नियोजन के उद्देश्य से पंचवर्षीय योजना का निर्माण और क्रियान्वयन निर्माण और क्रियान्वयन सुनिश्चित करना और भारत में आर्थिक नियोजन के उद्देश्य से नीति आयोग द्वारा पंद्रह वर्षीय विजन, सात वर्षों के लिए रणनीति और तीन वर्षों के लिए एजेंडा, एक्शन एजेंडा निर्माण करना। और योजना में देखें तो योजनाओं के निर्माण में केंद्र सरकार की प्रमुख भूमिका और इसमें नीति आयोग में देखें तो योजनाओं के निर्माण में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों की सहभागिता। योजना आयोग में अगर आप देखें तो राज्यों और केंद्र एवं केंद्र शासित प्रदेशों के योजनाओं के लिए पूंजी का आवंटन करना और अगर राज्यों में जाए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना। फिर योजना आयोग में देखेंगे तो योजना आयोग की प्रकृति पर्या केंद्र केंद्रीकृत थी। योजना आयोग सहित केंद्र सरकार नीति निर्माण और क्रियान्वयन में प्रमुख भूमिका निभाती थी। नीति आयोग में देखें तो प्रकृति पराग विकेंद्रीकृत है। नीति आयोग में केंद्र सरकार, सभी राज्यों की सरकारें नीति निर्माण एवं क्रियान्वयन में हिस्सा लेती है। योजना आयोग में अगर आप देखें तो योजना आयोग में योजनाओं व नीतियों के निर्माण में किसी प्रकार के विश्वविद्यालयों और शोध संस्थानों के प्रतिनिधियों को शामिल नहीं किया गया जाता था। नीति आयोग में योजनाओं व नीतियों के निर्माण में विश्वविद्यालय के शोध के संस्थानों के विशेषज्ञों को भी शामिल किया जाएगा इसमें, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नीति आयोग का तीन वर्षीय कार्य एजेंडा अगर हम देखें दो हज़ार सत्रह से अठारह और उन्नीस से बीस। आज तेजी से बदलती इस उदारीकृत अर्थव्यवस्था में हमें तीव्र आर्थिक समृद्धि प्राप्त करने के लिए योजनाओं के स्वरूप और रणनीतियों में बदलाव करना होगा और इसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु भारत में बारहवीं पंचवर्षीय योजना के साथ ही पंचवर्षीय नियोजन की अवधारणा को समाप्त कर दिया गया और भारत में नियोजन की प्रक्रिया हेतु नीति आयोग द्वारा पंद्रह वर्षीय विजन, सात वर्षीय रणनीति, तीन वर्षीय कार्य एजेंडा तैयार किया गया और तीन वर्षीय कार्य एजेंडा वित्तीय वर्ष 2017-18 से लेकर 19-20 तक के लिए एक अल्पकालीन समावधि में नीतिगत परिवर्तनों और लक्ष्यों के निर्धारण को प्रदर्शित करता है और इस प्रस्तावित एक्शन एजेंडे में सात भागों के अंतराल अंतर्गत 24 अध्यायों में को शामिल किया गया है। इसमें भाग अगर पहला आप लोग देखें तो इसके अंतर्गत एक अस्थायी मध्यम अवधि राजकोषीय ढांचे की रूपरेखा को प्रस्तुत किया गया। इसमें उपलब्ध संसाधनों के बारे में बारे में अनुमान लगाकर भविष्य में आर्थिक विकास के लक्ष्यों का निर्धारण किया जाएगा। इसी के साथ साथ इसमें अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर किए जाने वाले व्यय आवंटन का वर्णन किया गया। भाग दो में देखें तो इसमें अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण क्षेत्रों यथा कृषि क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र में किए जाने वाले परिवर्तनों और रणनीतियों का वर्णन किया गया। कृषि क्षेत्र में विकास हेतु क्या क्या रणनीतियां बनाई जाएं जिनसे किसानों की आय को दो दो हज़ार बाईस तक दोगुना किया जा सके। औद्योगिक क्षेत्रों और सेवा क्षेत्र में उच्च उत्पादकता वाले रोजगार के अवसर का सृजन करना भाग दो में आप देखेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे आप देखेंगे भाग तीन क्या कहेगा। भाग तीन, इसके अंतर्गत क्षेत्रीय विकास की रूपरेखा के बारे में चर्चा की गई। इसके अंतर्गत शहरी विकास, ग्रामीण विकास, क्षेत्र विशेष के विकास हेतु रणनीतियां बनाई गई और इनमें किसी क्षेत्र विशेष की समस्या का समाधान करने करके सभी क्षेत्रों का समान विकास करने का प्रयास किया जाएगा। भाग तीन चार को अगर आप देखें तो इस भाग में विकास के सम, समर्थकों और वाहकों की बात की गई। ये कृषि क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र के तीव्र विकास में अहम भूमिका निभा सकते हैं। इनमें शामिल परिवहन एवं संचार प्रणाली, डिजिटल कनेक्टिविटी, सार्वजनिक निजी सहभागिता, ऊर्जा एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी, नवाचार, उद्यमशीलता। भाग भाग पांच में अगर आप जाएं तो यह भाग सरकार से संबंधित है, जिसमें नीतियों के निर्माण और क्रियान्वयन पर बल दिया गया। इसमें सुशासन, कर प्रणाली, प्रतियोगिता, विधि का शासन आदि को शासित किया गया। भाग छह में अगर आप जाएं तो इसमें सामाजिक क्षेत्र की चर्चा की गई, जिसमें स्वास्थ्य, शिक्षा और कौशल विकास तथा एक बेहतर समाज के निर्माण पर बल दिया गया। यह क्षेत्र लोगों के बेहतर जीवन स्तर से संबंधित और एक बेहतर उत्पादक श्रम शक्ति के विकास पर बल देता है, जिसमें तीव्र आर्थिक विकास प्राप्त प्राप्त किया जा सके। भाग सात में अगर देखें तो इस भाग में विकास के संवहनीय होने पर बल दिया गया। इसके अंतर्गत पर्यावरण सुरक्षा और वनों के अंतर्गत क्षेत्र में वृद्धि करने पर बल दिया गया और इस बात पर भी ध्यान दिया गया कि किस प्रकार हम अपने जल संसाधनों का कुशलतम प्रबंधन कर सकते हैं। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण वित्त मंत्रालय द्वारा प्रकाशित किए जाते हैं, तो सभी आप जानते हैं बजट उस समय जब आता है उस समय आर्थिक सर्वेक्षण भी आप लोग देखते होंगे। छठी आर्थिक गणना देख लेते हैं। क्या? छठी आर्थिक गणना। छठी आर्थिक गणना 2014 में संयुक्त रूप से केंद्रीय सांख्यिकी संगठन और राज्य केंद्र शासित राज्यों के आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय द्वारा जनवरी 2013 से लेकर अप्रैल 2014 के बीच की गई। इसमें रिपोर्ट, इसकी रिपोर्ट 30 जुलाई 2014 को प्रकाशित की गई थी। छठी आर्थिक गणना 2014 के अनुसार उद्यम संख्या के आधार पर शीर्ष पांच राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश थी। तीन शीर्ष अगर संघ शासित क्षेत्रों की बात करें तो दिल्ली, चंडीगढ़, पुडुचेरी। सर्वाधिक रोजगार वाले पांच राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, गुजरात। तीन केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो दिल्ली, चंडीगढ़, पुडुचेरी। पांचवी छठी आर्थिक गणना के बीच उद्यमों की संख्या में प्रतिशत वृद्धि की दृष्टि से शीर्ष पांच शीर्ष देश रहे हैं मणिपुर, सिक्किम, असम, नागालैंड, तेलंगाना। तीन शीर्ष केंद्र शासित क्षेत्रों की बात करें तो अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादरा नगर हवेली। पांचवी व छठी आर्थिक गणना के बीच कुल रोजगार से प्रतिशत वृद्धि से पांच राज्य रहे मणिपुर, असम, सिक्किम, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। तीन केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप, दादरा नगर हवेली, दमन द्वीप। ये आर्थिक गणना गणना और गणना वर्ष पहली 1977 में, दूसरी 1980 में, तीसरी 1990 में, चौथी उन्नीस सौ अंठानवे में, पांचवी 2005 में, छठी आपकी 2014 में। पहली 1977 में, ये भी आप लोग याद रखिएगा, लेटेस्ट आपकी 2014 वाली है। अब बात करते हैं गरीबी पर, और आप देखिए कोई, मुझे नहीं लगता है कि कोई चुनाव देश में होता हो जो गरीबी गरीबी को लेकर ना होता हो, लेकिन चुनाव होने के बाद आप देखिए मुद्दा खत्म हो जाता है। और मुझे एक ही बात समझ में नहीं आती, ये तो दुनिया को नहीं आती होगी मुझे लगता है, कि आप देखिए कि जो अपनी जाति के लिए गरीबी की बात करता है वही गरीबी को छोड़ के कहाँ पहुंच जाता है। गरीब कल भी गरीब थे और आज भी गरीब हैं। गरीबी का अर्थ होता है कि वह स्थिति जब किसी व्यक्ति को जीवन की निम्नतम आधारभूत जरूरतें, भोजन, वस्त्र, आवास भी उपलब्ध नहीं हो पाते हैं। यानी कि आपसे कहा जाए कि आप कितना निम्न, कम से कम आपकी जरूरतें क्या है, तो आप सभी कहेंगे कि खाना हो, पीना हो, आवास कम से कम रहने के लिए, रहने के लिए घर हो। अगर यही उपलब्ध नहीं है तो उन्हें गरीब कह देते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? मनुष्य जब बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति की स्थिति में नहीं, बुनियादी जो जरूरतें हैं उसकी है, उसकी पूर्ति की स्थिति में नहीं होता है तो उसे गरीब की श्रेणी में गिना जाता है। विकासशील देशों के संबंध में पहला वैश्विक गरीबी अनुमान वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 1990 में मिलता है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में गरीबी को परिभाषित करते हुए कहा कि गरीबी निम्नतम जीवन यापन स्तर करने की असमर्थता है, यानी जब निम्नतम जीवन यापन स्तर पर भी प्राप्त स्तर भी प्राप्त नहीं है किया जा सके तो उस स्थिति को गरीबी कहते हैं। और अल्पविकसित देशों में गरीबी की मुख्य कारण आय में असमानता है। आप सभी जानते हैं कि आय में असमानता, किसी के पास आप देखेंगे इतना पैसा है कि उसे मालूम ही नहीं कितना पैसा है। एक कोई ऐसा होता है कि खाने के लाले पड़े रहते हैं। सैद्धांतिक रूप से गरीबी की माप करने के लिए सापेक्षिक और निरपेक्ष प्रतिमानों का प्रयोग करते हैं। सापेक्ष गरीबी, सापेक्ष गरीबी यह स्पष्ट करती है कि विभिन्न आय वर्गों के बीच कितनी विषमता है, और इसे मापने की दो विधियां हैं, लॉरेंज वक्र और गिनी वक्र। क्या? लॉरेंज वक्र और गिनी गुणांक। लॉरेंज वक्र की अगर हम लोग बात करें तो लॉरेंज वक्र को खींचने के लिए एक्स अक्ष पर परिवारों की संचयी पर और वाई अक्ष पर कुल, कुल, कुल आय का संचय लेते हैं। और लॉरेंज वक्र शून्य से लेकर होकर आप देखें सौ पर समाप्त होता है। यदि समाज के लोगों की आय समान रूप से वितरित हो, यानी कि एक्स के पास और एक्स की आय हो तो उसे प्रदर्शित करने वाली रेखा एक्स अक्ष के साथ आप देखेंगे पैंतालीस डिग्री का कोण बनाएगी। रेखा चित्र में ओ बी, ओ बी दिख रहा है, O B, O O B, O B एक ऐसी रेखा है जिसमें हम पूर्ण और निरपेक्ष समता रखते हैं। यदि मापने, मापे जाने वाले चार चर का मूल ऋणात्मक नहीं हो सके तो लॉरेंज वक्र पूर्णतः समता रेखा के ऊपर नहीं उठेगी और पूर्ण असमानता रेखा के नीचे नहीं जा सकेगी और बढ़ती हुई उत्तल फलन होगी। तो लॉरेंज वक्र जितनी ही पूर्ण समता रेखा के पास होगी, आय की विषमता उतनी ही कम रहती है। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि लॉरेंज, लॉरेंज वक्र किससे संबंधित है, तो सीधी सी बात यही रखिए कि आपका गरीबी से संबंधित है ये समता रेखा, ठीक है, तो ये आप समझ सकते हैं। गिनी गुणांक, गिनी गुणांक आय के वितरण की विषमता की माप की सबसे प्रचलित विधि है। यह लॉरेंज वक्र और तथा पूर्ण समता रेखा के बीच का क्षेत्रफल और पूर्ण समता रेखा के नीचे के कुल क्षेत्र के बीच का अनुपात होता है। जैसे आप देखिए गिनी, गिनी गुणांक, छायांकित क्षेत्रफल, पूर्ण समता रेखा ओबी के नीचे का कुल क्षेत्रफल, यहाँ जी बराबर जीरो जो प्रत्येक व्यक्ति को एक ही आय है, और जी बराबर वन जो एक ही व्यक्ति को पूरी आय। इसे गिनी गुणांक का अधिकतम मूल्य एक के बराबर होगा। गिनी गुणांक में यदि सौ से गुणा कर दें तो हमें गिनी सूचकांक प्राप्त होता है। लॉरेंस वक्र और गिनी गुणांक आय की विषमता की माप से संबंधित हैं। आय की विषमता को प्रति व्यक्ति आय व कुजनेट्स विषमता वक्र से नहीं मापा जा सकता है। तो ये लॉरेंज वक्र और गिनी गुणांक आय की विषमता से संबंधित हैं। अगर लॉरेंज वक्र की बात करें तो 1905 में मैक्स ओ लॉरेंज ने, और गिनी गुणांक की बात करें तो 1912 में कोरेडो गिनी इटली में विकसित किया गया था।
और विषमता समायोजित प्रति व्यक्ति आय धारणा, इस धारणा इस धारणा का प्रतिपादन नोबेल पुरस्कार से सम्मानित अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने किया था। उन्होंने आय के स्तर और उसके वितरण के आयाम को जोड़कर आर्थिक कल्याण की माप के लिए इस धारणा का विकास किया था। उनके अनुसार अगर देखें तो W बराबर ये आपका आय में वृद्धि हो गई वन माइनस जी, डब्लू कल्याण म्यूट आप देखें प्रति व्यक्ति आय, जी विषमताओं की आय, कल्याण डब्लू वृद्धि होगी यदि प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो, विषमता की आय में कमी हुई है। निरपेक्ष गरीबी भी आप लोगों ने सुनी होगी। निरपेक्ष गरीबी का निर्धारण करते समय मनुष्य की पोषक आवश्यकताओं और अनिवार्यताओं के आधार पर आय अथवा उपभोग व्यय के न्यूनतम स्तर को ज्ञात किया जाता है। इसके अंतर्गत हम निश्चित मापदंड के आधार पर यह तय करते हैं कि कितने लोग इस मापदंड के नीचे हैं और उन्हें हम गरीब कह देते हैं। इसे निश्चित मापदंड मापदंड को हम गरीबी रेखा या निर्धनता रेखा कहते हैं, यानी कि निर्धारित किए गए न्यूनतम उपभोग व्यय को निर्धनता रेखा कहते हैं। यह जीवन की बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जरूरी आय का स्तर है और इस न्यूनतम निर्धारित स्तर से कम व्यय करने वाले व्यक्तियों को गरीब कहा जाता है। या न्यूनतम जीवन स्तर प्राप्त करने के लिए जरूरी प्रति व्यक्ति कैलोरी ग्रहण या प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय के रूप में प्रदर्शित की जा सकती है। यह एक देश से दूसरे देश में अलग-अलग हो सकती है। निर्धनता की माप के लिए निरपेक्ष प्रतिमान का सर्वप्रथम प्रयोग खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ओ ए के प्रथम महानिदेशक थे आर वार्ड ने 1945 में किया था। भारत में अगर निर्धनता की बात करें हम लोग, भारत में खासकर, तो भारत में निर्धनता की माप करने के लिए निरपेक्ष प्रतिमान का प्रयोग किया जाता है। और हमारे देश में योजना आयोग द्वारा गरीबी निर्धारण के संबंध में एक वैकल्पिक परिभाषा स्वीकार की, जिसमें आहार संबंधी जरूरतों को ध्यान में रखा गया। इस अवधारणा के अनुसार उस व्यक्ति को निर्धनता की रेखा गरीबी से नीचे माना जाता था, निर्धनता की रेखा से, जो ग्रामीण क्षेत्रों में प्रतिदिन 2400 कैलोरी और शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी भोजन प्राप्त करने में असमर्थ होता था। और भारत में परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर भी निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है। भारत में गरीबी की माप के साथ अनेक अर्थशास्त्री के नाम जुड़े हैं, जिनके प्रमुख मापदंड हैं दांडेकर और तथा Rath, B S Minhas, P D Ojha, Pranav Vardhan, I J Ahluwalia, S P Gupta, Tendulkar, C Rangarajan. इनकी अलग-अलग परिभाषाएं भी हैं। इनके अतिरिक्त योजना आयोग व वित्त आयोग के माप भी मिलते हैं। वर्तमान में भारत में निर्धनता रेखा और गरीबी रेखा का निर्धारण नीति आयोग करता है।
विश्व Bank की अगर हम लोग माने तो विश्व Bank के अनुसार वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय निर्धनता रेखा एक दशमलव नब्बे अमेरिकी डॉलर प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय 2011 की कीमत पर, और यह पंद्रह सबसे निर्धन देशों के की राष्ट्रीय निर्धनता रेखा की औसत निकालकर प्राप्त की जाती है। विश्व Bank के अनुसार कोई व्यक्ति जो एक दशमलव नब्बे अमेरिकी डॉलर प्रतिदिन से कम पर जीवन यापन कर रहा है वह अति निर्धनता का सामना कर रहा है। ये तो आप देखिए विश्व Bank ने दी हुई है, हम लोगों ने हमारे देश में जो परिभाषा दी वो उसमें बहुत अलग ही देखने को मिलेगा, ठीक है। और आप देखिए कई आप अभी भी आप देखिए कई लोग बेरोजगार बैठे घर में बैठे, समझ रहे हैं, और कई लोगों को अच्छा पैसा मिलता है। बहुआयामी बहुआयामी गरीबी सूचकांक भारत में गरीबी की तीव्रता की माप के लिए सबसे उपयुक्त है। भारत में दिए गए वर्ष में आधिकारिक निर्धनता रेखा अन्य राज्यों की तुलना में कुछ राज्यों में अधिक है, क्योंकि कीमत स्तर में अलग अलग राज्यों में अलग अलग होते हैं। भारत में गरीबी निर्धारण का इतिहास अगर हम देखें तो सबसे पहले दादा भाई नौरोजी की बात करते हैं। इनकी पुस्तक poverty and unweighted role in India में पहली बार गरीबी के मापने को मापने को जी की न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति से लगाया था। और नील का नीलकांत दांडेकर और बी एस रथ के फार्मूले की बात करें तो इनके फार्मूले के आधार पर स्वतंत्रता के बाद पहली बार उन्नीस सौ इकहत्तर में वैज्ञानिक तरीके से गरीबी रेखा का निर्धारण किया गया, और जिसमें नेशनल सैंपल सर्वे के उपभोग उपभोग खर्च के आंकड़ों का इस्तेमाल किया गया था। इसके अनुसार उस व्यक्ति ग्रामीण शहरी दोनों को गरीबी माना जाएगा जो प्रतिदिन औसतन 2250 कैलोरी भोजन प्राप्त करने में असमर्थ हो। अगर 2250 कैलोरी भोजन प्राप्त करने में अगर वो मिल रहा है तो उसे आप गरीब नहीं माना जाएगा। अगर 2250 कैलोरी भोजन प्राप्त करने में भी असमर्थ है, नहीं मिल पा रहा है उसे, तो वो गरीब माना जाएगा। ये आंकड़े वर्ष उन्नीस सौ साठ इकसठ पर आधारित थे। वाई वाई के अलग समिति, वाई के वाई के अलग की अध्यक्षता में योजना आयोग ने उन्नीस सौ उन्यासी में समिति का गठन किया था। इस समिति ने दांडेकर और रथ के फार्मूले के आधार पर वर्ष बदलकर उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर कर दिया और पहली बार शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कैलोरी की अलग अलग मात्रा निर्धारित की गई, जो आप देखेंगे शहर के शहर के लिए इक्कीस सौ थी और चौबीस सौ ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। ग्रामीण क्षेत्रों में आप देखिए उन्हें मेहनत करनी पड़ती है। फिर आपकी लकड़ वाला समिति आती है। योजना आयोग ने दे, देश में निर्धनता की माप के लिए उन्नीस सौ नवासी में प्रोफेसर डी टी लकड़वाला की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया। उन्नीस सौ तिरानवे में समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और इसके अनुसार प्रत्येक राज्य में मूल स्तर के आधार पर अलग अलग निर्धनता रेखा का निर्धारण किया गया, यानी प्रत्येक राज्य की निर्धनता रेखा भिन्न भिन्न होगी और इस प्रकार इसके अनुसार पैंतीस गरीब गरीबी रेखा हैं जो शुरू में अट्ठाईस थी। इस समिति ने प्रत्येक राज्य में ग्रामीण और शहरी निर्धनता के अलग अलग मूल सूचकांकों की बात की। जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में बात कर लीजिए, ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता रेखा इस समिति में कृषि श्रमिकों के लिए उपभोक्ता उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का सुझाव दिया। शहरी क्षेत्रों में निर्धनता रेखा के लिए इसके लिए समिति ने औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक और शहरी भिन्न कर्मचारियों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का सुझाव दिया। इस समिति की सिफारिशों के परिणाम स्वरूप आप देखेंगे कुछ से कोई विशिष्ट या निर्धारित निर्धनता रेखा नहीं रही, बल्कि इसके स्थान पर राज्य विशेष निर्धनता रेखा हुई जिसके, जिससे एक राष्ट्रीय निर्धनता रेखा का निर्माण किया जा सके। फिर आप आठवीं योजना में कैलोरी प्रति प्राप्ति 2400 ग्रामीण व 2100 शहरी आधार को ही स्वीकार किया गया। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में मूल्य पर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए उनचास दशमलव जीरो नौ रुपया और शहरी क्षेत्रों के लिए आप देखिए छप्पन दशमलव चौंसठ रुपया प्रति व्यक्ति प्रति माह उपभोग व्यय लिया गया। ठीक है, और इस कार्यविधि का प्रयोग नहीं नवी और दसवीं योजना में भी किया गया। सुरेश सुरेश तेंदुलकर समिति भी सुना होगा, ये आप देखिए सचिन तेंदुलकर नहीं है, सुरेश तेंदुलकर हैं। योजना आयोग ने वर्ष 2004 में सुरेश तेंदुलकर की अध्यक्षता में समिति बनाई, जिसने अपनी रिपोर्ट 2009 में सौंपी। तेंदुलकर समिति का मुख्य उद्देश्य इसका परीक्षण करना था कि क्या भारत में गरीब गरीबी वास्तव में गिर रही है या नहीं, जैसा एनएसओ के इकसठवें चक्र से स्थापित होता है। इसके साथ ही नई नई गरीबी रेखा और गरीबी के संबंध में अनुमान प्रस्तुत करना था। तेंदुलकर समिति ने अब उपभोग बास्केट में परिवर्तन किए और जीने के लिए अदा की जाने वाली कीमत की बात की और इस इसने गरीबी गरीबी रेखा का निर्धारण उपभोग में लाए जा रहे खाद्यान्नों के अलावा छह बुनियादी आवश्यकताओं, शिक्षा, स्वास्थ्य, बुनियादी संरचना, स्वच्छ वातावरण, महिलाओं की काम तथा लाभ तक पहुंच के आधार पर होगा। तेंदुलकर समिति ने ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों के लिए एक अलग ही उपभोग बास्केट का उपयोग किया। तेंदुलकर पद्धति के अनुसार गरीबी रेखा मिश्रित संदर्भ में अवधि के पर आधारित थी। मासिक प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय के रूप में व्यक्त की गई और समिति ने ग्रामीण क्षेत्र में के लिए 2004-2005 मूल्य पर चार सौ छियालीस दशमलव अड़सठ रुपया, दो हज़ार ग्यारह बारह के मूल्य पर आठ सौ सोलह रुपया प्रति व्यक्ति प्रति माह और शहरी क्षेत्रों में आप देखेंगे पाँच सौ अठहत्तर रुपया दशमलव अस्सी रुपया, दो हज़ार ग्यारह बारह में ये मूल्य एक हज़ार रुपये मासिक रुपया प्रति व्यक्ति उपभोग कर दिया। आपसे ही पूछ रहा हूं मैं, आप सोचिए आठ सौ आठ सौ सोलह रुपया में क्या ग्रामीण क्षेत्र में आप लोग एक महीने का खर्च एक आदमी चला सकता है, और शहरी क्षेत्रों में क्या एक हज़ार रुपये में हो सकता है? आप लोग खुद सोच के देखिए। मुझे लगता है कि आप लोग किसी शहर में रहते होंगे तो आप देखते होंगे कम से कम पचास साठ रुपए की एक टाइम का आपको टिफिन मिलता होगा, और मुझे लगता है आप समझ सकते हैं बेहतर, और इसीलिए तो कह रहा हूँ बहुत बुरी स्थिति है। इस आधार पर समिति के अनुमान के अनुसार दो हज़ार चार पाँच में ग्रामीण जनसंख्या का इकतालीस दशमलव आठ परसेंट, जो दो हज़ार ग्यारह बारह में पच्चीस दशमलव सात परसेंट, और शहरी जनसंख्या का पच्चीस दशमलव सात परसेंट, जो दो हज़ार ग्यारह बारह में तेरह दशमलव सात परसेंट गरीबी रेखा के नीचे थे। दो हज़ार चार पाँच में संपूर्ण भारत के स्तर पर गरीबी का रेखा का प्रतिशत सैंतीस दशमलव दो परसेंट थे।
और 2011-12 में 21.9%। और इनकी परिभाषा के हिसाब से समझ रहे हैं आप लोग, और कहीं योजना आयोग की अगर परिभाषा आप लोग देख लें तो फिर तो काम ही तमाम हो जाएगा। तेंदुलकर समिति ने गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए जीवन निर्वाह लागत सूचकांक यानी प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय को आधार बनाया था। फिर श्री रंगराजन समिति, संयुक्त राष्ट्र सभा के अंग खाद्य एवं कृषि संगठन गरीबी का आकलन उपभोग के पोषण मूल्य अर्थात कैलोरी मूल्य के आधार पर करता है। इसलिए योजना आयोग ने तेंदुलकर समिति की जगह सी रंगराजन की अध्यक्षता में 2012 में नई समिति गठित की थी, जिसने अपनी रिपोर्ट दो, दो, जुलाई 2014 में प्रस्तुत की थी और इसने तेंदुलकर समिति के आकलन के तरीकों को खारिज कर दिया था। रंगराजन समिति के अनुसार वर्ष 2011-12 में 29.5% लोग गरीब थे, जबकि तेंदुलकर समिति में ये अनुमान 21.9% लगाया था। और ग्रामीण जनसंख्या का तीस दशमलव नौ और शहरी जनसंख्या का छब्बीस दशमलव चार लोग गरीबी रेखा से नीचे थे। रंगराजन समिति ने अखिल भारतीय स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए नौ सौ बहत्तर रुपये और शहरी क्षेत्रों के लिए चौदह सौ सात रुपये प्रति व्यक्ति मासिक उपभोग व्यय को गरीबी रेखा के रूप में परिभाषित किया था। अभी भी आप देखिए, फिर भी आप लोगों को समझ सकते हैं, चौदह सौ भली आप शहरों को कर दिया, लेकिन आप ही सोचिए कि हो सकता है या नहीं हो सकता है, आपका खर्च चल सकता है या नहीं चल सकता है। फिर आप देखें कि गरीबी निवारण, रोजगार, बीमा, शिक्षा, स्वास्थ्य, बाल विकास से संबंधित प्रमुख योजनाएं लाई गई इनको निपटाने के लिए, लेकिन निपटे या नहीं निपटे आप खुद देख लीजिए। अन्नपूर्णा योजना, इस योजना का शुभारंभ आप देखेंगे 2 अक्टूबर सन 2000 में गाजियाबाद के सिखोड़ा ग्राम से हुआ था। इस योजना का उद्देश्य देश के अत्यंत निर्धन वृद्धों के लिए रोटी की व्यवस्था करनी थी। इन योजनाओं से देखिए, सरकारी योजनाओं से क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, यह अधिनियम 12 सितंबर 2013 से प्रभावी हुआ। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को पर्याप्त मात्रा में गुणवत्तापूर्ण खाद्य को उचित मूल्य पर आपूर्ति के द्वारा खाद्य और शोषक पोषक सुरक्षा मुहैया कराना। इसके कुछ प्रमुख व्यवस्थाएं निम्न हैं। यह देखेंगे आप लोग कि यह अधिकतम कुल अधिकतम अधिनियम कुल जनसंख्या का लगभग सड़सठ परसेंट, ग्रामीण जनसंख्या के पचहत्तर, शहरी जनसंख्या के पचास परसेंट लोगों को अनुदान अनुदानित दर पर खाद्यान्न प्राप्त करने की कानूनी अधिकार प्राप्त कराता है। इसके अंतर्गत लाभ प्राप्तकर्ता को पाँच किलो गेहूं गेहूं चा, पाँच किलो चावल, गेहूं या मोटे अनाज क्रमशः दो, तीन और एक रुपये प्रति किलो प्रति किलोग्राम प्राप्त करने का कानूनी अधिकार दिया गया। और प्रत्येक गर्भवती दूध पिलाने वाली मां को गर्भ धारण की अवस्था तथा प्रसव के छह महीने बाद तक आंगनबाड़ी के माध्यम से भोजन मुहैया कराना। इसके अंतर्गत प्राप्त लाभकर्ता को सांविधिक राज्य सरकार से खाद्य सुरक्षा भत्ता प्राप्त करने का अधिकार होगा। यदि उसे उतनी मात्रा में खाद्यान्न नहीं प्राप्त होता है तो या भोजन नहीं मुहैया हो पाता है तो जितना उसे प्राप्त होना चाहिए।
गरीबी और तथा ये आप देखिए गरीबी तथा बेरोजगारी उन्मूलन से संबंधित योजनाएं उनके प्रारंभ, ये योजनाएं हैं प्रारंभ हो गए योजना और प्रारंभ। जैसे मरुभूमि विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में, काम के बदले अनाज उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर, अंत्योदय योजना उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर, ट्राइसेम ये उन्नीस सौ उन्यासी, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम ये उन्नीस सौ अस्सी, डोकरा ये आप देखेंगे उन्नीस सौ बयासी, इंदिरा आवास योजना उन्नीस सौ पचासी छियासी, जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी, नेहरू रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी, दस लाख कुआ योजना उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी, प्रधानमंत्री रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरानवे, रोजगार आश्वासन योजना उन्नीस सौ तिरानवे, स्वर्ण स्वर्ण जयंती रोजगार योजना शहरी ये उन्नीस सौ संतानवे, स्वर्ण जयंती ग्राम ग्राम स्वरोजगार योजना उन्नीस सौ निन्यानवे, जवाहर ग्राम समृद्धि योजना उन्नीस सौ निन्यानवे, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना दो हज़ार दो एक, दो हज़ार एक, दो हज़ार सन दो हज़ार दो हज़ार एक, अन्नपूर्णा योजना सन दो हज़ार, जनश्री बीमा योजना सन दो हज़ार दो हज़ार एक, अंत्योदय अन्न योजना सन दो हज़ार, आश्रय बीमा योजना दो हज़ार एक दो हज़ार दो, जेपी जेपी रोजगार गारंटी योजना ये दो हज़ार सन दो हज़ार दो दो हज़ार तीन, भारतीय निर्माण कार्यक्रम दो हज़ार पाँच छः, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा दो हज़ार छः। तो इनको भी याद रखिएगा। एक ग्रामीण राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जिसे मनरेगा कहते हैं, नरेगा पहले नरेगा कहते थे, अब मनरेगा कहते हैं। देखिए इसमें एक और बात बता दूं आपको, इससे क्वेश्चंस भी आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो इसे भी याद रखिएगा। इसकी शुरुआत 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश के बंदावाली जिले के अनंतपुर गांव में हुई थी। इसका नाम 2 अक्टूबर 2009 को परिवर्तित करके मनरेगा रख दिया गया था, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना कर दिया गया। इसके नीति निर्माता जैक देंद बेल्जियम के अर्थशास्त्री थे। इसका क्रियान्वयन ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा किया जाता है। शुरू में यह योजना 27 राज्यों के 200 जिलों में लागू हुई थी, लेकिन अप्रैल 2008 में यह 614 जिलों में लागू हुई थी। इसके तहत सभी ग्राम रोजगार और काम के लिए अनाज योजना का विलय कर दिया गया। इस योजना के तहत आप देखेंगे केंद्र और राज्यों का जो मध्य नब्बे अनुपात दस का अनुपात में वित्तीय सहयोग दी जाती है। केंद्र सरकार देती है नब्बे, राज्य सरकारें इसमें दस परसेंट योगदान देती है। इस योजना में प्रत्येक परिवार को एक वित्तीय वर्ष में सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराना है, जिसमें महिलाओं की भागीदारी तैंतीस परसेंट होगी। अगर आप ग्राम पंचायत से संबंध रखते होंगे तो आप लोगों ने इसका नाम भी सुना होगा। अगर आपके पास रोजगार नहीं है तो आप सरपंच सेक्रेटरी के पास जाइए, वो आपको सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराएगा। रोजगार मनरेगा कार्ड आप लोगों ने सुना है। पंद्रह दिन तक रोजगार उपलब्ध नहीं कराने पर बेरोजगारी भत्ता देना होगा। इस योजना के तहत कार्य की अवधि सात घंटे होगी और सप्ताह में छह दिन ही काम करना होगा। कार्यस्थल पर मृत्यु होने या स्थायी अपंगता की स्थिति में पच्चीस हजार रुपये दी जाएगी। कार्यस्थल पर घर से पाँच किलोमीटर से अधिक दूरी पर होने पर दस परसेंट अतिरिक्त मजदूरी मिलेगी आपको। और इसका क्रियान्वयन इसका क्रिया इसका कार्यान्वयन नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी अधिनियम सितंबर 2005 के द्वारा होता है। काम पाने का अधिकार एक कानूनी अधिकार है, ये भी आप पूछ लेता है कई बार, काम पाने का अधिकार क्या है, संवैधानिक अधिकार या कानूनी अधिकार? तो कानूनी अधिकार। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसकी शुरुआत 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। इस योजना के अंतर्गत बीमा धारक की दुर्घटना मृत्यु की स्थिति में 2 लाख रुपए प्राप्त होगी और वार्षिक प्रीमियम प्रीमियम 10 रुपये होगा, जिसे जनधन खाते से ही हस्तांतरित लाभ से ही प्राप्त होता है। जनधन खाता आप लोगों ने सुना होगा, काफी लोगों के खाते खोले। जनधन जमा धारक को 1 लाख रुपए की दुर्घटना बीमा और 30,000 रुपये सामान्य मृत्यु बीमा अनुमान है। अटल पेंशन योजना, इसकी शुरुआत 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई थी। इस योजना के अंतर्गत पेंशन की मात्रा और उसकी अवधि का निर्धारण इसके अंतर्गत दी जाने वाली अंशदान पर निर्भर करेगी। 31 दिसंबर 2015 से पूर्व इसके अंतर्गत खोले जाने वाले खाते पर सरकार 5 वर्ष तक प्रीमियम का 50% जो अधिक से अधिक 1000 वार्षिक होगा अंशदान करेगी। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना भी सुना होगा और इसकी भी शुरुआत 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा की गई थी। यह योजना स्वाभाविक और दुर्घटना मृत्यु दोनों के दोनों ही के संबंध में लागू होती है। इसके अंतर्गत प्राप्त 2 लाख राशि होगी और इसके अंतर्गत अंशदान 330 वार्षिक होगा और यह 18 से 50 वर्ष की आयु वर्ग के संबंध में होगा। तीन सौ तीन सौ रुपये, तीन सौ तीस आपको महीने के देने होंगे, इस साल के, माफ करिए। बच्चों को निःशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार ये 2009 में। छियासीवां संविधान संशोधन सुने हैं, एक तो मौलिक अधिकार है। छियासीवां संविधान संशोधन के परिणाम स्वरूप संविधान के भाग 3 में अनुच्छेद 21 का एक कई बार पूछ लेता है समाविष्ट किया गया और जिसमें फलस्वरूप 6 से 14 वर्ष के बच्चों को सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की बात की गई है। बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 1 अप्रैल 2010 से प्रभावी हो गया। इस अधिनियम की कुल कुछ व्यवस्थाएं की गई हैं। एक तो छह वर्ष के छह वर्ष के प्रत्येक बच्चे को प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने तक अपने पड़ोस के विद्यालय में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। लेकिन आप सभी जानते हैं सरकारी स्कूलों की क्या हालत है, दिल्ली जैसे हों तो चल जाए, शिक्षा मिले। अब देखिए आपको खाना मिल रहा है और आप सोचिए घटिया खाना मिल रहा है तो उस खाने का मतलब क्या रहा। 3 वर्ष के भीतर जहां पास में विद्यालय नहीं है तो सरकार या स्थानीय प्रशासन विद्यालय की स्थापना करेगा। अधिनियम के पालन के लिए वित्त की व्यवस्था करना केंद्र और राज्य सरकार की जिम्मेदारी होगी। पड़ोस के विद्यालय में प्रवेश दिलाने की जिम्मेदारी माता पिता और अभिभावक की होगी। किसकी? अभिभावक की होगी। प्रवेश के लिए ना किसी प्रकार की फीस ली जाएगी, ना ही जांच परीक्षा, ठीक है। कोई अध्यापक कोई निजी ट्यूशन नहीं करेगा। अधिनियम को प्रभावी ढंग से क्रियान्वयन करने के लिए बाल शिक्षा विशेषज्ञों की राष्ट्रीय परामर्श परामर्शी परिषद की, की केंद्र सरकार द्वारा स्थापना की जाएगी। एक तरफ शिक्षा अभियान सुना होगा। गरीबी गरीबी निवारण में अशिक्षा को सबसे प्रमुख अवरोधक तत्व होने के कारण कारण तथा साथ ही शिक्षा के प्रबल अग्रगामी तथा पश्चगामी कड़ियों की दृष्टि में रखते हुए भारत सरकार ने सन 2001 में सर्व शिक्षा अभियान को लागू किया था।
वर्तमान यानी कि 2015-16 में इस योजना के लिए वित्तीय व्यवस्था केंद्र और राज्य सरकार चालीस साठ अनुपात चालीस, पूर्वोत्तर के राज्यों में नौ नब्बे अनुपात दस के अनुपात में करती है। यानी कि इसमें योगदान रहेगा जो आपके उत्तर के राज्य हैं, इसमें बाकी राज्य हैं जिसमें अब चालीस अनुपात रहेगा, चालीस रहेगा केंद्र का और चालीस रहेगा, साठ रहेगा केंद्र का, चालीस रहेगा राज्य का। और पूर्वोत्तर भारत के जो राज्य हैं इनमें नब्बे केंद्र का रहेगा, दस आपका राज्यों का रहेगा। सर्व शिक्षा अभियान के हस्तक्षेप के कारण विश्वविद्यालय छोड़ने वाले बच्चों की संख्या में अत्यधिक कमी आई है। फिर आप लोगों ने विद्यालय में मध्याह्न भोजन भी सुना होगा, इसकी शुरुआत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। यह केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना है। शुरुआत में इसे प्राइमरी स्तर पर लागू किया गया था, परंतु एक अक्टूबर सन 2007 से इसमें अपर प्राइमरी की बच्चों को भी शामिल किया गया और इस प्रकार यह योजना अब एक से कक्षा एक से आठ तक के बच्चों के संबंध में लागू है। इस योजना के अंतर्गत प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए चार सौ पचास कैलोरी और दस ग्राम प्रोटीन और अपर प्राइमरी बच्चों के लिए सात सौ कैलोरी और बीस ग्राम प्रोटीन की व्यवस्था की जाती है। राष्ट्रीय ग्रामीण ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, इस योजना को बारह अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को, दो हज़ार पाँच को शुरू किया गया था, बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच को। यह ग्रामीण क्षेत्रों में सरलता से पहुंच वाली बहनीय और जवाबदेही वाली स्वास्थ्य सेवाएं मुहैया कराने से संबंधित है। यह योजना विशेष रूप से ग्रामीण गरीबों और कमजोर वर्गों के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं सुनिश्चित कराने से संबंधित है। इस दिशा में इस सेवा में लगी प्रशिक्षित आशा की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है। लगभग एक हज़ार ग्रामीण जनसंख्या पर एक आशा कार्य करती है। आशा आप लोगों ने देखा होगा ग्रामीण क्षेत्र में। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, इसकी शुरुआत दो हज़ार तेरह में हुई थी। इसका लक्ष्य साफ, साम, सस्ता और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं की व्यापक सुलभता प्रदान करना। स्वच्छ भारत अभियान, इसकी शुरुआत दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह को हुई थी। इसका लक्ष्य सभी ग्रामीण परिवारों को शौचालय की सुविधा प्रदान करना है। साथ ही स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए सभी ग्राम पंचायतों को ठोस और द्रवित अपशिष्ट प्रबंधन किया क्रियाकलापों के माध्यम से दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक खुले में सोच शौच मुक्त भारत हासिल करना है। दो अक्टूबर को स्वच्छ भारत अभियान, काफी इसमें सफलता पाई है आप लोगों ने। वाल्मीकि अंबेडकर मलिन बस्ती आवास योजना, इस योजना की शुरुआत आप देखेंगे दो हज़ार एक में हुई थी। यह योजना गंदी बस्तियों में रहने वाले रहने वालों के घरों के निर्माण उन्नयन को सरल बनाती है। और इस योजना का कि एक घटक निर्मल भारत अभियान के अंतर्गत सामुदायिक शौचालय के माध्यम से एक स्वस्थ और समर्थकारी वातावरण उपलब्ध कराना। केंद्र सरकार पचास परसेंट अनुदान देती है और पचास परसेंट की व्यवस्था राज्य सरकार करती है। मिशन इंद्रधनुष, इसकी शुरुआत पच्चीस दिसंबर दो हज़ार चौदह में की गई थी मिशन इंद्रधनुष की। और इसका उद्देश्य उन बच्चों को टीकाकरण में लाना जो पूर्ण आंशिक रूप से सात बीमारियों के विरुद्ध टीका नहीं लगवाया है जिन लोगों ने, समझ रहे हैं, तो ये भी याद रखिएगा।
एकीकृत बाल विकास और सेवा स्कीम, इसकी शुरुआत आप देखेंगे 1975 में हुई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य यही है कि छः वर्ष तक की उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली महिलाओं को स्वास्थ्य, पोषण और शैक्षणिक सेवाओं का एकीकृत पैकेज पैकेज प्रदान करना तथा आंगनबाड़ी भवनों और सीडीपीओ कार्यालयों और गोदामों के निर्माण के लिए ऋण उपलब्ध कराना इस योजना का उद्देश्य है, है या नहीं है? अब हम लोग और आगे चलते हैं, कुछ और योजनाएं देखते हैं। लेकिन फिर से आपसे बोल रहा हूँ कि योजनाओं में कोई ढिलाई मत करना, सभी योजनाओं को याद जरूर रखिएगा। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम आप सभी जानते हैं कि 21 अगस्त 2014 को इसकी घोषणा हुई थी। प्रधानमंत्री जनधन योजना 28 अगस्त 2014, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना 25 सितंबर 2014, स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2014, सांसद आदर्श ग्राम योजना 11 अक्टूबर 2014, श्रमेव जयते योजना 16 अक्टूबर 2014, फास्टैग 31 अक्टूबर 2014, जीवन प्रमाण पेंशन भोगियों के लिए 10 नवंबर 2014, मिशन इंद्रधनुष टीकाकरण ये आप देखिए 25 दिसंबर 2014, नीति आयोग 1 जनवरी 2015, हृदय समृद्ध सांस्कृतिक संरक्षण व कायाकल्प ये 21 जनवरी 2015, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015, सुकन्या समृद्धि योजना 22 जनवरी 2015, मृदा स्वास्थ्य कार्ड ये आप देखेंगे 19 फरवरी 2015, प्रधानमंत्री कौशल विकास ये 20 फरवरी 2015, सागरमाला परियोजना 25 मार्च 2015, जननी सुरक्षा योजना 12 अप्रैल 2015, उजाला 1 मई 2015, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 9 मई 2015, 9 मई 2015, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015, अटल पेंशन योजना 9 मई 2015, उस्ताद अल्पसंख्यक कारीगर ये 14 मई 2015, कायाकल्प जन स्वास्थ्य से संबंधित 15 मई 2015, डीडी किसान चैनल 26 मई 2015, हाउसिंग फॉर ऑल स्कीम 25 जून 2015, Atal mission for rejuvenation and urban transforming Amrit 25 June 2015, smart city परियोजना 25 जून 2015, डिजिटल इंडिया 1 जुलाई 2015, इंद्रधनुष सार्वजनिक बैंकों की दृढ़ सुदृढ़ता के लिए सात सूत्रीय मिशन एक अगस्त 2015, स्वर्ण मौद्रिक मौद्रीकरण योजना पाँच पाँच नवंबर 2015, स्वर्ण ब्रांड योजना 5 नवंबर 2015, स्वर्ण बुलियन योजना 5 नवंबर 2015, उदय उज्ज्वल डिस्कॉम योजना ये पाँच दो हज़ार पंद्रह में, स्टार्टअप इंडिया 16 जनवरी 2016, 16 जनवरी 2016।
श्यामा श्यामा प्रसाद मुखर्जी नेशनल रू, रूर्बन मिशन ये 21 फरवरी 2015 2016 21 फरवरी 2016। सेतु भारतम योजना 4 मार्च 2016। स्टैंड ऑफ इंडिया 5 अप्रैल 2016। ग्रामोदय से भारत उदय 14 से 24 अप्रैल 2016। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016। नमामि गंगे 7 जुलाई 2016। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता 8 फरवरी 2017। उड़ान 27 अप्रैल 2017। सम संपदा कृषि प्रसंस्करण उद्योग पर केंद्रित 3 मई 2017। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना 4 मई 2017। मातृत्व लाभ कार्यक्रम 17 मई 2014, माफ करिए 17 मई 2017, ठीक है। जिज्ञासा 6 जुलाई 2017। शादी शगुन योजना 8 अगस्त 2017। स्वस्थ बच्चे स्वस्थ भारत ये 22 अगस्त 2017। सौभाग्य योजना ये सहज बिजली हर घर योजना 25 दिसंबर 2017। गरीबी भारत छोड़ो योजना छोड़ो अभियान ये 11 अक्टूबर 2017, 11 अक्टूबर 2017। फिर आप देखेंगे आपका संपूर्ण बीमा योजना 13 अक्टूबर 2017। जीरो हंगर कार्यक्रम गोरखपुर उत्तर प्रदेश, थाने महाराष्ट्र, कोरापुट उड़ीसा में 2030 तक भूख को समाप्त करने की पायलट योजना है, ये 16 अक्टूबर 2017 को आई थी। भारत माला योजना 24 अक्टूबर 2017। एक धरोहर गोद लो योजना 25 अक्टूबर 2017। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना 1 नवंबर 2017। दीनदयाल स्पर्श योजना 3 नवंबर 2017। भारत नेट चरण सेकंड योजना ये 13 नवंबर 2017। सुरक्षित शहर योजना 22 नवंबर 2017। समग्र शिक्षा अभियान 1 अप्रैल 2017। वन धन योजना 14 अप्रैल 2018। सेवा भोज योजना 1 जून 2018। पीएम आशा ये 12 सितंबर सितंबर 2018। आयुष्मान भारत प्रजनन ये जन आयोग योजना 25 सितंबर 2018। पीएम किसान ये 1 दिसंबर 2018। पीएम श्रम योगी पान धन योजना 1 फरवरी 2019। पीएम किसान पान धन योजना 23 मई 2019। पीएम कर्मयोगी मानधन योजना ये 12 सितंबर 2019 को रांची से शुभारंभ हुई थी, 30 मई 2019। सुमन सुरक्षित मातृत्व आश्वासन योजना ये 10 अक्टूबर 2019। अटल भूजल योजना 25 दिसंबर 2019। सागर मित्र योजना 1 फरवरी सन 2020। ग्राम भंडारण भंडार भंडारा का गार योजना 1 फरवरी 2020। धान लक्ष्मी योजना 1 फरवरी 2020। किसान रेल योजना 1 फरवरी 2020। कृषि उड़ान योजना 1 फरवरी 2020। विवाद से विश्वास योजना 1 फरवरी 2020। टीबी हारेगा देश जीतेगा योजना 1 फरवरी 2020। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना 26 मार्च 2020।
आत्मनिर्भर भारत अभियान 22 मई 12 मई 2020। Goal going online as leaders, आदिवासी युवाओं को सशक्त बनाए जाने की योजना है, ये 15 मई 2020 को आई थी। सुकन्या सुकन्या समृद्धि खाता बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का एक भाग है। इसमें 10 वर्ष से कम उम्र की लड़कियों के नाम जमा खाता खोला जा सकता है, जिसमें न्यूनतम जमा राशि एक हजार रुपये और अधिकतम राशि 1.5 लाख रुपए होगा। इस पर आप देखेंगे 9.1% का वार्षिक ब्याज अनुमान होगा, एक अच्छा ब्याज मिलेगा, समझ रहे हो। आंगनवाड़ी केंद्रों के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा, सुने हो या नहीं सुने? तो आंगनवाड़ी केंद्र की बात करें तो इस केंद्र की स्थापना ग्रामीण, शहरी और जनजातीय बहुल क्षेत्रों में खोले गए हैं। और इस केंद्र का प्रमुख उद्देश्य तीन दिन तीन सौ दिन के लिए पूरक पोषाहार, स्वास्थ्य प्रतिरक्षण, शिक्षा उपलब्ध कराना है। पूरक पोषाहार की व्यवस्था छह वर्ष की आयु के बच्चे एवं गर्भवती स्त्रियों के लिए किया जा गया है। और इन केंद्रों को खोलने का आधार जनसंख्या होता है। शरीर एवं ग्राम शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में एक हजार जनसंख्या पर, जनजातीय बहुल क्षेत्रों में सात सौ जनसंख्या पर और रेगिस्तानी और पहाड़ी क्षेत्रों में आप देखेंगे तीन सौ की जनसंख्या पर आंगनबाड़ी केंद्र खोले जाते हैं। आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्ताओं का चयन उसी क्षेत्र में रहने वाली महिलाओं से किया जाता है। आंगनबाड़ी आईसीडीएस से जुड़ी होती है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। कस्तूरबा गांधी विद्यालय की योजना, कस्तूरबा गांधी विद्यालय की योजना ये 20 जुलाई 2004 को सरकार ने देश में एससी, एसटी, ओबीसी और मुस्लिम समुदाय की लड़कियों के लिए कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय खोलने की घोषणा की थी। यह आवासीय विद्यालय इस समय 27 राज्यों में चलाई जा रही है और इन विद्यालयों में पचास पचहत्तर स्थान पचहत्तर परसेंट स्थान आप देखेंगे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग और अल्पसंख्यक की बच्चियों के लिए आरक्षित होंगे, जबकि 25% बालिकाएं गरीब गरीबी रेखा के नीचे यापन करने वाले बालों के लिए होगी। तो इन्हें भी याद रखिएगा। कुटीर ज्योति योजना, ज्योति कार्यक्रम हरिजन और आदिवासी परिवारों सहित गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले ग्रामीण परिवारों के जीवन स्तर में सुधार के लिए भारत सरकार ने उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में कुटीर ज्योति कार्यक्रम प्रारंभ किया था। इसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को एक बत्ती विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराने के लिए चार सौ रुपये की सरकारी सहायता उपलब्ध कराई जाती है, ठीक है। एक आप लोगों ने अंत्योदय योजना सुनी होगी, अंत्योदय अन्न योजना तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने 25 दिसंबर 2000 सन 2000 को इस योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत देश के एक करोड़ निर्धनतम परिवारों को प्रति माह 35 किलोग्राम 13 अप्रैल 2002 से अनाज विशेष रियायती मूल्य पर उपलब्ध कराया जाता है। इस योजना के अंतर्गत जारी किए गए किए जाने वाले गेहूं और चावल का केंद्रीय निर्गम मूल्य क्रमशः दो रुपये और तीन रुपये प्रति होता है किलो होता है। यह योजना केंद्रीय उपभोक्ता मामले और खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के तहत प्रारंभ की गई थी।
प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना अच्छी योजना है। एक मई 2016 को केंद्र सरकार ने गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले परिवारों की महिलाओं को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन प्रदान करने वाली प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना प्रारंभ की। इस योजना के तहत प्रत्येक बीपीएल परिवारों को एलपीजी कनेक्शन के लिए सोलह सौ रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है और इसमें बीपीएल परिवारों को एक भरा हुआ गैस सिलेंडर, रेगुलेटर और पाइप मुफ्त दिया जाता है। इस योजना के कार्यान्वयन के लिए गिव गिव इट अप अभियान के माध्यम से एलपीजी सब्सिडी में बचाव बचाए गए पैसों का को उपयोग में लाया जाता है और इस योजना का कार्यान्वयन पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है। उज्ज्वला योजना के तहत सरकार ने 2020 तक आठ हजार आठ करोड़ गैस कनेक्शन देने का लक्ष्य रखा था। इकतीस मार्च 2019 तक तेल मार्केटिंग कंपनियों ने सात दशमलव उन्नीस करोड़ एलपीजी कनेक्शन के लिए जो लक्ष्य का, का नब्बे परसेंट है। फिर आप लोगों ने दीनदयाल दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण ग्रामीण कौशल योजना सुना होगा। ये 25 सितंबर 2014 की बात है। भारत सरकार द्वारा गरीब परिवारों को पंद्रह सौ पंद्रह से 35 वर्षों के जो ग्रामीण युवा के कौशल विकास, उत्पादन क्षमता के विकास पर बल देने के लिए दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना की शुरुआत की गई। इस योजना का क्रियान्वयन ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। इस योजना के माध्यम से आप देखें पाँच सौ छिहत्तर घंटे तीन माह से लेकर तेईस सौ चार घंटे बारह माह की अवधि वादी वाली प्रशिक्षण परियोजनाओं के लिए वित्त पोषण किया जाता है। और फिलहाल यह योजना तैंतीस राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के 610 जिलों में कार्यान्वित की गई है। और सरकार के आदेशानुसार केवल मांग आधारित और कम से कम पचहत्तर प्रतिशत प्रशिक्षुओं को रोजगार देने का लक्ष्य तय किया गया है। और इस योजना के तहत प्रशिक्षण प्राप्त करने वालों में सामाजिक तौर पर वंचित समूहों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के 50 परसेंट, अल्पसंख्यक वर्ग में के पाँच पंद्रह परसेंट, विकलांग व्यक्तियों के तीन परसेंट और महिला वर्ग के तैंतीस परसेंट के को अनिवार्य रूप से शामिल करने का लक्ष्य रखा गया है। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। प्रधानमंत्री जनधन योजना, इस योजना की घोषणा 15 अगस्त 2014 को, इसका शुभारंभ हुआ था 28 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री मोदी साहब के द्वारा किया गया था। प्रारंभ में इस योजना में प्रत्येक परिवार के लिए कम से कम मूल बैंकिंग सुविधाएं उपलब्ध कराने की हैं। जो लोग आप देखते हैं कि बैंकिंग से दूरी बनाए रखे हुए थे, जिनकी पहुंच बैंकों तक नहीं थी, उन्हें एक खाता उपलब्ध कराने के लिए ये योजना है। अभी कल्पना की गई थी कि लेकिन इस योजना का फोकस प्रत्येक घर या परिवार के बजाय प्रत्येक वयस्क नागरिक के नागरिक के इस योजना के तहत खोले गए bank खातों के लिए कोई न्यूनतम शेष राशि रखना आवश्यक नहीं है। इन खातों में जमा राशि पर ब्याज भी प्रदान किया जाता है। और प्रधानमंत्री जनधन योजना का उद्देश्य वंचित वर्गों से जैसे कमजोर वर्गों और कम आय वर्गों को विभिन्न वित्तीय सेवाएं जैसे मूल बचत, bank खाते की उपलब्धता, आवश्यक आधार, आवश्यकता आधारित ऋण की उपलब्धता, वित्त वित्त प्रेषण सुविधा, बीमा तथा पेंशन उपलब्ध कराना आदि सुनिश्चित करना है। और इस योजना के लाभार्थियों को रू, रुपे डेबिट कार्ड दिया जाता है। सितंबर 2018 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस योजना को ओपन एंडेड योजना में बदलकर जारी रखने की अनुमति दी। इस योजना के अंतर्गत खोले गए bank खाते की ओवरड्राफ्ट की सीमा पाँच हजार रुपये से बढ़ाकर दुगनी यानी कि दस हजार रुपये कर दी गई। इसके अलावा दो हजार रुपये तक किसी भी ओवरड्राफ्ट के लिए कोई शर्त नहीं होगी।
ओवरड्राफ्ट सुविधा का लाभ उठाने के लिए आयु सीमा आपकी 18 से 60 वर्ष, 18 से 60 वर्ष से बढ़ाकर 18 से 65 वर्ष कर दी गई और 28 अगस्त 2018 तक के बाद रुपए कार्ड धारकों की दुर्घटना बीमा कवर 2 लाख रुपए कर दिया गया। अच्छी बात है, अच्छी योजना है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में सुनेंगे। अप्रैल 2015 में micro units development and refinance agency bank का शुभारंभ किया गया और जिसे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के नाम से जाना जाता है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य सूक्ष्म और लघु उद्योग के वित्त पोषण पर अपना ध्यान केंद्रित करना, युवा शिक्षित और प्रशिक्षित उद्यमियों को मदद देकर उन्हें योजना धारा में लाना। इस योजना की विशेषता यह है कि इस योजना के तहत छोटे उद्यमियों को कम ब्याज दर पर पचास हजार रुपये से दस लाख रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराया जाता है। इसके अंतर्गत तीन श्रेणियों में ऋण आवंटित, शिशु ऋण इसमें पचास हजार तक, किशोर ऋण दस पचास हजार से पाँच लाख और तरुण ऋण इसमें पाँच लाख से दस लाख रुपए तक। ठीक है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना सुना होगा। 12 नवंबर 2020 को हमारे देश के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत योजना शुभारंभ योजना का आरंभ किया। इस योजना को कोविड नाइन्टीन काल से उभर रहे भारत में रोजगार को बढ़ावा देने के लिए आरंभ किया गया। इस योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा उन सभी प्रतिष्ठानों को सब्सिडी प्रदान की जाएगी जो नई भर्तियां करेंगी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य नए रोजगार को प्रोत्साहन करना है। फिर आप देखेंगे प्रधानमंत्री कुसुम योजना। फरवरी 2019 में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल मंडलीय समिति ने वित्तीय सहायता और जल संरक्षण सुनिश्चित करने के उद्देश्य से इस योजना को शुरू करने की मंजूरी प्रदान की है। इस योजना के माध्यम से किसानों को सिंचाई के लिए सौर ऊर्जा से चलने वाले सोलर पंप प्रदान किए जा रहे हैं। इस योजना को सरकार ने 2022 तक बढ़ा दिया और इसके अंतर्गत 30.8 गीगावाट की क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। फिर आप देखेंगे मातृत्व वंदना योजना। गर्भावस्था सहायता योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 जनवरी 2017 को की थी। गर्भावस्था सहायता योजना को प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना 2021 के नाम से भी जाना जाता है और योजना के अंदर केंद्र सरकार गर्भवती महिलाओं को आर्थिक सहायता के रूप में छह हजार रुपये प्रदान करती है। और इस योजना के अंतर्गत महिला तथा बाल विकास मंत्रालय नोडल एजेंसी की तरह काम करता है। इस योजना का लाभ पहले जीवित इस योजना का लाभ पहले जीवित बच्चे बच्चे को जन्म देने पर ही गर्भवती महिलाओं महिलाओं को प्राप्त होगा। इस योजना के अंतर्गत वही महिलाएं आवेदन कर सकती हैं जिनकी उम्र उन्नीस से उन्नीस या उससे अधिक हो। और इस योजना से लाभ प्राप्त करने के लिए गर्भवती महिलाओं को आंगनबाड़ी या निकट के स्वास्थ्य केंद्र में जाकर पंजीकरण कराना होगा। फिर आप लोगों ने एक और सुना होगा, स्वामित्व योजना। यह योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 अक्टूबर 2020 को शुरू की थी और इस योजना के अंतर्गत लगभग छह दशमलव बासठ लाख गांव सम्मिलित किए गए। स्वामित्व योजना का मुख्य उद्देश्य यही है कि ग्रामीण क्षेत्रों के घरों के मालिकों को संपत्ति कार्ड प्रदान करना। स्वामित्व योजना माध्यम से सभी ग्रामीण क्षेत्रों के नागरिकों को के संपत्ति का डिजिटल ब्यौरा होगा। नई शिक्षा नीति, ये भी याद रखिएगा। नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस भारत सरकार ने उन्नीस, उनतीस जुलाई 2020 को घोषित की है। सन 1986 में जारी की गई नई शिक्षा नीति के बाद भारत की शिक्षा नीति में यह पहला नया परिवर्तन है। यह नीति अंतरिक्ष वैज्ञानिक की कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। इस इस शिक्षा नीति के अंतर्गत 2030 तक स्कूली शिक्षा में 100 परसेंट जीईआर के साथ पूर्व विद्यालय में माध्यमिक विद्यालय तक शिक्षा को सार्वभौमिकरण किया जाएगा। सरकार ने शिक्षा नीति का काफी सारे मुख्य बदलाव किए। पहले आप देखेंगे दस प्लस दो का पर पैटर्न फॉलो किया जाता था, परंतु अब नई शिक्षा नीति में आप देखेंगे पाँच प्लस तीन तीन प्लस चार का पैटर्न अपनाया जाएगा, जिसमें बारह वर्ष की स्कूली शिक्षा होगी और तीन वर्ष की प्री स्कूल स्कूली शिक्षा होगी। और इस आप देखिए, और इस शिक्षा नीति का मुख्य उद्देश्य भारत में प्रदान की जाने वाली शिक्षा को वैश्विक स्तर पर लाना है। इस योजना के जरिए जरिए शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार किया जाएगा और बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर पाएंगे। अब देखिए नीति, शिक्षा नीति तो आ चुकी है, अब किस तरह से लागू होती, किस तरह से इसके मापदंड रहता है, क्या रहता है, ये आने वाला वक्त बताएगा। देखिए आपको पहले भी बता चुका हूं कि कई योजनाएं आती रहती हैं, लेकिन उनका फायदा जनता तक पहुंचे, ये सबसे बड़ी बात होती है। एक प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना थी और इस योजना का को केंद्र सरकार द्वारा देश के रेहड़ी और पटरी वालों, छोटे सड़क विक्रेताओं को अपना खुद का काम नए सिरे से शुरू करने के लिए आरंभ किया गया। और इस योजना के तहत आप देखेंगे केंद्र सरकार द्वारा रेहड़ी और पटरी वालों को एक हजार का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। यह ऋण एक वर्ष के अंदर किस्त में वापस करना होगा। इस योजना के अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रों में वेंडर, हॉकर, ठेले वाले, रेहड़ी वाले, टेली ठे, ठेली फल वाले आदि सहित पचास लाख से अधिक लोगों को योजना से लाभ प्रदान किया जाएगा। आयुष्मान भारत योजना 2018 में बजट में वित्त मंत्री, हमारे जो वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इस योजना की घोषणा की थी। इसे 1 अप्रैल 2018 को पूरे भारत में लागू किया गया था। इस योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को बीपीएल धारक को स्वास्थ्य बीमा मुहैया कराना है। और इसके अंतर्गत आने वाले प्रत्येक परिवार को 5 लाख रुपए तक का कैश रहित स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराया जाएगा और 10 करोड़ बीपीएल धारक परिवार लगभग पचास लाख पचास करोड़ लोग इस योजना का प्रत्यक्ष लाभ उठा सकेंगे। इस योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 अप्रैल 2018 को भीमराव अंबेडकर की जयंती के दिन झारखंड के रांची जिले में से आरंभ किया था आयुष्मान भारत योजना। फिर नई आर्थिक नीति, नई आर्थिक नीति आर्थिक सुधार से सुधार से संबंधित है, जिसका उद्देश्य उत्पाद उत्पादकता में सुधार, नई तकनीक को आत्मसात करना, समग्र रूप से क्षमता के पूर्ण प्रयोग को एक राष्ट्रीय अभियान का रूप देना। इसका क्या है मेन उद्देश्य है, समझ रहे हैं, मेन उद्देश्य।
और आगे क्या है इसमें, नई आर्थिक सुधार की रूपरेखा सर्वप्रथम राजीव गांधी की के प्रधानमंत्री कार्यकाल में उन्नीस सौ पचासी में बनाई शुरू हुई थी। नई आर्थिक सुधार की दूसरी लहर नरसिम्हा राव की सरकार में के काल में उन्नीस सौ काल में उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी। ठीक है, नई आर्थिक सुधार नीति उन्नीस सौ इक्यानवे को शुरू करने के कारण खाड़ी युद्ध और भारत की भुगतान संतुलन की समस्या थी। नई आर्थिक नीति के तीन प्रमुख आयाम हैं, निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण, विश्वव्यापीकरण। नई आर्थिक सुधार नीति उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यानवे के मुख्य क्षेत्र थे राजकोषीय नीति, मौद्रिक नीति, मूल्य निर्धारक निर्धारण नीति, विदेश नीति, औद्योगिक नीति, विदेश विनियोग विनियोग नीति, व्यापार नीति और सार्वजनिक क्षेत्र नीति। ये औद्योगिक क्षेत्र हो गए और ये आपकी क्या हो गए, औद्योगिक क्षेत्र। और आप देखेंगे विदेश निवेश की सीमा, ये 2020-21 के हिसाब से बता रहे हैं आपको, लेटेस्ट आंकड़े हैं, लेकिन आप लोग अपडेट होते रहा करिए, करंट अफेयर्स से जुड़े रहते हैं। सार्वजनिक bank क्षेत्र में बात करें तो ये विदेश निवेश की बात करें तो उनचास परसेंट तक हो सकता है। निजी बैंकिंग क्षेत्र में चौहत्तर परसेंट तक, गैर बैंकिंग वित्तीय क्षेत्र में सौ परसेंट, बंदरगाह निर्माण में आप देखेंगे कि बंदरगाह निर्माण में सौ परसेंट, विद्युत एवं ऊर्जा परमाणु ऊर्जा को छोड़कर इसमें सौ परसेंट, पर्यटन में सौ परसेंट, दूरसंचार में सौ परसेंट, लघु उद्योग क्षेत्र में सौ परसेंट, पेट्रोलियम रिफाइनरी में आप देखेंगे उनचास परसेंट, दवा उद्योग में सौ परसेंट, नागरिक उड्डयन में सौ परसेंट, बीमा क्षेत्र में चौहत्तर परसेंट, कोयला खनन में सौ परसेंट, कोरियर सर्विस में सौ percent, credit information credit information companies में चौहत्तर, सिंगल क्या सिंगल ब्रांड रिटेल में सौ परसेंट, पावर एक्सचेंज में उनचास परसेंट, स्टॉक एक्सचेंज डिपॉजिटरी में उनचास परसेंट, चाय बागान में सौ परसेंट, एसेट रिकंस्ट्रक्शन में सौ परसेंट, रक्षा उत्पादन में सौ परसेंट, कृषि एवं पशुपालन में सौ परसेंट, पर्यटन में सौ परसेंट, टेलीकॉम सेक्टर में सौ परसेंट, railway अवसंरचना में सौ परसेंट, मल्टी बैंड स्टील में सौ परसेंट, पेंशन में उनचास, प्रिंट मीडिया में छब्बीस, शिक्षा में सौ, एफएम रेडियो में उनचास, प्राइवेट सिक्योरिटीज में चौहत्तर। यानी कि विदेशी निवेश कर सकते हैं। मान लीजिए आपने कोई कोई कंपनी बनाई हुई है या उन्हें कोई कंपनी बनानी हुई है तो सौ परसेंट उनका ही स्वामित्व हो सकता है। कई क्षेत्र हैं जिनमें उन्हें अब देखिए कि पूरा स्वामित्व नहीं दिया जाता है, मालिकाना हक नहीं दिया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। राजकोषीय नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के मुख्य चार कदम थे: सार्वजनिक व्यय को सख्ती से नियंत्रित करना, कर एवं भिन्न राजस्व को बढ़ाना, केंद्र तथा राज्य सरकारों पर राजकोषीय अनुशासन लागू करना, अनुदान राशि में मौद्रिक कटौती। मौद्रिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत स्फीतिकारी दबाव दबावों के लिए प्रतिबंधात्मक उपाय किए गए।
और औद्योगिक सुधार नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के अधीन जिन उपायों को लागू किया गया था वे थे अठारह उद्योगों की सूची को छोड़ अन्य सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस हटा दिए गए थे। एमआरटीपी कंपनियों को विनियोग हेतु एमआरटीपी आयोग से मुक्त कर दिया गया। सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित क्रियाओं का दायरा सीमित कर दिया गया। उक्त क्षेत्रों में निजी क्षेत्र की को अनुमति दी गई। विदेशी विनिमय विनियोग नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत जिन सुधारों को लक्ष्यबद्ध किया गया था, बहुत से उपायों में इक्यावन परसेंट विदेशी हिस्सा पूंजी के स्वामित्व की सीमा तक प्रत्यक्ष विदेशी विनियोग को की स्वतः स्वीकृति दी गई। निर्यात में लगी विदेशी व्यापार कंपनी को इक्यावन परसेंट तक हिस्सा पूंजी लगाने की अनुमति होगी। सरकार उच्च प्राथमिकता वाले उद्योगों में तकनीकी संधियों के लिए स्वतः स्वीकृति प्रदान करेगी। व्यापार नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत अर्थव्यवस्था के अंतर्राष्ट्रीय एकीकरण को पुनर्नत करने हेतु उद्योग को प्राप्त अत्यधिक व अविवेकपूर्ण संरक्षण धीरे धीरे समाप्त करने की दिशा में कदम उठाएंगे। उन्नीस सौ इक्यानवे में आप देखिए एक बहुत बड़ा फेरबदल किया गया था। सार्वजनिक क्षेत्र के संबंधी संबंधी नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत उद्यम में कार्यकुशलता व बाजार अनुशासन लाने के लिए जिन उपायों को लागू किया गया वे है आरक्षित उद्योगों की संख्या घटाकर आठ कर दी गई। वर्तमान में केवल दो उद्योग हैं। जी जिन उद्योगों को पुनरुत्थान का कार्य औद्योगिक और वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड को सौंप दिया गया। सार्वजनिक उद्यम के निष्पादन में उन्नति के लिए उद्यमों को बोध ज्ञापन के माध्यम से मजबूत किया गया। श्रमिकों की संख्या कम करने के लिए स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजनाएं आरंभ की गई। और नई आर्थिक सुधार नीति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली हैं, जैसे निजीकरण। सार्वजनिक क्षेत्र में पूंजी या प्रबंधन या दोनों में निजी क्षेत्र की भागीदारी बढ़ाना, उन्हें निजी क्षेत्र को सौंप देना ही निजीकरण कहलाता है। आजकल आप देखिए निजीकरण कुछ ज्यादा ही हो रहा है। उदारीकरण, उदारीकरण सरकारी नियंत्रण को शिथिल या समाप्त करने की क्रियाविधि है, इसके अंतर्गत निजीकरण भी शामिल होता है। वैश्वीकरण, किसी अर्थव्यवस्था को विश्व अर्थव्यवस्था से जोड़ने की क्रिया को ही आप लोग विश्व वैश्वीकरण कहते हैं। ऐसा करने से उक्त क्षेत्र में निजी कार्यकुशलता और बाहरी तकनीकी ज्ञान प्राप्त होते हैं और वैश्वीकरण की प्रक्रिया से अभिप्राय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में बाधाओं को समाप्त करना है। विनिवेश, सरकार क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र में सरकारी हिस्सेदारी को कम करना ही विनिवेश कहलाता है। मान लीजिए कोई सरकारी कंपनी है, सौ परसेंट सरकार की हिस्सेदारी है, वो क्या करेगी, उसमें कुछ बेच दे दूसरे लोगों को, तो उसे ही विनिवेश कह देते हैं कि उसका हिस्सा कम हो गया सरकार का, कोई और आ गया। नई आर्थिक सुधार नीति सन उन्नीस सौ इक्यानवे में से आगे बढ़ते हुए अब तक काफी खुली, उदार और वैश्वीकृत हो चुकी है। वर्तमान में नई औद्योगिक नीति के तहत आरक्षित उद्योगों की संख्या केवल परमाणु ऊर्जा और रेल परिवहन बचा हुआ है। संसाधन जुटाने तथा कार्यकुशलता लाने की दृष्टि से सार्वजनिक उद्यमों के संबंध में विनिवेश की नई नीति वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में अपनाई गई। सौ प्रतिशत निर्यात मूलक इकाइयों में सौ परसेंट विदेशी पूंजी निवेश की अनुमति दी गई। विनिवेश या फिर आप परिनिवेश का अर्थ उद्यमों में सरकारी भागीदारी घटाना है।
उन्नीस सौ छियानवे में विनिवेश मुद्दे पर समीक्षा, सुझाव तथा विनियमन के लिए विनिवेश कमीशन का गठन किया गया। इसके पहले अध्यक्ष जे वी रामकृष्ण थे। औद्योगिक आधुनिकीकरण तकनीकी विकास के परिणाम स्वरूप प्रभावित होने होने वाली तथा बंद की जाने वाली रुग्ण औद्योगिक इकाइयों के विस्थापित श्रमिकों की सहायता तथा पुनर्स्थापना के लिए सन उन्नीस सौ बानवे में बानवे में राष्ट्रीय नवीकरण निधि की स्थापना की गई। दूसरे चरण के आर्थिक सुधार कार्यक्रम के प्रमुख लक्ष्य सात से आठ प्रतिशत वृद्धि दर से नियंत्रित नियंत्रण, समान एवं रोजगार सृजन दिशा में विकास तथा देश से गरीबी का उन्मूलन करना है। तो ये भी आप लोग याद रखिए, इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं, क्या करें, आते रहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं आपके जो भारतीय वित्त व्यवस्था है उसके बारे में। भारतीय व्यवस्था वित्त व्यवस्था से तात्पर्य क्या होता है, आखिर इसका मतलब वो क्या होता है? तो आप देखेंगे कि इसका मतलब होता है कि ऐसी व्यवस्था से है जिसमें व्यक्तियों, वित्तीय संस्थाओं, बैंकों, औद्योगिक कंपनियों और सरकार द्वारा वित्त की मांग होती है और इसकी पूर्ति की जाती है। और भारतीय वित्त व्यवस्था में दो पक्ष हैं, एक तो पहला मार्ग पक्ष मांग पक्ष और दूसरा होता है पूर्ति पक्ष। आप देखिए कि आप कुछ मांग रहे हैं, कोई उसकी पूर्ति कर रहा है, दे रहा है, उसी की बात कर रहे हैं। मांग पक्ष का प्रतिनिधित्व व्यक्तिगत निवेशक, औद्योगिक और व्यापारिक कंपनियां और सरकार आदि करते हैं, जबकि पूर्ति पक्ष का प्रतिनिधित्व bank, बीमा कंपनियां, म्यूचुअल फंड और अन्य वित्तीय संस्थाएं करती हैं। आपको पैसे की जरूरत है तो आप देखते होंगे कि आप लोग कर्ज भी लेते होंगे, लोन लेते हैं कि नहीं लेते हैं, तो उसी तरह की बात की जा रही है। बैंकों के बारे में पढ़ेंगे आज हम। भारतीय वित्त व्यवस्था को दो भागों में बांटा गया है, एक तो भारतीय मुद्रा बाजार और भारतीय पूंजी बाजार। भारतीय मुद्रा बाजार को तीन भागों में बांटा गया है, असंगठित क्षेत्र, संगठित क्षेत्र में बैंकिंग क्षेत्र हो गया, मुद्रा बाजार का उप बाजार हो गया। असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत देसी बैंकर, साहूकार और महाजन आदि परंपरागत स्रोत आते हैं। ग्रामीण तथा कृषि शाख में अब भी इनकी इसकी महत्व भूमिका होती है, ठीक है। और संगठित क्षेत्र में भारतीय रिजर्व Bank आरबीआई सी संस्था है और इसके अतिरिक्त सार्वजनिक क्षेत्र के Bank, निजी क्षेत्र के Bank, विदेशी Bank और अन्य वित्तीय संस्थाएं आती हैं आपकी। तो ये भी आपका याद रखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग रिजर्व Bank के बारे में। आरबीआई के बारे में सुने, हमारी केंद्रीय Bank है। तो रिजर्व Bank की स्थापना कब होती है? इसकी स्थापना होती है एक अप्रैल 1935 को। पांच करोड़ की अधिकृत पूंजी से हुई थी और एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। तो इसके बारे में इस पॉइंट को जरूर नोट कर लीजिएगा। देखिए, स्थापना कब होती है आरबीआई की, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया की, एक अप्रैल 1935 को। और इसका राष्ट्रीयकरण कब कर दिया गया? एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। और आप देखिए पांच करोड़ की एक तरह से राशि से इसकी शुरुआत हुई थी। रिजर्व Bank भारत का केंद्रीय Bank है और इसका मुख्यालय अगर आप देखें तो मुंबई में है। कहाँ है?
मुंबई में है। भारत में मौद्रिक मौद्रिक एवं साख नीति रिजर्व bank द्वारा ही बनाई जाती है और लागू की जाती है। सर ऑसबॉर्न स्मिथ को आप देखिए आरबीआई के प्रथम गवर्नर थे हमारे। क्या गवर्नर थे 1935 से लेकर 1937 तक। और प्रथम भारतीय एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर की बात करें अगर तो सी डी देशमुख थे। ये 1943 से लेकर आप देखिए उन्नीस सौ उनचास तक रहे थे और इन्हीं के समय में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण भी हुआ था। बैंकों के राष्ट्रीयकरण के समय एल के झा आरबीआई के गवर्नर थे, जब अन्य बैंकों का क्या हुआ, राष्ट्रीयकरण हुआ। हिल्टन यंग आयोग पहला आयोग था जिसने केंद्रीय bank के रूप में रिजर्व bank ऑफ इंडिया की संस्तुति की थी, आरबीआई की। भारतीय रिजर्व bank का लेखा वर्ष 1 जुलाई से शुरू होता है, 30 जून तक होता है, जो 8 दशकों के बाद परिवर्तित होने जा रहा है। अगला लेखा देखेंगे वर्ष जुलाई 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 तक, यानी कि 9 महीने अवधि का होगा। और उसके बाद आप देखेंगे सभी लेखा वर्ष सरकार के वित्तीय वर्ष के, यानी कि 1 अप्रैल से 31 मार्च तक होगा। आरबीआई देश में मौद्रिक गतिविधियों के नियंत्रण नियंत्रण का नियंत्रण करता है, नियमन का। और भारतीय रिजर्व bank के दो प्रमुख कार्य हैं, एक तो सामान्य केंद्रीय बैंकिंग कार्य और एक है विकास संबंधी और प्रवर्तन कार्य। सामान्य केंद्रीय बैंकिंग कार्य के अधीन आरबीआई के द्वारा निम्न कार्य किए जाते हैं: करेंसी नोटों का निर्गमन, सरकारी bank सरकारी बैंकर का काम, बैंकों के bank के रूप में भी काम करता है, विदेशी विनिमय को नियंत्रित करता है, साख नियंत्रण, आंकड़ों का संग्रहण और प्रकाशन। विकास संबंधी एवं प्रवर्तन कार्य के अधीन भारतीय रिजर्व bank का कार्य निम्न प्रकार का है: मुद्रा बाजार पर प्रतिबंधात्मक नियंत्रण, बचतों को बैंकों व अन्य वित्तीय संस्थाओं के माध्यम से उत्पादन के लिए उपलब्ध कराना, लोगों ने लोगों में बैंकिंग की आदत बढ़ाने के लिए प्रयास करना, ये भी काम आपका आरबीआई के। संस्थागत कृषि साख की सुविधाओं की व्यवस्था व विस्तार रिजर्व bank की एक अन्य महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। और इसी उद्देश्य के तहत आपने देखा होगा कि उन्नीस में कृषि पुनर्वित्त और विकास निगम की स्थापना की गई थी। कब? उन्नीस में। भारतीय रिजर्व bank द्वारा साख पर नियंत्रण निम्न तरीकों से किया जाता है: bank दर नीति, खुले बाजार की क्रियाओं द्वारा बैंकों की नकद कोष संबंधी आवश्यकताओं में परिवर्तन करके और तरलता संबंधी वैधानिक आवश्यकताओं को पूरा करके, विभेदक ब्याज दरों की प्रणाली अपनाकर, चयनात्मक साख नियंत्रण नीति से और नैतिक प्रभाव की नीति से। सरकार अर्थोपाय ऋण आरबीआई से ही लेती है। आप सोचिए, आरबीआई सरकार आरबीआई से ऋण लेती है। आरबीआई के द्वारा नकद कोष अनुपात में कमी करने से साख सृजन में वृद्धि होती है। तो ये आरबीआई की कहानी चल रही है। नियत न्यूनतम आरक्षण प्रणाली के अंतर्गत आरबीआई करेंसी नोट जारी करती है, छापती है पैसा।
भारत में नोट निर्गमन हेतु न्यूनतम कोष प्रणाली प्रचलन में है, जिसे उन्नीस सौ सत्तावन में अपनाया गया था और इसी प्रणाली के तहत जारी किए जाने वाले नोटों के पीछे भारतीय रिजर्व bank को कुल 200 करोड़ रुपए 200 करोड़ का रिजर्व कोष अपने पास रखना होता है, जिसमें आप देखिए एक सौ पचासी रुपये रुपये का करोड़ का मूल्य का स्वर्ण हो गया, सोना, और पचासी करोड़ की विदेशी मुद्रा, इसमें डॉलर भी हो गया आपका। आरबीआई व्यापारिक बैंकों के शाखा विस्तार का नियमन, व्यापार समापन का नियमन नियमन करती है। आरबीआई व्यापारिक बैंकों की साख सृजन क्षमता को मार्जिन बढ़ाकर नियंत्रित कर सकता है। कोई भी bank अपनी किसी शाखा का स्थानांतरण बिना आरबीआई की अनुमति के नहीं कर सकता। भारत में विदेशी व्यापार से संबंधित आंकड़े आरबीआई द्वारा एकत्रित तथा विकसित किए जाते हैं, रिजर्व bank ऑफ इंडिया के द्वारा। आरबीआई आरबीआई तरलता प्रबंधन के अंतर्गत मंदी की स्थिति में अर्थव्यवस्था में तरलता बढ़ाने के लिए रिपो और रिवर्स रिपो की दर रिवर्स रिपो की दर में कमी करता है और स्फीति को नियंत्रित करने के लिए दोनों दरों में वृद्धि करता है, जिससे तरलता में कमी आ जाती है। आरबीआई की खुला बाजार कार्यवाही का अर्थ होता है सरकारी बॉन्डों का क्रय और विक्रय, खरीद और बेचना। बैंकों अन्य वित्तीय संस्थाओं की बात करें तो भारत में पहला व्यापारिक bank general bank of India था, जिसे सत्रह सौ छियासी में खोला गया था। इसके बाद सत्रह सौ नब्बे में bank ऑफ हिंदुस्तान खोला गया था। ये सभी bank यूरोपियन हैं थे और भारतीय द्वा, भारतीयों द्वारा प्रबंधित सीमित दायित्व के का प्रथम भारतीय अवध कॉमर्शियल bank था, जिसे अठारह सौ इक्यासी में स्थापित किया गया था। भारत का पहला अगर व्यापारिक bank general bank of India था, ये सत्रह सौ छियासी में खोला गया। इसके बाद सत्रह सौ नब्बे में bank ऑफ हिंदुस्तान खोला गया था और ये सभी bank यूरोपियन थे। भारतीयों द्वारा अगर आपसे पूछे तो प्रबंधित सीमित दायित्व का प्रथम भारतीय अवध कॉमर्शियल bank था, जिसे अठारह सौ इक्यासी में खोला गया था। इसके बाद अठारह सौ चौरानवे में पंजाब नेशनल bank खोला गया था, अभी जो आप देखते हैं, जो पूर्ण रूप से भारतीयों द्वारा प्रबंधित था। फिर आप देखेंगे कि अठारह सौ छह में, कब? अठारह सौ छह में bank of Bengal, bank of Bengal 1840 में bank ऑफ बॉम्बे, 1843 में bank ऑफ मद्रास की स्थापना की गई थी और 1921 में इन तीनों बैंकों को मिलाकर इंपीरियल bank ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। और 1 जुलाई 1955 को राष्ट्रीयकरण के उपरांत इसका नाम बदलकर स्टेट bank ऑफ इंडिया रख दिया गया था। उन्नीस सौ उनसठ में आप देखेंगे आठ क्षेत्रीय बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर स्टेट bank के सहायक का दर्जा दिया गया था। इन आठ सहायक बैंकों में state bank of Bikaner, state bank of Jaipur को मिलाकर स्टेट bank ऑफ बीकानेर बीकानेर और जयपुर बना दिया गया। स्टेट bank ऑफ सौराष्ट्र का जुलाई 2008 में एक एवं स्टेट ऑफ इंदौर का जून 2009 में एसबीआई में विलय कर दिया गया। शेष बचे पांच सहायक बैंकों तथा भारतीय महिला bank का 1 अगस्त 2017 से भारतीय स्टेट bank में विलय कर दिया गया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, 1 जुलाई 1955 को आप देखिए, सामान्यतः अगर पूछे कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी तो 1 जुलाई 1955 में।
ये आप देखिए पहले चरण में राष्ट्रीयकृत bank हो गई, bank of India, union union bank of India, bank of Baroda, bank of Maharashtra, central bank of India, Canara bank, syndicate bank, united commercial bank, Punjab national bank, Indian bank, Indian overseas bank, Allahabad bank, united bank of India, Dena bank. दूसरे चरण में राष्ट्रीयकृत bank हो गए, आंध्रा bank हो गया, कॉरपोरेशन bank हो गया, न्यू bank ऑफ इंडिया और oriental bank of commerce, Punjab तथा सिंध bank, विजया bank. पहले चौदह का किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में, अस्सी में आप देखिए फिर आपका छह का और कर दिया जाता है। तो ये भी स्टेट bank ऑफ इंडिया राष्ट्रीयकृत बैंकों की सूची में शामिल नहीं है क्योंकि यह शुरुआत से ही राज्य संचालित वित्तीय संस्था रही है। State bank of of India SBI. उसके बाद आप देखें आरबीआई का विज्ञापन पंक्ति क्या है, with you all the way. State bank of India Bharat का सबसे बड़ा व्यापारिक bank है और भारत में आप देखिए एक लाख के बाजार पूंजीकरण पर पहुंचने वाला पहला bank है। इसका मुख्यालय मुंबई में है। और जीवन बीमा क्षेत्र में प्रवेश करने वाला देश का पहले वाणिज्यिक bank आपका bank ऑफ bank भारतीय स्टेट bank ही है, फ्रांस की कार्डिफ एस ए के साथ। विदेशों में भारतीय स्टेट bank के सर्वाधिक कार्यालय हैं, इसके 28 देशों में उनसठ विदेशी कार्यालय हैं। नाबार्ड ने आरबीआई को स्वयं सहायता पुनर्नयन संस्था का दर्जा दिया और 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 बड़े व्यावसायिक बैंकों का और 15 अप्रैल 1980 को 6 अन्य अनुसूचित बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 50 करोड़ से अधिक जमा वाले और 15 अप्रैल 1980 को 200 करोड़ रुपए से अधिक जमा वाले बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ठीक है, अनुसूचित बैंकों, अनुसूचित bank वे bank होते हैं जो भारतीय रिजर्व bank अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में सम्मिलित हों और साथ ही जिनकी प्रदत्त पूंजी और आरक्षित कोष का योग कम से कम पाँच लाख के बराबर हो। सार्वजनिक bank वे bank होते हैं जिसके, जिसमें सरकार की धारिता इक्यावन परसेंट से अधिक हो। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों द्वारा कुल bank जमा का लगभग इक्यानवे परसेंट पर नियंत्रण किया जाता है। अब आप सोचिए कि सौ परसेंट मान लीजिए, मान लीजिए आप लोगों ने कोई कंपनी खोली हुई है, सौ रुपये लगे हुए हैं उसमें। अब आप सोचिए कि इक्यावन रुपये की आपकी हिस्सेदारी रहती है, उनचास रुपये की आपके दोस्तों की रहती है, तो आपके पास सबसे मेजोरिटी से ज़्यादा आपके पास है, समझ रहे हैं आप, तो आपका नियंत्रण रहेगा। सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में न्यू bank ऑफ इंडिया का विलय पंजाब नेशनल bank में कर दिया गया था और एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को विजया bank और देना bank का विलय bank ऑफ बड़ौदा में कर दिया गया।
और किए जाने से राष्ट्रीय के bank, राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या सत्रह रह गई। तीस अगस्त 2019 को वित्त मंत्री सीता निर्मला सीतारमन ने राष्ट्रीयकृत बैंकों का एक बड़ा विलय किए जाने की घोषणा की। इसके अनुसार अगर आप देखें तो Oriental Bank of Commerce, United Bank of India का विलय पंजाब नेशनल Bank में, सिंडिकेट Bank का विलय केनरा Bank में, आंध्रा Bank का आंध्रा Bank और कॉरपोरेशन Bank का विलय यूनियन Bank में, इलाहाबाद Bank का विलय इंडियन Bank में, और यह विलय आप देखेंगे एक अप्रैल सन 2020 से प्रभावी हुआ। इसके फलस्वरूप आप देखेंगे देश में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या घटकर बारह रह गई। संघीय बजट 2020-21 में अनुसूचित बैंकों में जमा धनराशि के लिए बीमा कवर की धनराशि एक लाख रुपए से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर दी गई। यह बीमा डिपॉजिट इंश्योरेंस और क्रेडिट गारंटी निगम द्वारा प्रदान की जा, किया जाता है। तो ये भी गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियां एनपीए के बारे में आप लोग सुने हैं। तो बैंकों द्वारा वितरित किए गए ऋण का वह भाग जिसका निष्पादन बेहतर नहीं होता है, जिस ऋण की किस्त या ब्याज का समय समय पर भुगतान नहीं होता है, गैर गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियां कही जाती हैं। वर्तमान में भारतीय बैंकों Bank नब्बे दिनों तक किस्त एवं ब्याज का भुगतान नहीं होने पर वाले ऋण को गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियां की श्रेणी में रखते हैं। यानी कि कहने का मतलब सीधा सब समझिए आप लोग, मैं कह, इसीलिए कहता हूं अगर विस्तार में आप लोगों को पढ़ना है तो आप लोग NCERT पढ़ सकते हैं, NCERT या स्पेशल बुक्स और भी पढ़ सकते हैं। मान लीजिए कि मैंने कोई ऋण ले लिया हुआ है, अब आप सोचिए कि उसकी किस्तें बंधी हुई कि दस हज़ार रुपये की, पाँच हज़ार रुपये की, सौ रुपये की, दो सौ रुपये की। अब अगर हम लोग हम नब्बे दिन तक उस किस्त को नहीं देते हैं, उसका ब्याज नहीं देते हैं, तो आप सोचिए कि वो एनपीए में जुड़ जाएगा। ठीक है, बेसल मानक भी आप लोगों ने सुने होंगे, क्या बेसल मानक? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में बैंकिंग विनियमन हेतु मानक विकसित करने के लिए बेसल समिति नामक एक अंतर्राष्ट्रीय समिति का गठन किया गया और इसमें 27 देश एवं यूरोपीय संघ के केंद्रीय Bank सम्मिलित हैं। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड की बेसल में Bank ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट्स के कार्यालय में स्थित है। बेसल एक दो तीन मानक Bank जोखिम प्रबंधन में से संबंधित हैं, जो बैंकों को आकस्मिक संकटों से निपटने के लिए उचित व्यवस्था करने की सलाह देते हैं और वित्तीय तनाव की स्थिति में बैंकों को शोधन शोधक्षम बनाए रखने के लिए न्यूनतम न्यूनतम पूंजी आवश्यकता आवश्यकताओं का सुझाव दिया गया है। और बेसल मानकों में सलाह दी गई है कि Bank अपनी गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियां यानी कि एनपीए की समस्या से निपटने के लिए अपने ऋण वितरण की प्रक्रियागत नियमों को पूरा करे। भारत के द्वारा उन्नीस सौ निन्यानवे में बेसल एक मानक और एक मार्च 2009 में बेसल दो मानक को स्वीकार किया गया। आरबीआई द्वारा भारतीय बैंकों के लिए बेसल थर्ड मानक अपनाने के लिए 2 मई 2012 को अंतिम दिशा निर्देश जारी किए किया गया, जो निम्नलिखित हैं। इसमें क्या कहा गया? इसके तहत 31 मार्च 2019 तक भारतीय बैंकों को चरणबद्ध चरणबद्ध तरीके से बेसल तीन मानकों को लागू करना है, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बेसल तीन के कार्यान्वयन जनवरी 2023 तक के लिए रोक दिया गया, स्थगित कर दिया गया।
बेसल थर्ड मानकों के तहत बैंकों को अपना कोर पूंजी अनुपात आठ परसेंट जबकि पूंजी पर्याप्तता अनुपात ग्यारह दशमलव पाँच करने का लक्ष्य वर्तमान में ये नौ है और बेसल एक में ये आठ था, निर्धारित किया गया। इसके तहत बैंकों के लिए अपने सभी प्रकार के वित्तीय लेन देन की जानकारी को सार्वजनिक करना अनिवार्य कर दिया गया और इन इन दिशा निर्देशों के अनुरूप बैंकों को प्रत्येक वर्ष एक निश्चित राशि से जोखिम फंड का निर्माण करना होगा और जिसका इस्तेमाल आप देखिए संकट की घड़ी में किया जा सकेगा। बैंकिंग लोकपाल, एक आप लोगों ने लोकपाल देखा होगा, ये बैंकिंग से जुड़ा हुआ लोकपाल है। बैंकिंग से संबंधित ग्राहकों की शिकायतों को सुनने, उसके समाधान के लिए आप देखिए आवश्यक कदम उठाने का उद्देश्य से 14 जून उन्नीस सौ पंचानवे से बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत की गई और इस योजना में दो बार, एक तो 2002 में, एक 2006 में संशोधन किया गया। लो बैंकिंग लोकपाल एक अर्ध न्यायिक प्राधिकारी है जिसकी नियुक्ति भारतीय रिजर्व Bank करता है। इसके द्वारा पारित आदेश अंतिम और बाध्यकारी नहीं होता है, बल्कि रिजर्व Bank के, के डिप्टी गवर्नर के नेतृत्व में गठित अपीलीय प्राधिकार में इसके विरुद्ध अपील की जा सकती है और बैंकिंग लोकपाल द्वारा दी गई सेवाएं निःशुल्क होती हैं। क्या होती हैं? निःशुल्क होती हैं। भारतीय रिजर्व Bank ने अपने ने उन सभी वाणिज्यिक बैंकों जिनकी शाखाएं दस या उससे अधिक हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को छोड़कर, को ग्राहकों की शिकायतों की समीक्षा करने के लिए एक स्वतंत्र आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने का निर्देश दिया है। और बैंकिंग लोकपाल भारत में कार्यरत भारतीयों, भारतीय एवं विदेशी बैंकों से संबंधित शिकायतों, चाहे वे शिकायत भारतीय नागरिकों या फिर आप देखिए प्रवासी भारतीयों अथवा अनिवासी भारतीयों से संबंधित हों या फिर फिर वे विदेशी नागरिकों की भारतीय Bank से संबंधित हों, को सुनने व उनके समाधान के लिए आवश्यक कदम उठाता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे भारतीय रिजर्व Bank द्वारा डिजिटल लेन देन के लिए लोकपाल लोकपाल 2019 की शुरुआत की गई और इसे भुगतान एवं निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 की धारा 18 के अंतर्गत प्रारंभ किया गया। यह योजना भारतीय रिजर्व Bank द्वारा विनियमित गैर बैंकिंग संस्थाओं के माध्यम से किए जाने वाले डिजिटल लेन देनों की शिकायतों के समाधान के लिए एक त्वरित एवं लागत युक्त शिकायत निवारण तंत्र है। बैंकों के माध्यम से किए जाने वाले डिजिटल लेन देन से संबंधित शिकायतें बैंकिंग लोकपाल योजना के तहत ही देखी जाएंगी। फिर आप देखेंगे भारत में सहकारी समितियों द्वारा संचालित किए जाने वाले बैंकों को सहकारी Bank कहते हैं और ये Bank जिस राज्य में स्थापित होते हैं उस राज्य के नियमों द्वारा संचालित होता है। और भारत में सहकारी बैंकों का गठन तीन स्तर स्तर वाला है। राज्य सरकारी बैंकों से संबंधित राज्य में शीर्षस्थ संस्था होती है। इसके बाद केंद्रीय या जिला सहकारी Bank जिला स्तर पर कार्य करती है और तृतीय स्तर पर आप देखेंगे प्राथमिक ऋण समितियां होती हैं जो ग्राम स्तर पर काम करती हैं। तो ये तो देखिए विस्तार से पढ़ने की चीज़ें हैं, समझ रहे हैं आप लोग, लेकिन आपकी परीक्षा में ये थोड़ी पूछा जाएगा।
आपकी परीक्षाओं में या तो स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस की, बैंकिंग क्षेत्र में सुधार हेतु गठित विभिन्न समितियां, ये समिति हो गई, इनका उद्देश्य क्या था, इनसे जरूर क्वेश्चंस पूछा जाएगा, ये तो यकीन के साथ कह सकता हूं। एम एन गोईपोरिया, ये आप देखेंगे समिति ग्राहक ग्राहक सेवा में सुधार के उद्देश्य से इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो ये एम एन गोईपो गोईपोरिया समिति ग्राहक सेवा में सुधार के उद्देश्य से। ए घोष समिति, ये आप देखेंगे बैंकों में धोखाधड़ी, बैंकों में धोखाधड़ी रोकने के उद्देश्य से इसकी स्थापना की गई थी। ये क्या थी? ए घोष समिति बैंकों में धोखाधड़ी रोकने के उद्देश्य से एक तरह से बनाई गई थी, इसका उद्देश्य यही था। और फिर आप देखेंगे नरसिम्हम समिति, ये वित्तीय बैंकिंग सुधार से संबंधित। पी आर नायक समिति लघु एवं मध्यम लोगों को ऋण उपलब्ध कराने के उद्देश्य से। एस एस तारापुर समिति विदेशी विनिमय में पूंजी खाता परिवर्तनीयता के उद्देश्य से। आर बी गुप्ता समिति कृषि ऋण के क्षेत्र में सुधार के उद्देश्य से। वाई वी रेड्डी समिति छोटे छोटी बच, छोटी बचतों से जुड़ी व्यवस्था में सुधार के उद्देश्य से। पी आर खन्ना समिति एक गैर निष्पादक परिसंपत्तियों यानी कि एनपीए की रूपरेखा में परिवर्तन के उद्देश्य से। दीपक पारिक समिति आधारिक संरचना के वित्तीय मामलों में सुझाव देने के उद्देश्य से। डी सुब्बाराम सुब्बाराव समिति, ये आप देखेंगे मौद्रिक नीति पर नीति पर तकनीकी सलाह के उद्देश्य से। दामोदरम समिति बैंकिंग सेवाओं में सुधार के उद्देश्य से कई महत्वपूर्ण सिफारिश जैसे न्यूनतम बैलेंस की अवधारणा को समाप्त करना, आवश्यक सेवाओं को निःशुल्क बनाने की सिफारिश। फिर आप देखेंगे श्यामला गोपीनाथ समिति लघु बचत योजना के संदर्भ में सुझाव के उद्देश्य से। एक ही खंडे खंडेलवाल समिति बैंकों में मानव संसाधन दक्षता में सुधार लाने के उद्देश्य से। बिमल जलान समिति नए बैंकों के परमिट के लिए प्राप्त आवेदनों की समीक्षा के उद्देश्य से। उर्जित उर्जित पटेल समिति ये मौद्रिक नीति ढांचे का विश्लेषण करने और इसको सशक्त बनाने के लिए। उषा थोराट समिति देश के सभी गांवों में वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराने के उद्देश्य से। एम बी नायर समिति ये प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र में विद्यमान वर्गीकरण की समीक्षा तथा इस क्षेत्र में उधार से संबंधित मुद्दों से मुद्दों में संशोधित दिशा निर्देश प्रस्तावित करने के उद्देश्य से। नचिकेत मोर समिति निम्न आय वाले परिवारों एवं छोटे व्यवसाय को व्यापक वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराने के हेतु। दीपक मोहंती समिति वित्तीय समावेशन की मध्य बार कार्य योजना तैयार करने के उद्देश्य से। ग्रामीण bank को भी सुना होगा, ग्रामीण bank की अगर पूछे तो एक अगस्त एक क्या ग्रामीण bank की स्थापना 2 अक्टूबर 1975 में की गई थी।
कब? 2 अक्टूबर 1975 में। इस दिन पांच क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को स्थापित किया गया था। एक तो मुरादाबाद, मुरादाबाद और गोरखपुर उत्तर प्रदेश में, ये दोनों, भिवानी हरियाणा में, जयपुर राजस्थान में, मालदा पश्चिम बंगाल में। सिक्किम और गोवा को छोड़कर देश के सभी राज्यों में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का, काम करती हैं। किन्हें छोड़कर? सिक्किम और गोवा को। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में केंद्र सर, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और प्रवर्तक बैंक पचास के पचास अनुपाते पंद्रह अनुपाते पैंतीस के अनुपात में पूंजी लगाते हैं। सबसे ज्यादा केंद्र सरकार की देखेंगे। स्वाभिमान योजना के संबंध में ग्रामीण बैंक से है। स्वाभिमान स्वाभिमान योजना का संबंध किससे है? ग्रामीण बैंकिंग से। केलकर समिति की सिफारिशों को मानते हुए सरकार ने उन्नीस सौ सतासी में नए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना बंद कर दी और उस समय तक इसकी संख्या एक सौ छियानवे थी और 1 अप्रैल 2020 को क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की कुल संख्या 38 हो गई। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को उनके प्रवर्तक बैंकों में विलय की संस्तुति प्रोफेसर ए एम खुसरो की अध्यक्षता में गठित उन्नीस सौ नवासी कृषि साख समीक्षा समिति ने की थी और बैंकिंग प्रणाली की पुनर्संरचना के संबंध में सुझाव देने हेतु उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हम समिति का गठन किया गया था और इसमें इसने बैंकिंग संरचना को चार स्तरीय अधिक्रम में स्थापित करने का सुझाव दिया था। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है। बैंकिंग क्षेत्र की पिछली ये शब्दावली, यानी कि कहने का मतलब ये है कि बैंकिंग क्षेत्र से जुड़ी हुई शब्दावलियां हैं। Bank दर, जिस सामान्य ब्याज दर पर रिजर्व bank द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को पैसा उधार दिया जाता है ना, उसे आप लोग bank दर कहते हैं। इसके माध्यम से रिजर्व bank द्वारा साख नियंत्रण, क्रेडिट कंट्रोल किया जाता है। सीधा सा मतलब ये है, जिस सामान्य ब्याज दर पर रिजर्व bank आरबीआई के द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को पैसा उधार दिया जाता है उसी को bank दर कहते थे। Bank दर में अगर वृद्धि होती है तो क्या होगा? वाणिज्यिक bank आरबीआई से दीर्घकालिक ऋण कम लेंगे और फलस्वरूप बैंकों के पास पूंजी की मात्रा अर्थात तरलता में कमी आएगी। वाणिज्यिक बैंकों द्वारा ब्याज दरों में वृद्धि की जा सकती है। हम लोग जब ब्याज लेंगे तो उस पर ब्याज उच्च दर देनी पड़ेगी। निवेशकर्ताओं और परिवार द्वारा साख की मांग में कमी आएगी और अर्थव्यवस्था में तरलता में कमी होगी। उपभोग व्यय और निवेश में गिरावट और समग्र मांग में कमी होगी। वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमत में कमी होगी और जो मुद्रा स्फीति के नियंत्रण में मददगार होगा। Bank दर में कमी करने करने पर bank दर की वृद्धि के प्रभाव का ठीक उल्टा प्रभाव पड़ेगा, यानी कि bank ऋण अधिक लेंगे और bank के पूंजी की मात्रा बढ़ेगी, यानी कि तरलता में वृद्धि होगी। बैंकों के ब्याज दर में भी कमी आएगी और साख की मांग में वृद्धि होगी और यानी अर्थव्यवस्था की तरलता में वृद्धि होगी और समग्र मांग में वृद्धि होगी और वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमतों में भी वृद्धि होगी। मुद्रा अवस्फीति नियंत्रण में रहेगी। रिपो दर भी आप लोगों ने सुना होगा, रिपो रेट। अल्पकालिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु जिस ब्याज दर पर कॉमर्शियल bank रिजर्व bank से नकदी ऋण प्राप्त करते हैं ना, उसे आप लोग रिपो दर कहते हैं। ये अल्पकाल के लिए रहता है।
अगर रेपो दर में वृद्धि हो और और कमी का प्रभाव क्या होगा? रेपो दर में वृद्धि और कमी का प्रभाव bank दर में वृद्धि और कमी के प्रभाव के समान ही रहेगा। अगर रिवर्स रेपो दर क्या होती है? रिवर्स रेपो दर, तो इसमें देखेंगे अल्पकालिक अवधि के लिए रिजर्व bank द्वारा कॉमर्शियल bank से जिस ब्याज दर पर नकदी प्राप्त की जाती है उसे रिवर्स रेपो दर कहते हैं। अब देखिए रेपो आप कैसे सकते हैं, रेपो दर का उल्टा कर दीजिए। अब आरबीआई ले रही है, ठीक है, बैंकों से, और उस पर ब्याज देगी। सामान्यतः बाजार में मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाने पर उसमें कमी लाने के उद्देश्य से रिजर्व bank द्वारा बड़ी ब्याज दरों पर कॉमर्शियल bank को अल्प अवधि के लिए नगद नकदी रिजर्व bank में जमा करने हेतु प्रोत्साहित किया जाता है। रिवर्स रेपो दर में वृद्धि करने पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वाणिज्यिक bank आरबीआई को अल्पकालिक ऋण अधिक मात्रा में उपलब्ध कराएंगे, इससे bank की तरलता में कमी आएगी, बाजार में तरलता में कमी होगी और परिणाम स्वरूप ब्याज दरें दरों में वृद्धि होगी। निवेशकर्ताओं और परिवारों द्वारा साख की मांग में कमी होगी और अर्थ अर्थव्यवस्था में तरलता की कमी रहेगी होगी। उपभोग व्यय और निवेश व्यय में गिरावट आएगी, अर्थात समग्र मांग में गिरावट आएगी। वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमतों में कमी आएगी, अर्थात मुद्रा स्फीति नियंत्रण में सहायक होगी। ठीक है, रिवर्स रेपो दर में कमी करने पर रिवर्स रेपो दर में कमी इसके वृद्धि के विपरीत प्रभाव डालेगी, अर्थात bank आरबीआई को अल्पकालीन ऋण कम मात्रा में उपलब्ध कराएंगे और इसके कारण बैंकों की तरलता में वृद्धि होगी और बाजार में भी तरलता में वृद्धि होगी और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे ब्याज दरों में कमी आएगी और समग्र मांग में वृद्धि होगी तथा वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमतों में वृद्धि होगी, जो मुद्रा अवस्फीति नियंत्रण में सहायक होगी। फिर आप लोगों ने बचत bank दर भी सुना होगा। Bank दर, बचत bank दर, bank ग्राहकों की छोटी छोटी बचतों पर bank द्वारा दी जाने वाली ब्याज दर को बचत bank दर कह देते हैं। जमा दर, bank ग्राहकों की सावधि जमाओं पर दी जाने वाली ब्याज दर को जमा दर कहते हैं। आप लोग जो जमा करते हैं ना bank में, ठीक है, तो इसमें भी याद रखिएगा, याद का रखिएगा, रखोगे ही याद तो आप लोग। फिर आप देखेंगे नगद आरक्षित अनुपात सुना होगा आपने, सीआरआर। किसी वाणिज्यिक bank में कुल जमा राशि का वह प्रतिशत भाग जिसे रिजर्व bank के पास अनिवार्य रूप से रखा जमा करना होता है, नगद आरक्षित अनुपात कहा जाता है, सीआरआर कहा जाता है। इसकी दर जितनी ऊंची होती है बैंकों की साख सृजन क्षमता उतनी ही कम होती है। नगद नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि और कमी का प्रभाव bank दर में वृद्धि और कमी के प्रभाव के समान ही रहता है। एक आप लोगों ने सुना होगा वैधानिक तरलता अनुपात एसएलआर। किसी भी वाणिज्यिक bank में कुल जमा राशि का वह प्रतिशत भाग जो नगद, स्वर्ण व विदेशी मुद्रा के रूप में उसे अपने पास अनिवार्य रूप से रखना होता है, वैधानिक तरलता अनुपात कहलाता है। बैंकों को वित्तीय संकट का सामना करने हेतु रिजर्व bank द्वारा ऐसी व्यवस्था की जाती है कि bank सुरक्षित रहें। वैधानिक तरलता अनुपात में वृद्धि और कमी का प्रभाव bank दर में वृद्धि और कमी के प्रभाव के समान ही आपको देखने को मिलेगा।
प्राइम लेंडिंग रेट पीएलआर भी सुना होगा। किसी भी bank के लिए प्राइम लेंडिंग रेट वह ब्याज दर है जिस पर bank उस ग्राहक को जिसके संबंध में जोखिम शून्य है को ऋण देने को तैयार होता है, और यह दर एक तरह से आधार दर के रूप में कार्य करती है जिसका ध्यान, जिसको ध्यान में रखकर अन्य उद्यमियों के संबंध में bank अपने ब्याज दर निर्धारित करता है। आधार दर प्रणाली, आरबीआई ने पीएलआर आधारित उदार, उदार, उधार देय प्रणाली के स्थान पर जुलाई 2010 से आधार दर प्रणाली लागू किया है और इसकी गणना लागत, इसकी गणना लागत आधारित सूत्र से की जाएगी। यह पीएलआर से कम होगा और तथा कोई भी bank इससे नीची दर पर किसी को उधार नहीं दे, देगा। राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण bank के बारे में आप लोग सुने हैं, नाबार्ड के बारे में। देश में कृषि ग्रामीण विकास हेतु वित्त उपलब्ध कराने का कार्य वाली शीर्ष संस्था है एक तरह से, इसका काम ही यही है। इसकी आरंभिक पेड अप कैपिटल करोड़ सौ करोड़ रुपए थी, जिसमें आप देखिए भारतीय रिजर्व bank और भारत सरकार का हिस्सेदारी थी पचास पचास, फिफ्टी फिफ्टी की। लेकिन 31 मार्च 2021 को इस bank को चुकना पूंजी पंद्रह हजार अस्सी करोड़, कितना? ये तो बहुत है, पंद्रह हजार अस्सी करोड़। इसकी अगर 31 मार्च 2021 तक आप देखें तो इस bank की चुकता पूंजी पंद्रह हजार अस्सी करोड़ है। और आप देखेंगे भारत सरकार एवं भारतीय रिजर्व bank के बीच शेयर पूंजी की हिस्सेदारी में संशोधन के बाद आज नाबार्ड भारत सरकार के पूर्ण स्वामित्व वाली है। नाबार्ड का मुख्यालय आपको मालूम होना चाहिए मुंबई में है और इसकी स्थापना शिव शिवरमन कमेटी की संस्तुति पर की गई थी छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान 12 जुलाई 1982 में। एक क्वेश्चन जरूर पूछ लेता है, इस कमेटी को भी याद रखिएगा। और 12 जुलाई 1982 को किसान क्रेडिट कार्ड का आरंभ करने तथा स्वयं सहायता समूहों को बैंकों से जोड़ने में नाबार्ड ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे में तत्कालीन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा द्वारा की गई थी। और राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन भारतीय संघ की स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन को राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास bank अधिनियम 1981 के तहत हुई थी। यह राष्ट्रीय स्तर का एक शीर्ष सरकारी संगठन है। इसका प्रमुख कार्य चुनी हुई कृषि वस्तुओं को प्राप्त करना है, वितरण और निर्यात तथा आयात करना है। नाफेड के मूल्य स्तर के स्तरीकरण और बाजार में उत्पादकों तथा उपभोक्ताओं दोनों के हितों की रक्षा की दिशा में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ में हुई। भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास परिषद की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई। भूमि विकास bank का प्रारंभ भूमि बंधक bank के रूप में 1919 में हुआ और यह bank पूर्णतः दीर्घकालिक साख उपलब्ध कराती है। भारतीय औद्योगिक विकास bank की स्थापना एक फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ, एक फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को इसकी हो गई थी और इसने अपना काम 1 जुलाई 1986 से शुरू किया था। भारतीय औद्योगिक विकास Bank की बात हो रही है। एक और नाम आप लोगों ने सुना होगा, I R B I को, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण Bank. अगर इसकी स्थापना और स्थापना की बात करें तो अस्वस्थ ये अस्वस्थ औद्योगिक इकाइयों के पुनर्निर्माण के उद्देश्य से 20 मार्च 1985 में इसकी स्थापना की गई थी। और माइक्रो फाइनेंस को विनियमित विकास के लिए राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास Bank यानी कि नाबार्ड को नियामक निकाय बनाया गया और इसके लिए the micro financial sector development and regulation bill 2007 Lok Sabha में आप देखिए 20 मार्च 2007 को प्रस्तुत किया गया था। और इस विधेयक में micro finance development and equity fund नाम से एक कोष के सृजन का प्रावधान है। और विधेयक के अधिनियमित होने पर माइक्रो फाइनेंस उपलब्ध कराने वाली सभी संस्थाओं के लिए नाबार्ड के पास पंजी पंजीयन कराना होगा और इसकी अनुमति के बिना ग्राहकों को ऐसी सेवाएं उपलब्ध नहीं कराई जा सकेंगी। पंजीयन के लिए संबंधित संस्था के पास अपने स्वयं की न्यूनतम राशि 5 लाख रुपए होना अनिवार्य किया गया है। और विधेयक में किए गए प्रावधानों में पचास हजार रुपये तक की राशि उधार देने, आवास ऋण के मामले में आप देखिए एक दशमलव पचास लाख रुपए तक को माइक्रो फाइनेंस कहा गया है। क्या कहा गया? माइक्रो फाइनेंस कहा गया है। और भारतीय यूनिट ट्रस्ट 1 फरवरी 1964 को संसदीय अधिनियम से स्थापित किया गया था। और भारतीय यूनिट ट्रस्ट अब अपने परिवर्तन स्वरूप में निजी क्षेत्र की कंपनी हो गया है और इसकी परिसंपत्तियों का परिचालन का अधिकार भारतीय जीवन बीमा निगम, भारतीय स्टेट Bank और Bank ऑफ बड़ौदा व पंजाब नेशनल Bank को दिया गया है। और इन चारों ने सरकार को पूरा मूल्य चुकाकर यूटीआई सेकंड यूटीआई एएमसी के प्रबंधन के साथ साथ इसका स्वामित्व भी हासिल कर लिया है। यूटीआई एएमसी यानी कि यूटीआई म्यूचुअल फंड में इन चारों की हिस्सेदारी 25 से 25% है, 25-25%। भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय अगर आप देखें तो इसका मुंबई में है। कहाँ है? मुंबई में। और इसके आप देखेंगे 7 जोनल कार्यालय और 100 क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं। इसकी स्थापना 1956 में की गई थी। दिसंबर 2011 में एस एल आई सी की चुकता पूंजी 5 करोड़ से बढ़कर 100 करोड़ रुपए हो गई थी। और आप देखिए कि सरकारी थी लेकिन आप देखिए इसमें फायदे में थी, फिर भी हमारी सरकार ने आपने देखा इसमें भी विनिवेश किया गया। भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण का मुख्यालय हैदराबाद में देखने को मिलेगा। 17 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को सरकार ने कंपनी अधिनियम 1956 के अधीन भारतीय औद्योगिक निवेश Bank लिमिटेड की स्थापना की। इसकी अधिकृत पूंजी आप देखेंगे 1000 करोड़ रुपए और मुख्यालय इसका कोलकाता में है।
कहाँ? कोलकाता में है। ये प्रमुख वित्तीय संस्थानें हैं, जैसे भारतीय रिजर्व Bank, इसका मुख्यालय मुंबई मुंबई में और 1 अप्रैल 1935 को बनती है। भारतीय औद्योगिक निगम 1948 में, भारतीय औद्योगिक ऋण और निवेश निगम ये जनवरी 1955 में, भारतीय स्टेट Bank ये 1 जुलाई 1955 में, भारतीय यूनिट ट्रस्ट मुख्यालय इसका मुंबई 1 फरवरी 1964, कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु राष्ट्रीय Bank 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण Bank ये 20 मार्च उन्नीस सौ बयासी, भारतीय लघु उद्योग के विकास Bank की बात करें तो मुख्यालय लखनऊ में और इसकी अप्रैल 1990 में इसकी स्थापना हुई थी। और भारतीय निर्यात आयात Bank की बात करें तो 1 जनवरी उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी। राष्ट्रीय आवास Bank की बात करें तो आप देखेंगे जुलाई 1988 में। क्षेत्रीय ग्रामीण Bank की बात करें तो 2 अक्टूबर 1975 में। भारतीय जीवन बीमा निगम की बात करें तो मुख्यालय इसका मुंबई में और सितंबर 1956 की बात है। भारतीय साधारण बीमा निगम 1 नवंबर 1972 को। भारतीय कृषि तथा ग्रामीण विकास Bank 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना की गई थी। और भारत में आप सभी जानते हैं कि वित्तीय वर्ष की बात करें तो 1 अप्रैल से लेकर 31 वर्ष तक, 31 मार्च तक रहता है। ठीक है, 1 अप्रैल से शुरू होता है और 31 मार्च तक ये रहता है। तो इसके बारे में ये भी याद रख सकते हैं आप लोग, रखिए। कई बार क्या होता है, नॉर्मल क्वेश्चंस भी आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है, पूछता है या नहीं पूछता है। भारत में मुद्रा की पूर्ति की माप की बात करें तो मुद्रा पूर्ति से आशय मुद्रा की कुल मात्रा से है जो अर्थव्यवस्था में लगे में लोगों द्वारा विभिन्न रूपों में अपने पास रखी जाती है। मुद्रा पूर्ति मुख्य घटक है और लोगों द्वारा अपने पास रखी गई करेंसी और व्यापारिक बैंकों द्वारा की गई निवल मांग जमाएं। भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रा पूर्ति की मान मांग सामान्यतः भिन्न रूपों में मापी जाती है, M one, M two, M three, M four. और अर्थव्यवस्था में मुद्रा का प्रवाह कहाँ कहाँ व्याप्त है, इस बात की जानकारी रिजर्व Bank द्वारा रिजर्व Bank द्वारा रखी जाती है ताकि मौद्रिक नीतियों का संचालन किया जा सके और अर्थव्यवस्था में मुद्रा के प्रवाह के स्तर का मूल्यांकन किया जा सके। 1977 में आप देखें तो पूंजी की आपूर्ति, 1977 में पूंजी की आपूर्ति पर गठित दूसरे कार्य समूह की अनुशंसाओं के आधार पर आरक्षित मुद्रा के अलावा M one, M two, M three, M four को भारतीय रिजर्व Bank द्वारा विकसित किया जाता रहा है। और मुद्रा पूर्ति की उपयुक्त सभी अवधारणाओं में एम वन मुद्रा पूर्ति की संकुचित तथा सबसे महत्वपूर्ण मापक है, एम थ्री मुद्रा पूर्ति की व्यापक मापक है, एम वन सबसे तरल तथा एम फोर सबसे कम तरल है। तरलता की दृष्टि से इन चार क्रम में एम वन, फिर M two, M three, M four. Bharat में M zero, M one, M two, M और एम फोर का प्रयोग विदेशी विनिमय प्रारक्षित विधियों की माप हेतु किया जाता है। तो इन्हें भी याद रखिएगा आप लोग। यहाँ कुछ पॉइंट है, इन्हें देख लीजिए।
गुणक, मुद्रा गुणक। मुद्रा गुणक से तात्पर्य होता है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा के स्टॉक और शक्तिशाली मुद्रा के स्टॉक के अनुपात में। मुद्रा गुणक एम अपॉन एच, एम जहां देखेंगे मुद्रा का स्टॉक हो गया, एच शक्तिशाली मुद्रा हो गई। मुद्रा का स्टॉक सामान्यतः शक्तिशाली मुद्रा के मूल्य से अधिक होता है और इसलिए मुद्रा गुणा गुणक का मूल्य एक से अधिक होता है। किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा गुणक उसके मौद्रिक आधार और, और मुद्रा आपूर्ति के संबंध में को व्यक्त करता है और चलन में मुद्रा के बढ़ने से मुद्रा गुणक में वृद्धि हो, होगी। ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। ये मौद्रिक एवं चल निधि अवयवों की माप अर्थात अर्थात मुद्रा पूर्ति की माप, इसमें एम एम जीरो सन ए आप देखिए, इसमें अगर आप देखें संचलन में मुद्रा मुद्रा प्लस आरबीआई के पास बैंकों की जमा राशियां प्लस आरबीआई के पास अन्य जमा राशियां, जनता के पास मुद्रा और बैंकिंग प्रणाली के पास मांग जमा प्लस आरबीआई के पास अन्य रा, जमा राशियां, एम वन प्लस डाकघर में बचत राशियां और एम वन प्लस बैंकिंग प्रणाली के पास समय मियादी जमा राशियां, एम थ्री प्लस डाकघरों के पास जम, सभी जमा राशियां राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र को छोड़कर। ठीक है, और NCERT में एम वन एम टू मुद्रा को संकुचित मुद्रा और एम थ्री एम फोर को व्यापक मुद्रा बताया गया है। एम थ्री मुद्रा माप की सबसे साधारण रूप है, इसे समस्त मौद्रिक संसाधन भी कहते हैं। और भारत में मत पद पत मुद्रा की पत्र मुद्रा की बात करें तो भारत में अठारह सौ इकसठ के पूर्व निजी क्षेत्र में कार्य कर रहे the general bank of India और the bank of Bengal, the bank of Hindustan और आप देखेंगे ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स आदि से विभिन्न देवनागरी लिपियों में कागजी मुद्रा निर्गत की। और सरकार के एकाधिकार के अंतर्गत आप देखेंगे पत्र मुद्रा का निर्गमन अठारह सौ इकसठ के बाद हुआ। उन्नीस सौ पैंतीस में पत्र मुद्रा मुद्रा का निर्गमन का दायित्व आरबीआई को दे दिया गया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को। उन्नीस सौ अड़तीस में जॉर्ज पंचम के चित्र वाले नोटों के स्थान पर जॉर्ज षष्ठ के चित्र वाले नोट जारी किए जाने लगे। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जॉर्ज षष्ठ के चित्र वाले नोट के स्थान पर अशोक के स्तंभ के सिंहों का सिंह चिन्हों के वाले पत्र मुद्रा आई। फिर उन्नीस सौ सतासी में सबसे पहले आप लोग महात्मा गांधी के चित्र वाले पांच सौ के नोट आए थे। तो एक क्रम रहा है जो आज आप देखते हैं ना महात्मा गांधी की तस्वीर, ये नहीं रहती थी शुरू में। ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियानवे में सभी नोटों पर अशोक स्तंभ के चिन्हों के स्थान पर महात्मा गांधी के चित्र वाले नोट आए जो अब तक चल रहे हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर वाई बी रेड्डी के कार्यकाल के दौरान दो हज़ार पाँच में निर्गमित होने वाले नोटों पर नोटों के निर्गमन वर्ष छपना शुरू हुआ और पहला निर्गमित नोट एक रुपये का था जो उन्नीस सौ उनचास में चलन में आया, जिस पर सारनाथ स्तंभ अशोक स्तंभ छपा रहता था। आप लोगों ने इसे देखा भी होगा।
एक रुपए के नोट और सिक्के का निर्गमन वित्त मंत्रालय भारत सरकार करती है और इसके अतिरिक्त समस्त करेंसी नोटों का निर्गमन आपका रिजर्व Bank करता है। एक रुपए के नोट पर केंद्रीय वित्त सचिव के हस्ताक्षर रहते हैं। आप लोग देखिए, नोट उठा के देखिए, एक रुपए का नोट उठा के देखिए और दस रुपए का। आप एक रुपए की नोट पर देखेंगे सिग्नेचर किसके रहते हैं, आपने देखा होगा कि वित्त सचिव के रहते हैं, और उस पर सौ रुपए के नोट पर या अन्य नोटों पर आरबीआई के गवर्नर के रहते हैं। भारतीय मुद्रा नोटों की छपाई के लिए कपास और कपास के लत्ते का उपयोग छपाई सामग्री के रूप में किया जाता है। भारतीय रुपया उन्नीस सौ सत्तावन तक सोलह आनों में विभाजित था। उन्नीस सौ सत्तावन की मुद्रा की दशमलव प्रणाली अपनाई गई और एक रुपये को सौ समान पैसों में बांटा गया। इसी के साथ प्रचलित नया पैसा एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में से पैसा हो गया। ठीक है, रिजर्व Bank द्वारा निर्गमत निर्गमित सभी नोटों पर हिंदी और अंग्रेजी को कुल मिलाकर सत्रह भाषाओं में लिखा रहता है। आप सभी जानते हैं कि आप लोग नोट उठाइए, उस पर गिनिए उसमें, और एक क्वेश्चन क्या रहता है कि परीक्षाओं में कम पूछा जाए, पूछा जाए या ना पूछा जाए, लेकिन मैंने देखा है कि कई बार लोग पूछ लेते हैं कि चलिए आप लोग बताइए इस नोट पर कितने कितनी भाषाओं में अंकित रहता है जितने का नोट है, तो आप लोग जरूर याद रखिएगा। रुपए के लिए सिंबल के चिन्ह की रचना आईआईटी मुंबई की स्नातकोत्तर उपाधि प्राप्त उदय कुमार ने की थी और देवनागरी के रा वा, वा, वा रोमन अक्षर आर से मिलते जुलते प्रतीक चिन्ह आर इस तरह को रुपए के प्रतीक के रूप में स्वीकार किया गया। इस प्रकार आप देखेंगे भारत में अपने रुपए का अलग पहचान रखने वाला विश्व का पांचवा देश बन गया है। अमेरिका डॉलर आप लोग देखते हैं इस तरह का चिन्ह रहता है, वेस्ट पाउंड इस तरह का, जापानी येन इस तरह का, यूरोपीय यूरो इस तरह का रहता है। ठीक है, आरबीआई द्वारा जारी पचास रुपए की मूल्य के नए नोट के पृष्ठ भाग पर हम्पी का हम्पी का पत्थर से बना रथ का रूपांकन किया गया। पचास रुपए का जो नया नोट आया उसकी बात करें। दो हजार दो हजार के नोट पर देखेंगे भारतीय Bank नोट पर छपा मंगलयान अंतरिक्ष में भारत का पहला उद्यम को एक तरह से दर्शाता है। और एक बात और आपको बता देता हूं, शुरू में आपने देखा होगा दो हज़ार का नोट आया हुआ तो कहते थे चिप लगी रहती है, बड़ा बेवकूफ बनाया गया। रुपए रुपे कार्ड भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम लिमिटेड द्वारा जारी किया जाता है। इस कार्ड का शुभारंभ तेरह तेईस मई 2011 को काशी गोमती ग्रामीण Bank के डेबिट कार्ड के रूप में किया गया था, लेकिन वाणिज्यिक स्तर पर इसे 26 मार्च 2012 को जारी किया गया था। और भारत में नोटबंदी की घोषणा 8 नवंबर 2016 को हुई थी, आप सभी जानते हैं। आप लोग बताइएगा क्या अनुभव रहा था आपका नोटबंदी का, आपको लाइन में लगना पड़ा था? मेरा देखिए बड़ा दिलचस्प एक तरह से आप सोचिए कि अनुभव रहा है, मुझे लाइन लाइन में नहीं लगना पड़ा। इसलिए बोल रहा हूं कि आप देखिए कि मुझे लगता है कि आप अगर घर से बाहर जाते हैं और बाहर रहते हैं तो मुझे लगता है कि आप लोग नगद नकदी में कुछ रखते होंगे, हैं? और मेरा क्या रहता था कि मैं सौ सौ के नोट मेरे पास वो घर से मिलते थे तो वही रखे हुए थे, तो उसी से काम चल गया था फिलहाल। लेकिन हाँ, लाइन में नहीं लगना पड़ा, इतना क्लियर रहा है मेरा। आप लोग अपना बताइएगा। भारत में प्रतिभूति मुद्रण और सिक्कों का उत्पादन की बात करें तो India security press Nashik Maharashtra, Nashik road स्थित भारतीय प्रतिभूति मुद्रालय में डाक संबंधी लेखन सामग्री और डाक एवं डाक भिन्न टिकटों, अदालतों और गैर अदालती स्टाम्पों, बैंकों के चेकों, बॉन्डों, राष्ट्रीय बचत पत्रों, पोस्टल ऑर्डर, पासपोर्ट, इंदिरा विकास पत्रों और किसान विकास पत्रों आदि के अलावा राज्य सरकारों, सरकारी क्षेत्रों के उपक्रम और उपक्रमों, वित्तीय निगमों आदि के प्रतिभूति पत्रों की छपाई की जाती है India security press Nashik Maharashtra में। फिर आप देखेंगे security press painting Hyderabad, security painting press Hyderabad की स्थापना दक्षिण राज्यों की डाक लेखन सामग्री की मांग को पूरा करने और पूरे देश की केंद्रीय उत्पाद शुल्क स्टाम्प की मांग को पूरा करने के लिए उन्नीस सौ बयासी में की गई थी, ताकि भारत प्रतिभूति मुद्रालय नासिक रोड के उत्पादन की आपूर्ति अनुपूर्ति इस तरह से की जा सके। करेंसी नोट प्रे, प्रेस नासिक महाराष्ट्र में है। नासिक रोड स्थित करेंसी नोट में आप देखेंगे दस हो, पचास हो, सौ हो, पांच सौ हो रुपए का बैंक नोट छापती है और उनकी पूर्ति करती है। Bank note press Dewas Madhya Pradesh में, देवास में आप देखेंगे तो बैंक नोट प्रेस में बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये की नोट और उच्च मूल वर्ग के नोट भी छापती है। बैंक नोट प्रेस का स्याही का कारखाना प्रतिभूति पत्रों की स्याही का निर्माण भी करता है। तो ये भी मध्य प्रदेश में भी आप देखिए नोट छपाई होती है आपकी। समझ रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हो? फिर आप देखिए सालबानी पश्चिम बंगाल में और मैसूर कर्नाटक की भारतीय रिजर्व Bank के नोट मुद्रण लिमिटेड दो नए अत्यधिक करेंसी नोट प्रेस मैसूर कर्नाटक और सालबानी पश्चिम बंगाल में स्थापित किए गए और आरबीआई के नियंत्रण में करेंसी नोट छापे जाते हैं। Security paper mill Hoshangabad Madhya Pradesh में Bank और करेंसी नोट कागज और नॉन ज्यूडिशियल स्टाम्प पेपर की छपाई में प्रयोग होने वाला कागज का उत्पादन करने के लिए सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में चालू हुई थी। फिर टकसाल जो आप देखते हैं सिक्के छपते हैं जहां बनते हैं, सिक्कों का उत्पादन करने तथा सोने और चांदी के परख करने एवं तमगों का उत्पादन करने के लिए भारत सरकार की चार टकसालें मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, नोएडा। कहा? मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, नोएडा। और मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता की टकसालें काफी समय पहले क्रमशः अठारह सौ तीस, उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ अठारह सौ तीस, उन्नीस सौ तीन, उन्नीस सौ पचास में स्थापित की गई थी, जबकि जो नोएडा की टकसालें उन्नीस सौ नवासी में स्थापित की गई थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, मुंबई की अठारह सौ तीस में, हैदराबाद की उन्नीस सौ तीन में, कोलकाता की, कोलकाता की आप देखेंगे उन्नीस सौ पचास में, और जो नोएडा की है ये उन्नीस सौ नवासी में। मुंबई तथा को, तो कोलकाता की टकसालाओं में सिक्कों के अलावा विभिन्न प्रकार के पदकों, पदकों जो मेडक, मेडल, मेडल आप देखते हैं ना, उसका उत्पादन भी किया जाता है। भारत में सिक्के जारी करने के लिए वित्त मंत्रालय अधिकृत, वित्त मंत्रालय अधिकृत है। कॉल मनी मार्केट यह अत्यंत ही अल्प अवधि वाले फंड का बाजार है होता है, जिसमें बिना किसी प्रत्याभूति के फंड का उधार लेना देना होता है।
कॉल मनी की मांग मुख्यतः व्यापारिक बैंकों द्वारा होती है, जो दूसरे बैंकों से अत्यंत ही अल्प एक से चौदह दिन के लिए उधार लेते हैं, जिससे सीआरआर संबंधी अपने पास रखी जाने वाली नगद शेष संबंधी अनिवार्यताओं के दायित्वों को पूरा कर सके। और जब उधारी एक दिन की होती है तो उसे कॉल मनी कहते हैं, पर जब आप देखें उधारी एक दिन से अधिक की होती है तो उसे कॉल नोटिस कहते हैं उसे, ठीक है। और कॉल मनी मार्केट में प्रचलित होने वाली ब्याज दर फंड की पूर्ति तथा फंड की मांग पर निर्भर करती है। और सामान्यतः कॉल रेट ब्याज दर जिस पर सौदा होता है वो बहुत ही उग्रता होती है। और सामान्यतः कॉल रेट को रात भर की दर के रूप में जाना जाता है जिस पर एक bank दूसरे bank को उधार देता है। इसे यूएसए में फेडरल bank फेडरल रेट कहते हैं। Bank दर को फेडरल डिस्काउंट रेट भी कहते हैं, ठीक है। एक जुलाई 2011 को आरबीआई आरबीआई द्वारा निर्गत निर्देश के अनुसार उधार लेने तथा उधार देने वाले दोनों रूपों में भाग ले सकते हैं। और व्यापारिक bank क्षेत्रीय ग्रामीण bank को छोड़कर, सहकारी bank, भूमि विकास bank को छोड़कर, प्राथमिक डीलर। बैंकों से दिए जाने वाले ऋणों की बहुत अधिक मांग होती है या फिर बैंकों को अपनी सीआरआर तथा एसआरआर संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति तत्काल करनी होती है, तो वित्तीय संस्थाएं अपनी तत्कालिक तरलता की मांग को पूरा करने के लिए कॉल मनी मार्केट में उधारी में उधारी के लिए आ जाती हैं। दूसरी ओर आप देखेंगे L I C, G I C, U T I bank, D F H I और एवं बड़े बड़े म्यूचुअल फंड अपने fund call call money market में डालते हैं। D F H I discount and finance house of India की स्थापना अप्रैल 1988 में हुई थी। S T C I securities trading corporation of India limited की स्थापना विशेष रूप से कॉल मार्केट की उग्रता को नियंत्रित करने के लिए की गई थी। भारत में इस समय दो कॉल दर हैं, अत्यंत अंत bank कॉल दर, इंटर bank कॉल रेट और डी एफ एच I की उधारी दर। कॉल दर bank दर से ऊपर या नीचे हो सकती है। डी एफ एच I द्वारा निर्धारित दर सामान्यतः bank दर से ऊपर ही होती है। मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, अहमदाबाद और चेन्नई प्रमुख कॉल सेंटर हैं। सामान्यतः कॉल दर मुंबई में न्यूनतम और कोलकाता में उच्चतम होती है। मुंबई में सबसे कम और उच्चतम कहाँ? कोलकाता में। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया परोक्ष रूप से हस्तक्षेप करके कॉल बाजार की उग्रता में कम कमी लाता है और इसे स्थायित्व प्रदान करता है। और इसके लिए रिजर्व Bank ऑफ इंडिया दो उपाय करता है, वह डी एफ एच I और कॉल मनी बाजार की संस्थाओं को अधिक फंड उपलब्ध कराता है तथा रेपो नीलामी कराता है। ट्रेजरी बिल्स ये है अल्प अवधि की प्रतिभूतियां होती हैं जिसके माध्यम से सरकार उधार लेती है और इसका निर्गमन सरकार के लिए रिजर्व Bank द्वारा किया जाता है। वर्तमान में आरबीआई इक्यानवे और तीन सौ चौंसठ दिन की ट्रेजरी बिल निर, निर्गमित करता है। इसकी न्यूनतम राशि आप देखें तो पच्चीस हजार रुपये और इसी गुणक में होती है, ठीक है। और भारत में अगर आप देखें तो ट्रेजरी बिल पहली बार 1917 में निर्गत की, की गई थी।
एड हॉक ट्रेजरी बिल यह सरकार की अत्यंत ही अस्थायी फंड संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए निर्गमित की जाती है। यह रिजर्व bank के नाम से निर्गमित होती है। भारत में इसकी शुरुआत आप देखेंगे 1955 में की गई थी, लेकिन उन्नीस सौ सत्तानवे अंठानवे की बजट में इसे बंद कर दिया गया था। उन्नीस सौ सत्तानवे अंठानवे की तरलता की दृष्टि से प्रतिभूतियों और ऋणों का अनुक्रम क्रमशः नगद, ad hoc treasury bills, treasury bills और कॉल मनी है। मुद्रा बाजार का उप बाजार एक विशेष प्रकार की प्रतिभूति बाजार है। ये प्रतिभूतियां कॉल मुद्रा, अल्पावधि के बिल, एक सौ बयासी दिन का ट्रेजरी बिल, जमा प्रमाण पत्र और व्यापारिक पत्र आदि है। डी एफ एच I अर्थात discount and finance house of India limited मुद्रा बाजार की एक विशिष्ट संस्था है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी और इसका कार्य बैंकों तथा वित्तीय संस्थाओं की कटौती और फिर कटौती की आवश्यकताओं का पूरा पूरा करना एक तरह से इसका काम ही है। एम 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 एफ एस अर्थात मनी मार्केट म्यूचुअल फंड्स एक अन्य विशिष्ट संस्था है जिसकी स्थापना का उद्देश्य व्यक्तियों को मुद्रा बाजार के उपकरण उपलब्ध कराना है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। कब? उन्नीस सौ बानवे में। पूंजी पूंजी बाजार मुद्रा बाजार से इस बात से भिन्न है कि मुद्रा बाजार अल्पावधि की वित्तीय व्यवस्था व्यवस्था का बाजार है, जबकि पूंजी बाजार में मध्यम और दीर्घकालिक के कोषों का आदान प्रदान किया जाता है। भारतीय पूंजी बाजार को मोटे तौर पर दो भागों में बांटते हैं, गिल्ड एज्ड बाजार, औद्योगिक प्रतिभूति बाजार। गिल्ड एज्ड बाजार में रिजर्व bank के माध्यम से सरकारी और अर्ध सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है। गिल्ड एज्ड बाजार में सरकारी और अर्ध सरकारी प्रतिभूतियों का मूल्य स्थिर रहता है। इस क्षेत्र की अन्य प्रतिभूतियों के समान इनमें अस्थिरता नहीं होती है। औद्योगिक प्रतिभूति बाजार में नए स्थापित होने वाले या फिर पहले से स्थापित औद्योगिक उपक्रमों के शेयरों और डिबेंचरों का क्रय विक्रय किया जाता है। यदि यदि पूंजी यदि पूंजी बाजार में निजी निगम के क्षेत्र में नए अंशों और डिबेंचरों, हर सरकारी कंपनियों की प्राथमिक प्रतिभूतियों या नई प्रतिभूतियों तथा सार्वजनिक क्षेत्र के बॉन्डों के निर निर्गमों का क्रय विक्रय किया जाता है, तो ऐसे बाजार प्राथमिक पूंजी बाजार कहे जाते हैं। द्वितीयक पूंजी बाजार के अंतर्गत आप देखेंगे स्टॉक एक्सचेंज में होने वाले क्रय विक्रय तथा गिल्ड एज्ड बाजार में होने वाले क्रय विक्रय आते हैं। भारतीय पूंजी बाजार में आप देखिए पूंजी के स्रोत अंश पूंजी, ग्रहण पत्र, इसके अतिरिक्त स्रोत के रूप में वे संस्थाएं भी हैं जो वित्तीय मध्यम मध्यस्थ की भूमिका निभाती हैं। ऐसी संस्थाएं merchant bank, mutual fund, leasing कंपनियां, जोखिम पूंजी कंपनियां आती हैं। यूटीआई यानी कि भारतीय यूनिट ट्रस्ट भारत की सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड संस्था है। ठीक है, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। अगर आपको देखिए economy को विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग NCERT की बुक्स जरूर पढ़िएगा, ठीक है, आपकी वहीं से व्यवस्था हो सकती है। स्टॉक एक्सचेंज एक ऐसी व्यवस्था का बाजार है जिसमें छोटे निवेशक निवेश कर सकते हैं और मौजूद प्रतिभूतियों का आसानी से क्रय विक्रय कर सकते हैं। अभिदत्त पूंजी ये कुल निर्ग-, निर्गमित पूंजी का वह भाग होता है जो शेयर धारक द्वारा खरीदा जाता है। कंपनी द्वारा लाभांश की घोषणा अभिदत्त पूंजी पर ही की जाती है। सेबी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के बारे में। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना 12 अप्रैल 1988 में की गई थी। कब? 12 अप्रैल 1988 में। आर्थिक उदारीकरण की नीति के अंतर्गत पूंजी बाजार में निवेशकों की रुचि बढ़ाने और उनके हितों की रक्षा के उद्देश्य से की गई थी। 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को एक अध्यादेश के द्वारा इसे वैधानिक दर्जा भी प्रदान किया गया। सेबी अधिनियम को संशोधित कर 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को सेबी को म्यूचुअल फंड एवं स्टॉक मार्केट के नियंत्रण के अधिकार भी दिए गए। भारत स्टॉक बाजार का विनियमन और पर्यवेक्षण सेबी के द्वारा किया जाता है। सेबी का मुख्यालय मुंबई में है, जबकि इसके क्षेत्रीय कार्यालय को, कार्यालय कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई में भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और सेबी का सबसे महत्वपूर्ण प्रबंधन 6 सदस्यों की देखरेख में किया जाता है। इसका अध्यक्ष केंद्र सरकार द्वारा नामित विशिष्ट योग्यता प्राप्त व्यक्ति होता है। 2 सदस्य केंद्रीय मंत्रालय के अधिकारियों में से ऐसे व्यक्ति नामित किए जाते हैं जो वित्त और एवं कानून के विशेषज्ञ होते हैं। सेबी के प्रबंधन में एक सदस्य भारतीय रिजर्व Bank के अधिकारियों में से और 2 अन्य सदस्यों का नामांकन भी केंद्र सरकार के द्वारा करते हैं। सेबी के अध्यक्ष का कार्यकाल सामान्यतः 3 साल का होता है, किंतु व्यक्ति अधिकतम 65 वर्ष की आयु तक ही इस पद पर रह सकता है, जो भी पहले हो, ठीक है। और 1988 में सेबी की प्रारंभिक पूंजी सात दशमलव पा-, सात दशमलव पाँच करोड़ रुपए थी, जो कि प्रवर्तक कंपनियों द्वारा दी गई थी। भारतीय पूंजी बाजार को विनियमित करने की वैधानिक शक्तियां अब सेबी को ही प्राप्त हैं। नए प्रावधानों के अनुसार अब किसी भी शेयर बाजार को मान्यता प्रदान करने का अधिकार, अधिकार सेबी को है। शेयर बाजार के किसी सदस्य के किसी बैठक में मताधिकार के संबंध में नियम बनाने और उसे संशोधित करने का भी अधिकार सेबी को ही है। सेबी संशोधन विधेयक 2002 के तहत इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए 25 करोड़ रुपए तक जुर्माना सेबी द्वारा किया जा सकता है। इसी विधे-, विधेयक में लघु निवेशकों के साथ धोखाधड़ी के मामलों में 1 लाख रुपए प्रतिदिन की दर से 1 करोड़ रुपए जुर्माना आरोपित करने का प्रावधान भी किया गया है। यहाँ कुछ पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा। ये आपके क्या है, विश्व में प्रसिद्ध शेयर बाजारों के सूचकांक, शेयर मूल, शेयर मूल्य सूचकांक हो गए, स्टॉक एक्सचेंज, डो जोन्स ए New York, Nikkei Tokyo, Mid Frankfurt, Hang Seng ए Hong Kong, Symex Straits Times ए Singapore, Kospi Korea, SET Thailand, Tan Taiwan, Shanghai com चीन, Nasdaq USA, S and P A Canada, Bovespa Brazil, Mi Betel Italy, IPC Mexico, Seoul composite Seoul, F T S E hundred ये लंदन की है, यहाँ की लंदन की है। ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अब बात कर लेते हैं भारत के प्रमुख शेयर बाजार भी देख लेते हैं।
भारत के प्रमुख शेयर बाजार। तो राष्ट्रीय शेयर बाजार, राष्ट्रीय शेयर बाजार की स्थापना की संस्तुति सन उन्नीस सौ इक्यानवे में फेरवानी समिति ने की थी। इस समिति को भी याद रखिएगा, राष्ट्रीय शेयर बाजार से संबंधित है। सन उन्नीस सौ बानवे में सरकार ने भारतीय औद्योगिक विकास bank को इस बाजार की स्थापना का कार्य सौंपा था। आईडीबीआई की राष्ट्रीय शेयर बाजार का प्रमुख प्रवर्तक प्रवर्तक है। राष्ट्रीय शेयर बाजार एनएसई की प्रारंभिक अधिकृत पूंजी 25 करोड़ रुपए। इसका मुख्यालय दक्षिण मुंबई में वर्ली में देखने को मिलेगा। फिर आप बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई को भी सुनते होंगे। इसमें देखें तो यह दलाल स्ट्रीट में स्थित है। इसकी स्थापना 1875 में स्टॉक एक्सचेंज मुंबई के नाम से की गई थी, जिसे 2002 में बदलकर बॉम्बे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कर दिया गया। और 19 अगस्त 2005 से बीएसई का एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी में रूपांतरित हो गई। Over the counter exchange of India, इसकी स्थापना नवंबर उन्नीस सौ बानवे में मुंबई में की गई थी। यह भारत में सर्वप्रथम ऑनलाइन ट्रेडिंग सुविधा संपन्न कंप्यूटराइज्ड एक्सचेंज नेस्डैक के आधार पर की गई है। ओटीसीईआई में उन कंपनियों को सूचीबद्ध किया गया जिनकी पूंजी का स्तर तीस लाख से आप देखिए 25 करोड़ तक है। स्टॉक एक्सचेंजों में उनसठ परसेंट तक विदेशी निवेश की अनुमति है और इनमें विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई अधिकतम 26 तथा शेष 23% संस्थागत विदेशी निवेश हो सकता है। और विश्व का सबसे पहला संगठित शेयर बाजार वर्ष उन्नीस सौ सोलह सौ दो में एम्स्टर्डम नीदरलैंड में स्थापित किया गया था। ठीक है। और न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध भारत की कुछ कंपनियां doctor Reddy laboratories, HDFC, ICICI bank, MTNL, Videsh Sanchar Nigam limited, Wipro, Tata Motors. अमेरिकी स्टॉक एक्सचेंज ना, नास्डैक में सूचीबद्ध होने वाली प्रथम कंप, भारतीय कंपनी थी इन्फोसिस। भारतीय कंपनी अधिनियम के अंतर्गत प्रत्येक कंपनी को पूंजी के लिए अंशों के निर्गमन का अधिकार है और इस प्रकार एकत्रित की गई पूंजी अंश पूंजी या शेयर कहलाती है। शेयर होल्डरों होल्डरों के स्टॉक पर हुई कमाई को लाभांश कहते हैं। क्या कहते हैं? लाभांश कहते हैं। अब भारत के प्रमुख शेयर मूल्य सूचकांक भी देख लीजिए। अगर इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे तो आप लोग अच्छी तरह से इसके आंसर भी दे पाए। तो सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स, यह आप देखेंगे कि Mumbai stock exchange, the stock exchange Mumbai का संवेदी शेयर सूचकांक है और यह तीस प्रमुख शेयरों का प्रतिनिधित्व करता है। इसका आधार वर्ष अगर आप देखें तो उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी है। कितना है? अठहत्तर उन्यासी। और बीएसई 200 यह बॉम्बे एक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का 200 शेयरों का प्रतिनिधित्व करता है। इसका आधार वर्ष अगर आप देखें तो उन्नीस सौ नवासी नब्बे देखने को मिलेगा। डॉलेक्स ये बीएसआई 200 सूचकांकों का ही डॉलर डॉलर मूल्य सूचकांक डॉलेक्स कहलाता है। इसका आधार वर्ष उन्नीस सौ नवासी नब्बे ही है।
N S P N S C fifty N S E पचास राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज सूचकांक का नाम बदलकर S and P C N X Nifty रखा गया है। अब सबसे बड़ी बात आती है बजट की। तो बजट शब्द के बारे में पहले जान लीजिए। बजट शब्द का विकास फ्रेंच शब्द बुजेट से हुआ है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है एक छोटा चमड़े का थैला और बैग जिसे आप लोग कहते हैं ना। और इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री सर रॉबर्ट वालपोल, उन ये बात है 1721 से 42 में इनका समय रहा, ने अपने वित्तीय प्रस्ताव के दस्तावेज को चमड़े की एक थैली में रखा हुआ था। और जब पल वालपोल ने अपने वित्तीय प्रस्ताव को संसद में प्रस्तुत किया दोनों तो लोगों ने मजाक उड़ाया और कहा कि बजट खोला गया है, बजट खोला गया है। इसके बाद वार्षिक आय व्यय के प्रस्ताव के लिए बजट शब्द का प्रयोग होने लगा है। आप भी तो सुनते रहते हैं हर साल बजट बजट पेश किया जा रहा है। बजट के प्रकार की बात करें तो संतुलित संतुलित बजट, जब बजट प्राप्तियां बजट व्यय के बराबर होती हैं, बजट प्राप्तियां बजट व्यय के बराबर बराबर हो तो संतुलित बजट हो गया। यानी कि मान लीजिए कि आपका बजट है दस रुपये और आपका व्यय भी दस रुपये है, खर्च भी दस रुपये है, तो संतुलित बजट हो गया। और इसमें अर्थव्यवस्था को कुछ कुल मांग के स्तर में मामूली वृद्धि होती है और जब अर्थव्यवस्था पूर्ण रोजगार प्राप्त करने की निकट होती है तो इसकी अनुशंसा की जाती है। और फिर आप देखेंगे कि घाटे का बजट, जब बजट प्राप्तियां बजट व्यय से अधिक हों तो उसे घाटे का बजट कहते हैं। ऐसे ऐसी बजट की अनुशंसा तब की जाती है जब अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति हो और कुल मांग बढ़ाने की आवश्यकता हो। यानी कि कहें, सीधा सा कहने का मतलब है कि मान लीजिए दस रुपये आपका आय है और आप सोचिए बारह रुपये खर्च है, तो आप समझिए घाटे घाटे का चल रही है सौदा आपका। अधिशेष बजट, जब बजट प्राप्तियां बजट व्यय से अधिक, बजट प्राप्तियां बजट व्यय से अधिक हों तो उसे अधिशेष कह देते हैं हम लोग। ऐसे ऐसे ही बजट की अनुशंसा तब की जाती है जब मुद्रास्फीति अंतराल होता है और मांग कम करने की आवश्यकता होती है। तो ये सभी भारत जैसे विकासशील देशों में घाटे का बजट पेश किया जाता है हमेशा, ठीक है। विभिन्न प्रकार के घाटे भी सुनते हैं। बजट घाटा, इसमें सरकार कुल बजटीय व्यय बजट प्राप्तियों से अधिक होता है। जैसे यहाँ अगर बजट घाटा निकाल लाएं तो बजट व्यय हो गया राजस्व प्लस पूंजी माइनस बजट प्राप्तियां राजस्व प्लस पूंजी, ठीक है। इस अवधारणा का उपयोग उन्नीस सौ संतानवे में बंद कर दिया गया क्योंकि यह केवल भारतीय रिजर्व Bank ने से सरकारी उधारी उधारी की प्रतिबिंबित एक तरह से करता है। राजस्व घाटा, यह राजस्व प्राप्तियों की तुलना में राजस्व व्यय की अधिकता को दर्शाता है। जैसे यहाँ आप लोग निकाल सकते हैं राजस्व व्यय माइनस राजस्व प्राप्तियां।
राजस्व घाटे को जनता से उधारी या विनिवेश के माध्यम से राजस्व व्यय में कटौती मुख्य रूप से सब्सिडी करके वित्त पोषित किया जाता है। उच्च राजस्व घाटा सरकार को सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों अपने खर्चों में कटौती करने के लिए विवश करता है, जिसकी सामाजिक आर्थिक विकास प्रभावित होता है। घाटे के वित्त पोषण के लिए उधारी के माध्यम से धन जुटाने के दायित्व अनुत्पादक ब्याज भुगतान बढ़ता है और साथ ही सरकार की साख पात्रता पात्रता भी कम होती है। एक प्रभावी राजस्व घाटा सुना होगा आपने। यह राजस्व घाटे और पूंजीगत परिसंपत्तियों के सृजन के लिए राज्य संवैधानिक और सांविधिक निकायों आदि को केंद्र सरकार द्वारा प्रदान की गई अनुदान सहायता के बीच के अंतर होता है। अगर प्रभावी राजस्व घाटा आपको निकालना है तो राजस्व घाटा माइनस पूंजीगत परिसंपत्तियों के सृजन के लिए अनुदान जो जाता है उसे घटा देंगे तो निकल आएगा। यह वास्तव में केंद्र सरकार के उपयोग व्यय के लिए उपयोग की गई राजस्व प्राप्तियां की राशि होती है। और प्रभावी राजस्व घाटा शब्दावली केंद्रीय बजट 2012-13 में पहली बार उपयोग में आई। राजस्व राजस्व घाटा अगर आप देखें, राजस्व राजकोषीय घाटा यह सरकार की आय और उसके व्यय का अंतर होता है। यह सभी स्रोतों से सरकार की कुल उधारी आवश्यकताओं को इंगित करता है। इस साधन का उपयोग एक निश्चित समय पर सरकार की वास्तविक देयता का निर्धारण करने के लिए किया जाता है। राजकोषीय घाटा निकालना है तो बजट प्लस बाजार उधारी प्लस देयता, इस तरह से राजकोषीय घाटा निकाल सकते हैं। राजकोषीय घाटा केंद्र सरकार की राजकोषीय कार्य निष्पादन को मापने का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण नीतिगत मापदंड है। राजकोषीय घाटा प्रभाव की अगर हम बात करें तो इसका जीडीपी समृद्धि पर प्रभाव पड़ता है, क्योंकि बजटीय राजस्व की एक बड़ी राशि केंद्र सरकार द्वारा उधारी के ब्याज भुगतान पर खर्च हो, जा, हो जाती है और इस प्रकार निवेश में कमी आती है। ठीक है, और केंद्र सरकार द्वारा अधिक उधारी आरबीआई आरबीआई से उधारी से अर्थव्यवस्था में धन की आपूर्ति बढ़ जाती है, जिससे एक समय अवधि में सामान्य कीमत पर कीमत कीमत स्तर में वृद्धि हो जाती है। इससे मुद्रास्फीति में उत्तरोत्तर वृद्धि की स्थिति पैदा होती है। उच्च राजकोषीय घाटे का ह्रासकारी प्रभाव होता है, क्योंकि इससे क्या होता है, ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है जिससे भारी राजकोषीय घाटे का प्रबंधन करने के लिए सरकार द्वारा बड़ी उधारी से निजी निवेशकों के लिए धन की उपलब्धता कम हो जाती है। उच्च राजकोषीय घाटे के कारण सरकार की ऋण बाध्यता क्रेडिट भी कम हो जाता है। राजकोषीय घाटे को सार्वजनिक व्यय कम कम करके और राजस्व में वृद्धि करके नियंत्रित किया जाता है। सार्वजनिक व्यय निम्न प्रकार से कम किया जा सकता है। आप देखिए कि सब्सिडी का युक्ति युक्तिकीकरण करके सरकारी कर्मचारियों को बोनस, एल टी सी, अवकाश नकदीकरण आदि के संदर्भ में राजस्व व्यय में कमी, और तीसरा अन्य परि, परिहार राजस्व व्यय में कटौती करके।
राजस्व वृद्धि निम्न प्रकार से किया जा सकता है। अर्थव्यवस्था के में कर आधार बढ़ाकर, कर चोरी रोककर, विनिवेश के माध्यम से सार्वजनिक क्षेत्रों के उद्यमों का पुनर्गठन करके और स्वास्थ्य और शिक्षा जैसे सामरिक क्षेत्रों में प्राप्त निधि का उपयोग करके। प्राथमिक घाटा भी आप लोग सुनते रहते हैं। वह राशि होती है जिसके द्वारा अपने ऋण पर ब्याज भुगतान को छोड़कर सरकार का व्यय उसके कुल राजस्व से अधिक हो जाता है, को प्राथमिक घाटा कहा जाता है। दूसरे शब्दों में यह राजकोषीय घाटे और सरकार द्वारा ब्याज भुगतान का अंतर होता है। प्राथमिक घाटा निकालना है तो राजकोषीय घाटा माइनस सरकार द्वारा ब्याज भुगतान, और प्राथमिक घाटा ब्याज भुगतान को छोड़कर उधारी की आवश्यकताओं को इंगित करता है। यह पिछले ऋणों पर ब्याज भुगतान का भार वहन नहीं करता, यह केवल कुल उधारी को इंगित करता है। यह अवधारणा उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के बजट में प्रारंभ की गई थी, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे की। फिर आप देखेंगे मुद्रीकृत घाटा, यह आरबीआई से केंद्र सरकार द्वारा नई मुद्रा के मुद्रण के माध्यम से ली गई उधारी को बताता है और इसका सहारा तब लिया जाता है जब सरकार राजकोषीय घाटे का वित्त पोषण करने के लिए बाजार से उधार नहीं ले सकती है। यह नई मुद्रा भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा केंद्र सरकार की विशेष प्रतिभूतियों के विरुद्ध उपलब्ध कराई जाती है। इससे अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होती है और जिसके कारण अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति का स्तर बढ़ जाता है। घाटे की वित्त व्यवस्था, घाटे की वित्त व्यवस्था को सार्वजनिक ऋणों और नई मुद्रा के सृजन के माध्यम से बजटीय घाटे के वित्त पोषण के रूप में परिभाषित किया जाता है। और भारत में घाटे की वित्त व्यवस्था से आशय चालू राजस्व और सार्वजनिक उधारी से अधिक व्यय से है। सरकार निम्न प्रकार से घाटे का वित्त पोषण कर सकती है। आरबीआई ने अपना संचित संचित नकदी भंडार निकालकर सरकार द्वारा ही नई मुद्रा का निर्गमन, आरबीआई से उधार लेकर और आरबीआई सरकार को अधिक करेंसी नोट छापकर ऋण देता है। घाटे की वित्त व्यवस्था का उद्देश्य मंदी के उपचार के रूप में कार्य करना, सब्सिडी देने के लिए, कुल कुल मांग बढ़ाना, ब्याज के भुगतान के लिए, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों की हानि पर काबू पाने के लिए, निर्धनता रोधी कार्यक्रम कार्यान्वित करने के लिए। तो ये सभी उद्देश्य हैं घाटे की वित्त व्यवस्था का उद्देश्य। तो आप लोग इस तरह से भी याद रखिएगा। घाटे की वित्त व्यवस्था के प्रतिकूल प्रभाव अगर हम देखें तो मुद्रास्फीति का मार्ग प्रशस्त होता है। घाटे की वित्त व्यवस्था के कारण मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाती है और लोगों की क्रय शक्ति भी बढ़ जाती है, जिससे समग्र मांग बढ़ जाती है और कीमतें भी बढ़ जाती है। यह बचत और निवेश पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। इसमें आप देखिए, इसमें असमानता के स्तर में वृद्धि हो जाती है। यह कीमत वृद्धि के कारण भुगतान संतुलन में घाटा पैदा कर सकता है और जिससे वैश्विक बाजार में निर्यात आप प्रतिस्पर्धी हो सकते हैं। इससे उत्पादन की लागत बढ़ सकती है। यदि हम यदि हम राजस्व व्यय और उच्च पूंजीगत व्यय का वित्त पोषण करने के लिए घाटे की, की, की वित्त व्यवस्था की है तो यह अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस मामले में उधारी का अर्थव्यवस्था में पूंजीगत परिसंपत्तियों के सृजन के लिए उपयोग किया जाता है, जिससे उत्पादन में वृद्धि हो सकती है और घरेलू उत्पाद उत्पाद अधिक हो सकता है। वहीं दूसरी ओर यदि अधिकांश घाटे का वित्त पोषण राजस्व व्यय को पूरा करने के लिए खर्च किया कर्ज किया जाता है तो यह भारत जैसी विकासशील अर्थव्यवस्था के लिए अत्यंत बुरा हो सकता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि उधारी के संदर्भ में इस भारी दायित्व के माध्यम से केवल नियमित खर्चों से निपटा जाता है और पूंजीगत परिसंपत्तियों का सृजन नहीं होता है, जिससे क्या होगा, हमारी अर्थव्यवस्था के उत, की उत्पादक क्षमता में वृद्धि हो सकती है। भारत में घाटे की वित्तीय व्यवस्था की स्थिति की बात करें तो भारत ने पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में इस साधन का उपयोग किया और तब से उच्चतर राजकोषीय घाटे से निपटने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे तक एक नियमित परिघटना बन गई। और हालांकि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत घाटे की वित्त व्यवस्था पर अपनी निर्भरता को कम करने के लिए राजकोषीय समेकन के रूप में राजकोषीय सुधारों की ओर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। और इस संबंध में 2003 में राजकोषीय उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन अधिनियम बनाया गया था। राजकोषीय समेकन वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से राजकोषीय घाटे को प्रबंधनीय स्तर तक कम करने का उपाय कर अर्थव्यवस्था के राजकोषीय स्वास्थ्य में सुधार लाया जाता और राजकोषीय समेकन के घटकों में बेहतर राजस्व प्राप्तियां और बेहतर तालमेल वाले व्यय शामिल हैं। फिर आप देखेंगे भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत का श्रेय वायसराय कैनिंग को जाता है। अठारह सौ उनसठ में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में पहली बार एक विशेष सदस्य का सर जेम्स विल्सन को वित्त सदस्य के रूप में सम्मिलित किया गया था और जेम्स विल्सन ने पहली बार सात अप्रैल 1860 को वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में प्रथम बजट प्रस्तुत किया और इसलिए भारत में बजट प्रणाली का संस्थापक जेम्स विल्सन को ही माना जाता है। और संविधान के अनुच्छेद अगर 112 आप लोग पढ़ें तो इसके अंतर्गत प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए जो अप्रैल एक, एक से अप्रैल में एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है, केंद्र सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्ययों का व्ययों का एक विवरण पार्लियामेंट के सामने रखना आवश्यक होता है। इस वार्षिक वित्तीय विवरण कहते हैं। संविधान में बजट के लिए प्रयुक्त शब्द है ये, ठीक है, और बजट शब्द का उल्लेख नहीं है संविधान में, को केंद्र सरकार का बजट कहा जाता है। और राज्य सरकारों की बजट के संबंध में व्यवस्था अनुच्छेद 202 में की गई है। संघीय बजट की तैयारी और उसे संसद में पेश करने के लिए आर्थिक कार्य विभाग उत्तरदायी होता है। राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित तिथि पर लोकसभा में बजट पेश की जाती है। परंपरागत रूप से प्रत्येक वर्ष फरवरी के अंतिम कार्य दिवस पर बजट लोकसभा में पेश की जाती है। यदि वार्षिक संघीय बजट लोकसभा द्वारा पारित नहीं होता है तो प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद का त्यागपत्र पेश कर देगा। उसे बहुमत ही एक तरह से सोच लीजिए, बहुमत ही माना जाएगा उसके पास है, यही मान लेंगे। भारत में रेल बजट और आम बजट एक साथ ही प्रस्तुत किया जाता था, लेकिन 1921 में नियुक्त ऑकवर्थ कमेटी की सिफारिशों के आधार पर 1924 में निर्णय लिया गया कि रेल बजट को आम बजट से अलग प्रस्तुत किया जाए और 1925 में आप देखेंगे पहली बार रेल बजट को अलग से पेश किया गया, तभी से रेल बजट को आम बजट से अलग प्रस्तुत किया जाने लगा था। लेकिन 2017 में भाजपा की सरकार ने रेल बजट का को आम बजट के साथ पेश करने का निर्णय लिया और 2017 के रेल बजट को आम बजट के साथ ही पेश किया गया था।
और स्वतंत्र भारत का पहला बजट अगर आपसे पूछे तो 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पहले वित्त मंत्री आर के षणमुखम शेट्टी द्वारा पेश किया गया था। यह बजट 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से इक्कीस इकतीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस के साढ़े सात माह की अवधि के लिए था। जॉन मथाई भी आप लोगों ने सुना होगा। 1950 में गणतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट पेश करने का गौरव इन्हें प्राप्त है। जवाहरलाल नेहरू ने वर्ष उन्नीस सौ अंठावन उनसठ का बजट पेश किया और बजट को पेश करते हुए उन्होंने घोषणा की कि अगले वर्ष का से बजट 28 फरवरी के दिन ही पेश किया जाएगा। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी एक बार पेश किया। भारत में अभी तक 2013 सबसे अधिक बार बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री मोरारजी देसाई थे। उन्होंने कुल 17 बार पेश किया था, जबकि पी चिदम्बरम ने 8 बार पेश किया। वित्त मंत्री के रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने देश में आर्थिक उदारीकरण की नीति लागू करने की घोषणा की थी। ठीक है, डॉक्टर मोहन डॉक्टर मनमोहन सिंह ने। और आप सभी जानते हैं आगे चल के प्रधानमंत्री बनते हैं। अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने भारत के लिए बजट पेश करना शुरू किया तो उसके लिए शाम के पाँच बजे का समय रखा जाता था, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे में जो राजग सरकार थी के वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा ने बजट पेश करने का समय दिन के ग्यारह बजे रख दिया था। फिर आप देखेंगे 25 फरवरी दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे को भारत में पहली बार रेल बजट और 29 फरवरी को उन्नीस सौ बानवे को सामान्य बजट का टेलीविजन प्रसारण शुरू हुआ था। तो ये भी याद रखिएगा। भारत में बजट सामान्यतः निम्नलिखित अनुमानों को व्यक्त करता है। विगत वर्ष की वास्तविक प्राप्तियां और व्यय, चालू वित्त वर्ष के बजट अनुमान और संशोधित अनुमान, आगामी वर्ष की प्रस्तावित बजट अनुमान। इस प्रकार भारत में बजट प्रस्तुतिकरण का संबंध तीन वर्षों के आंकड़ों से होता है। ठीक है, और भारत भारत में बजट के में घाटे का वर्तमान रुझान अगर हम देखें तो राजकोषीय घाटा जीडीपी का चार दशमलव छः परसेंट और जीडीपी का संशोधित अनुमान हो गया और जीडीपी का इस तरह से आप देख सकते हैं। मैं ये बोल रहा हूँ कि 2020-21 के बाईस इक्कीस नहीं बाईस तेईस के आप लोग बजट देखिएगा। ठीक है, अभी आपका पेश हुआ होगा, उसी से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो मुझे लगता है कि इन्हें देखना जरूरी भी नहीं है, आपको देखना है तो आप लोग देख सकते हैं आराम से। और जब पेपर देने जा रहे हैं उस साल का बजट देखा करिएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं टैक्स। बिना करके आप देखिए सरकारें जो चल रही हैं कहाँ से चलेंगे यार, पैसा नहीं रहेगा तो बताइए। कर एक प्रकार का अनिवार्य भुगतान है जो उस व्यक्ति की अनिवार्य रूप से सरकार को देना पड़ता है जो कर आधार से संबंधित होता है और जिसके बदले करदाता को आवश्यक रूप से कोई लाभ नहीं प्राप्त होता है। कर आधार से आशय उससे जिसकी आय बनाकर कर लगाया जाता है, जैसे आय कर का आधार आय है, हम आपकी आय है। ठीक है, कर दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्रत्यक्ष कर, एक परोक्ष कर। प्रत्यक्ष कर की बात करें तो हम उन करों को प्रत्यक्ष करते हैं जिनके मौद्रिक तथा वास्तविक बोझ कर से उत्पन्न कराधात और करापात उसी व्यक्ति पर पड़ता है जिसे हम उप, जिसके ऊपर सरकार कर लगाती है। अप्रत्यक्ष कर जिन करों को कोई वास्तविक बोझ को विवर्तित किया जा सकता है उन्हें अप्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर आप देखिए कि आय पर आप लोगों को डायरेक्ट देना पड़ता है, वहीं आप लोग किसी वस्तु पर दे लीजिए, आपसे देखिए डायरेक्ट वहां जो भरता है, जो उसका कर भर देता है उस पर डायरेक्ट ना पड़ के जनता पर पड़ता है। प्रत्यक्ष कर केंद्र सरकार के प्रत्यक्ष कर और राज्य सरकार के प्रत्यक्ष कर, इसमें क्या व्यक्तिगत आय कर, निगम कर, उपहार कर, आस्ती कर, व्यय कर, संपत्ति कर, पूंजी लाभ कर, लाभांश कर, ब्याज कर, प्रतिभूति व्यवहार कर। और राज्य सरकारों के देखें तो होटल प्राप्तियों पर कर, भू राजस्व, कृषि आय पर, व्यवसाय कर, गैर शहरी संरचना संपत्तियों पर कर, रोजगारों पर कर, और आप देखिए पथ पर कर। वहीं अगर अप्रत्यक्ष कर की बात करें तो केंद्र सरकार की सीमा शुल्क, आयात और निर्यात पर लगाया जाने वाला कर, केंद्रीय उत्पाद शुल्क, केंद्रीय बिक्री कर, सेवा कर, ये उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे से शुरू हुआ। राज्य सरकार के अप्रत्यक्ष करों में देखें बिक्री कर, व्यापार कर, स्टाम्प एवं पंजीकृत शुल्क, राज, राज्य उत्पाद शुल्क, वाहनों पर कर, विज्ञापन पर कर, प्रवेश पर कर, <clears throat> शिक्षा कर, सट्टेबाजी पर कर, डीजल पेट्रोल पर बिक्री, सभी समझ रहे हैं, ये अप्रत्यक्ष कर आपके राज्यों के हो गए। मूल वर्धित कर वेट सबसे पहले हरियाणा में और सबसे बाद में आप देखिए कि उत्तर प्रदेश में लागू किया गया था। प्रतिभूति विनिमय कर S I T S T T की शुरुआत एक अक्टूबर कब की गई थी? एक अक्टूबर, इसमें एक अक्टूबर 2004 को की गई थी। और यह कर घरेलू स्टॉक एक्सचेंज में हुए लेन देन पर लगाया जाता है। केंद्र को सर्वाधिक निवल नेट राजस्व की प्राप्ति सीमा शुल्क से होती है। सीमा शुल्क से प्राप्त राजस्व का बंटवारा राज्यों के राज्यों को नहीं करना होता है। ये सबसे सब कर सुधार से संबंधित समितियां हैं, आपकी कमेटी है, इन्हों इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चन आता रहता है कई बार। जैसे वाचू समिति कमेटी, ये प्रत्यक्ष कर से, एल के झा समिति ये अप्रत्यक्ष कर से, राजा चिलैया समिति कर सुधार से, रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर, पार्थ सारथी सीम समिति कर से, और why we Reddy समिति आयकर छूटों की समीक्षा से, भूरेलाल समिति ये आप देखिए मोटर वाहन करों में वृद्धि से, केलकर समिति प्रत्यक्ष और परोक्ष कर आरोपण से, रंगराजन समिति पेट्रोलियम उत्पाद पर प्रत्यक्ष संरचना के संबंध में सिफारिश से।
कर ढांचे में सुधार के लिए सुझाव देने हेतु चेलिया समिति का गठन अगस्त उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। इसी समिति की सिफारिश के आधार पर भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में वित्तीय वर्ष एक जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे से तीन सेवाएं सामान्य बीमा, स्टॉक ब्रोकर, टेलीफोन सेवाओं पर पाँच परसेंट की दर से सेवा कर लगाया जाने लगा था, सर्विस टैक्स। छोटे व्यापारियों के लिए एक मुफ्त आयकर योजना की सिफारिश चेलिया समिति ने ही की थी। चेलिया समिति कमेटी ने गैर कृषकों को कि पच्चीस हजार रुपये से अधिक की वार्षिक कृषि आय पर आयकर लगाने की संस्तुति दी थी। अभी कृषि पर आप देखते हैं कि कर नहीं लगाया जाता है, ठीक है। केंद्रीय बिक्री कर एक ऐसा कर है जिन्हें केंद्र सरकार लगाती है पर जिसकी वसूली राज्य सरकारें करती हैं और इसकी राजस्व प्राप्ति राज्य द्वारा ही ली ली जाती है। और इसकी शुरुआत एक परसेंट की अत्यंत ही अल्प दर से उन्नीस सौ बयासी में शुरू किया गया था। सरकारी व्यय को नियंत्रित करने का प्राधिकारी वित्त मंत्रालय होता है। जीएसटी एक जुलाई 2000 वस्तु एवं सेवा कर एक जुलाई 2017 से वस्तु सेवा कर की व्यवस्था लागू की गई। अब तक केंद्र सरकार, राज्य सरकार या दोनों के द्वारा लगाए जाने वाले सभी कर की जगह सिर्फ एक जीएसटी लगेगा जो सभी वस्तुओं और सेवाओं के ऊपर लगेगा। एक वस्तु के ऊपर जो जीएसटी कर की दर होगी वह पूरे देश में एक ही रहेगी। 8 सितंबर 2016 को अधिसूचित 101वें संविधान संशोधन द्वारा जीएसटी को लागू किया गया। तो जीएसटी आपसे संबंधित 101 संविधान संशोधन है। और जीएसटी के तहत वस्तु और सेवाओं पर इन दरों को कर लगेगा जीरो दशमलव पच्चीस परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट। अपरिष्कृत रत्नों और रत्नों और पत्थरों पर अब जीरो दशमलव पच्चीस परसेंट की विशेष दर से और सोने पर तीन परसेंट कर लगेगा। संविधान में जीएसटी की परिभाषा के अनुसार मानव उपभोग के लिए अल्कोहल को जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया है। दूसरी ओर पांच पेट्रोलियम उत्पाद, कच्चा तेल, motor spirit petrol, high speed diesel, प्राकृतिक गैस, एविएशन टरबाइन ईंधन को अस्थायी रूप से जीएसटी से बाहर रखा गया है। और जीएसटी परिषद इन पांच उत्पादों पर जीएसटी लागू करने की तिथि का निर्धारण कर सकती है। और आप देखिए अगर जीएसटी के अंतर्गत अगर ये आ जाता है तो आप सोचिए बहुत सस्ता पेट्रोल मिलेगा आपको, लेकिन कुछ दिखाई नहीं रहा है। जीएसटी लागू करने के लिए संसद ने से पारित विधेयक केंद्रीय जीएसटी विधेयक 2017, एकीकृत विधेयक जीएसटी विधेयक 2017, जीएसटी राज्यों की क्षतिपूर्ति विधेयक 2017 और केंद्र शासित प्रदेश जीएसटी विधेयक 2017 ये पारित किए गए थे। जीएसटी एक गंतव्य आधारित कर है और इसमें राज्यों के बीच विशेष रूप से विनिमय विनिर्माण करने वाले राज्यों में आशंका थी कि जीएसटी को लागू करने करने से उन्हें राजस्व की हानि होगी, इसलिए संविधान के 101 में संविधान संशोधन के वस्तु एवं सेवा कर को लागू करने के कारण होने वाले राजस्व की नुकसान के लिए पाँच वर्षों की अवधि के लिए राज्यों की क्षतिपूर्ति करने की व्यवस्था की गई थी। और जीएसटी से मुक्त वस्तुओं की बात करें, जीएसटी के बाहर अगर कहने का मतलब है कि जीएसटी के बाहर कौन कौन सी वस्तुएं हैं, इनसे भी पूछ लेता है आपका। और आप देखिए जीएसटी से बाहर वस्तुएं अगर मुझे लगता है कि अगर जीएसटी के अंदर आ जाएं तो ये बहुत सस्ती हो जाएंगी, क्योंकि आप देखेंगे कि जीएसटी में क्या है कि और राज्य चाहते नहीं है कि वो आए। जैसे पेट्रोल, प्राकृतिक मधु, दूध, फूल, झालू, झाड़ू, खुला खाद्य पदार्थ, लस्सी, खुला पनीर, दही, प्रसाद, जगेरी, नमक, गुड़, स्वास्थ्य सेवाएं, काजल, चित्रकला की किताबें, सेवाएं, अंडा। विश्व में सर फ्रांस में फ्रांस में वर्ष उन्नीस सौ चौवन में अपना अपने यहाँ जीएसटी लागू किया गया था फ्रांस ने, और आप सोचिए हम लोग कितने पीछे हैं उससे। छोटे करदाताओं के लिए जीएसटी के लाभ की अगर बात करें तो सकल वार्षिक टर्नओवर 20 लाख तक होने पर कोई कर नहीं। पूर्वोत्तर सिक्किम, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के लिए छूट सीमा 10 लाख रखी गई है। छूट सीमा से नीचे एक कारोबारी इनपुट टैक्स क्रेडिट के लाभ के साथ स्वैच्छिक कर भुगतान कर सकते हैं। यदि कर छूट की सीमा है तो पंजीयन की कोई जरूरत नहीं होती है। संवैधानिक संशोधन से यह व्यवस्था सुनिश्चित की गई है कि जीएसटी परिषद का प्रत्येक निर्णय बैठक में उपस्थित सदस्यों और वोटिंग के कम से कम तीन चौथाई वोटों से किया जाएगा और ऐसी बैठक में केंद्रीय केंद्रीय सरकार के वोटों का मान कुल डाले गए वोटों का एक तिहाई होगा। सभी राज्य सरकारों के वोटों को एक साथ मिलाकर उस बैठक में डाले गए वोटों को का दो तिहाई मान ले होता है। यानी कि बड़ा पास करवाना आप सोचिए कि मुश्किल होता है अगर बहुमत नहीं है तो, समझ रहे हैं। यहाँ देख लीजिए जीएसटी परिषद केंद्रीय अध्यक्ष इसके केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं, उपाध्यक्ष राज्य सरकारों को के मंत्रियों के बीच निर्वाचित। सदस्य की बात करें तो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री और सभी राज्यों के वित्त कराधान मंत्री। गणपूर्ति यानी कि कोरम तो कुल सदस्यों का 50% उपलब्ध होना चाहिए। मान की बात करें तो राज्यों का दो तिहाई है और केंद्र का मान एक तिहाई है। निर्णय 75% का बहुमत चाहिए होता है। जीएसटी परिषद जीएसटी संबंधी सभी मुद्दों यथा विधि नियम व दर आदि पर निर्णय करती है। जीएसटी परिषद निर्णय तो जीएसटी से छूट के लिए सीमा 20 लाख रुपए होगी, विशेष राज्यों में 10 लाख। सरकार मौजूदा क्षेत्र क्षेत्राधारित छूट योजनाओं को क्षति प्रतिपूर्ति योजनाओं में बदल सकती है। चार कर दरें पाँच, बारह, अठारह और अट्ठाईस। कुछ वस्तुएं कुछ सेवाएं जीएसटी से बाहर हैं। कीमती धातुओं के लिए अलग दरें हैं। खास विलासिता वस्तुओं पर अट्ठाईस प्रतिशत की दर सर्वोच्च दर के ऊपर सेस भी लगता है। सभी प्रशासनिक नियंत्रण के लिए एकल मंच सुनिश्चित करना। एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए से कम टर्नओवर वाले नब्बे परसेंट करदाता राज्यों के कर प्रशासन के अधीन रहते हैं। जीएसटी में समाहित अप्रत्यक्ष करों की बात करें तो देखिए केंद्र सरकार के केंद्रीय उत्पाद शुल्क हो गया, उत्पाद शुल्क, औषधि और प्रशासन सामग्रियों पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क, महत्व की वस्तुएं पर विशेष विशेष जो बिला बिला आपके जो बिलासता कर महत्वपूर्ण की वस्तुएं होती ना, अतिरिक्त उत्पाद शुल्क, कपड़ा प्रवेश पर और कपड़ा उत्पाद पर अतिरिक्त टक तटकर, ये विशेष अतिरिक्त तटकर, सेवा कर, केंद्रीय अधिभार और उपकर जब लॉटरी सट्टे जुए से जुड़कर तक की वस्तुएं और सेवाएं की आपूर्ति से संबंधित हो। यहाँ आप देखिए राज्यों के हो गए, राज्य वेट।
और इसमें फिर आप देखेंगे मनोरंजन कर तब नहीं जब वह स्थानीय निकायों द्वारा वसूला जाए, विज्ञापन पर कर, क्रय कर, लॉटरी सट्टे जुए से जुड़े, लॉटरी सट्टे और जुए से जुड़े कर, राज्य स्तरीय अधिभार और उपभार जब तक की वस्तुओं व सेवाओं की आपूर्ति से संबंधित हो, जीएसटी के अंतर्गत आ चुके हैं। एक दशमलव पाँच करोड़ से कम टर्नओवर वाले दस करदाता ही केंद्रीय कर प्रशासन के प्रशासन के अधीन आए गए। एक दशमलव पाँच करोड़ से अधिक टर्नओवर वाले करदाताओं का विभाजन केंद्रीय तथा राज्य के कर प्रशासन के बीच समान रूप से होगा। जीएसटी में सत्रह अप्रत्यक्ष कर, आठ केंद्रीय, नौ राज्य स्तरीय और तेईस केंद्रीय और राज्य राज्य उपकर समाहित होते हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आपका कृषि क्षेत्र आता है, और एक समय देखिए कि हमारी जीएसटी में, माफ करिए जीएसटी कहाँ से आ रहा है, जीडीपी में कृषि क्षेत्र का एक बहुत बड़ा योगदान रहता था, लेकिन अब आप देखिए कि कम हो रहा है, लगातार कम होता जा रहा है। चलिए तो इस पर भी बात कर लेते हैं। वैसे कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड है, हमारा मेरुदंड आप देखते हैं ना उसी तरह। और भारत के कृषि क्षेत्र की लचीलता इस तथ्य से स्पष्ट है कि कोविड नाइन्टीन महामारी फैलने के बावजूद उत्पादन के मामले में इसका बेहतर प्रदर्शन बहुत शानदार ही रहा है। एक अनुमान वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर आज भी देश का लगभग चौवन दशमलव छह परसेंट कार्य बल कृषि कार्य और समृद्ध क्षेत्र की गतिविधियों में संलग्न है, जो देश सकल योजित मूल्य जीबीए वर्ष 2019-20 मौजूदा कीमतों के लगभग 17.8% के बराबर है। कोविड नाइन्टीन की वजह से लागू लॉकडाउन द्वारा उत्पन्न कठिनाइयों ने गैर कृषि क्षेत्रों के प्रदर्शन के प्रतिकूल ढंग से प्रभावित किया और 2020-21 के प्रथम अग्रिम अनुमान के दौरान कीमतों पर कृषि क्षेत्र 3.4 की दमदार विकास दर हासिल की है। एक बार और बता दूं कि जो हमारी एक तरह से आप सोचिए कोरोना महामारी के कारण बाकी के क्षेत्र जो हमारी इज्जत डुबा रहे थे, उस इज्जत सम्मान को बचाने का काम किया था कृषि ने। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे देश में अभी भी कृषि महत्वपूर्ण योगदान देती है। जनवरी 2004 में राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया था, जिसके प्रथम अध्यक्ष सोमपाल थे। और आप देखिए कि किसानों की स्थिति सबसे बुरी है हमारे देश में। अब सोचिए बरसात हो गई, तेज बरसात हो गई तब नुकसान उन्हें, बाढ़ माड़ आ गई, सूखा पड़ गई तब नुकसान उन्हें। आप सोचिए कि उन्हें वो तो जुआ की तरह खेल रहे हैं एक आस से लगाकर। और आप देखिए कि इसीलिए सबसे ज़्यादा अगर सुसाइड करने वाले लोगों की बात करें तो इन्हीं में देखने को मिलेगा, किसान वर्ग में। ठीक है, भारत में किसी वर्ष दो एक जुलाई से तीस जून माना जा रहा माना जाता है। भारत में किसी वर्ष एक जुलाई से तीस जून माना जाता है। भारतीय भारत में कृषि के क्षेत्र में जीडीपी का योगदान जीरो दशमलव तीन परसेंट भाग कृषि शोध पर व्यय किया जाता है, जबकि अमेरिका में चार परसेंट है। राष्ट्रीय किसान आयोग ने इसे पांच परसेंट करने का सुझाव दिया था और है कितना इसका? जीरो दशमलव तीन परसेंट। आप समझ सकते हैं कि हमारी स्थिति क्यों बुरी है देश की। अब आप जो सोचिए, किसान आयोग बनाते हैं, राष्ट्रीय किसान आयोग, वो कहता है कि आप लोग पांच परसेंट खर्च करिए कृषि क्षेत्र के जो कृषि शोध पर, और हम लोग उस पर क्या करते हैं, जीरो दशमलव तीन परसेंट कहते हैं। यानी कि कहने का मतलब सीधा सा मतलब ये है कि मान ला मान लीजिए कि आपके आपसे कोई कहता है, सरकार मतलब आप अपने परिवार में पिताजी को मान सकते हैं, वो कहते हैं कि कुछ आपको मान लीजिए पेट्रोल गाड़ी की ले लेते हैं उदाहरण, कि इसमें दस रुपए का कितना, पांच रुपए का सौ रुपए में से सौ रुपए देते हैं और पांच रुपए का पेट्रोल डलवाइए, वो कहेंगे ठीक है पांच परसेंट का पेट्रोल डलवा लीजिए, और आप डलवाते हैं जीरो दशमलव तीन पैसे का, तो आप बता आप ही बताइए वो गाड़ी कितनी चल सकेगी। तो वही हाल एक तरह से आप सोचिए इनका है। राज्य समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी, तो कर टैक्स लगाने की बात हो रही है, लेकिन किसानों की हालत सुधारने की बात नहीं हो रही है। अब कहते थे 2022 तक कृषि आय दुगनी हो जाएगी, अब आप ही सोचते हैं 2022 आ चुका है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। कृषि का सहावलोकन, देश में प्रचलित कीमतों पर सकल संवर्धित मूल्य में कृषि और सहायक क्षेत्रों का हिस्सा 2014-15 की 18.2 परसेंट से गिरकर 2019-20 में 17.8 परसेंट हो गया। कृषि क्षेत्र के भीतर फसलों तथा वनकी का हिस्सा 2014-15 के 11.2 परसेंट से घटकर 2018-19 में 9.4 रह गया। पशुपालन और मत्स्य पालन उद्योग की हिस्सेदारी में वृद्धि ने फसल क्षेत्र के हिस्से में कमी की क्षतिपूर्ति की है। तो ये भी देखेंगे आप लोग। और वर्ष 2020-21 के दौरान संपूर्ण अर्थव्यवस्था के लिए जीबीए 7.2 परसेंट की दर से सिकुड़ गया, लेकिन कृषि क्षेत्र के लिए जीबीए के विकास में आप देखें 3.4 की सकारात्मक वृद्धि दर बनाई रखी है। एक कृषि उपज के अधिकतम उत्पादन करने वाले राज्य, उपज हो गई राज्य कुल उत्पादन, चावल में पश्चिम बंगाल, गेहूं में उत्तर प्रदेश, मक्का कर्नाटक, मोटा अनाज में राजस्थान, कुल खाद्यान्न में उत्तर प्रदेश, मूंगफली में गुजरात, सरसों में राजस्थान, सोयाबीन में मध्य प्रदेश, सूरजमुखी में कर्नाटक, समस्त तेल में राजस्थान, गन्ना में उत्तर प्रदेश, कपास में गुजरात, जूट में आप देखें पश्चिम बंगाल। इन्हें टॉप वालों को याद रखिए, पूछ लेता है कई बार। सकल पूंजी निर्माण सेक्टर में जीबीए के सापेक्ष कृषि तथा समृद्ध क्षेत्रों क्षेत्रों में सकल पूंजी निर्माण वर्ष 2013-14 में 17.7 परसेंट से घटकर 2018-19 में 16.4 परसेंट हो गया है। और देश की कुल श्रम शक्ति का लगभग 48.9 परसेंट भाग कृषि और इससे समृद्ध उद्योग धंधों से अपनी आजीविका कमाता है। और देश का लगभग 55 परसेंट कृषि क्षेत्र वर्षा पर निर्भर करता है।
कृषि आदान और उत्पादन। भारत कृषि अब भी मानसून पर ही निर्भर करती है। आप सोचिए कि बुंदेलखंड का क्षेत्र आप लोग जाकर देखिए, यहाँ के लोग आप देखिए बुआई कर देंगे, बरसात हुई तो ठीक है, नहीं हुई तो सूख जाती है। अभी भी हम लोग एक तरह से मानसून अच्छा रहा तो हो जाती है फसल। 2012-13 पूरे भारत के कुल फसल उत्पादन क्षेत्र में निवल सिंचित क्षेत्र तैंतीस दशमलव नौ परसेंट था और सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र की दृष्टि से चार राज्यों का आरोही क्रम घटते क्रम में उत्तर प्रदेश पहले, पंजाब दूसरे, तमिलनाडु तीसरे, हरियाणा चौथे। सबसे कम सिंचित क्षेत्र की बात करें तो असम है। कुल क्षेत्रफल के प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक सिंचित राज्य पंजाब है संतानवे दशमलव आठ परसेंट और सर्वाधिक आसिंचित राज्य मिजोरम है बानवे दशमलव सात परसेंट। नल, कुआं और नहर द्वारा सिंचित क्षेत्रों का क्षेत्रफल के आधार पर निम्न क्रम है। नलकूप सबसे ज्यादा, नहर फिर कुआं। नलकूप द्वारा सर्वाधिक क्षेत्रफल पर सिंचाई की उत्तर प्रदेश में होती है। उत्तर प्रदेश में आप जाएंगे तो नलकूप ही नलकूप देखें देंगे आपको, उन्हीं से एक तरह से सिंचाई होती है, ठीक है। देश के अधिकतम भावों में भारतीय मृदा में बोरोन, जिंक, तांबा, लोहा आदि जैसे सूक्ष्म तत्वों की कमी देखने को मिल जाएगी। आईसीएआर द्वारा किए गए सस्य विज्ञान संबंधी परीक्षणों के अनुसार सूक्ष्म पोषक तत्वों की अनुपूर्ति करने का उर्वरक वाले उर्वरक थ्री पॉइंट थ्री से जीरो पॉइंट थ्री से जीरो पॉइंट सिक्स टन प्रति हेक्टेयर तक अनाज में अतिरिक्त उपज बढ़ा सकते हैं। वर्ष 2019-20 में चौथे अग्रिम अनुमान के मुताबिक देश में कुल खाद्यान्न का उत्पादन दो सौ छियानवे दशमलव पैंसठ मिलियन टन रहा, जो दो हज़ार अठारह उन्नीस में दो सौ पचासी दशमलव इक्कीस मिलियन टन था। उत्पा-, उत्पादन इसमें अधिक रहा इस बार। ये आप देख सकते हैं, जो नए आंकड़े आए तो उसमें देख लेना आप लोग, ठीक है। ये आप देखिए दो हज़ार उन्नीस बीस में फसलों की तीन बड़े उत्पादक राज्य। चावल में देखिए पश्चिम बंगाल पहले, उत्तर प्रदेश दूसरे, पंजाब तीसरे। गेहूं में पहले उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश दूसरे, पंजाब तीसरे। मक्का में कर्नाटक पहले, मध्य प्रदेश दूसरे, तेलंगाना तीसरे। मोटे अनाज में राजस्थान पहले, कर्नाटक दूसरे, मध्य प्रदेश तीसरे। चना में आप देखेंगे राजस्थान पहले, महाराष्ट्र दूसरे और मध्य प्रदेश तीसरे। तूर में आप देखेंगे कर्नाटक पहले, महाराष्ट्र दूसरे, उत्तर प्रदेश तीसरे। कुल दलहन में राजस्थान पहले, महाराष्ट्र दूसरे, मध्य प्रदेश तीसरे। कुल खाद्यान्न में आप देखिए उत्तर प्रदेश पहले, मध्य प्रदेश दूसरे, पंजाब तीसरे। मूंगफली में गुजरात पहले, राजस्थान दूसरे, तमिलनाडु तीसरे। रैपसीड और सरसों में आप देखेंगे राजस्थान पहले, हरियाणा दूसरे, उत्तर प्रदेश तीसरे। सोयाबीन में मध्य प्रदेश पहले, महाराष्ट्र दूसरे, राजस्थान तीसरे। सूरजमुखी में कर्नाटक पहले, उड़ीसा दूसरे, बिहार तीसरे। कुल तिलहन में राजस्थान पहले, गुजरात दूसरे, मध्य प्रदेश तीसरे। गन्ना में उत्तर प्रदेश पहले, महाराष्ट्र दूसरे, कर्नाटक तीसरे। कपास में गुजरात, तेलंगाना दूसरे, महाराष्ट्र तीसरे। जूट और मिस्ता में पश्चिम बंगाल पहले, बिहार दूसरे, असम तीसरे। एक बार ऐसे ही देख लीजिए, चावल में सबसे ज्यादा पश्चिम बंगाल में, गेहूं उत्तर प्रदेश में, मक्का कर्नाटक में, मोटा अनाज राजस्थान, चना राजस्थान, तुअर कर्नाटक, कुल दलहन ए राजस्थान, कुल खाद्यान्न उत्तर प्रदेश, मूंगफली गुजरात, रेपसीड और सरसों राजस्थान, सोयाबीन मध्य प्रदेश, सूरजमुखी कर्नाटक, कुल तिलहन राजस्थान, गन्ना उत्तर प्रदेश, कपास गुजरात और जूट और मिस्ता ये पश्चिम बंगाल।
ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। खाद्यान्न खाद्यान्नों के भंडार के लिए इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक एफ सी आई राज्य एजेंसियों के पास आप देखेंगे आठ हजार आठ सौ उन्नीस दशमलव उन्नीस एल एम टी का की भंडारण क्षमता रखी गई है, जिसमें आप देखेंगे छः सौ उनहत्तर दशमलव दस एल एम टी क्षमता वाले ढांका हुआ गोदाम, एक सौ पचास कवर्ड और डिफेंस सुविधा वाले। तो ये भी आप सोचिए कि हमारे पास सर्वप्रथम कृषि कीमत आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी, जिसे उन्नीस सौ पचासी में कृषि लागत और कीमत आयोग का नाम दिया गया। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है, कृषि कीमत आयोग की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ पैंसठ में, और जिसे उन्नीस सौ पचासी में आप लोग कृषि लागत और कीमत आयोग के नाम से जानने लगे हैं, जानने लगे हैं या नहीं? कृषि उपज पर का न्यूनतम समर्थन मूल्य, और इसके लेकर आप देखिए तरह तरह के आंदोलन होते रहते हैं किसानों के द्वारा। और मेरा मानना भी ये है कि देखिए न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलना चाहिए, मैक्सिमम नहीं मांग रहे हैं, न्यूनतम मांग रहे हैं, कम से कम इतना तो मिलना चाहिए। इससे क्या होगा, किसानों की काफ़ी अच्छी स्थिति रहेगी। केंद्र सरकार 23 अक्टूबर 2019 को फसल वर्ष 2019-20 जुलाई जून विपणन वर्ष 2020-21 के लिए भारत सरकार ने 22 आवश्यक फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य और गन्ने के लिए उचित और मेहनताना मूल्य की घोषणा की थी। अगर रबी फसल पर न्यूनतम समर्थन मूल्य, ये देखिए अभी की बात हो रही है, और जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस साल आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। इसमें कोई मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों को बताने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस समय आप लोग पेपर दे रहे हैं उस समय आप लोग देख के जरूर जाया करिएगा। और मैं बता रहा हूँ कई बार आपका इनसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, आपने देखा होगा कि यूपीपीसीएस में कई बार पूछ लेता है। खरीफ फसल की न्यूनतम समर्थन मूल्य विपणन सत्र 2021 के लिए सरकार ने 1 जून 2020 को खरीफ फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य की वृद्धि की घोषणा की थी। तो ये भी होता रहता है। और एक न्यूज़पेपर आप लोग फॉलो करते रहा करिएगा, इसीलिए कहते हैं कि कम से कम न्यूज़पेपर से ये रहता है कि करंट की जो भी घटनाएं रहती है उनसे जुड़े रहते हैं आप लोग। और क्या होता है, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना अक्टूबर 1999 से लागू किया गया। भारतीय सुधार के अंतर्गत मुख्यतः तीन प्रकार के कदम उठाए गए: मध्यस्थों का उन्मूलन, काश्तकारी सुधार और कृषि का पुनर्गठन। पहली पंचवर्षीय योजना की समाप्ति तक देश में मध्यस्थों का उन्मूलन छोटे छोटे क्षेत्रों को छोड़कर किया जा चुका था। काश्तकारी सुधार के अंतर्गत मुख्यतः तीन प्रकार के उपाय किए गए: लगान का नियमन, काश्त अधिकार की सुरक्षा और काश्तकारों की को भूमि का मालिकाना अधिकार देना। कृषि के पुनर्गठन के अंतर्गत मुख्यतः दो प्रकार के उपाय, जोतों की सीमा बंदी और जोतों की चकबंदी किए गए। जोतों की सीमाबंदी जोत का वह महत्तम क्षेत्रफल है जो राज्यों के कानूनन द्वारा निर्धारित किया जाता है तथा जिससे अधिक जोत का होना अवैध माना जाता है। जोतों की चकबंदी विभाजित व खंडित जोतों को इकट्ठा करना। भारत में सर्वाधिक जोतों की संख्या सीमांत प्रकार का है।
और एक हेक्टेयर से कम जो क्षेत्रफल वाले जोत सीमांत जोत, एक से चार हेक्टेयर वाले वाली जोत लघु जोत और चार हेक्टेयर से कम बड़ी क्षेत्रफल वाली जोत बेहद जोत कहलाती है। भारत में सबसे पहले 1920 में बड़ौदा में चकबंदी लागू की गई थी और हरित क्रांति का प्रारंभ तीसरी पंचवर्षीय योजना से प्रारंभ माना माना जाता है। इसका सर्वाधिक सकारात्मक प्रभाव गेहूं पर पड़ा था, जिसकी पैदावार 500 गुना वृद्धि हुई थी, 500 परसेंट, ठीक है। और किसी वृत्त के संस्थागत स्रोतों से सरकारी समितियां और सरकारी bank, व्यापारिक bank, क्षेत्रीय ग्रामीण bank, सरकार आदि प्रमुख हैं। सरकारी साख संगठन का प्रारंभ सर्वप्रथम 1904 में हुआ था। प्राथमिक सहकारी समिति अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराती है और राज्य सहकारी कृषि और ग्रामीण विकास bank दीर्घकालिक ऋण उपलब्ध कराती है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत उन्नीस सौ अंठानवे में तत्कालीन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा के द्वारा की गई थी। किसान क्रेडिट कार्ड आप लोग देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। एक कृषि उत्पाद बोर्ड हो गए, बोर्ड कॉफी बोर्ड बेंगलुरु कर्नाटक में कॉफी अधिनियम 1942 की धारा चार के, के अंतर्गत। रबर बोर्ड कोट्टायम में ये रबर अधिनियम केरल उन्नीस सौ सैंतालीस द्वारा। चाय बोर्ड कोलकाता चाय अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन द्वारा। तंबाकू बोर्ड गुंटूर में तंबाकू अधिनियम आंध्र प्रदेश ये अब 1975 द्वारा। मसाला बोर्ड कोची केरल में मसाला अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के द्वारा। राष्ट्रीय मांस पोल्ट्री प्रसंस्करण बोर्ड दिल्ली में ये 26 दिसंबर 2008 द्वारा। भारतीय अंगूर प्रसंस्करण बोर्ड पुणे में 2 जनवरी 2009 द्वारा। राष्ट्रीय जूट बोर्ड कोलकाता में। राष्ट्रीय मत्स्य हैदराबाद 2006 में बात है विकास बोर्ड, तो ये भी याद रखिएगा। समृद्ध जैसे पशुपालन, डेयरी और मत्स्योद्योग भी चलते हैं। भारत पशुपालन उद्योग ने वर्ष 2018-19 में कुल जीबीए में चार दशमलव दो परसेंट का योगदान दिया। कृषि और समृद्ध क्षेत्र के क्षेत्रवार सकल मूल संवर्धन के लिए राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी एन एस एन ए एस दो हज़ार बीस के अनुमानों के अनुसार कुल कृषि और समृद्ध क्षेत्र में पशुपालन का योगदान जीवीए में निरंतर कीमत पर चौबीस दशमलव बत्तीस परसेंट से बढ़कर अट्ठाईस दशमलव तिरसठ परसेंट हो गया दो हज़ार अठारह उन्नीस में। अगर आप लोग देखेंगे तो दूध के उत्पादन में भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है। क्या संपूर्ण विश्व में पहले स्थान पर है। देश में दूध का उत्पादन अगर आप लोग देखें तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि 2014-15 के 146.3 मिलियन टन से बढ़कर 2019-20 में एक सौ अंठानवे दशमलव चार मिलियन टन हो गया। तो आप देखेंगे बढ़ोतरी देखी गई है एक तरह से। क्या देखी गई है? बढ़ोतरी देखी गई है। और 2014-15 के दौरान दूध उत्पादन का वार्षिक विकास दर छह दशमलव दो सात था और इसके उसके बाद इसमें वृद्धि होना जारी रहा। और पिछले वर्ष की तुलना में 2019-20 के दौरान दूध उत्पादन में पाँच दशमलव अड़सठ परसेंट की वृद्धि हुई। 2019-20 में प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता 407 ग्राम प्रतिदिन थी। तो आप देखिए आपका भी आपका भी हिस्सा सात चार सौ सात ग्राम का है। दूध की मांग के बारे में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड द्वारा किए गए एक अध्ययन के अनुसार 2030 तक अखिल भारतीय स्तर पर दूध का दूध तथा दूध उत्पादों की मार्ग मांग का दो सौ छियासठ दशमलव पाँच मिलियन टन रहने का अनुमान व्यक्त किया गया। 2030 के अनुमानों के अनुसार दूध की प्रति व्यक्ति खपत ग्रामीण क्षेत्र में 404 मिलीलीटर की तुलना में शहरी क्षेत्र में पाँच सौ चौरानवे मिलीलीटर है। क्षेत्र में निरंतर अधिक होने का अनुमान भी व्यक्त किया जा रहा है। दूध के उत्पादन की तीव्र वृद्धि ही श्वेत क्रांति कहलाती है और जिसके जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन को माना जाता है। एक क्वेश्चन भी आप देखिए कई बार पूछ लिया है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है, तो दूध उत्पादन से। इसके जनक कौन थे श्वेत क्रांति के? Doctor Verghese Kurien. Operation flood कार्यक्रम भी सुना होगा। ये श्वेत क्रांति की गति को तेज करने में विश्व का सबसे बड़ा समन्वित डेयरी विकास कार्यक्रम है। पशुओं की आबादी और उत्पादन की बात करें तो F A O S T A T के उत्पादन के आंकड़ों 2018 के अनुसार संपूर्ण विश्व में अंडों के उत्पादन में भारत का ये तीसरा स्थान है और वर्ष 2020 से 19-20 के दौरान इसमें दस दशमलव उन्नीस परसेंट का विकास हुआ है। 2019-20 में के दौरान प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष अंडों की उपलब्धता आप देखिए छियासी है, यानी कि कहने का मतलब कि हर भारतीय को छियासी अंडे मिल सकते हैं, उपलब्धता इतनी हमारे पास। F A O S T A T के उत्पादन के आंकड़ों 2019 के अनुसार संपूर्ण विश्व में मांस के उत्पादन में भारत पांचवें स्थान पर है। वर्ष 2019-20 में मांस के उत्पादन की वार्षिक वृद्धि दर पाँच दशमलव अंठानवे परसेंट रही थी। मत्स्य पालन, मछली उत्पादन में मामले में विश्व में भारत का स्थान दूसरा है और वैश्विक उत्पादन में इसका योगदान सात दशमलव अंठानवे परसेंट अंठावन परसेंट है। दो हज़ार उन्नीस बीस में भारत में अभी तक सबसे अधिक मछली उत्पादन चौदह दशमलव सोलह मिलियन टन दर्ज किया गया है। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में मत्स्य मत्स्य पालन उद्योग कुल राष्ट्रीय जीवीए का एक दशमलव चार परसेंट और कृषि जीवीए का सात दशमलव अट्ठाईस परसेंट के बराबर योगदान देता है। और 2019-20 के दौरान 12.9 लाख मैट्रिक टन समुद्री उत्पादों का निर्माण किया गया, निर्यात किया गया, जिनकी कीमत छियालीस हजार छः सौ बासठ बासठ करोड़ रुपए थी। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के बारे में सुना होगा। मई 2020 में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना शुरू की गई थी और यह योजना भारत सरकार की आत्मनिर्भर भारत अभियान के हिस्से के रूप में की गई है। और सरकार ने इस योजना के अंतर्गत वित्त वर्ष 2020-21 से वित्त वर्ष 2024-25 की कुल पाँच वर्षों की अवधि के लिए दो हजार माफ करिए बीस हजार पचास करोड़ निवेश करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें केंद्र सरकार चौरानवे सौ सात यानी कि आप देखिए नौ हजार चार सौ सात करोड़ का योगदान देगी और राज्य सरकारें का योगदान रहेगा चार हजार चार हजार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए का, जबकि लाभार्थियों द्वारा पाँच हजार सात सौ सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए का योगदान रहेगा। इस योजना में औसतन नौ परसेंट वार्षिक विकास दर को प्राप्त करने हुए 2024-25 तक मत्स्य उत्पादन को 220 टन लाख मीट्रिक टन करना है। इस महत्वाकांक्षी परियोजना के सफल निष्पादन के परिणाम स्वरूप निर्यात आय दुगनी अर्थात एक यानी कि कहने का मतलब एक कल, एक लाख करोड़ रुपए हो जाएगी और इससे मत्स्य पालन उद्योग में अगले पाँच वर्षों में प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप से पचपन लाख लोगों को रोजगार भी मिलेगा। मत्स्य पालन क्षेत्र की महत्ता को देखते हुए फरवरी 2019 में मत्स्य पालन विभाग स्थापित किया गया। आप जो टैबलेट देखते हैं ना, ये भी आप देखिए मांस से ही बनती है। हम लोग कहते हैं कि नहीं खाते हैं, हम मांस नहीं खाते हैं, और इस पर मैं किसी के देखिए इसमें कभी कुछ नहीं बोल सकता हूँ। जिसे खाना है उसे रोका नहीं जा सकता है, ठीक है, और जिसे नहीं अच्छा लगता है वो मत खाइएगा, जिसे और जिसे अच्छा लगता है वो खाइएगा। आप सोचिए कि वही हाल है कि अगर शेर शिकार ना करे तो जंगल में और भी आपके जो पशु होंगे, उनके जानवर होंगे, उनकी संख्या बढ़ जाएगी। और बड़ा हम लोग उत्पादन करते हैं। आप देखिए वो छोड़िए, फिलहाल विश्व में भारत की कृषि व्यापार की बात करें तो विश्व कृषि व्यापार में भारत का योगदान लगभग 2.15% है। 2018-19 में भारत से 2.7 लाख करोड़ करोड़ मूल्य की कृषि वस्तुएं का निर्यात बाद एक दशमलव सैंतीस लाख करोड़ रुपए का मूल्य का आयात किया गया। 2018-19 में देश के कुल निर्यातों में कृषि निर्यातों का योगदान ग्यारह दशमलव छिहत्तर परसेंट है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान, पीएम किसान भारत सरकार की 100% निधियत वाली केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। यह योजना 1 दिसंबर 2018 से प्रभावी हुई। इसमें सभी किसान शामिल किए गए, लेकिन इस योजना का लाभ उठाने के लिए उठाने के लिए कर, सरकार ने कुछ शर्तें भी रखी हुई हैं। इसके अनुसार इस योजना का लाभ उठाने के लिए किसानों को अपने नाम से खेती योग्य जमीन होनी चाहिए। किसानों के बाप या दादा के नाम से खेती योग्य जमीन है और वह किसान इस योजना का हकदार नहीं होगा। और बटाईदार, खरीदार, मजदूर, सरकार कर्मचारी एक हज़ार दस हज़ार से अधिक पेंशन पाने वाले को भी लाभ नहीं मिलेगा। इस योजना के अंतर्गत सभी किसान परिवारों की आय में प्रत्येक साल चार महीने के अंतराल पर दो हज़ार रुपये दिए जाते हैं और प्रति साल ये प्रति वर्ष यानी कि छः हज़ार रुपये पड़ते हैं। कृषि साख 2018 2019-20 के लिए कृषि क्षेत्र के लिए साख प्रवाह का लक्ष्य तेरह ये आपका तेरह लाख पचास हजार करोड़ निर्धारित किया गया। इस लक्ष्य के विरुद्ध तेरह लाख बानवे हजार चार सौ उनहत्तर दशमलव इक्यासी करोड़ का लक्ष्य प्राप्त किया गया। और वर्ष इसे वर्ष 2020-21 के लिए कृषि क्षेत्र के लिए साख प्रवाह की, की पंद्रह लाख करोड़ का लक्ष्य निर्धारित किया गया और नवंबर 2020 तक नौ करोड़ पंद्रह लाख करोड़, ठीक है, नौ लाख सैंतीस हजार पाँच सौ सत्रह दशमलव अस्सी करोड़ व्यतीत किया गया है। कृषि साख का क्षेत्रीय विवरण दक्षिणी क्षेत्र के पक्ष में अधिक झुका हुआ है। 2020-21 के दौरान 30 नवंबर 2020 तक के कृषि क्रेडिट का कुल वितरण में कृषि साख में दक्षिण क्षेत्र की हिस्सेदारी 40% से अधिक है, जबकि उत्तर पूर्वी क्षेत्र की आप देखेंगे 2% से भी कम है। उत्तर पूर्वी क्षेत्र में कृषि ऋण का हिस्से में हिस्सेदारी होने की वजह से देश के कुल जी जीसीए में उत्तर पूर्व राज्यों के कुल कृषि योग्य क्षेत्र का देश के कुल जीसीए में लगभग दो दशमलव चौहत्तर परसेंट योगदान है। इसके अतिरिक्त अधिकांश उत्तर पूर्वी राज्यों में भूमि में भूमि का सामुदायिक मालिकाना हक मौजूद है। ये दो ये दो कारक कारक हैं इसमें। देखिए जो इसमें दो कारक हैं जो उत्तर पूर्वी राज्य में किसान साख कार्ड ऋण के संवितरण को प्रभावित करते हैं, क्योंकि यह ऋण खेत के दस्तावेजों को बंधक रखकर दिए जाते हैं। फिर आप देखिए उद्योग आते हैं आपके, उद्योग भी धंधे देखते हैं या नहीं? तो आज़ादी के बाद देश की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा 6 अप्रैल 1948 को तत्कालीन केंद्रीय उद्योग मंत्री डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा की गई थी। ये कब? 1948 की बात है। और सन 1948 की औद्योगिक नीति में सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र दोनों को ही के ही महत्व को स्वीकार किया गया था, परंतु मूल उद्योगों को के विकास का दायित्व सार्वजनिक क्षेत्र को सौंपा गया था। भारत में औद्योगिक नीति पुनः सन 1956 में लाई गई और जिसमें सार्वजनिक क्षेत्रों का विस्तार, सहकारी क्षेत्र का विकास और निजी एकाधिकार पर नियंत्रण जैसे उद्देश्य शामिल किए गए थे। लाइसेंसिंग की आवश्यकता से युक्त उद्योग, एल्कोहल पेयजल का आसवन व इनके शराब, इनके लिए लाइसेंस लेना होगा। तंबाकू के सिगार और सिगरेट तथा विनिर्मित तंबाकू के अन्य विकल्प, इलेक्ट्रॉनिक एरोस्पेस तथा रक्षा उपकरण सभी प्रकार के, detonating fuse, safety fuse, gun powder, nitro cellu nitrocellulose, माचिस सहित औद्योगिक विस्फोट आदि खतरनाक रसायन, इनके लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ता है। और मुझे लगता है कि शराब के लिए तो आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं, इसके लिए तो लेना ही पड़ता है। 1948 में औद्योगिक नीति के में उद्योगों की चार श्रेणियां बनाई गई थी, जबकि 1956 में नीति की नीति में इसे घटाकर तीन कर दी गई थी। सन 1973 में दत्त समिति की सिफारिश के आधार पर संयुक्त क्षेत्र का गठन किया गया था। 1980 की औद्योगिक नीति आर्थिक संवाद की धारणा से प्रेरित थी और इसमें कृषि पर आधारित उद्योगों को रियासत रियायतें देने की नीति अपनाई गई थी। नई औद्योगिक नीति की घोषणा 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को की गई थी।
और जिसमें व्यापक स्तर पर उदारवादी कदमों की घोषणा की गई थी। इस नई औद्योगिक नीति में पांच प्रमुख उद्योगों को छोड़कर अन्य सभी उद्योगों को लाइसेंस से मुक्त कर दिया गया। नई औद्योगिक नीति में निजीकरण और उदारीकरण प्रमुख है। सार्वजनिक उद्यम वैसे उद्यम जिनका संचालन नियंत्रण सरकार द्वारा होता है। सरकारी क्षेत्र के लिए आरक्षित उद्योगों की संख्या दो है, परमाणु ऊर्जा, railway, परिवहन। नवरत्न, महारत्न, मिनी रत्न कंपनियां, इनसे भी क्वेश्चन आते रहते हैं। नवरत्न का दर्जा केंद्रीय लोक उद्यम विभाग द्वारा दिया जाता है। उन्नीस सौ संतानवे में यह दर्जा मूलतः नौ कंपनियों को ही सृजित किया गया था। कालांतर में यह संख्या बढ़ चुकी है। वर्तमान में केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को निम्नलिखित मापदंडों को पूरा कर, करने पर ही नवरत्न की श्रेणी में रखा जाता है। कंपनी को मिनी रत्न श्रेणी एक और मिनी रत्न श्रेणी दो का दर्जा प्राप्त हो पहले। पिछले पाँच वर्षों में से तीन वर्षों में प्रणाली के तहत आप देखिए उत्कृष्ट, इसमें आपका मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग प्रणाली के तहत उत्कृष्ट या बहुत अच्छी रे, रेटिंग प्राप्त की गई हो एवं छह चयनित निष्पादित मापदंडों में सौ में से साठ उससे अधिक का स्कोर प्राप्त हो। ए मापदंड निम्न: कुल शुद्ध पूंजी निवल मूल्य के अनुपात के रूप में निवल राय, कुल श्रम शक्ति लागत, प्रति अंश आय, अंतर क्षेत्रीय प्रदर्शन और छठवां नवरत्न कंपनियों को एक हज़ार करोड़ या परियोजनाओं के कुल मूल्य का पंद्रह परसेंट तक बिना सरकार की मंजूरी के निवेश करने की स्वायत्तता प्राप्त होती है। वर्तमान में चौदह नवरत्न कंपनियां हैं, ये बढ़ती रहती हैं, तो इसमें ज़्यादा जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय भी देख लिया करिएगा। अभी आपके सामने है नवरत्न कंपनियां को प्राप्त दर्जा कंपनियां, ये इनका स्थापना वर्ष हो गया और मुख्यालय। महानगर क्या महानगर टेलीफोन लिमिट निगम लिमिटेड MTNL के नाम से जानते हैं, उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। भारतीय भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड भेल उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी, बेंगलोर में इसका मुख्यालय है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL 1940 में इसकी स्थापना हुई थी, बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन PFC उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम NMDC उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी, हैदराबाद में इसका मुख्यालय है। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड REC उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, मुख्यालय। नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी नालको उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना हुई थी, उड़ीसा में है। भारतीय नौवहन निगम उन्नीस सौ छियासी में इसका स्थापना हुई थी, मुंबई में है। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी, विशाखापट्टनम में है। ऑल इंडिया लिमिटेड उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी, डुलियाजन में इसका हेडक्वार्टर है। ने, नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना है, चेन्नई में इसका हेडक्वार्टर है। National building construction corporation limited उन्नीस सौ साठ में नई दिल्ली में है। इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। भारतीय कंटेनर निगम लिमिटेड उन्नीस सौ अठासी में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है।
महारत्न कंपनी की बात करें तो चौ इक्कीस दिसंबर 2009 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों के लिए महारत्न दर्जे के सृजन का निर्णय लिया और 2005 से लेकर 10 को 2010 को पहली बार पार बार चार सार्वजनिक उपक्रम और राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी तेल तथा तेल एवं प्राकृतिक गैस, तेल एवं प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस निगम और भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड और भारतीय तेल निगम को यह दर्जा दिया गया था। वर्तमान में 10 महारत्न कंपनियां हैं। केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को निम्नलिखित मापदंडों को पूरा करने पर ही आप देखिए महारत्न का दर्जा मिलता है। वह नवरत्न दर्जा प्राप्त कर, प्राप्त कंपनी हो, वह स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो, विगत तीन वर्षों में इसका औसत कारोबार पच्चीस हजार करोड़ या इससे अधिक हो, विगत तीन वर्षों में इसका कर पक्ष औसत लाभ का 500 करोड़ रुपए से अधिक रहा हो, विगत तीन वर्षों में इसका औसत रेट वर्थ पंद्रह हजार करोड़ या इससे अधिक हो। ये महारत्न, भारत की महारत्न कंपनियों की बात करें तो इसमें राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम हो गया, एनटीपीसी, इसकी स्थापना 1975 में हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम O N O N G C उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई थी, देहरादून में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड सेल, इसका स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। भारतीय तेल निगम आईओसी उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। कोल इंडिया लिमिटेड सीआईएल 1975 में इसकी स्थापना हुई थी, 1975 में कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड भेल उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। Gas authority of India limited GAIL उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। भारतीय पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड 1975 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। Hindustan petroleum corporation limited HPCL उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। Power grid corporation of India limited PGCIL उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। 24 जनवरी 1976 को ब्रह्म ब्रह्मा सेल को भारत सरकार ने अधिग्रहण कर भारत रिफाइनरी लिमिटेड बनाया। 1 अगस्त 1977 को भारत रिफाइनरी लिमिटेड का नाम भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड कर दिया गया और सितंबर 2010 2017 में इसे महारत्न का दर्जा दिया गया। फिर आपकी मिनी रत्न आती है। मिनी रत्न योजना का प्रारंभ अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया था। इसमें दो वर्ग आते हैं, मिनी रत्न फर्स्ट और मिनी रत्न सेकंड। अगर मिनी रत्न फर्स्ट की बात करें तो सार्वजनिक क्षेत्र की ऐसी कंपनियां जिन्होंने विगत तीन वर्षों में लाभ अर्जित किया हो तथा नेटवर्क धनात्मक रही हो, मिनी रत्न एक श्रेणी में रखी जाती है। मिनी रत्न एक सरकार की अनुमति के बिना पाँच सौ पाँच सौ करोड़ रुपए या अपने शुद्ध मूल्य के बराबर में से जो कम हो खर्च कर सकती है। मिनी रत्न कंपनियों की संख्या बासठ है मार्च 2021 तक।
Mini Ratna second, mini Ratna second कंपनियां अपने शुद्ध मूल्य का 50% तक अपना अथवा 150 करोड़ रुपए में से जो भी कम हो तक खर्च कर सकती हैं। मिनी रत्न कंपनियों की संख्या 12 है मार्च 2021 तक। कपड़ा उद्योग भारत कृषि के बाद दूसरा सबसे बड़ा रोजगार प्रदान करने वाला उद्योग है। भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उद्योग केंद्र मुंबई है। चीन के बाद भारत विश्व में प्राकृतिक रेशम उत्पन्न करने वाला दूसरा बड़ा उत्पादक देश है। चीन पहले नंबर पर है। देश में कुल रेशम उत्पादन के आधे से कुछ अधिक भाग अकेले कर्नाटक में ही उत्पादित किया जाता है। भारतीय ट्रैक्टर उद्योग का संसार का सबसे बड़ा उद्योग है। हमारे यहाँ किसान आप देखते हैं ना, ट्रैक्टर जो कुल वैश्विक उत्पादन का एक तिहाई है। भारत हर वर्ष उन्यासी हजार ट्रैक्टरों का निर्यात करता है। और लघु व कुटीर उद्योग पर विशेष ध्यान 1977 की औद्योगिक नीति में दिया गया। जिला उद्योग केंद्रों की संख्या स्थापना 1977 में की गई। इस समय देश में 422 जिला उद्योग केंद्र हैं। अबीन अबिद हुसैन समिति लघु उद्योगों में सुधार से संबद्ध है, तो ये भी याद रखना चाहिए। निम्न निजीकृत की गई सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां, सार्वजनिक कंपनियां हो गई, निजी क्षेत्र की जिस कंपनी को बेचा गया हो, जैसे आपका मॉडर्न फूड इंडस्ट्रीज, ठीक है, बालको, C M D, Hindi Hind tele painters, विदेशी संचार निगम limited, I P I B P limited, Paradip phosphate limited, Hindustan निजी क्षेत्र की जिस कंपनी को बेचा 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 गया है, Hindustan Lever limited, Sterlite industry, Tata sons, H F C L, Tata Tata समूह की पेनाटोन फिनवेस्ट, भारतीय तेल निगम और Zuari Marco Maro phosphate private limited. चलिए देख लीजिएगा। लघु उद्योग विकास संगठन, यह केंद्रीय उद्योग मंत्रालय के अधीन होता है। इसका मुख्य अधिकारी विकास कमिश्नर होता है। यह लघु उद्योगों के संबंध में नीति निर्धारक, समन्वय व नायक एजेंसी के रूप में काम करता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम, इसकी स्थापना 1955 में हो गई थी। इसका मुख्य कार्य किराया क्रय पद्धति पर छोटे उद्योगों को मशीनरी उपलब्ध कराना है। इन दोनों के अतिरिक्त देश में तीन राष्ट्रीय स्तर के उद्यमशीलता लघु विकास संस्थान हैं। इसमें आप देखिए भारतीय उद्यमशीलता संस्थान गुवाहाटी, राष्ट्रीय उद्यमशीलता एवं लघु विकास व्यापार संस्थान नोएडा, राष्ट्रीय लघु उद्योग विस्तार प्रशिक्षण संस्थान हैदराबाद में। भारतीय लघु उद्योग विकास bank सिडबी, इसकी स्थाप इसका इसने अपना कार्य 2 अप्रैल 1990 से कार्य करना शुरू किया था। इसका मुख्यालय लखनऊ में देखने को मिलेगा सिडबी सिडबी का, और इसकी क्षमता पूंजी 250 करोड़ रुपया है। यह उन सभी संस्थाओं के कार्यों में समन्वय स्थापित करने के कार्य करती है जो लघु उद्योगों के प्रवर्तन में जुटे हैं। फिर आप देखिए औद्योगिक रुग्णता, किसी कंपनी को रुग्ण औद्योगिक कंपनी तब कहा जाएगा जब वह विगत चार लगातार चार वर्षों में किसी एक या अधिक वर्षों में वित्तीय वर्ष के अंत में इसकी संचित हानि, इसकी नेटवर्थ का पचास परसेंट या उससे अधिक हो, जो लगातार तीन तिमाहियों तक अपने ऋणदाताओं को अपनी देयताओं का भुगतान करने में असफल रही हो, यानी कि बुरी स्थिति। औद्योगिक रुग्णता के संबंध में उन्नीस सौ पचासी में नारायण दत्त तिवारी समिति की सिफारिश पर ऋण रुग्ण औद्योगिक कंपनी अधिनियम पारित किया गया था और जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी में औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड की स्थापना की गई, जो मई उन्नीस सौ सतासी से प्रभावी हुआ। मेक इन इंडिया सुने हो कार्यक्रम? देश को विश्व का पसंदीदा मैन्युफैक्चरिंग हब बनाकर औद्योगिक विकास की गति तेज करने के लिए मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 सितंबर 2014 को की थी। मेक इन इंडिया का प्रतीक कोक से वन ने शेर है। एक और याद रखिए, 25 सितंबर 2014 जरूर याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे में गठित ओंकार गोस्वामी समिति ने वीआईएफआर औद्योगिक वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड की भूमिका में परिवर्तन की बात की। वहीं बालकृष्ण ईरानी समिति ने वीआईएफआर को समाप्त करने तथा राष्ट्रीय कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल की स्थापना का सुझाव दिया था। एनसीएलटी को यह शक्ति प्राप्त है कि वह रुग्ण कंपनियों में जांच के बारे में कारगर व्यवस्था करे और निवारण हेतु आवश्यक कार्रवाई करे। यदि रुग्ण इकाइयों का उद्धार संभव न हो तो उनके विलय पुनर्गठन की यथास्थिति आदेश पारित करे। रुग्ण कंपनियां कंपनियां के कंपनियों के पुनर्वास हेतु कंपनी एक्ट में संशोधन के द्वारा पुनर्वास विधि की स्थापना की गई, जिसका निर्माण कंपनियों की वार्षिक बिक्री या सकल प्राप्त पर जीरो दशमलव पाँच से एक परसेंट उपकर के द्वारा होगा। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना संविधान के विशेष अधिनियम द्वारा एक जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को की गई थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। ठीक है, याद रखिएगा। आईएफसीआई का उद्देश्य निजी तथा सरकारी क्षेत्र के उद्यमों को दीर्घकालीन व मध्यकालीन साख उपलब्ध कराना है। आईसीसीआई आईसीआईसीआई अर्थात भारतीय औद्योगिक साख और निवेश निगम लिमिटेड की स्थापना 1955 में भारतीय कंपनी अधिनियम के अंतर्गत की गई थी। आईसीआईसीआई का कार्य निजी क्षेत्र में स्थापित होने वाले उद्यमों स्थापित स्थापना, विकास तथा आधुनिकीकरण में सहायता करना है। औद्योगिक वित्त के क्षेत्र में भारतीय औद्योगिक विकास bank के का स्थान सबसे ऊंचा है। 2020-21 में वित्त वर्ष दो हज़ार वित्त वर्ष 21 में औद्योगिक क्षेत्र के जीबीए में समग्र अंशदान 25.8 परसेंट है और औद्योगिक क्षेत्र के अंशदान में 2011-12 से लगातार गिरावट होती जा रही है। जीबीए में विद्युत, गैस, जल आपूर्ति, अन्य उपयोगी सेवाओं का शेयर वित्त आप देखेंगे वर्ष बारह में 2.3 से बढ़कर वित्त वर्ष 21 में 2.7 यानी कि 2.7 हो गया, जबकि अन्य सभी औद्योगिक क्षेत्रों में गिरावट आई हुई है।
दिवाला और दिवालियापन संहिता भी सुना होगा 2016। दिवाला और दिवालियापन से संबंधित सभी कार्यों को इस संहिता के माध्यम से किया जाएगा और यह संहिता कंपनी के दिवालियापन और परिसमापन की स्थिति में एक चरणबद्ध और समयबद्ध और सामूहिक प्रक्रिया प्रदान करके कंपनी के मूल्य को सुरक्षित रखने का प्रयास करती है। और इस संहिता में दिवाला और शोधन अक्षमता से जुड़े सभी विषय तथा सभी पक्षों को ध्यान में रखा गया है। और यह संहिता किसी कंपनी को आश्वस्त से निकलने निकलने देने के लिए समय प्रदान करती है और निवेशकों को स्पष्ट विकास का विकल्प भी प्रदान करती है। दिवाला और दिवालिया, आप समझिए दिवालिया इसका निकल गया, यानी कि दिवाला दिवालियापन संहिता द्वितीय संशोधन अधिनियम ये कब आया? 2000 कब की बात है? 18 की, बताइए 2018 की तो है। इसके अंतर्गत आप देखेंगे तो अब घर खरीदने वालों को वित्तीय लेनदारों की लेनदारों के रूप में माना जाएगा और उन्हें लेनदारों की समिति में प्रतिनिधित्व का अधिकार होगा। दिवाला और दिवालियापन की प्रक्रिया की अवधि को 180 दिन से बढ़ाकर 270 दिनों तक कर दिया गया। लेनदारों की समिति के निर्णय के लिए वोटिंग समीक्षा वोटिंग सीमा को 75% से घटाकर इक्यावन प्रतिशत कर दिया गया। और इस समिति इस समिति ने कुछ प्रमुख निर्णयों के लिए वोटिंग सीमा के वोटिंग सीमा को 75% से घटाकर छियासठ परसेंट कर दिया। इसमें आप देखिए रिजुलेशन, पेशेवरों की नियुक्ति, रिजुलेशन की योजना को मंजूरी, इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन प्रक्रिया की समय सीमा बढ़ाना, नब्बे परसेंट प्रतिशत वोटिंग सीमा के द्वारा रिजुलेशन की प्रक्रिया के पूर्णता वापस लिया जा सकता है। इस अधिनियम के द्वारा एम एम एस एम ई के प्रवर्तक और गारंटी गारंटीकर्ता को बोली लगाने की अयोग्यता से मुक्त कर दिया गया। इस अधिनियम में यह प्रावधान किया गया कि यदि कोई कोई यदि कोई वित्तीय लेनदार या उसका अधिकृत प्रतिनिधि दिवाला प्रक्रिया का सामना कर रही कंपनी को से संबंधित पक्ष में है तो उसे कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स की बैठक के दौरान किसी प्रकार की भागीदारी या मतदान का अधिकार प्राप्त नहीं होगा। एक कंपनी दिवाला से संबंधित प्रक्रिया के संबंध में आवेदन प्रस्तुत कर सकती है, बशर्ते वह शेयरधारकों की स्वीकृति प्राप्त कर ले और कम से कम तीन चौथाई शेयरधारकों ने इस प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी हो। भारतीय दिवाला और संशोधन भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड कॉरपोरेट लोगों के लिए दिवालियापन समाधान प्रक्रिया संशोधन अधिनियम 2019, भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड नियम 2016 में हुई प्रमुख संशोधन निम्न। अगर इसमें आप देखें क्या है, निम्न है।
एक तो आप देखेंगे इसमें आपका संशोधन द्वारा ऋणदाताओं की समिति के गठन के पूर्व तथा पश्चात आवेदन को वापस लेने की प्रक्रिया को निश्चित किया गया है। और आगे देखेंगे आप लोग तो संकल्प योजना को मंजूरी देते समय अथवा कारपोरेट लेन देनदार के ऋण शोधन का फैसला करते समय ऋणदाताओं की समिति परिसमापन लागत लागत को पूरा करने में योगदान करने के लिए योजना को मंजूरी दे सकता है। और यह संशोधन कॉरपोरेट कर्जदारों की बिक्री की क्रिया को निर्धारित करता है। इसमें भी ये इसमें यह भी व्यवस्था की गई है कि जैसे ही एक बार कॉरपोरेट देनदार की बिक्री होती है तो वैसे ही ऋण शोधन की प्रक्रिया ऋण शोधन की प्रक्रिया शुरू होने के एक वर्ष के भीतर से पुनः बंद एक तरह से कर दी लिया जाएगा। संशोधन में ऋण शोधन की प्रक्रिया में प्रत्येक वर्ष के लिए एक मॉडल समय सीमा निर्धारित की गई। इसमें कंपनी कानून 2013 की धारा 230 के तहत हितधारकों द्वारा प्रस्तावित किसी समझौते को पूरा करने के लिए ऋण शोधन के आदेश से अधिकतम 90 दिनों का समय निर्दिष्ट करने की व्यवस्था की गई, जिसके जिससे ऋण शोधन की प्रक्रिया जल्द से जल्द खत्म होना सुनिश्चित हो सके। और शोधन संशोधन में संशोधन में एक हितधा एक हितधारकों की परामर्श समिति के गठन का भी प्रावधान किया गया, जिसमें सुरक्षित वित्तीय ऋणदाताओं, असुरक्षित वित्तीय ऋणदाताओं, कामगारों व कर्मचारियों, सरकार, अन्य परिचालन ऋणदाताओं और शेयरधारकों का प्रतिनिधित्व जो ऋण शोधन कराने वाले को बिक्री से संबंधित मामलों में सलाह दे। हालांकि इस समिति की सलाह को मानने के लिए ऋण शोधन कराने वाला बाध्य नहीं होगा। संशोधन संशोधन के लिए आवश्यक कि कोई हितधारक अपना दावा प्रस्तुत कर सकता है या ऋण शोधन शुरू होने की तारीख पर तारीख पर कॉरपोरेट दिवाला समाधान प्रक्रिया के दौरान प्रस्तुत करने अपने दावे में बदलाव कर सकता है। दावा प्रस्तुत करते करने के साथ एक सुरक्षित लेनदार ऋण शोधन कराने वालों को अपनी सुरक्षा त्यागने की निर्णय की जानकारी दे सकता है। संशोधनों ने एक व्यापक अनुपालन प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया है, जिसे अंतिम रिपोर्ट के साथ अधीनस्थ प्राधिकार को प्रस्तुत किया जाना है। भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड। भारतीय दिवाला व शोधन अक्षमता बोर्ड की स्थापना 1 अक्टूबर 2016 को दिवाला और दिवालियापन संहिता 2016 के तहत की गई। यह दिवाला से संबंधित दिवालियापन पेशेवरों, दिवालियापन पेशेवर एजेंसियों, सूचना और उपक्रम को विनियमित करता है। यह दिवाला और दिवालियापन की संहिता के अंतर्गत कॉरपोरेट दिवालियापन संकल्प, कॉरपोरेट परिमापन परिसमापन, व्यक्तिगत दिवालियापन संकल्प और व्यक्तिगत दिवालियापन से संबंधित लेन देन के नियमों की को बनाता है और लागू भी करता है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना पड़ेगा।
अब बात करते हैं हम लोग विदेशी व्यापार भुगतान संतुलन की बात कर लेते हैं। आप देखेंगे कि भारत के विदेशी व्यापार के अंतर्गत भारत से होने वाली वाले सभी निर्यात और विदेशों से भारत में आयातित सभी सामानों से है। विदेश व्यापार भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय की देखरेख में होता है। विश्व व्यापार संगठन के अक्टूबर 2020 के संशोधित अनुमान के अनुसार 2020 में वैश्विक व्यापार की मात्रा में 9.2 की परसेंट की गिरावट आई है। इसके बाद 2019 2021 में 7.2 परसेंट की वृद्धि हुई है। कोरोना महामारी के कारण देखिए विभिन्न क्षेत्रों में आपको नुकसान देखने को मिलेगा प्रभाव। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट की माने तो अक्टूबर 2020 के संस्करण में आईएमएफ ने 2020 में विश्व उत्पादन में 4.4 परसेंट की तेज गिरावट की उम्मीद की थी, लेकिन 2020 के विश्व व्यापार की मात्रा में अप्रैल 2020 में की गई भविष्यवाणी अर्थात क्रमशः तीन दशमलव जीरो परसेंट और ग्यारह दशमलव जीरो परसेंट की तुलना में दस दशमलव दस दस दशमलव चार परसेंट संकुचन संकुचन दर्ज की गई कमी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्या याद रखना है? सब कुछ याद रखना है, याद ही याद तो रख रखे हो। 2020-21 में भारत के विदेशी व्यापार में आंकड़े देखें तो अप्रैल दिसंबर 2020-21 के दौरान कुल निर्यात यूएस का यूएस डॉलर में अगर आप देखें तो 200.8 बिलियन हुआ। इसके पिछले वर्ष की इसी अवधि के दौरान आप देखेंगे माइनस टू पॉइंट फोर की तुलना में माइनस पंद्रह दशमलव सात परसेंट का संकुचन रहा है। और अप्रैल नवंबर 2020 में दवा फार्मू फार्मूलेशन एवं जैविक उत्पादों की निर्यात में भागीदारी 7.4 परसेंट है, जो पिछले वर्ष की इसी अवधि के दौरान हुए निर्यात दो परसेंट दो दशमलव एक परसेंट से अधिक है, जिसमें यह शीर्ष दस परसेंट निर्यात वस्तुओं के बीच दूसरी सबसे बड़ी निर्यात की वस्तु बनी गई है। अप्रैल नवंबर 2020 में संयुक्त राज्य अमेरिका भारत के लिए सबसे बड़े निर्यात बाजार के रूप में बना है, जबकि चीन अप्रैल नवंबर 2019 में तीसरे स्थान से दूसरे स्थान पर आ गया। अप्रैल नवंबर 2019 में 5.4 तथा अप्रैल 2020 में लगभग 7.8 निर्यात चीन को किया गया। अंतिम वर्ष की तुलना में शीर्ष के 10 निर्यात देशों में मलेशिया नया जुड़ा है, जबकि शीर्ष 10 देशों में नेपाल का कोई स्थान नहीं है। बांग्लादेश एक प्रमुख निर्यातक के रूप में उभरा है, क्योंकि इसकी 2011 से लेकर 2019 के दौरान प्रभावशाली मिश्रित वार्षिक वृद्धि दर 8.6 रही है, जो भारत की तुलना में आप देखेंगे 0.9 परसेंट और विश्व की तुलना में 0.4 परसेंट अधिक है। परिणाम स्वरूप बांग्लादेश की विश्व निर्यात में हिस्सेदारी 2011 में 0.1 से बढ़कर 2019 में 0.3 परसेंट हो गई। शीर्ष पाँच निर्यात वस्तुओं का निर्यात निर्यात 2015 के बाद से बांग्लादेश के कुल निर्यात का 90 परसेंट से अधिक रहा है। ये पांच वस्तुएं मुख्य रूप से वस्त्र परिधान, फुटवियर उद्योग से संबंधित हैं और ये अत्यधिक श्रम गहन और अर्धकुशल श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराते हैं। दूसरी ओर आप देखेंगे निर्यात के मामले में भारत का व्यापार अधिक व्यापक है।
क्योंकि शीर्ष पांच वस्तुएं संयुक्त रूप से कुल निर्यात में लगभग 40 परसेंट का योगदान करती हैं। व्यापार की दिशा की अगर बात करें तो विदेशी व्यापार की दिशा से असर निर्यात के गंतव्य स्थल और आयात के स्रोत से है। भारत की विदेशी व्यापार की दिशा में लगातार परिवर्तन परिलक्षित हो रहा है। देखिए, आयात का मतलब होता है कि हम लोग उस देश से खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब है कि हम अपने यहाँ से कुछ बेच रहे हैं। 2020-21 की अप्रैल नवंबर की अवधि में शीर्ष पांच देश, जिसमें आप देखेंगे सात भारत व्यापार अधिशेष भारत के पक्ष में यूएसए हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, यूके हो, नीदरलैंड। अप्रैल नवंबर अप्रैल दिसंबर 2020-21 के दौरान व्यापार घाटा सत्तावन दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर था और पिछले वर्ष की इस अवधि में व्यापार घाटा एक सौ पच्चीस दशमलव नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर था। भारत की वैश्विक फार्मेसी बनने की संभावना की बात करें तो भारतीय फार्मास्यूटिकल फार्मास्यूटिकल उद्योग दुनिया में तीसरे स्थान पर है। यह मात्रा के मामले में चीन और इटली के बाद आता है और मूल्य के मामले में चौदहवें सबसे बड़ा उद्योग है। भारत में विश्व फार्मा निर्यात में अपनी हिस्सेदारी को 10 वर्ष की अवधि के दौरान 2010 में 1.4 परसेंट से बढ़ाकर 2019 में 2.6 कर दिया और 2019 में विश्व फार्मा निर्यात में हिस्सेदारी के मामले में भारत ग्यारहवें स्थान पर था और जर्मनी, स्विट्जरलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका तीन टॉप थे। कोविड नाइन्टीन महामारी भारत की दुनिया की फार्मेसी के रूप में उभरने के लिए अवसर और चुनौतियां दोनों मुहैया करा है। अक्टूबर 2000 अक्टूबर 2000 अक्टूबर 2020 के अक्टूबर अप्रैल अक्टूबर 2020 के दौरान भारत का फार्मास्यूटिकल निर्यात कुल 11.1 बिलियन यूएस डॉलर है, जिसमें 18 परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई। 2019 में यह 9.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर था और अप्रैल अप्रैल नवंबर 2020 में भारत की कुल निर्यात में फार्मास्यूटिकल निर्यात की हिस्सेदारी 7.1 परसेंट थी, जो पिछले अवधि में 5.1 परसेंट थी। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और भारतीय फार्मास्यूटिकल उद्योग का वर्तमान मूल्य 14 बिलियन यूएस डॉलर है 2019-20 में। ये देखिए पुराने आंकड़े हैं, मुझे लगता है कि आप लोगों को जो नए आंकड़े रहते हैं जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं वही देखा करिएगा। पढ़ना है तो पढ़ते रहिए, मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ, मना भी नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। ये शीर्ष निर्यात गंतव्य होगा यूएसए और चाइना इसमें आयात में, ठीक है, इन्हें देख सकते हैं, क्या कर सकते हैं। देखिए भुगतान संतुलन, भुगतान संतुलन का तात्पर्य होता है किसी देश या अन्य देश के निवासियों के साथ एक वर्ष की अवधि में समस्त लेन देन होता है। भुगतान संतुलन खाते के दो भाग होते हैं, चालू खाता करेंट अकाउंट और पूंजी खाता कैपिटल अकाउंट। चालू के खाते के अंतर्गत वस्तुगत व्यापार आयात प्लस निर्यात के साथ साथ आदर्श मद मदों बीमा, परिवहन परिवहन पर्यटन, उपहार आदि की लेनदारियों व देनदारियों को सम्मिलित किया जाता है। पूंजी खाते में पूंजीगत लेन देन ऋणों की प्राप्तियां व अदायगियां, करेंसी लदान, स्वर्ण हस्तांतरण की प्रविष्टियां की जाती हैं। अर्थव्यवस्था की सुदृढ़ता की स्थिति जानने के लिए चालू खाते का संतुलन अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है। भारत का व्यापार संतुलन निरंतर प्रतिकूल बने रहने के कारण चालू खाते में घाटे की स्थिति निरंतर बनी हुई है। चालू खाते के घाटे से तात्पर्य भुगतान संतुलन के खा, चालू खाते में विदेशों से कुल प्राप्तियों पर विदेशों के लिए कुल देयताओं की अधिक से है और विदेशों से प्राप्तियां देयताओं की तुलना में अधिक रहने से चालू खाते में अधिक अधिक की स्थिति मानी जाती है। और चालू खाते में घाटा रहने पर उनकी भरपाई पूंजी खाते में अधिक प्राप्त कर की जाती है। पूंजी खाते की प्राप्तियों से में विदेशी निवेश की प्राप्तियां व विदेशी ऋणों की प्राप्तियां आदि पूंजीगत प्राप्तियां शामिल रहती हैं। भुगतान संतुलन में सुधार हेतु रिजर्व bank द्वारा 19 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को रुपये को चालू खाते में पूर्ण परिवर्तनीय घोषित कर दिया गया और पूंजी खाते में रुपये की पूर्ण परिवर्तनीयता से संबद्ध विभिन्न पहलुओं पर विचार हेतु आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर एस एस तारापोर की अध्यक्षता में एक समिति का गठन 20 मार्च 2006 को किया गया था। विदेश विदेशी निवेश अप्रैल अक्टूबर 2020 के दौरान शुद्ध प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर्वाह 27.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर दर्ज किया गया और 2019-20 की पहली सा, पहले सात महीनों की तुलना में 14.8% अधिक रहा। जहां तक सेक्टर सेक्टर वार प्रत्यक्ष निवेश का संबंध की बात करें तो अप्रैल से सितंबर 2019 में 4 बिलियन अमेरिकी डॉलर की तुलना में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर ने अप्रैल सितंबर 2020 में 17.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर के अधिकतम प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्विटी अंतर्वाह को आकर्षित किया है। 2020-21 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्विटी अंतर्वाह के मामले में सिंगापुर सर्वाधिक निवेश करने वाला देश बना है। दूसरा है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। विदेशी कर्ज की बात करें तो सितंबर 2020 के अंत में भारत का विदेशी कर्ज पाँच सौ छप्पन दशमलव दो बिलियन अमेरिकी डॉलर था। जून 2020 के अंत में दुनिया का कुल विदेशी ऋण नवासी ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर था। कुल विदेशी ऋण स्टॉक के 23.9% के साथ अमेरिका दुनिया का सबसे अधिक ऋणग्रस्त देश है। विदेशी मुद्रा भंडार की बात करें तो देश के कुल विदेशी मुद्रा भंडार के चार महत्वपूर्ण घटक हैं। भारतीय रिजर्व bank की विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियां, आरबीआई की स्वर्ण भंडार, सरकार की एसडीआर राशि और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में रिजर्व ट्रांसपोजिशन आरटीपी। विदेशी मुद्रा भंडार को केवल अमेरिकी डॉलर में अभिव्यक्त किया जाता है। 8 जनवरी 2021 तक संचित विदेश रिजर्व पाँच सौ छियासी दशमलव एक बिलियन अमेरिकी डॉलर था। तो ये भी याद रखिएगा। व्यापारिक संगठन हो गए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के इस बारे में और पहले भी बताया है कि देखिए इस तरह की जो संगठन है उन्हें जरूर याद रखिएगा। उनसे आपका स्टेट PCS सिविल सर्विस में हर साल क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन आते रहते हैं।
तो 27 दिसंबर 1945 को वेटन वेटन बोर्ड सम्मेलन के निर्णय के आधार पर किया गया था इसकी स्थापना, और इसका कार्य 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से शुरू हुआ था। तो आप देखेंगे इसके सदस्य देशों की संख्या एक सौ नवासी है, एक सौ नवासी बार नोरू है। आईएमएफ का कार्य है सदस्य राष्ट्रों के मध्य वित्तीय और आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देना और विश्व व्यापार का संतुलन संतुलित विस्तार करना। आईबीआरआरडी यानी अर्थात पुनर्निर्माण विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय bank की स्थापना 1945 में हुई थी। इसके सदस्य देशों की संख्या एक सौ नवासी है। आईआरबीडी आईबीआरडी को ही अन्य संस्थाओं के साथ मिलकर विश्व bank यानी कि वर्ल्ड bank के नाम से आप लोग जानते हैं। इन संस्थाओं में अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, बहुपक्षीय विनियोग गारंटी अभिकरण है। इसका उद्देश्य विश्व युद्ध से जर्जर हुई अर्थव्यवस्था का प्रारंभिक पुनर्निर्माण और अल्प विकसित देशों के विकास में योगदान देना है। गेट के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, यानी कि शुल्क और व्यापार पर सामान्य सामान्य समझौता 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ, 1 जनवरी 1948 से लागू हुआ था। 12 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को गेट का अस्तित्व समाप्त कर दिया और 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसका नाम डब्ल्यूटीओ अर्थात विश्व व्यापार संगठन ले लिया। और डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय जेनेवा में, इसके सदस्य देशों की संख्या एक सौ चौंसठ और 29 जुलाई 2016 को अफगानिस्तान डब्ल्यूटीओ का एक सौ चौंसठवां देश बना था। मंत्रिस्तरीय सम्मेलन डब्ल्यूटीओ की सर्वोच्च संस्था है और सभी सदस्य देशों के मंत्री इसके सदस्य होते हैं। इसके इस संस्था की प्रत्येक दो वर्ष में कम से कम एक बैठक अवश्य होती है। आयात आयात निर्यात की वित्त व्यवस्था हेतु भारत में शिखर संस्था निर्यात आयात bank है और इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ बयासी को की गई थी। ये भी आप लोग याद रखिएगा। इससे भी आप देखेंगे कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते रहते हैं। ये आपका आप देखेंगे कि अर्थशास्त्र से जो भी परीक्षा उपयोगी तथ्य होते हैं, जैसे सबसे पहले आप देखिए अर्थशास्त्र की परिभाषा पूछ रहा है। और याद रखिए विभिन्न जो आपके अर्थशास्त्री रहे हैं उन्होंने अपने अपने तरीके से परिभाषाएं दी हुई हैं। तो आप लोग जब आंसर राइटिंग करें तो इनका नाम लिख सकते हैं और इनकी परिभाषा लिख सकते हैं। जैसे एक एक अर्थशास्त्री हुए रॉबिन्स, इन्होंने कहा है कि अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो लक्ष्यों एवं वैकल्पिक उपायों वाले सीमित सा, साधनों के परस्पर संबंधों के रूप में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। फिर आप देखेंगे मार्क्स ने क्या कहा, इसने कहा है कि अर्थशास्त्र का उद्देश्य मानव समाज की प्रगति प्रगति के नियम की खोज करता है। फिर आप देखेंगे एक हुए बेनहम, इन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र उन तथ्यों का अध्ययन है जो रोजगार और जीवन स्तर को प्रभावित करते हैं। और प्रोफेसर फ्रेडमैन हुए, इन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान होता है और कभी आदर्श विज्ञान। ये कुछ महत्वपूर्ण आपके सिद्धांत हैं, जैसे एंगल का सिद्धांत।
इस सिद्धांत के अनुसार एक परिवार की आय बढ़ने पर उसका खाने पीने की वस्तुओं पर खर्च का प्रतिशत कम हो जाता है। अब आप कितना भी खाइए, अगर आप सोचिए कि जब आपकी दस हज़ार इनकम है, आप सौ रुपये का खा जाते हैं, अगर आपकी एक लाख तनख्वाह हो जाएगी तो क्या आप लोग दस हज़ार का खा जाएंगे? ऐसा तो नहीं रहेगा। फिर ग्रेसम का नियम रहा, यदि किसी देश में घटिया और बढ़िया दो प्रकार की मुद्राएं एक साथ चल रही हों तो घटिया मुद्राएं बढ़िया मुद्राओं को चलन से बाहर कर देंगी। फिर उत्पत्ति ह्रास का नियम, यदि किसी वस्तु के उत्पादन में किसी एक परिवर्तनशील साधन की मात्रा में वृद्धि हो जाए तथा अन्य साधनों को स्थिर रखा जाए तो एक निश्चित बिंदु के पश्चात परिवर्तित साधन की अतिरिक्त मात्राओं से प्राप्त सीमांत उत्पादन घटता चला जाता है और इस प्रवृत्ति को अर्थशास्त्र में उत्पत्ति ह्रास नियम का ह्रास प्रतिफल का सिद्धांत कहते हैं। ठीक है, उसके बाद अब देखेंगे कुछ और पॉइंट आप लोगों को देखने को मिलेंगे। परिवर्तित साधनों साधन साधन की मात्रा में वृद्धि करने का सीमांत उत्पादन में अनुपातिक दृष्टि से तीन प्रकार की प्रवृत्तियां देखने को मिलती हैं। सीमांत उत्पादन घट जाने या समान रहे या बढ़ जाए। आधुनिक अर्थशास्त्री इन तीनों अवस्थाओं को सम्मिलित रूप से परिवर्तनशील अनुपातों के सिद्धांत कहते हैं। उत्पत्ति ह्रास नियम पर आधारित अन्य नियम माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत, रिकार्डो का लगान सिद्धांत, सीमांत उत्पादकता सिद्धांत। कृषि क्षेत्र में उत्पत्ति ह्रास का नियम शीघ्रता से लागू होता है क्योंकि कृषि क्षेत्र में श्रम विभाजन का अभाव है। ये कुछ प्रमुख कथन है, इन्हें भी याद रखिएगा। आपका पूछ लेगा परीक्षा में, आपका से कहेगा अर्थशास्त्र चुनाव का विज्ञान है, ये किसने कहा था? तो ये कहा था रॉबिन्स ने। अर्थशास्त्र वास्तविक वास्तविक विज्ञान है, रॉबिन्स ने कहा था। अर्थशास्त्र आदर्श विज्ञान है, ये मार्शल ने कहा था। अर्थशास्त्र का विश्लेषण करना निंदा करना है, निंदा करना नहीं, ये रॉबिन्स ने कहा था। आवश्यकता विहीनता का लक्ष्य सुख प्रदान करता है, ये जे के मेहता ने कहा था। कीन्स का रोजगार सिद्धांत, इन्होंने 1936 में प्रकाशित अपनी पुस्तक general theory of employment interest and money की प्रस्तावना में से के बाजार नियम पर घातक प्रहार किया और प्रतिष्ठित विचारधारा को अस्वीकृति अस्वीकृत करते हुए रोजगार का एक क्रमबद्ध तथा व्यवस्थित सिद्धांत प्रस्तुत किया। कीन्स की बात माने तो अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था में रोजगार का स्तर कुल उत्पादन की मात्रा पर निर्भर करता है और कुल उत्पादन मात्रा प्रभावपूर्ण मांग की मात्रा पर निर्भर करती है और अर्थात रोजगार की मात्रा प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर करती है। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में प्रभावपूर्ण मांग या समय मांग में कमी से बेरोजगारी उत्पन्न होती है। से का बाजार नियम बात करें तो पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है। यह नियम वस्तु विनिमय और मुद्रा विनिमय दोनों में लागू होती है। इसके अनुसार अर्थव्यवस्था में सामान्यतः अति उत्पादन के फलस्वरूप सामान्य बेरोजगारी संभव नहीं है।
कीन्स के अगर रोजगार का तार्किक प्रारंभिक बिंदु समर्थ मांग का सिद्धांत है। इस के अनुसार समर्थ के निर्धारित तत्व दो हैं, एक तो समग्र मांग फलन एडीएफ और एक समग्र पूर्ति फलन एएसएफ। किसी अर्थव्यवस्था में एएसएफ उद्यमियों की कुल लागतों तथा एडीएफ उनकी कुल प्राप्तियों का प्रतिनिधित्व करती है। अर्थव्यवस्था में वह मांग समर्थ मांग होती है जहां अर्थव्यवस्था में रोजगार स्तर एन, उत्पादन उत्पादन स्तर ओ और आय स्तर बाई तीनों बराबर हों। कीन्स की बात माने तो कीन्स के अनुसार अवसाद से किसी अर्थव्यवस्था को बाहर में निकालने के लिए यह आवश्यक है कि सरकार राजकोषीय नीति का सहारा ले और सार्वजनिक व्यय में वृद्धि लाए। रोजगार बढ़ाने के लिए कीन्स ने लचीली मजदूरी नीति मजदूरी नीति के बदले लचीली मुद्रा नीति का समर्थन किया था। एक नकदी लेन देन सिद्धांत होता है और इसका प्रतिपादन फिशर ने किया था। इस सिद्धांत के अनुसार मुद्रा का परिणाम ही कीमत स्तर स्तर अथवा मुद्रा के मूल्य का मुख्य निर्धारक है। फिशर के अनुसार यदि अन्य चीजें स्थिर है रहे तो ज्यों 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 मुद्रा संचलन की मात्रा बढ़ती है त्यों त्यों कीमत स्तर पर भी प्रत्यक्ष अनुपात में बढ़ता है और मुद्रा का मूल्य भी घटता जाता है और और विलोम सा भी। और यदि मुद्रा की मात्रा दोगुनी कर दी जाए तो कीमत स्तर भी दुगनी हो जाएगा और मुद्रा का मूल्य आधा हो जाएगा। और ठीक इसके विपरीत यदि मुद्रा की मात्रा घटकर आधी हो जाए तो कीमत स्तर गिरकर आधा रह जाएगा और मुद्रा का मूल्य दुगना हो जाएगा। उत्पादन फलन उत्पादन फलन उत्पादन के साधनों तथा उत्पाद की मात्रा में संबंध को उत्पादन फलन कहते हैं, या साधनों तथा उत्पाद के बीच तकनीकी संबंध को प्रकट करता है उत्पादन फलन। जब आप देखें कुल उत्पादन अधिकतम होता है तो सीमांत उत्पाद शून्य होता है और सीमांत उत्पाद शून्य और ऋणात्मक हो सकता है, लेकिन औसत उत्पाद ना तो कभी शून्य हो सकता है और ना ही ऋणात्मक। एक कुल औसत और सीमांत उत्पाद उत्पादनों में परिवर्तन की अवस्थाएं हैं, जैसे उत्पाद हो गया पहली अवस्था, दूसरी अवस्था, तीसरी। कुल उत्पाद बढ़ता है, दूसरी अवस्था में बढ़ता है, अधिकतम हो जाता है और फिर तीसरी में गिरता है। औसत उत्पाद ये बढ़ता है पहली अवस्था में और अंत में अधिकतम हो जाता है, दूसरी अवस्था में गिरता है, गिरता है तीसरी में भी। सीमांत उत्पाद ये पहले बढ़ता है फिर गिरना गिरना प्रारंभ कर देता है और दूसरी अवस्था में देखेंगे गिरता है वह शून्य हो जाता है और आप देखेंगे तीसरी में गिरता है और ऋणात्मक हो जाता है। औसत तथा सीमांत उत्पाद वक्र एक दूसरे को उस बिंदु पर काटते हैं जहां की जहां पर औसत उत्पाद अधिकतम होता है, लेकिन इस बिंदु पर सीमांत उत्पाद वक्र नीचे की ओर गिरता हुआ होता है। एक आपने सुना होगा कॉब डगलस का उत्पादन फलन। इस उत्पादन फलन को कॉब और डगलस नामक दो अर्थशास्त्रियों ने प्रतिपादित किया था।
और इसलिए यह फलन उनके नाम से ही जाना जाता है। यह फलन रेखीय समरूप उत्पादन फलन का एक रूप है। इसकी महत्वपूर्ण विशेषताएं निम्न है। इस उत्पादन फलन के अनुसार वस्तु का उत्पादन करने के लिए दोनों साधनों श्रम व पूंजी का प्रयोग होना चाहिए। यदि इनमें से किसी एक साधन का प्रयोग नहीं होता है तो वस्तु का उत्पादन शून्य होगा। और इस फलन के अनुसार यदि एक साधन स्थिर रहने पर दूसरे साधन की मात्रा बढ़ाई जाती है तो परिवर्तनशील साधन की सीमांत उत्पादकता घटती है। और इस फलन के अनुसार पैमाने के प्रतिफल स्थिर हो प्राप्त होते हैं, अर्थात श्रम तथा पूंजी को किसी अनुपात में बढ़ाने से वस्तु का उत्पादन भी उसी अनुपात में बढ़ता है। और इस फलन के अनुसार तकनीकी प्रतिस्थापन की लोच लोच इकाई के बराबर होती है। ठीक है, ये अर्थशास्त्र की प्रमुख पुस्तकें हैं, अर्थशास्त्र से जुड़ी हुई। इनके लेखक हो गए, ये पुस्तक हो गई, ये लेखक हो गए, इनसे याद रखिए, इनसे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। Wealth of Nations Adam Smith ने दी थी, इनकी बुक थी। Found foundation of economics analysis Samuelson ने, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स मार्शल ने, nature and significance of economics science Robbins ने, Das Kapital Karl Marx, the theory of employment internet interest and money J M Keynes ने, general theory of employment M M rest and money एक कीन्स ने, how to pay for war एक कीन्स ने। ठीक है, ये पुस्तकों को जरूर याद रखिएगा, economy में काफ़ी क्वेश्चंस आती हैं। मांग प्रभाव प्रभावपूर्ण इच्छा ही मांग है। यदि अन्य बातें सामान रहें तो मूल्य बढ़ने से मांग की मांग घटती है और मूल्य घटने से मांग बढ़ती है। गिफिन वस्तुओं में मांग का नियम लागू नहीं होता। मांग की लोच मांग में अनुपातिक परिवर्तन और अपॉन मूल्य में अनुपातिक परिवर्तन। गिफिन वस्तुएं क्या होती हैं? गिफिन वस्तुएं निम्न कोटि की वस्तुएं होती हैं और मूल्य में वृद्धि होने पर गिफिन वस्तुओं की मांग बढ़ जाती है और मूल्य में कमी होने पर इनकी मांग कम हो जाती है। इस विरोधाभास को गिफिन विरोधाभास की संज्ञा भी दी गई है। गिफिन विरोधाभास। आवश्यक वस्तुओं की मांग बेलोचदार, आरामदायक वस्तुओं की मांग लोचदार तथा विलासिता संबंधी वस्तुओं की मांग अत्यधिक लोचदार होती है। जब किसी वस्तु में स्थानापन्न उपलब्ध होते हैं तो उनकी मांग लोचदार होती है। वस्तुओं के वैकल्पिक प्रयोग संभव होने पर मांग लोचदार होती है। पूरक वस्तुओं की मांग बेलोचदार होती है। यदि समाज में धन का असमान वितरण है तो मांग की लोच बेलोच होती है, जबकि धन का समान वितरण होने की पर मांग की लोच अत्यधिक लोचदार होती है। मार्शल के अनुसार मांग की लोच को समय समय तत्व भी प्रभावित करता है। कीमत की मांग पर होने वाली प्रतिक्रिया की अवधि जितनी कम होगी, मांग की लोच उतनी विलोच होगी, और इसके विपरीत समय की अवधि जितनी अधिक होगी, मांग की लोच अब देखें उतनी ही लोचदार होगी। जिन वस्तुओं वस्तुओं पर व्यय किया जाने वाला प्रतिशत बहुत अधिक होता है उनकी मांग लोचदार होती है। जिन पर आय का बहुत थोड़ा भाग व्यय किया जाता है उनकी मांग बेलोचदार होती है। मुद्रा के मूल्य में परिवर्तन, मुद्रा के मूल्य में परिवर्तन, इसमें देखें तो मुद्रा के मुद्रा मूल्य में होने वाले परिवर्तनों के मुख्य चार रूप होते हैं। एक तो आप देखेंगे मुद्रा स्फीति, एक अवस्फीति अथवा मुद्रा संकुचन, और तीसरी है मुद्रा संस्फीति, और चौथी मुद्रा अपस्फीति। अगर मुद्रा स्फीति की बात करें तो मुद्रा स्फीति वह स्थिति है जिसमें आप देखें कीमत कीमत स्तर में वृद्धि होती है तथा मुद्रा का मूल्य गिरता है। यानी मुद्रा स्फीति वह अवस्था है जब वस्तुओं की उपलब्ध मात्रा की तुलना में मुद्रा तथा साख की मात्रा में अधिक वृद्धि होती है और परिणाम स्वरूप मूल्य स्तर में निरंतर व महत्वपूर्ण वृद्धि होती है, जिससे वस्तुएं महंगी हो जाती हैं। इसमें लेनदार देनदार को हानि होती है और लेनदार को क्या होती है, यानी ऋणी को लाभ होता है। भारत में मुद्रास्फीति थोक मूल्य सूचकांक के, के द्वारा मानी जाती है। मुद्रा आपूर्ति की वृद्धि पर नियंत्रण कर ऐसे स्फीति को स्थायी रूप से नियंत्रित किया जा सकता है। सीधी सी बात देखिए, मुद्रास्फीति का मतलब ये समझिए, मान लीजिए कोई एक किलो आप लोग क्या काहे का उदाहरण ले लें, चलिए आप लोग मक्खन खाते होंगे, घी वही कहते हैं जिसे आप लोग, आप कहिए कि दो सौ रुपया किलो मिलता, आप लोग दो सौ रुपये खर्च करके एक किलो घी या मक्खन खरीद सकते थे। अगर वही घी या मक्खन आपको पाँच सौ रुपये किलो मिलने लगे तो आप लोग ऐसे में क्या कहेंगे, क्या उसकी मात्रा बढ़ी उस मक्खन घी की, उसका वजन बढ़ा? नहीं। लेकिन आप देखिए कि उसी के लिए जिसे आप लोग खरीदने के लिए, किलो खरीदने के लिए दो सौ रुपये खर्च कर रहे थे, अब पाँच सौ करने पड़ रहे हैं। यानी कि जो आपकी मुद्रा है, जो पैसा है, उसकी कीमत गिर रही है। ठीक है, इसे ही मुद्रास्फीति कहते हैं। कीन्स के अनुसार वास्तविक मुद्रास्फीति पूर्ण रोजगार बिंदु के बाद उत्पन्न ही होती है और पूर्ण रोजगार बिंदु से उत, पूर्ण उत्पन्न होने वाली स्फीति आंशिक स्फीति कहलाती, जो प्रेरणा प्रेरणात्मक होती है। और मुद्रास्फीति से अभिप्राय बढ़ती हुई कीमतों के क्रय से है, ना कि बढ़ती हुई कीमतों की स्थिति से। अत्यधिक मुद्रा निर्गमन से उत्पन्न स्थिति को चलन स्फीति कहते हैं। उदार ऋण नीति के फलस्वरूप व्यापारिक बैंकों द्वारा अत्यधिक साख निर्गमन के कारण उत्पन्न स्फीति स्फीति को साख स्फीति कहा जाता है। वस्तुओं एवं सेवाओं की तेजी से बढ़ती मांग के फलस्वरूप तेजी से बढ़ती मुद्रा की सक्रियता के कारण बढ़ने वाली कीमतें मांग प्रेरित स्थिति उत्पन्न होती है और वस्तुओं की उत्पादन लागत बढ़ जाने के कारण जब वस्तुओं की कीमतों को बढ़ाया जाता है तब इसे लागत प्रेरित स्थिति कहा जाता है।
और बजट के घाटे को पूरा करने के लिए हीनार्थ प्रबंधन के अंतर्गत नए नोटों को छापा जाना मुद्रा की पूर्ति का विस्तार करता है, जिससे आप देखें कीमतों में वृद्धि होती है। इसे हीनार्थ प्रेरित स्फीति या बजटीय स्फीति कहा जाता है। अवमूल्यन के फलस्वरूप निर्यात बढ़ने तथा देश में आंतरिक पूर्ति घटने घट जाने से वस्तुओं की कीमतें बढ़ने लगती हैं, जिससे अवमूल्यन जनित स्फीति होती है। खुली मुद्रा स्फीति में समाज की बढ़ती हुई आय के उपभोग पर कोई नियंत्रण नहीं लगाया जाता है, जबकि दबी हुई मुद्रास्फीति में उपभोग की मात्रा पर नियंत्रण लगा दिया जाता है। तो मुद्रास्फीति, अगर मुद्रास्फीति के लाभ की बात करें, प्रभाव की सबसे पहले, तो उत्पादक वर्ग, कृषक, उद्योगपति, व्यापारी को लाभ होता है इससे, ऋणी को लाभ होता है, ऋणदाता को हानि होती है। समझ रहे हैं? निश्चित आय वाले वर्ग को हानि होती है और जबकि परिवर्तित आय वाले को वर्ग को लाभ होती है। समाज में आर्थिक विषमताएं बढ़ जाती हैं, धनी वर्ग और धनी और निर्धन वर्ग और निर्धन होता चला जाता है। हमारे देश में आप देख भी रहे हैं, व्यापारिक संतुलन विपक्ष में हो जाता है और क्योंकि आयात में वृद्धि और निर्यात में कमी हो जाती है। मुद्रा प्रसार के लिए उत्तरदायी सरकार की नीतियां हीनार्थ प्रबंधन, अतिरिक्त मुद्रा निर्गमन, उदार ऋण और साख नीति, युद्ध जनित अनुपातक व्यय, प्रतिगामी कराधान नीति, प्रशुल्क और एवं व्यापार नीति, कठोर उद्योग नीति। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के उपाय कौन से हो सकते हैं? एक तो राजकोषीय उपाय, संतुलित बजट बनाना, सार्वजनिक व्यय विशेषकर अनुपातक अनुत्पादक व्यय पर नियंत्रण रखना, प्रगतिशील करारोपण, सार्वजनिक ऋण में वृद्धि करना, बचत को प्रोत्साहित करना, उत्पादन में वृद्धि करना। मौद्रिक उपाय क्या हो सकते हैं? मुद्रा निर्गमन के नियमों को कठोर बनाना, मुद्रा की मात्रा को संकुचित करना, कठोर साख नीति अपनाना। मुद्रा संकोचन यानी कि मुद्रा अवस्फीति, तो यह है मुद्रास्फीति की विपरीत अवस्था होती है। इसमें मुद्रा का मूल्य तो बढ़ता है और वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य घटता है। प्रोफेसर पेगू के अनुसार मुद्रा संकोचन के दो प्रमुख लक्षण होते हैं। उत्पादन में वृद्धि मुद्रा की मात्रा से अधिक होती है और मूल्यों में गिरावट आती है। मुद्रा संकुचन निम्न परिस्थितियों में दृष्टिगोचर होता है। मौद्रिक आय यथावत यथावत अथवा गिरती रही रहे पर वस्तुओं का उत्पादन बढ़े। मौद्रिक आय तथा उत्पादन दोनों घटे परंतु मौद्रिक आय में कमी अधिक हो। मौद्रिक आय और उत्पादन दोनों बढ़े परंतु उत्पादन में वृद्धि अपेक्षाकृत अधिक हो। उत्पादन यथावत रहे परंतु मौद्रिक आय घटे जब वस्तुओं की पूर्ति मांग से अधिक रहे। फिर आप देखेंगे मुद्रा संकोचन को रोकने के उपाय, तो मौद्रिक उपाय मुद्रा का अधिक निर्गमन, साख मुद्रा का विस्तार। राजकोषीय उपाय सार्वजनिक व्यय में वृद्धि, करारोपण में कमी, ऋणों का भुगतान, आर्थिक सहायता और अनुदान में वृद्धि।
अन्य उपाय इसमें निर्यात में वृद्धि, आयात में कमी, पूर्ति पर नियंत्रण। मुद्रा अवस्फीति अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाओं को समाप्त करके बेरोजगारी बढ़ाती है और जिससे संपूर्ण अर्थव्यवस्था निष्क्रिय और निर्जीव होकर मंदी के मंदी के दौर में फंस जाती है। मुद्रा संस रिफ्लेक्शन भी आप लोगों ने सुना होगा। मुद्रा संस्फीति वह प्रक्रिया है जिसके जिसमें जानबूझकर मुद्रा और साख की मात्रा में वृद्धि करके वस्तु मूल्यों में वृद्धि का प्रयास किया जाता है और संस्फीति प्रया अर्थव्यवस्था में व्याप्त मंदी से छुटकारा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। मुद्रास्फीति और संस्फीति की प्रकृति लगभग एक सी होती है। दोनों में ही मुद्रा की मात्रा बढ़ती है और कीमतों में वृद्धि होती है, परंतु दोनों में कुछ महत्वपूर्ण अंतर भी होते हैं। संस्फीति जानबूझकर नियंत्रणात्मक रूप से बिगड़ी हुई स्थिति को सुधारने के लिए अपनाई जाती है, जबकि मुद्रास्फीति प्राय प्राय अनियंत्रित और परिस्थिति जनन होती है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। मुद्रा अपस्फीति, मुद्रा अपस्फीति के अंतर्गत वे सब क्रियाएं, नीतियां, उपाय आते हैं जो मुद्रा स्फीति के वेग को रोकने के लिए किए जाते हैं। मुद्रा अपस्फीति व मुद्रा संकुचन में तुलना, तो मुद्रा संकुचन या विस्फीति देश में मंदी की स्थिति उत्पन्न करती है, जबकि मुद्रा अपस्फीति एक कीमत स्तर को सामान्य अवस्था में लाने के लिए की जाती है। मुद्रा अपस्फीति नियोजित रूप से में एक निर्धारित नीति के अनुसार की जाती है, जबकि मुद्रा संकुचन स्वयं उत्पन्न होता है। और मुद्रा अपस्फीति देश को आर्थिक स्थिति में सुधारने के लिए होती है, जबकि मुद्रा संकुचन में से देश को हानि होती है। मुद्रा संकुचन एवं मुद्रा अपस्फीति दोनों ही गिरती हुई कीमतों का सूचक है और दोनों ही प्रकृति लगभग एक सी जैसी होती है। गतिहीन स्फीति या स, ये आप देखेंगे स्टैगफ्लेशन और स्लोफ्लेशन, ये आप देखें यह उस स्थिति का द्योतक है जब अर्थव्यवस्था में दो अर्थव्यवस्था में तो एक ओर कीमतें बढ़ती हैं और दूसरी ओर आर्थिक विकास अवरुद्ध होकर अर्थव्यवस्था में निष्क्रियता और जड़ता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अर्थात इसमें आर्थिक निष्क्रियता अथवा विकास में स्थिरता तथा स्फीति एक साथ मौजूद रहती है। और निस्पंद स्थिति में मुद्रास्फीति, महंगाई, बेरोजगारी, उत्पादन में जड़ता साथ साथ विद्यमान रहती है। और सैमुअल्सन के शब्दों में माने तो निस्पंद स्फीति एक नई बीमारी है जिसमें वस्तुओं के मूल्यों और मजदूरी की दरों में वृद्धि होती है, किंतु साथ ही साथ बेरोजगारी में भी वृद्धि होती है और उत्पादित क्रिया किया हुआ माल बिकना कठिन हो जाता है।
निस्पंदन स्फीति उत्पन्न होने के कारण मुद्रा की मात्रा में तेजी से वृद्धि, मजदूरी दरों में तीव्र वृद्धि, प्राकृतिक प्रकोप, विदेशी व्यापार में घाटा, उत्पादन लागत में वृद्धि, लंबे समय तक मुद्रास्फीति की स्थिति का बने रहना। लॉरेंज वक्र भी आप लोगों ने सुना होगा। आय के वितरण में व्याप्त विषमताओं को प्रदर्शित करने वाला वक्र को आप लोग लॉरेंज वक्र कहते हैं। लॉरेंज वस्त लॉरेंज वक्र वस्तुतः आर्थिक विषमता की माप करता है, ये भी आप लोग याद रखिए। गिनी गुणांक आय या संपत्ति के वितरण में व्याप्त असमानताओं की सांख्यिकी माप गिनी गुणांक कहलाती है। गिनी गुणांक का मान जितना अधिक होगा समाज में विषमता भी उतनी अधिक होगी। एक आप लोगों ने सुना होगा कुजनेट्स वक्र। ये साइमन कुजनेट्स के अनुसार प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि के साथ प्रारंभ में आय की विषमता बढ़ती है और बाद में आय की वृद्धि के साथ आय वितरण की विषमता कम होने लगती है। यदि हम इन दोनों के संबंध को वक्र द्वारा प्रदर्शित करें तो यह उल्टे यू आकार की प्राप्त होती है और इस वक्र को ही हम लोग कुजनेट्स वक्र कहते हैं। फिर आप लोगों ने सुना होगा फिलिप्स वक्र। और किसी भी अर्थव्यवस्था में फिलिप्स द्वारा बेरोजगारी की दर और मुद्रास्फीति के व्युत्क्रम संबंधों को आप लोग दर्शाता है। और यदि किसी भी देश में बेरोजगारी की दर कम है तो मजदूरी दर अधिक होगी और एवं यदि बेरोजगारी की दर अधिक है तो मजदूरी कम हो गई। और अतः फिलिप्स वक्र बेरोजगारी तथा मुद्रा मजदूरी के बीच वस्तुतः विनिमय को व्याप्त है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक लाफर वक्र कभी आप लोगों ने सुना होगा, सुना है या नहीं सुना? तो यदि करारोपण की दरों को कम कर दिया जाए तो सरकार को प्राप्त होने वाले राजस्व में वृद्धि होगी, लेकिन यह वृद्धि एक सीमा से अधिक कमी कर दिए जाने पर करागत राजस्व में कमी आएगी। इस सिद्धांत हो गए, प्रतिपादक हो गए, इनसे जरूर याद रखिएगा, इन्हें रट लीजिएगा क्योंकि इनसे क्वेश्चंस जरूर पूछे जाएंगे। विकास का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी ने, गरीबी का दुष्चक्र दृष्टिकोण, प्रच्छन्न बेरोजगारी सिद्धांत, संतुलित विकास का सिद्धांत, ये Ragnar Nurkse, planning and be the poor, P S Minhas, an inquiry into the poverty of nations, Gunnar Myrdal, प्रबल धक्का सिद्धांत, रोजस्टीन रोडो, असंतुलित विकास सिद्धांत, Hirschman, stages of economic growth, Rostow, social welfare and collective choice, A K Sen, भुगतान सामर्थ्य दृष्टिकोण, एडम स्मिथ, इष्टतम करारोपण का सिद्धांत, आर्थर लेफर, व्यय कर ए केल्डार, टोबिन कर, जेम्स टोबिन, मूल वर्धित कर वीएटी, ये प्रथम प्रतिपादिक एफ वन सेमेंस थे। मूल वर्धित कर मारिस मारिस फारे और कार्ल शूप विकसित किया था इन्होंने। न्यूनतम त्याग का सिद्धांत जे एस मिल।
Zero base budgeting Peter Pyhrr, अधिकतम सामाजिक कल्याण का सिद्धांत डाल्टन पेगो, कर देय की क्षमता क्लार्क, कार्यात्मक वित्त का सिद्धांत एपी लर्नर, क्षतिपूरक राजकोषीय सिद्धांत जॉन मेनार्ड कीन्स। ये कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं जो आपकी Economy से ही जुड़ी हुई हैं, अर्थव्यवस्था से। समष्टि या वृष्टि अर्थशास्त्र, आप लोग अगर NCERT पढ़ेंगे तो इनके बारे में विस्तार से आप लोग पढ़ेंगे। माइक्रो, माइक्रो और मिक्रो अर्थशास्त्री व्यवस्था, अर्थव्यवस्था को दो तरीके से देखते हैं, एक तो समष्टि अर्थशास्त्र और दूसरी है वृष्टि अर्थशास्त्र। समष्टि अर्थशास्त्र यूनानी भाषा में मैक्रो का अर्थ बेहद होता है और अर्थव्यवस्था की गतिविधियों को एक समग्र रूप में देखता है, जैसे मुद्रा स्फीति, रोजगार की दर, आर्थिक विकास, व्यापार संतुलन। और वृष्टि अर्थशास्त्र यानी कि यूनानी भाषा वृष्टि का अर्थ होता है छोटा। वृष्टि को आप लोग छोटा अपने परिवार के एक हिसाब से देख लीजिए और उसे एक देश के इकाइयों की गतिविधियों का अध्ययन, जैसे व्यक्ति, परिवार, कंपनियां, एक विशेष उद्योग जो मिलकर एक अर्थव्यवस्था का निर्माण करते हैं। 1933 में अर्थशास्त्र में मैक्रो और माइक्रो शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रगनार, रगनार फ्रिश ने किया था। ठीक है, फिशर प्रभाव भी आप लोगों ने सुना होगा। इरविंग फिशर द्वारा विकसित यह अवधारणा मुद्रास्फीति तथा ब्याज दर के बीच संबंध को दर्शाता है। किसी ऋण पर सांकेतिक ब्याज दर वास्तविक ब्याज दर तथा ऋण की अवधि के लिए अनुमानित मुद्रास्फीति की दर की कुल योग होती है। इसमें आर बराबर R small R plus F, जहाँ आर सांकेतिक ब्याज दर हो गई, आर स्मॉल आर आपका वास्तविक ब्याज दर हो गई, एफ वार्षिक मुद्रास्फीति दर हो गई। यह अवधारणा मुद्रास्फीति और सांकेतिक ब्याज दर के बीच एक, एक प्रत्यक्ष संबंध को व्यक्त करता है। इस प्रभाव को bank की जमाओं पर देखा जा सकता है और जमाओं पर bank जो ब्याज देता है उसे सांकेतिक ब्याज दर कह, कहा जाता है, लेकिन जमाकर्ता को इस ब्याज की वास्तविक प्राप्ति नहीं होती है, उसे वास्तविक ब्याज दर की प्राप्ति होती है। जैसे अगर सांकेतिक ब्याज दर आठ परसेंट है तो उस समय मुद्रास्फीति दर पाँच परसेंट होगी, जो वास्त तो वास्तविक ब्याज दर मात्र तीन परसेंट होगी। तो इस तरह से आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, फिर आगे चलते हैं हम लोग। टॉबिन कर, यह नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री जेम्स टॉबिन द्वारा प्रस्तावित किया गया था। यह प्रस्तावित लघु कर सभी विदेशी विनिमय बाजार में अस्थिरता को रोक को रोका जा सके। टॉबिन कर दुनिया भर में कहीं भी क्रियान्वित नहीं किया गया अभी तक। कर्व डीलिंग, शेयर बाजार के बाहर होने वाले सभी व्यापार को कर्व डीलिंग कहते हैं। बजट, किसी संस्था या सरकार की एक वर्ष की अनुमानित आय व्यय का लेखा जोखा बजट कहलाता है। सरकार का बजट अब केवल आय व्यय का विवरण मात्र ही नहीं है, अपितु यह सरकार की क्रियाकलापों और नीतियों का वितरण भी है। यह आधुनिक काल में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन का साधन भी बन चुका है। बफर स्टॉक, आपात स्थिति में किसी वस्तु को की कमी को पूरा करने के लिए वस्तु का स्टॉक तैयार करना बफर स्टॉक कहलाता है। तेजड़िया मंदाड़िया, ये आप सभी जानते हैं, ये पूछ लेता है ये तेजड़िया और मंदड़िया शब्द किससे संबंधित हैं। यह स्टॉक एक्सचेंज के शब्द हैं। जो व्यक्ति स्टॉक की कीमतें बढ़ाना चाहता है तो तेजड़िया कहलाता है। जो व्यक्ति स्टॉक की कीमतें गिरने की आशा करने करके किसी वस्तु को भविष्य में देने का वायदा करके बेचता है वह मंदड़िया कहलाता है। ब्रिज लोन, कंपनियां प्रायः अपनी पूंजी का विस्तार करने के लिए नए शेयर और डिबेंचरों जारी करती रहती हैं। कंपनी को शेयर जारी करके पूंजी जुटाने में तीन माह से अधिक समय लगता है। इस समय अवधि में अपना काम जारी रखने के लिए कंपनियां bank से अंतरिम अवधि के लिए ऋण प्राप्त कर लेती हैं। इस प्रकार के ऋण को ब्रिज लोन कहते हैं। अवमूल्यन, यदि किसी मुद्रा का विनिमय मूल्य अन्य मुद्राओं की तुलना में जानबूझकर कम कर दिया जाता है तो उसे इसे मुद्रा का अवमूल्यन कहते हैं। यह अवमूल्यन परिस्थिति के अनुसार सरकार स्वयं करती है, चाइना करता रहता है। विमुद्रीकरण, जब काला धन बढ़ जाता है और अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था के लिए खतरा बन जाता है तो इसे दूर करने के लिए विमुद्रीकरण की विधि अपनाई जाती है। इसके अंतर्गत सरकार पुरानी मुद्रा को समाप्त कर देती है और नई मुद्रा चालू करती है, और जिसके पास काला धन होता है उसके बदले में नई मुद्रा लेने का साहस नहीं जुटा पाता है और काला धन स्वयं ही नष्ट हो जाता है। डीमोनाइजेशन, डीमोनेटाइजेशन कभी कभी उच्चारण में समझ रहे होता रहता है। और लेकिन मुझे नहीं लगता है कि देखिए आप लोग जब तक भ्रष्टाचार देश से ख़त्म नहीं होगा तब तक किसी भी तरह से आप लोग इसे नहीं रोक सकते हैं। हमारे देश में हुआ था विमुद्रीकरण, लेकिन क्या देखा आपने, गरीब लाइन में लगे रहे और जिनके पास काला धन था वो बगल से पीछे का रास्ता अपना आप के चले गए। मैं कहीं ऐसा देखा है। मुद्रा संकुचन, जब बाजार में मुद्रा की कमी के कारण कीमतें गिर जाती हैं, उत्पादन व व्यापार गिर जाता है और बेरोजगारी बढ़ जाती है तो वह मुद्रा संकुचन कहलाता है। हीनार्थ प्रबंधन, क्या हीनार्थ प्रबंधन, इसमें जब सरकार का बजट घाटे का होता है अर्थात आय कम होती है और व्यय अधिक होता है, और व्यय के इस अधिक को केंद्रीय bank से ऋण लेकर अथवा अतिरिक्त पत्र मुद्रा निर्गमित कर पूरा किया जाता है, तो यह व्यवस्था घाटे की वित्त व्यवस्था अथवा हीनार्थ प्रबंधन कहलाती है। सीमित मात्रा में ही इसे उचित माना जाता है। हीनार्थ प्रबंधन को स्थायी नीति बना लेने के परिणाम अच्छे नहीं होते हैं। मुद्रास्फीति, मुद्रा प्रसार या मुद्रा स्फीति वह अवस्था है जिसमें मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमतें बढ़ जाती हैं। आर्थिक दृष्टि सीमित सीमित और नियंत्रित मुद्रास्फीति अल्प विकसित अर्थव्यवस्था हेतु लाभदायक होती है क्योंकि इसमें उत्पादन में वृद्धि को प्रोत्साहित मिलता है, किंतु एक सीमा से अधिक अगर मुद्रास्फीति हानिकारक होती है। मुद्रास्फीति को अस्थायी तौर पर नियंत्रित करने के लिए मुद्रा आपूर्ति का कमी का प्रयोग किया जा सकता है। प्राइमरी गोल्ड, ये 24 कैरेट के शुद्ध सोने को प्राइमरी गोल्ड कहते हैं ना। लोग सोने, हमारे यहाँ की महिलाओं को सोना बहुत प्रिय लगता है। ये समितियाँ हो गई आपकी, इन्हें भी याद रखिएगा। फिर आगे बात कर लेते हैं।
इसमें आप लोग देखें, स्वामीनाथन समिति जनसंख्या नीति से संबंधित थी, जानकी रमन समिति ए प्रतिभूति घोटाले से संबंधित, दांते दांतेवाला समिति बेरोजगारी के अनुमान से, सरकारिया समिति केंद्र राज्य संबंध से, गोस्वामी समिति औद्योगिक रुग्णता से, महालनोबिस समिति राष्ट्रीय आय से, रंगराजन समिति भुगतान संतुलन से, मल्होत्रा समिति बीमा क्षेत्र में सुधार से, खुसरो समिति कृषि साख से, गोईपोरिया समिति bank सेवा सुधार से, भूरेलाल समिति मोटर वाहन करों में वृद्धि से, भंडारी समिति क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना से, उच्च सच्चर समिति ये आप देखेंगे मुस्लिमों का की सामाजिक आर्थिक व शैक्षणिक स्थिति का अध्ययन से, एस तारापुर समिति रुपये की पूंजी खाते पर परिवर्तनीयता, आबिद हुसैन समिति ये लघु उद्योग से, डॉक्टर कीर्ति एक एस पारेख पेट्रोलियम उत्पादों की मूल्य प्रणाली पर सुझाव से, और बी एस व्यास समिति कृषि एवं ग्रामीण साख विस्तार से, महाजन समिति चीनी उद्योग से, सत्यम समिति वस्त्र नीति से, मीरा सेठ समिति हथकरघा के विकास से, और रिसेशन, रिसेशन से तात्पर्य मंदी की अवस्था से है। जब वस्तुओं की पूर्ति की तुलना में मांग कम हो तो रिसेशन की स्थिति उत्पन्न होती है। ऐसी स्थिति में घनाभाव के कारण लोगों की क्रय शक्ति कम होती है और उत्पादित वस्तुएं अनबिकी रह जाती हैं और इससे उद्योग को बंद करने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है और बेरोजगारी बढ़ जाती है। 1930 के दशक में विश्वव्यापी रिसेशन की स्थिति उत्पन्न हुई थी। स्टैगफ्लेशन, यह अर्थव्यवस्था की ऐसी स्थिति है जिसमें मुद्रास्फीति के साथ साथ मंदी की स्थिति उत्पन्न होती है। टैरिफ, किसी देश द्वारा आयातों पर लगाए गए कर को ही टैरिफ कहते हैं। मुद्रा अपस्फीति अथवा विस्फीति, मुद्रा स्फीति पर नियंत्रण लाने हेतु जो प्रयास किए जाते हैं जैसे साख नियंत्रण आदि, और उनके परिणाम स्वरूप मुद्रा स्फीति की दर घटने लगती है और कीमतों में गिरावट आती है तथा रोजगार पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। यह स्थिति मुद्रा अपस्फीति अथवा विस्फीति की स्थिति कहलाती है। इस स्थिति में यद्यपि मूल्य स्तर गिरता है और तथापि यह सामान्य मूल्य स्तर से ऊपर ही रहता है। एक्टिव शेयर, वैसे शेयर जिनका क्रय संबंध क्रय विक्रय नियंत्रित रूप से प्रतिदिन शेयर बाजार में होता है, एक्टिव शेयर कहलाते हैं। एक आप लोगों ने सुना होगा कंटेरियन शेयर, इस श्रेणी में उन शेयर शेयरों को सम्मिलित किया जाता है जो बाजार के रुख से अलग दिशा में चलते हैं, अर्थात बाजार में शेयरों के बाजार भाव में वृद्धि हो, हो रही है तो इन शेयरों के भाव कम हो जाते हैं, और यदि बाजार का रुख गिरावट का है तो इन शेयरों का मूल्य बढ़ जाता है। एडी इंडेक्स, इन सूचकांक का प्रयोग शेयर बाजार की तेजी या फिर मंदी के रुख का पता लगाने के लिए किया जाता है। इसकी गणना के लिए एक दिन में जिन शेयरों के मूल्य बढ़ते हैं उनकी संख्या में उन शेयरों को भाग दिया जाता है, और जिनके मूल्य उस दिन गिरते हैं और यदि इंडेक्स एक से अधिक होता है तो, तो बाजार में तेजी का रुख होता है, इंडेक्स एक से कम होता है तो बाजार में मंदी का रुख होता है। बेयरर डिबेंचर, ऐसा डिबेंचर जिसका हस्तांतरण केवल सुपुर्दगी के द्वारा होता है, उन, उनको डिबेंचर कहते हैं। क्या कहते हैं? डिबेंचर। और कंपनी के रजिस्टर में इनका कोई लेखा जोखा नहीं होता है। डिबेंचर के साथ लगे कूपन को प्रस्तुत करने पर ब्याज तथा डिबेंचर को प्रस्तुत करने पर मूलधन का भुगतान प्रस्तुतकर्ता को प्राप्त हो जाता है। खो जाने तथा चोरी हो जाने पर इस प्रकार के डिबेंचर के पूर्ण जोखिम होते हैं। ब्लू आउट, ये आप देखेंगे कि जब कोई कंपनी अपना नया इश्यू जारी करती है और उसका सब सब्सक्रिप्शन पहले ही दिन पूरा होकर बंद हो जाता है तो उसे आप लोग ब्लू आउट या आउट ऑफ विंडो कहा जाता है। पीई अनुपात, इसमें किसी कंपनी के प्रति शेयर के बाजार भाव में प्रति शेयर आय से भाग देकर पीई अनुपात ज्ञात होता है। हंग अप, जब किसी शेयर का भाव किसी निवेशक द्वारा क्रय किए गए भाव से काफ़ी नीचे चला जाता है तथा ऐसी स्थिति में अधिक घाटा उठाकर शेयर बेचने के बदले वह निश्चित निवेशक भविष्य में उसके भाव बढ़ने की आशा में अपने शेयरों को रखे रहे तो ऐसी स्थिति को हंग अप कहा जाता है। बंधक डिबेंचर, और इस प्रकार के डिबेंचर कंपनी की संपत्ति पर प्रभाव रखते हैं और अतः इसका भुगतान सुरक्षित होता है। बंधक दो प्रकार के होते हैं, एक चल प्रभाव, दूसरा निश्चित प्रभाव। चल प्रभाव की स्थिति में किसी निश्चित संपत्ति पर प्रभाव नहीं होता है, केवल कंपनी के समापन की स्थिति में इन डिबेंचरों को भुगतान में प्राथमिकता मिल जाती है। और निश्चित प्रभाव की डिबेंचरों में इस स्थिति में डिबेंचरों का कंपनी की किसी निश्चित संपत्ति में प्रभाव होता है और ऐसी संपत्ति को कंपनी ना तो बेच सकती है और ना ही हस्तांतरित कर सकती है। तो Economy के बहुत एक बड़ा पार्ट खत्म हो गया। विविध तथ्य हैं, इनसे भी डायरेक्ट आप देखिए वन लाइनर में क्वेश्चन आ जाता है। भारत तंबाकू उत्पादन करने वाला विश्व का तीसरा बड़ा राष्ट्र है, सबसे बड़ा उत्पादक उपभोक्ता दोनों चीन है। केंद्र को सर्वाधिक निवल राजस्व की प्राप्ति सीमा शुल्क से प्राप्त होती है। और भारत में पहला जल विद्युत शक्ति गृह सन अठारह सौ सत्तानवे में दार्जिलिंग में प्रारंभ हुआ था। कृषि उद्योग का दर्जा देने वाला प्रथम राज्य उन्नीस सौ सत्तावन में महाराष्ट्र है। बिग पुश थ्योरी और आर रॉडन ने दी थी। उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत अल्फ्रेड मार्शल ने दिया था। केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला नागपुर में आपको देखने को मिलेगा। सेंद्रीय उर्वरक कारखाना चितरंजन, चितरंजन का इंजन बनाने का कारखाना, भारतीय टेलीकॉम उद्योग integral girl coach factory, penicillin factory, भारतीय टेलीफोन उद्योग की स्थापना प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई। विश्व में सर्वाधिक सहकारी संस्थाएं भारत में ही है।
भारत में सर्वाधिक नगरीकरण गोवा राज्य में है। राष्ट्रीय आय की सामाजिक सामाजिक लेखांकन गणना विधि का विकास रिचर्ड स्टोन ने किया था। जब किसी वस्तु के वास्तविक मूल्य के बजाय मौद्रिक मूल्य से प्रतिक्रिया व्यक्त की जाती है तो उसे मुद्रा भ्रम कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में अनुकूलन संतुलन की स्थिति वाली मुद्रा जिसको प्राप्त करना कठिन होता है उसे कठोर मुद्रा कहते हैं। साख मुद्रा को ऐच्छिक ऐच्छिक मुद्रा भी कहते हैं। भारत में पाई जाने वाली बेरोजगारी की प्रमुख प्रकृति संरचनात्मक है और प्रगतिशील कर व्यवस्था में आय बढ़ने के साथ करों की दरों में वृद्धि होती है, जबकि प्रतिगामी कर व्यवस्था में आय बढ़ने के कारण कर की दरों में कमी होती है। राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी को श्वेत पत्र कहा जाता है। क्या श्वेत पत्र कहते हैं? भारत पर्यटन विकास निगम की स्थापना एक सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम के रूप में 1 अक्टूबर 1966 को की गई थी। भारत में डीजल इंजन बनाने का पहला कारखाना 1932 में सतारा महाराष्ट्र में खोला गया। भारत में मोटर वाहनों का सर्वाधिक निर्यात जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह से किया जाता है। और खादी एवं ग्रामीण उद्योग आयोग की स्थापना दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई थी। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद में देखने को मिलेगा। भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण bank की स्थापना 1985 में की गई। कृष्ण क्रांति का संबंध खनिज तेल से में आत्मनिर्भरता से संबंधित है। भारत में कर्मचारी राज्य बीमा योजना उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ की गई थी। कब? उन्नीस सौ बावन में। भारतीय बैंकों की विदेशों में सर्वाधिक शाखाएं यूके में हैं। कहाँ? यूके में। गोल्डन हैंड शेक स्कीम स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से संबंधित है। विश्व की सबसे बड़ी स्वर्ण रिफाइनरी रेड फाइनरी रिफाइनरी लिमिटेड दक्षिण अफ्रीका में देखने को मिलेगा। भारत में पहली स्वर्ण रिफाइनरी सिरमौर महाराष्ट्र में स्थापित की गई। बाड़मेर राजस्थान में तेल के विशाल भंडार पाए जाते हैं। और उन्नीस में केंद्रीय राजस्व बोर्ड का विभाजन करके केंद्रीय उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क बोर्ड व केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड का गठन किया गया था। राइट गुड्स से तात्पर्य अभिजात वर्ग द्वारा दैनिक इस्तेमाल में उपयोग की जाने वाली वस्तुओं से होता है, जैसे TV, fridge, washing machine, car. Right goods की विशेषता यह होती कि प्रदर्शन प्रभाव से इन वस्तुओं के उपभोग को प्रोत्साहन मिलता है, यानी प्रदर्शन उपभोग के लिए खरीदी गई वस्तुएं राइट गुड कहलाती हैं। ताप विद्युत उद्योग में भारत में पानी का अधिकतम उपभोग होता है। किसी देश में एक्स में आर्थिक समृद्धि होगी यदि एक्स में पूंजी निर्माण होगा। औद्योगिक श्रमिकों के लिए सीपीआई संख्या का श्रम ब्यूरो जारी करता है। और मुद्रा प्रचलन कम होने से मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। उपभोक्ता कीमत सूचकांक सीपीआई में खाद्य पदार्थों का भार थोक कीमत सूचकांक की तुलना में अधिक है। डब्ल्यूपीआई यानी कि आपका कहने का मतलब है कि थोक कीमत सूचकांक सेवाओं की कीमतों में परिवर्तन को ग्रहण नहीं करता जो सीपीआई करता है। मुद्रास्फीति से देनदारों का लाभ होता है।
आर्थिक समृद्धि सामान्यतः मुद्रास्फीति से जुड़ी हुई है। मुद्रास्फीति दर की गणना पर पिछले वर्ष के कीमत के कीमत स्तरों का प्रभाव आधार प्रभाव कहलाता है। आधार प्रभाव के लिए कभी-कभी मुद्रास्फीति में तीव्र वृद्धि को उत्तरदायी ठहराया जाता है। अटल नवाचार मिशन नीति आयोग के अंतर्गत स्थापित है। सार्वजनिक क्षेत्र बैंकों के अध्यक्ष का चयन बोर्ड ऑफ ब्यूरो द्वारा किया जाता है। और मांग मुद्रा एक अल्पकालिक वित्त है जिसका उपयोग बैंकों के बीच लेन देन के लिए किया जाता है। वेंचर कैपिटल का अर्थ नए उद्यमियों को प्रदान की गई दीर्घकालिक स्टार्टअप पूंजी है। भारत में बैंकिंग लोकपाल की नियुक्ति भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा की जाती है और इसके द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवा किसी भी शुल्क से मुक्त होती है। यह भारत में खाते खाते रखने वाले अनिवासी भारतीयों की शिकायतों पर विचार कर सकता है। तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ भी कुछ आपके पॉइंट दिए गए, इन्हें भी आपको याद रखना पड़ेगा। ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी एक सर्व सार्वजनिक खाता है जिसका हर कोई निरीक्षण कर सकता है, लेकिन जिसे कोई एकल उपयोगकर्ता नियंत्रित नहीं करता। ब्लॉकचेन की आधारभूत सुविधाओं पर निर्भर एप्लीकेशन किसी भी अनुमति के बिना विकसित किए जा सकते हैं। देखिए आपके ये बजट, केंद्रीय बजट 2021-22 के प्रमुख बिंदु हैं, और आप जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस, उस साल का बजट देखा करिएगा, ठीक है। ये तो आप देखिए पुराना हो चुका है, अब आपका 2022-23 का आ चुका है, फिर भी आप लोगों को पढ़ना है तो पढ़ लीजिएगा। स्क्रीनशॉट भी लेके आप लोग जो भी चाहें, जब भी से भी चाहें, या रोक के भी पढ़ सकते हैं आप लोग। तो ये कहानी निपटती है आपकी Economy की, और आपने देखा कि हम लोगों ने Economy, Economy भी कवर कर लिया है। अब अगली क्लास में हम लोग मिलेंगे भारतीय संविधान के साथ, और मुझे लगता है कि भारतीय संविधान को भी आप लोगों को अच्छे से पढ़ना चाहिए, क्योंकि इससे क्वेश्चंस काफ़ी आपकी परीक्षाओं में आते हैं। और एक बार फिर से बोल रहा हूँ, आप लोग बताइएगा कि आप लोग किस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, और आप लोग जिस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं उसके पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखें आप लोगों ने, और नहीं देखें तो आप लोग ज़रूर देखिएगा, खरीद के ले आइएगा या डाउनलोड कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है।